आजे, थेयरी टॉपिक्स चल रहा थे, यह सर, और उसमें से एक किया था हमने, रिस्क मैनेजमेंट, उसमें प्रैक्टिकल भी था, मतलब वैल्यू अट रिस्क का कोश्चन था, थेयरी में एक ही प्रैक्टिकल था, अब हमारे टूटल तीन टॉपिक्स बचे हुए, थेयरी याले, उसमें एक है हमारा सिक्यूरिटाइजेशन, जो अभी कर रहे हम लोग, सर, उसके बाद रिस्क मैनेजमेंट, करीब-करीब एक देड़ देड़ घंटे के चैप्टर होगे, और सर, उसके बाद, उसके बाद, फाइनेशियल पॉलिसी तो वो है भी नहीं, वो तो इसे रिस्क मैनेजमेंट में किसी भी टाइप का कोई अमेंडमेंट नहीं, जो बुक में लिखा था सफिशेंट, आज कौन सा चैप्टर करने जा रहा है, सिक्यूरिटाइजेशन, जिसमें अमेंडमेंट भी है, एक टोपिक आया है, टोकनाइजेशन, और एक है रिस्क और Securitization and Blockchain Concept Blockchain तो आपको पता होगा सबको तो नहीं पता है कोई बात नहीं में करूँगा तो मैं इस Securitization को मैं दो पार्ट में बाठ रहा हूँ Part 1, Part 2 सुनो ध्यान से क्या शीन है Part 1 करीब करीब मेरी उम्मीद है एक घंटे में खतम करने की कोशिश करेंगा part number one और sir part number two बड़ी मुस्किल से 15 minutes लेकिन अलग करने की वज़ह क्या एक घंटा 15 minutes लगा तो sir खतम करो या एक ही बार में नई part two actual में कुछ है नहीं है part two में दो ही topic है जो discussion करना है blockchain concept आया हुआ है और tokenization आया हुगा है जो हमारी बुक में नहीं है अगर आपको मैंने जो बुक प्रोवाइट किया है वॉल्यूम नमबर वन में थेयरी है उसमें ये वाला दो थेयरी नहीं है सर तो PDF देतो के हाँ जी PDF जरूरत नहीं पड़ेगी जरूरत है भी नहीं PDF के मैं लिखवाँगा यहां ठीक है तो सर वज़ा क्या है क्योंकि नया थेयरी है दो टॉपिक और नया डाला है तो पूछेगा और पूछने के chances थोड़े से ज़्यादा है तो अगर मैं कहूँ पार्ट नमबर टू ज़्यादा important हो जाएगा पार्ट नमबर वन की अपिक्छा हाँ हाला कि यह chapter ही important है मैं यह नहीं कह सकता कि पहले से जो है उससे नहीं आएगा उससे तो आता ही है आज कल लेकिन जो पार्ट नमबर टू है क्योंकि नया थेयरी डाला है तो हो सकता उससे आजाए तो मैं पहला पार्ट पहले कवर करनों जो अल्रेडी है जिसमें कोई amendment नहीं है तो topic का नाम डाले हमारे AFM module में वो chapter number 7 में दिया है अगर आपको देखना भी चाहती है तो chapter number 7 topic का नाम है securitization हाला कि मैं यह chapter vector नहीं लिख रहा हूँ सीधा नाम लिख रहा हूँ securitization securitization कोई z लिखता है कोई s लिखता है आपकी मर्ची जो लिखना आप लिख सकते securitization कलर कैसे change हो गया भई कहां है कलर ब्लैक एक क्यों लिख रहा हूँ सार इसे थेयरी आता है क्या यस थेयरी आता है तो करना तो है अब एक यह है यार कि मैं rate करूँ आपके साथ यस अगर मैं साथ साथ read करता हूँ तो मतलब क्या है मेरे teaching का और क्या मतलब है आपकी class लेने का अंगरी जी ही तो लिखी हुई है आप खुद भी पढ़ सकते हो यार इट मिन्स क्या आप topic यह जो आप page book उठाओगे और book से page कुछ नहीं करने वाला हूँ मैं आपको read करना है ICAI का पूरा paragraph तो आप read कर देना मैं read कर चुका हूँ और read करने का कोई sense नहीं है it means अगर मैं इस chapter में 4 घंटे लगाता हूँ तो कोई sense नहीं बनता पढ़ाने का तो उससरा target क्या है? target है कि read करके ऐसा नहीं है कि मैं बाहर से कुछ करवाने वाला हूँ बाहर से कुछ नहीं करवाने वाला हूँ एक सब्द नहीं लिखवाने वाला हूँ सब्द जितने भी है सब आपके AFM के मॉडूल से ही रहेगे पर मैंने उसका नोट्स बना रख और कीवर्ट्स निकाल रखे और मुझे वो याद करवाना मेरे ड्यूटी कतम हो जाएगी पर किसी का दिल ऐसा करता नई यार एक एक सब्द लिखेंगे तो लिख लो भाई नई ह जिस दिन पेपर होगा उसके सुबह से हम इस्टार्ट करेंगे यस क्या इसमें आप पाच्छे गंटे दे सकती और नहीं दे सकती एक गंडे में खतम वो ही करना बड़ेगा नहीं तो नहीं हो पाएगा ओके तो सर इस्टार्ट करें क्या है सेक्यूरिटाइजिजिशन यस बहुत ज़्यादा बाते नहीं करूँगा, सिंपल भासे मैं अब समझाऊँगा, प्लीस, ये बोर्ड नोट तो मैं वैसे भी आपको देने वाला हूँ, आप कर लीजेगा, अब सुनना ध्यान से, अगर कॉपी में बनाते हो तो बहुत अच्छी बनाते हो, और सर नई भी बन सिक्यूरिटाइजिशन बेसिकली है क्या चीज, सुनोगे ध्यान से, ध्यान से समझाँगा, ये है बैंक, प्लीस, प्लीस पिटे, ये मेन है, बाकी तो सब कुछ नहीं है, बाकी तो रीडी करना थेयरी है, ये वाला मेन है जो मैं डिस्कुस कर रहूँ, यहां कॉंसिप्ट सर्वाइं कौन है, आएसी ऐसी ऐ है, और इन्होंने क्या किया है, लोन दे रखा, नहीं बनाना है, ये नहीं बनाना है, इसने लोन दे रखा है, कुछ लिखा हुगे नैं सर्विट, सब लिखा हुगे है थोड़ा वेक तो करो, इंतिजार करो, सब कुछ आएगा समझ बर, अब इन्होंने बहुत सारे लोगों को लोन प्रोवाइट कर रखा लोन ठीक तो सर अब बैलेंशिट क्या है बैलेंशिट क्या है बैलेंशिट का क्या सीन है बैलेंशिट भाई साब लोन दिया है तो लोन इन्होंने दिया है तो आई सी इस बैंक की बैलेंशिट की में बात कर हो बैलेंश चिट में सर क्योंकि इन्होंने éénडवूज रखा लोन दे रखा तो इधर एडव च्थाई देगा करूड़ों के मतलब पास्टो करोड उप्या का मिनका लोगा न होम लोन है अटो लोनते में होम लोन के बात कर ओके लोन दे रखा पर सर ये advances है जो लोन दे रखा वो कहां से दे रखा होगा भाई किसी से पेसे पिसे सब्सक्राइब क् dem Total कितना 500 क्रोड करोड और इस 500 क्रोड का इन्हों ने होम लोन दे रखा है सर होम लोन लिख दूँ कि होम लोन लिख दीजी ऐसा नहीं होम लोन और भी बहुत सारे लोन हो सकते आटो लोन वोगेरा बहुत सारी चीज़े हो सकते हैं मैं होम लोन की बात करा हूँ और ये पैसा क्योंकि इन से लेना है तो कितना उरुपय लेना 500 करोड लेना अभी तक कोई दिक्कत की बात है क्या कोई दिक्कत की बात नहीं IC ICI के साथ problem क्या है सर ये पैसा 500 करोड क्या तुरंत मिल जाएगा नहीं सर तुरंत नहीं मिलेगा समस्या क्या है जमसिया ये है सर ये पासो करोड पिया तो ब्लॉक हो गया यस ये तुरंत नहीं मिलने वाला होम लोन जो मिलेगा उसमें इंटरेस्ट और प्रिंसिपल मिलेगा कोई देगा नहीं देगा और फ्यूचर में और भी लोग आईगे लोन लेने के लिए तो कहा से देगा icon तो problem क्या है bank के साथ problem बस एक ही ये कि यार ये सर पैसा भलॉक हो गया अब क्या करें अब और भी लोग आ रहा है कि हमें भी home loan रोग चाहिए हमें भी home loan रोग चाहिए ये कहाँ से लाए home loan के लिए पैसा चाहिए ना और debt issue करते हैं, हम क्या करते हैं, और, और bonds issue करते हैं, और लोगों से loan लेते हैं, debenture issue करते हैं, हम bond से पैसे उठा लेते हैं, हमारे पास debt बढ़ जाएगा, फिर हम loan देंगे, advances भी बढ़ जाएगा, फायदे की तो बात है, बैटे बस एक समस्या है, इन सब problem है, अगर हम और प सर, debt ratio बढ़ जाएगा, या debt equity ratio बढ़ जाएगा, मानते हो, it means, क्या मेरा debt equity ratio बढ़ जाएगा, हाँ सर, risk बढ़ा, debt बढ़ा ना भाई, tension तो है, debt equity ratio बढ़ जाएगा, ओके, और उसकी वज़ा से, जो नए debenture holder से, आप खुद हो, अब पहले सोच लो, आराम से, I.C.I.C.I.E. आपके बास आई, बलती सुनो ना यर, हमारा काम तो आपको पता है, banking business, हम लोगों को loan प्रोवाइट करते हैं, तो प्लीज आप एक कम करो हमें न, क्योंकि हमारे debt तो पहले से, पर हमारे पस और भी customer आ गया है, home loan के लिए, प्लीज हम bonds issue करना चाहते हैं, और आप से पैसा उधार लेना चाहते हैं, क्या पैसा उधार देने के लिए तयार हो, और एक दूसरी company भी आई, बलती सुनो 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 हमारे पास debt नहीं है, हम तो बड़े राज़ आत्मी हैं, हमने आज तक किसी से उधार नहीं लिया, हम आप से उधार लेना चाहते हैं, क् इसका करजा में डूबा हुआ है उसको या उसको जिसका कोई करजा नहीं है, रिस्क नहीं है, पस यह छोटी सी बात है, जो आपको समझाना है, यह company अगर debt issue करती है, bonds issue करती है वापस, तो दिक्कत क्या है, ऐसा नहीं कि उनको पैसे नहीं मिलेगे, पर इनका जो cost of debt है, cost of debt या फिर आप इसको बोलते केडी, या फिर simple भास में बोल दो rate of interest, आप पैसे देने को तयार हो जाओगे, पर rate of interest ज्यादा मांगोगे, यह एक समस्या है, ओहो, यह एक problem है, सबसे बड़ी problem, पैसो का arrangement होगा, पर rate of interest ज्यादा होगा, केडी ज्यादा होगा, this is most important problem, सर तो करे तो क्या करें, एक तरीका है, हाँ सर बोलो, क्या तरीका है, हम bonds ही issue नहीं करते, हम किसी और से issue करवाते, हम public को, बोलना तो नहीं चाहिए, चलो बेयुकूब बनाते, public को समझे, बले कैसे करोगे, तो बले सुनो, हमारे यह जो advances दिखाई दे रहा है, 500 करोड के, मतलब सर कित पचास लोन है, पचास, उसमें से 10 लोन तक तो नहीं, जो पचास के बाद, नहीं, दस के बाद 11 से 50 लोन को हम किसी को एक category बनाया, अच्छा, मतलब आपने group बना रहे हो, यस, मैं bundle बना रहो, एक bundle बनाया, मैंने 10 लोन को छोड़ दिया, क्योंकि वो auto लोन थे, उसके और वो bundle क्या किया, मैंने किसी को बेच दिया, अच्छा सर, यह जो सब्द यूच करों, bundles, यह सब काम आएगा, और वो मैंने किसी को ट्रांसफर कर दिया, और मैंने एक independent unit बनाया, मैंने का, ICICIC कोई लेना दिना नहीं है, वो तो भाई, एक independent unit से, जिसको हम बोलते, special purpose vehicle, SPV तो हमने क्या किए, यह loan उसको बेच दिया, और बदले में इसको कहा कि आप पैसे दे दो, तो सर यह कहां से पैसे देगा, देगा ना, देगा ना, रुको ना, विट्टे, जादो दिखा रहा हुए आपको, सर फैक्टरिंग, ऐसे मैं, ऐसे मैं इसा नहीं करते थेंद अभ ओके अब SPV क्या करेगा SPV के पास मान लो 40 करोड 400 करोड का बंडल्स आ गया अच्छा और यह जिन्होंने ले रखा हैं ओके अब ध्यान सुना अब SPV क्या करेगा SPV किसको ढूंडेगा कोई है जो पैसे दे सकता है हम बांड इस्यू करने को तयार है और यह बांड या बोलना चाहिए अब मैं इसको बोल रहा हूँ यह सिक्यूरिटीज इस्यू कर रहा है सिक्यूरिटीज कि आप प्लीज इन्वेस्टर से इनको इन्वेस्टर बोलो प्लीज आप पैसे दीजिए सरी बना बना ले किया बैटे मैं बनाऊंगा ना यार क्यों चिंता कर रहा हूँ आपको कुछ भी नहीं बनाना है सब मैं बनवाऊंगा पूरा डाइग्राम बनवाऊंगा तो अब इन इनवेस्टर से बात कर रहा है कौन SPV बोले ऐसा है इनवेस्टर सुनो पैसे है कि आपके पैसे हैं बोले एक काम करो आप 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 हमें पैसे दीजाए बदले में हम आपको security issue कर रहे हैं सर कौन से security ये वो बात बदले में हम आपको security issue कर रहे है और इसके बदले में जो आप हमें पैसे दे रहे हैं उसके बदले में आपको मिलेगा income मिलेगा कहां से मिलेगा आप कोई company थोड़ी ना वैसे लग कहा हां रहा है'reай, Dieu बता रहा है, सब कुछ बता रहा है, सारी बात समझो, अब investor को समझा रहा हैं, कौन ऐस्पीवी, SPV कौन है, Independent Units, अब investor को क्या समझा राじाताराहाँ, बिल्कुल ध्यान से समझना, प्लीज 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 ध्यान से समझना, इनवेष्टर देखो हमारे माइंड में क्या चल रहा है एक बेंक है जिसका नाम है ICICI Bank भले ठीक है उन्हें पैसों की जरुरत है ठीक तो हमने क्या किया उनका काम क्या है भले उनका काम है कि वो लोगों को home loan दे रखे इनों ने ठीक है बोले ठीक अब उसमें से इनको मिलने वाला है पासो करोर की बात ही नहीं करते मेंन मुद्दे की बात है 400 करोर होम लोन के रूप में बोले कौन देगा बोले यह देगे जिनोंने loan ले रखाए सर इनका नाम करन मैं बाद में करू अच्छा यह लोग पैसे देंगे ओके तो बोले आईसी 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 बैंक बोल रहा है कि सुनों SPV प्लीज आप हमें दे सकते हूँ की पैसे 400 करोर सर्क कुछ कम जादा होगा वो कम जादा पर फोकस मत करो कि सर इसका क्या फायदा इसका क्या फायदा वो बाद में दिसक्रिशन होगा जलूरत भी नहीं है अब कमिशन के पीछे भागोगे तो मैं कमिशन यहां बीच में डालके फिगर में पैंशन नहीं लेना चाता 400 करोर रुपिया जो है बोले में अभी पैसे कुछ नहीं हो अभी समझाय जा रहा है बोले में इनको दे दूंगा 400 करोर से और फिर इस एडवांसे जो है ना उसमें से 400 करोर किसके हो जाएगे बोले यह हो जाएगे यह हमारे रहेंगे हमको मिलेगा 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 बोले ठीक है तो सर बोले ये 400 करोर अब भी नहीं मिलेगा पर यह है कि यह हमने किसी को दे रखा यह इसने नहीं दिया है अब हमने यह advances खरीद लिये ऐसे ओके और बोले एक काम करते हैं इसके बदले में बोले 400 करोर रूपए के बदले में हमें हर महने इंट्रेस्ट भी आएगा प्रिंसीपल भी आएगा और साथ में बहुत सारी चीज़ी आएगी कुछ ऐसे भी लोग होगे जो जल्दी पैमेंट करेंगे तो वहां से भी पैसा आएगा बहुत सारी बात हम इनको लादस देरेगी और जो पैसे आएगा हम आपको देते जाएंगे आपको विस्वास है आपने किसको लोन दिया आपने हमें लोन नहीं दिया आपने public को ही लोन दिया और public ही आपको पैसे वापस करेगी bank का छोड़ो आप खुद ही बैंक बन गाए सारी बात सुन रहा है मैं आप ही से बोल रहा हूँ मैं हूँ SPV मेरी बात सुनते जा रहा हूँ यह सारी चीजे याद आएगी लिखने के काम आने वाला ओके सब बात हो गई तो बोले ऐसा करो हमसे यह सिक्यूरिटी इस्यू कर रहे हम आपको बोले ठीक है और इस कौन से किसके बदले में बोले यह एसेट्स है ना एसेट्स उसके बदले में इसको बोलते एसेट्स बैक सिक्यूरिटी जो सिक्यूरिटी का नाम है उसको बोलते A B Securities A B S एसेट्स बैक सिक्यूरिटी अच्छा security issue कर रहा है और बदले में जैसे जैसे पैसे आते जाएगा हम आपको देते जाएगे बात खतम और ज़्यादा return भी मिलेगा क्योंकि actual में हम इसको 400 करूर दे ही नहीं रहे हैं हम तो कम देंगे आपको नहीं मालूम कि कितना कम देने वाले अब उसका tension मतलब आपकी कमाई ज़्यादा होगी इन लोगों से बोल रहा है इनका नाम क्या है इनका नाम है investors यहां तक बात समझ में आ गई है क्या है अब investor के सुन दो रहा था पर बहुत सारी समस्या investor को आ गई पहली समस्या पैसा कौन देगा बोले पैसे ये देंगे बोले पैसे किसको देंगे पैसे किसको देंगे सबसे बड़ी बात है पैसे किसको देंगे क्या ये direct हमको देंगे पहले पूरी बात यार देखो चीजे clear हो जाए अखिर हम पैसे लग पैसे लगाने आप ही सोचो ना यार आप पैसे लगाने वाले तो सारी बात एक लियर हो जाये तो जरूर जहुदी थीक बोले पैसे किसको मिलेगी बोले पैसों के लिए एक काम करते हम एक एजेंट रखते है receiving and paying agent rice receiving and paying agent बोले थीक है, जनरली वो ICI south होता है पर मालनू एक separate भी है तो बहुत इन से पैसे वसूल करने का काम रहेगा इसका administration रहता है और यह हमको transfer कर देगा या फिर ICAI collect करेगा और हमको transfer कर देगा ultimately हमको मिल जाएगा चाहे यह collect करेगा यही RPA receiving and paying edit receive करेगा और pay करेगा और जो पैसे आएगे आपको transfer हो जाएगा बहुत है ठीक है यहां तक तो बात समझे में दिया लेकिन सबसे बड़ी problem क्या है मालूम है यह जिन लोगों को loan दिया है यह सही आदमी है किने क्या होता है आप लोग तो सी यह लोग क्या होता है bank home loan दिये जारा दिये जारा और एक ऐसी assets है जो NPA type के non performing asset मतलब यार कहीं वो वाले loan तो नहीं है जो ऐसे वैसे लोगों को दे दिया है और उससे पता लगा पैसा डूब गया पुले ऐसा नहीं है हम ना एक काम और करते है हम rating करवा ले थे rating agency होती है rating agency होती है जो जो loan के बदले में आपको security issue की जारी ना चलो उसका rating करवा लेते है कि या 3 star है कि 4 star है कि इनका civil कितना है civil कितना ये सब कुछ करवा लेते अच्छा ताकि ये जो security है ना ओके बोले ता आप rating agency से rating भी करवा लोगे कि हाँ जी ये जो loan दिख रहा है ये जो security issue किया जारा है ये ठीक ठाक है कि नहीं है पैसे मिलने लायक है भी कि नहीं हो गया आपकी दूसरी problem भी खतम अच्छ बड़ी बड़ी rating agency होती है मैं बहुत सारा उसमें घुशनानी चाहता ओके ये कौन है investors तो investor sir पैसे कौन देगा ये लोग देंगे ना sir नाम लिखो ना sir नाम लिखो तो please मा जा रहा sir इनका नाम क्या है जो पैसे दे रहे है इनको बोलते है obligers या obligers sir obligers लिखवाओगे ना हाँ लिखवाओगे इनका obligation है na actual obligers और sir इसका नाम क्या bank लिखेंगे नहीं actually इन्हों नहीं सारा काम किया है इनका नाम लिखेंगे originators अच्छा ये है originators originators क्योंकि deal तो ये इस्ट्राइट कर रहा है और इनका नाम क्या है obligers और आप कौन हो बोले हम तो investor है भाई साब please बनाना नहीं है बस सुनते जाना और सुनते आप को बोले हमारा नाम ही SPV है special purpose vehicle तो basically अगर इसको मैं ignore करूँ तो कितने participant दिख रहा है originator एक है भाई साब जो acid बेच रहा है acid transfer कर रहा originators किसको transfer कर रहा है special purpose vehicle को और वो क्या कर रहा है security issue कर रहा है security जो issue कर रहा है उसके बदले में क्या आएगा पैसा और पैसा वो किसको देदेगा ICI को बैंक को पर यह जो loan सही है कि नहीं है इसके लिए कौन आए है rating agency जो check करेंगा और इसके लाव लेने देने का काम भी तो करना पड़ेगा जिसका नाम क्या है receiving and paying agent okay sir यहां तक और sir इसका नाम है जो जिसका obligation उसको बोलते है obliger ठीक है पर एक दिक्कत है यार अब investor बोल रहा है अब investor आपको किस बात की चिंता यह बता चिंता इस बात की है यह पैसे नहीं दिये तो यह लोग पैसे नहीं दिये तो क्या करोगे रिक्कत यह है जलो ना यार किसी से guarantee दिलवा दे क्या जैसे होता है na insurance हो जाता है आप home loan लेते तो insurance कोई insurance company जो guarantee दे सकती है अगर यह पैसे नहीं दिये ता कि जो है ना और rating बढ़ जाएगा बुले हाँ वो भी है उसको बोलते है credit enhancer जो आपका जो है आपको थोड़ा सा ट्रस्ट करने पर मजबूर हो जाता बहुत अगर यह डूबा लेंगे तो लाइसी देखे खुश क्रेडिट इनहेंसर ओके तो भई क्या-क्या हो गया एक क्रेडिट इनहेंसर हो गया अब तो खुश हो बोले चलो मान लो मान लो और एक बात और चलो इनहोंने पैसे नहीं दिया चलो इधर से 20 परशेंट भी मिल गया तो भी तो पैसा डूबा मारा अब इनवेश्टर बोल रही कि यह जो है यह रिकोर्स बेसिस पे है सिक्यूरिट आइजिशन की नौन रिकोर्स बेसिस पे है भगवान यह तो फैक्टरिंग में था हाँ सीय एंटर मैं of factory था ये record बेसिस पर है कि non records बेस्स पर है SPV भी समझ नहीं पाया बोल क्या रहे व हो समझा कर बता हो समझा कर बता है record का मतलब क्या हो पह सुनना दिया records का मतलब होता है कि हम पेसा यह तो आप दो आप कहा से दोगे इनसे लेकर दोगे और मालो यह default करते तो आप तो दे नहीं पाऊगे तो क्या ICICI देगा सवाल यह है क्या ICICI हमें पैसे देगा क्या बस इतनी सी बांद है रिकोर्स है कि नॉन रिकोर्स है अगर ICICI अगर यह लोग डुबाले आप डुबाले अगर ICICI कहगे कि चलो जी हम पैसे देंगे हम पैसे देते हैं तो हम कहेंगे यह है रिकोर्स अच्छा और ICICI बोलेगा कि नहीं भाया तुम्हारा प्रॉबलम तुमने टो यार बात खतम हमें मतलब नहीं है हमने आपको ACID TRANSPER किया आपको BASE दिया अब हमारे पास घूम कर मता ना इसको बलते हैं non-recourse non-recourse, recourse अच्छा मतलब non-recourse का मतलब पैसा डुबा तो आप अपना जाने और recourse का मतलब नहीं अगर पैसा डुबा तो हम देंगे अब सर ऐसा क्यों होगा वो कमिशन का खेल होता है फैक्टरिंग में पढ़ा हुआ है कही ना कहीं तो मुझे बोलेगा फैक्टरिंग में पढ़ा records non-recourse क्यों समझा हूँ मैं यार ओके ओके सर काफी कुछ बाते हलकी हलकी समझ में आई पर यार इन सब के पीछे क्योंकि यार ये तो यार security issue कर रहा है तो इसमें हमारे फायदे के लिए एक नएक परसन तो आपके बीच में होना चाहिए trusty type का बहले ठीक है trusty भी बैठा लो जो देखते रहेगा proper कि सहीं function हो रहा है अब bonds जो issue हो रहा है structure करता कि किस तरह से काम होगा investment banker जो deal करवाता है जो investor को ढूणता है वो कैसे issue होगा ये सारा काम को करवाता है ओके सबसे बड़ी बात इनको क्या फायदा हुआ इनको ICICI को क्या फायदा हुआ सर ICICI को क्या फायदा हुआ सुनोगे जिए एक तो इनकी balance sheet से एक सब्द सुना acid turnover issue acid turnover issue सर turnover divided by total asset यह होता ना turnover divided by total asset तो यार acid कम हो जाएगी acid transfer हो जाएगी acid transfer हो जाएगी that's it तो turnover divided total assets सर कम हो जाएगी कम हो जाएगी तो यह ratio क्या बढ़ जाएगा और लोगों को बताने में भी अच्छा लगीगा देखो ना यार कम assets में हमारा turnover जादा है ratio पढ़ा हुआ है हमारा total asset हमारा जो capital है वो तो कम लगा है पर turnover देखो जादा हो गया अच्छा सर यह फायदा है हमारा यह भी फायदा हमारा debt भी तो हमारा debt equity ratio या debt ratio भी improve हो जाएगा मतलब कम हो जाएगा debt दिखेगा नहीं तो debt कम हो जाएगा यार यह फायदा है अब पैसे भी आजाएगे और risk भी अगर non-recourse basis पे non-recourse मतलब हमने base दिया अब यह पैसे डुबाते तो हमारी चिंता नहीं है तो sir risk भी manage हो जाएगा हाँ और sir हमें और भी फायदा है हम अपना अपना भी manage करेंगे जो हमारा main focus है वो हमारा main focus है यार कियर loan देंगे या फिर हम home loan पे focus ना करके हमारा और भी दूसरा काम है auto loan पर जादा focus है इस तरह से तो उधर focus करेंगे ना यार इधर हमने loan दिया और transfer किया और आप वो वसूलते कर बैठे और वो सब कुछ काम करते हैं हमारा काम नहीं है तो इस तरह से काम होता है securitization का अभी मैंने पढ़ाना start नहीं किया अभी खलक ऐसा process बताया पर अभी मैं बहुत सारा लिख दूँगा कुछ ही याद नहीं रहना कुछ ही याद नहीं रहना तो सर एक diagram बना लेते हैं और उसी पर discussion करते हैं diagram मैं बना चुका हूँ ये diagram है one by one discuss करूँगा आराम से diagram आपको दिख रहा है बलो पहला काम क्या होगा सिर्फ पहला काम है कि इस भाई साब ने originators या फिर कौन सी बैंक है ICICI इन्होंने लोन दे रखा है बहुत सारे लोन दे रखा है मैं सिर्फ और भी बाकी लोन की भी मैं बात कर सकता हूँ most based security होता है मैं होम लोन की बात कर दो लोन दे दिया है तो इनकी balance sheet में क्या दिखाई देगा सर assets assets अब इन assets को ये क्या करेगा बेचेगा किसको बेचेगा special purpose vehicle base देगा balance sheet से हटा देगा off balance sheet item बोलते balance sheet से हम हटा रहा है अच्छा base दिया और ये क्या करेगा security issue करेगा किसको investors को और investor बदले में क्या देगा cash और वो cash किसको transfer हो जाएगा ICICI bank को यहां तक कोई दिक्कत यहां तक कोई पर जो securities issue किये जा रहा है investors securities क्यों खरीदेंगे पहली बात तो आप विश्वास दिलाएए कि यह सहीं loan है उसके लिए कौन आएगा picture में rating agency कि यह जो security issue कर रहा है और यह जो SPV है जिससे loan ले रहा है वो सहीं काम कर रहा है दूसरा क्या loan pay पैसा collection किस तरह से process हो गया तो बहुत एक आएगा receiving and paying agent जो obliger से repay करेगा इसको देगा और वो special purpose vehicle को देगा जनरली यह कोई administration आए है यह क्या करता यह जनरली originator सी RPA बन जाते receiving and paying agent अब यार यह जो security issue हो रहा है इसका कोई insurance भी कर वा ले तो मज़ा जाएगा फिर तो और मज़ाएगा credit enhancer ओके अलावा इसके लिए investment banker जो होते जो यह सब deal करवाते है bonds कैसे issue होगा security कैसे issue होगा कहां है ऐसा bank कहां SPV क्या होगा और यह सारी के सारा काम करवाते है कौन करवाते investment bankers ओके तो सबसे पहला question exam में हम तयारी कर रहा है और मेरा काम है सर इसके अंदर की बात है अंदर की बात है डिस्क्रस कर रही है अभी रुक जाओ सबसे पहला काम है कितने participant होते है securitization में दो पहला primary जो main होते है उसमें तीन ही लोग है और secondary बचे हुए दो participant आता है please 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 exam में question आता है please ध्यान कितने लोग participant करते है इतने सारे लोग एक बार नाम हो जाए basically तीन लोग है जो main लोग है एक है originators मतलब भूल जाओ loan देने का काम तो बहुत सारी ये तीन है एक, दो, तीन सबसे important originators जो sell करता है security SPV जो security issue करता है और investor जो security खरीद के पैसे देते हैं तीन participant obligers जिसने loan लिया है ओके दूसरा rating agency तीसरा credit enhancer LIC चौतर receiving and paying agent पाचवा investment banker जो deal वगयर करवाए structure और एक trustee होना जरूई है जब भी shares और debentures वगयरा issue होते है उनके तरब से कोई एक person होना चाहिए जिसका नाम है trustee exam question आता है भाई और primary में primary लिखना secondary में second mix करोगे तो आप फस होगे sir इसके अंदर क्या लिखना इसके अंदर लिख लोगे तो पहला question ये जो diagram है जितने भी questions आए मेरी बात समझे जितने भी questions आए इस diagram के बिना नहीं लिख पाऊगे तो sir इस diagram को चाहो तो note कर लेना चाहो तो मैं इसका आपको PDF देही रहा हूँ ठीक है ओके तो दो participant exam में question आते है पहला primary और दूसरा secondary participant ठीक है सब primary में तीन लोगों करना originators जो sell करता है sit और receive करता है fund किसे SPs sir ये ये कहां का language है आपकी module का language है module चाहो तो उठा लो पढ़ लो please आपके module का language है सब पूरा पढ़ोगे कि नहीं पढ़ूँगा यार ना आप पढ़ना अगर आप वापस वही पढ़ना है तो छोड़ो नहीं पढ़ सकते बहुत बड़ा syllabus से बहुत सारा theory है यार बाकी chapters देखो theory के इसको रट्टा मार के कुछ नहीं होने वाला जो रट्वाना है ये वाला point है ये मुझे रट्वाना ही पढ़ेगा और जो अंदर का वो लिख लोगे अप पहला originators दूसरा मैंने क्या नाम लेगा SPV जो asset खरीदेगा security दो दो line लिखना है और तीसरा investors investors क्या है सर security purchase करेगा और generally security ये investors कौन होते हैं सर छोटे छोटे नहीं ये mutual fund होते है insurance company होती है जो investment करना चाहती है वो इसमें इन्वेस्टमेंट बड़े बड़े investors होते हैं छोटे भी हो सकते हैं तो तीन लोग है primary originators SPV और investors और secondary obligizers जो borrower है ते actual जिनका obligation होता है और rating agency जो credit चेक करती credit quality वगीरा उसके बाद receiving and paying agent जो administrator होते जो पैसा collect करते EMI वगीरा का और वो transfer करते किसको SPV को और SPV वो पैसे किसको transfer करता होगा investors को इसके लावा agent या trustee होना जरूरी है जो investors के interest में काम करेंगे ठीक हो credit enhancer मैं आपको बता दिया additional security मिल जाएगा और structure मतलब investment bankers याद हो जाएगा हाँ बोलो हाँ sir एक बार देखूं क्या अब सामने से हटा दी अब बोलो तो मजाएगा कितने participant होते है sir दो type के participant एक होता है primary और एक होता है secondary primary में तीन लोग कौन कौन sir originators originators कौन होता है जो sir अपना asset sell करता है SPV को और बदले में fund receive करता है SPV से originators दूसरा कौन होता है दूसरा क्या नाम था है याद नहीं आ रहा SPV हाँ SPV sir security issue करता है और बदले में पैसे लेता है investor से और तीसरा investors भाई साब होते है जो securities खरीबते है SPV से और यह generally कौन होते है mutual fund होते है insurance company होते है pension fund होते है secondary participant में सबसे पहला होगा obligers कौन होता है सर जो borrower है जिस भाई साब ने घर के लिए loan ले रखा है yes okay obligers और उसके अलावा सर उसके अलावा एक rating agency होना चाहिए हाँ जो rating credit check करती है credit quality चेक करती है ठीक है और सर रेटिंग agency के अलावा एक credit enhancer होता है जो credit बढ़ा देता extra extra additional guarantee देता है guarantee भी लिखोगे तो बीचे जाए credit enhancer के अलावा receiving and paying agent हो जाए जो receive करता EMI और transfer करता SPV को transfer करता SPV को generally ये कौन होता originators ही क्या बन जाता है जो investors के hit में काम करता है जिसको आप interest बोले investor के interest में काम करता है और एक structural होता है जो सारा security issue करना है कैसे करना है क्या करना है कहां लगेगा कैसे marketing होगे सब वो करता है जिसका नाम है structural ये कौन होता है investment bank थग गया में बोलते क्या याद हो जाएगा भाई ये important questions question है जितना चाहू उतना लिख कर देख रो practice कर लो please कर ले ना ये question बार बार रत ठीक है सर हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं पहला question हमने किया please मैं ऐसे नहीं करवाता सकता theory कि paragraph सामने हो और मैं उसको read करते जाओ वो आप कर ले ना जो भी जो underline करवाना था ना वो सब मैंने इसमें लिखवा दिया ठीक ओगे सर तो एक तो ये आता है सर दूसरा क्या आता है security mechanism कि कैसे कैसे काम होता है it means सर फिरते हुई वाला question हाँ अभी तो मैंने कितने लोग participant है अब मैं बहुत रहा हूँ किस तरह से काम होता है सर सुनो काम ऐसे होगा पहले loan देंगे वो छोड़ो loan देंगे वो तो यह सब ही देते loan की बात नहीं करो आप कहां से start करो originator से चलो ठीक है सर originator से पहले इस्टिप क्या होगा जल्दी से बोलो भई पहले इस्टिप सर पहले इस्टिप है कि हम लोग asset sell कर देंगे मिल्कुल सही हम लोग मतलब originators किसको SPV को पहले इस्टिप हो गया ओके दूसरे इस्टिप में क्या होगा सर जो SPV है न वह security issue करेगी बिल्कुल सही पर security issue करने से पहले rating कर लेना चाहिए पहले rating कर लो पहले rating हो जाएगा फिर security issue हो जाएगा हो गया न पहले हम asset sell करेंगे दूसरे number पर rating होगी तीसरे number पर security issue कर देंगे ठीक है तीन काम तो हो चुक है अब पैसा वसूल करेंगे, security तो issue हुआ, अब उसके बात क्या होगा, सब फिर receiving and paying agent आएगा जो पैसा वसूल करेगा, यह न, हाँ, और वो पैसा वसूल करके, किसको transfer करेगा, SPV को, ओके, और SPV क्या करेगा, repayment कर देगा, हो गया खतम, और क्या बच गया है, बस इतने ही तो का हाँ, इन्होंने step number one में, ऐसा ने लिखा इनका कहना, step number one में, भाई, सबसे पहले हम pull बनाएंगे, कितने loan थे आपके, 50, तो एक pull बनाएं, 40 loan का, ऐसा नहीं कि सारी कि सारे loan उठा कर transfer करते हैं, नहीं, पहले हम pull बनाएंगे, तो क्या लिखा, creation of pull of assets, segregation of assets, assets को segregate कर लिए, य यह auto loan अलग कर दिया, home loan अलग कर दिया, यह loan अलग कर दिया, credit card loan अलग कर दिया, home loan को उठा कर बेज दिया, it means पहले क्या करेंगे, यह segregate करेंगे, अलग-अलग creation of pull of assets, ठीक है, उसके transfer करेंगे, उसके बाद credit rating हो जाएगा, उसके बाद sell कर देंगे, फिर तो यह तीन तो व asset होगा, administration of assets कौन करता है, sir, receiving and paying agent, और उसके बाद repayment हो जाएगा, फंड का, course of originators यह एक बेकार में डाल दिया, इसका मतलब हो कहना कि अगर, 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 जिन्होंने पैसा उधार नहीं लिया, जिन्होंने पैसा उधार लिया, sir, किसकी बात हो रही है, home loan वाले की बात हो रही है, इसकी बात, obligers, obligers बोले, sir, obligers ने पैसे नहीं दिया, तो क्या हम originators से भी पैसे वसुल कर सकते हैं, हाँ, अगर, यह recourse है, तो वही लिखा है, recourse to originators, हमको इस अगर लिखना पड़ेगा, हालाकि यह डालने के जिरुत नहीं है, रट्टा मारे एक बार, हाँ पहले काम क्या होगा, और please diagram बना ही लेना, diagram हर question, question कोई भी आता, आप diagram बना दिया करो, सब पहले ना हम group करेंगे assets को, चलेगा group भी बोलोगे, तो पर ज़्यादा अच्छा है कि आप pull बुनो, हाँ sir, हम क्या करेंगे, creation करेंगे pull of assets, मतलब segregate कर देंगे, पहला step, step number two में sir, sell कर देंगे, step number three में sir, उसका credit हो जाएगा, ठीक है, credit check हो जाएगा, तीन step हो गया, step number four में security sell करेंगे, चार हो गया, पाचवे में receiving होगा, ठीक है, छटवे में repayment होगा, और साथ वे में, क्या बोला था मैंने, सेवन्त में एक नया चीज आ गया था न, recourse to originators, recourse to originators, साथ थोड़ा step इधर उधर लिखेंगे, तो भी चलेगा, बिल्कुल चलेगा, अगर IC AI का देखोगे न, तो उन्होंने जो credit credit to instrument हो, वो बाद में लिख रखा है, पर मुझे सबसे अच्छा लगता कि पहले pull बना लेंगे, फिर बेचेंगे, आप बेचेंगे, किसको बेचे चाहिए दा नहीं जुड़ा चलेगा, credit rating कर वालेंगे, उसके बाद सैल कर देंगे, securities paper, फिर receiving and paying, administration करेगा, कि यार, administration of assets का मतलब, time पर EMI आ रही है, या नहीं आ रही है, जो भी है, उसके बाद repayment हो जाएगा, फंड का, और उसके बाद क्या हो जाएगा, रिकोष्ट to originators, भगवान ही जनता है, आपको याद होगे, कि याद करना पड़ेगा, मैं बिलकुल भी ऐसा नहीं है, कि आपको रटवा दूंगा हर चीज, ये तो आपको कुछन उसके तो सोचना पड़ेगा, समटर, एक question आता है, तो total मिलाकर दो question हमारे तयार हो चुके है, पहला कौन सा तयार हुआ है, सर, पहला हुआ है, हमारा कितने participant होते है, ठीक, दूसरा कौन सा question तयार हुआ है, mechanism of securitization क्या होता है, तीसरा, फायदे क्या है, benefit of securitization, benefit, सर, benefit किस-किस को है, दो एंगल से बताना पड़ेगा, investors को क्या benefit है, और originators को क्या benefit है, originators को क्या benefit है, और investors को, ICICI को क्या benefit है, तो एक तो यार, यह समझ में आ गया, कि यह ratio में improvement हो जाएगा, एक सुनो, सुनो, वैसे सोचते हैं न यार, हाँ सर, सोचते हैं थोड़ा सा, ICICI को क्या benefit है, और investors को क्या benefit है, सर, ICICI को यह benefit है, एक ratio वाली बात तो अपने बताया था, yes, ratio, और दूसरा मेंने कहता है, यार, debt से क्यों, खुद क्यों bonds issue नहीं कर रहे हैं, तो मेंने कि केडी cost of debt है, वो कम हो जाएगा, अगर आप खुद से debt issue करोगे, तो cost of debt ज्यादा लगेगा, पर अगर SPV के थुरू, तो भई, SPV अलग में अलग, उसका तो कोई debt वेट तो है नहीं है, तो उधर cost of debt कम में काम चल जाएगा, दो, तीसरा off balance sheet item है, off balance sheet का मतलब off balance sheet funding हो रहे, it means, यार, it means हमने पैसे ले भी लि दिया, this is off balance sheet, दोनों चीज़ों को, हमने asset को हटा दिया, और काम कर ली, off balance sheet, अच्छा, और क्या हो सकता है, इसके अलावा, sir, अगर non-recourse है, समझे रहे, non-recourse, मतलब यार, मैंने जो assets बेचा है, और मेरा tension काता है, आप मुझसे कोई पैस, non-recourse, मेरे पास मत आना, तो मेरा tension मेरा management हो गया है, तो अगर मैं कहूं, इसके अंगल से, तो इसके अंगल से आपको फाइदे दिख रहे होगे, off balance sheet, financing, मतलब, capital release हो गया है, आपको पता भी नहीं लगा, बोलते हो ना, asset आपने transfer कर दी, off balance sheet, financing, महाच है, ये भी है, कि भई, आपका जो main काम है, वो दूसरा का है, उस पे focus करो, आप, आप कहां लगे हो, कि यार, more specialization business, जिस काम में specialization है, वो वाला काम कीजिए, आप कहां, बहुत इस issue, आप education loan, home loan, उसकी बात करो ना, आप कहां, पैसे वैसे वसूली कि, free करो, loan दीजिए, free किजिए, loan दीजिए, free किजिए, बस बात कता, अच्छा, और non-recourse वाली तो बात है, improve हो जाएगा, financial ratio, जैसे, car, capital, education, ratio, capital, education, ratio, पता है न, capital, education, ratio, कहां पढ़ाया था, merger में, formula क्या था, सर, formula था, हाँ, बोलो न, बिटे, formula क्या था, risk, capital, divided by risk, weighted, asset, ऐसे था, क्या formula, हाँ, सर, asset, कम हो जाएगा, yes, सर, capital में, यहाँ, debt नहीं आता है, capital, tier 1, छोड़ो, equity, capital की बात करो, क्या risk, weighted, asset, कम हो जाएगा, yes, उसके, वज़े से, क्या, car, capital, education, ratio, बढ़ जाएगा, yes, सर, debt, ratio, की तरह हो गया, debt, अलग है, इसनोंने, यूज किया, capital, education, ratio, मैंने, हलका से, पढ़ाया, merger में, हलक है, आप लोगों का, banking, पढ़ा हुआ, तो, मुस्से, जादा, knowledge है, आपको, capital, education, ratio, क्या हो था, सर, asset, turnover, ratio, भी, improve, हो जाएगा, और, reduce, हो जाएगा, borrowing, cost, एक बार, यात करे, yes, किसके, अंगल से, बात हो रही है, सर, बात हो रही है, investors के, अंगल से, इनवेस्टर के, अंगल से, किसको, benefit, किसके लिए देख रहे है, सबसे पहले, सर, पहले, ICIC, bank के, अंगल से, yes, मतलब, bank को क्या बोलते थे, originator के, अंगल से, क्या फाइदे बो, सर पहला फायदा, बलो भीते बलो बलो पहला फायदा यह है, सोचते है न आर, हां सोच लो, सर रेशो इंप्रू हो जाएगा, हमको तो यह अच्छे से यादार, चलो रेशो इंप्रू हो जाएगा, और ब़लन, और कौन से रेशो, सर एसे टनूवर रेशो, Después, Kauf रेशो, ratio improvement होगा ये तो हमको पता दूसरा सर more focus focus on more specialization in business हम अपनी business पे focus करेंगे दो हो गया और सर जो borrowing cost है वो reduce हो जाएगी अगर हमको issue करते था हमको पैसा भी आ गया है कम में आ गया है तीन और बोलिए सर इसके अलावा क्या क्या हो गया क्या क्या हो गए याद करो याद करो सर आपको याद नहीं है मुझे मेरा थोड़ी निक चाम है off-balance it financing कि ये सब दे चाहिए ये चाहिए more specialization improvement off-balance it financing please sir off-balance it financing है क्या actual में कुछ नहीं है पैसों का arrangement हुआ और debt भी नहीं आया आपने transfer कर दिया और पैसा आ गया बिना debt के काम हो गया तो ये चार चीजे आपको याद रहेगा कि नहीं रहेगा मुझे नहीं मालूँ सर एक बार फिर से अप ट्राइल करते एक तो ratio वाली बात तो पक्की हमको याद रहेगा क्योंकि benefit ICIC बैंक तो वही है दूसरा यार हम अपने business पे focus कर पाएंगे more specialization in business वह अला काम करेंगे तीसरा boring cost कम हो जाएगी दो point तो main है ratio improve हो जाएगा boring cost कम हो जाएगा ये main है इसके लाब off balance sheet financing लिख देना और इसके लाब more specialization in business लिख देना और non records वाली बात investor को क्या फाएदा भी है ये बताओ अगर आप investor हो आप securitization में जो security issue हो रही वो खरीद रहे तो आपको क्या फाएदा है sir investor को क्या फाएदा है investor को एक फाएदा मुझे दिख रहा है कौन सा क्योंकि देखो ना यार ये जब security खरीद रहा है तो वो जो security issue हो रही उसमें पैसा कहां से आएगा public से और एक public नहीं बहुत सारे लोगों से तो sir diversification हो रहा है आपको सोचो ना अगर मैं security खरीदता हूँ जो securitization process में issue हो रही है तो इस security इसके पैसे कोन देने वाला है sir SPV SPV नहीं दे रहा sir ICI वो भी नहीं दे रहा कौन दे रहा sir main है ना बहुत सारे लोग देने वाला है yes तो इसके बदले में मैं एक से पैसे वसूल करने वाला हूँ कि बहुत सारे लोगों से sir बहुत सारे लोगों से diversification ये तो मुझे एक समझ में आरा diversification okay दूसरा LIC तो हाई credit enhancer वो भी वो थोड़ा बहुत देगा और अगर recourse basis पे तो ICI को भी देना पड़ेगा ये दूसरा फायदा है बाकी तो आप देखना पड़ेगा क्या-क्या sir diversification of risk है और protection against default है दो चीजों का तो फायदा protection against default है और जाए diversification ठीक ये security की दोर पे issue हो रहा है और RBI की securitization में बहुत सारे rules and regulations है तो उस चीज का एक फायदा है तो investor को तो तीन ही फायदे दिख रहा है पहला मैंने diversification की बात किया दूसरा जो मैंने बात किया वो किसकी किया दूसरा जो आपने बात किया rules and regulations यहाँ थोड़े से hard है तो इसमें investor को फायदा और investor का default के against protection बहुत जवरदस्त है इन से मिलेगा इन से नहीं तो उन से मिलेगा उन से नहीं तो उन से मिलेगा कही नहीं तो मिलेगा इन मिलेगा ओके ठीक है sir तो क्या हमें याद हो सकता है benefit बस इसका उसमें उसमें mix मत करना बस हाथ जोड़ता हूँ इस chapter में यहीं दिक्कत है benefit पूछ ले तो features डाल देते हैं features तो मैंने भी पढ़ाए और advantage पूछूँगा तो mechanism डाल दोगे और participant कुछ भी मत लिखना please to the point लिखना तो ही number मिलेगा मैं simple सी बाद बोल रहा हूँ अगर यह जो points लिखा है कहां है भाई अगर यह जो points लिखा है black में इसके अलावा कुछ और लिखते हो तो number नहीं देखा सीथ है simple सी बाद बोल रहा हूँ इसके अंदर क्या लिखते हो doesn't matter पर यह वाले आपको heading लिखना ही पड़े आओ रट्टा मारे एक बार हाँ मतलब याद करे एक बार sorry रट्टा मारना अच्छा सब्द नहीं ओके सर तयार है सर यास मेरा काम ही है याद करवाना read करवाना मेरा काम नहीं है वो read तो आप कर लेना जितना आपके पास time होगा सर benefit दो angle है yes कौन कौन से दो angle है सर एक तो है किसके point of view से जल्दी बोलो जल्दी बो सर ICI bank bank नहीं यार क्या बोलते हैं originators के point of view से क्या क्या points है सर ratio वाली बात हम पहले number पे लिखेंग पहले तो off balance sheet आया फाइनेंसिंग लिख दो कि तो मज़े जाएक चलो off balance sheet financing दूसरा improve हो जाएगा ratio capital adequacy ratio तीसरा सर borrowing cost काम हो जाएगा चाहो था more specialization in business फोकस करेंगा उस पे investors के divergification याद रहेगा क्योंकि बहुत सारे लोगों से पैसे वसूल करोगे और दूसरा protection against default जबरदस्त है इसमें और तीसरा क्या था है regulatory requirement यहाँ जादा है तो total मिला कर अभी कितने theory theory ही हमारी 3 एक participant last में सबका एक बार revision कर लेंगे खतम करेंगे participant दूसरा mechanism और तीसरा क्या अभी जो बोला था मैंने किसर benefit क्या-क्या है करके ठीक है total कितने question है total 7 question है यह जो है यह main question है ठीक है अब ओके आगे बढ़े यह सर आगे बढ़ते और आगे आगे हम लोग इसके बात कि यार इंडिया में problem क्या है फिर इतना यार यह जब बता रहे investor को बहुत सारा फायदा है इनको फायदा है तो फिर problem क्या है यह उतना सुनने में नहीं आता है समझ रहे हो न कि अगर securitization से इतने सारे फायदे है bank को भी फायदा है और कि इसको investors को तो बहुत ही फायदा है तो फिर यह ज़्यादा चलन में क्यों नहीं है क्यों कि इंडिया में बड़ी समस्या है इन सब securitization को लेकर बहुत ज़्यादा समस्या फिर कौन कौन से समस्या है एक बार बता दोगे यस पहला stamp duty बहुत ज़्यादा वो तो हई वे debt आया मतलब stamp duty लगेगा और transfer of property act में लिखा stamp duty 12% तक लग रहा है stamp duty के चकर में कौन पढ़े उसके अलावा taxation taxation किसके hands में taxable होगा ये भी एक समस्या है interest के collection का काम कौन कर रहा है sir SPV और वो किसको transfer कर रहा है investor तो किसके hands में taxable होने वाला है इस पर अभी clear cut कोई है नहीं आप अपना दिमाग जरूँ चलाओ नहीं sir उसके hands में taxable होगा वो अपना दिमाग से नहीं होगा बैट्टे act में क्या लिखा है उसका अभी भी problem है तीसरा documentation securitization में जो documentation maintain हो रहा है वो जो lawyer है सब अपने अपने तरीके से अपने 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 से कोई standard format नहीं ओके accounting accounting नहीं है क्या अच्छा कोई बात नहीं है accounting में भी दिक्कत है अगर देखो तो पर चलो आप accounting debt market जो है वो inadequate है inadequate है debt market मतलब liquidity नहीं है ना यार मतलब यार ऐसा है कि जैसे equity में trade होता है जब बरदस्थ वैसे securitization का जो security है ना उतना liquid नहीं है debt market हमारे हैं का अच्छा नहीं है इस बात को मान लोगा and last foreclosure laws जो है ना वो दिक्कत खड़ा करता है सर ये समझा foreclosure law ये समझाऊंगा अगर default होता है ठेक जिन्होंने घर loan पे ले रख तो सर घर बेच देंगे क्या घर बेचना इतना आसान है नहीं बोलना आसान है कि जिसको home loan दिया उसने पैसे नहीं दिया तो हम उसका घर बेच देंगे ऐसा घर देंगे नहीं बेटे अब बहुत बड़ी बड़ी बाती आ जाएगी कोट जैगा सामने वाला बोल देगा ठीक अभी गरीवी चल रही है कोविट चल रहा है मैं दूंगा मैं मना कब कर रहा हूँ क्या तू भी कोट बोल देगा कि नहीं इसका घर बेच दू नहीं बिटे नहीं ये एक समस्या है एंडिया में तो बस और सर मतलब लो सपोर्ट नहीं करता है लेंडिंग इंस्टियूट को वो एक प्रॉब्लम इसलिए सिक्यूरिटाइजेशन में थोड़ा सा रिस्क है ही है तो इंपोर्टन क्या इस टाइम ड्यूटी जादा है टेक्सिशन की समस्या है कोई की डॉकुमेंटेशन मतलब लेकॉप स्टेंडिडाइजेशन है इनेडिक्वे डेट मार्केट है और इफेक्टिव फोर्क्लोशल ला है इस प्रॉब्लम्स इन सिक्यूरिटाइजेशन एक नया एड हुआ है इसमें रिस्क इन सिक्यूरिटाइजेशन में फिर से बोल रहा बताओ भई क्या-क्या प्रॉब्लम्स क्या है प्रॉब्लम्स कहा है सर इंडिया में ही प्रॉब्लम्स है कि हाँ जी बेसिकली इंडिया में प्रॉब्लम्स है बाकी जगा अब उत्रा नहीं है सर यहां क्या प्रॉब्लम्स है इस्टाइम ड्यूटी सबसे बड़ी बात अच accounting accounting भी लिखा होना चाहिए पता नहीं इसमें accounting लिखा है एक बार में देखनों कि accounting में भी तो दिक्कत है ना यार off balance sheet item का कैसे accounting होगा पर नहीं लिखा होगा तो नहीं लिखेंगे भाई सर accounting होगा ना यार हम बताते हैं आप मत बताओ मुझे सुनना भी नहीं आपसे हाँ accounting भी तो है यार वोई तो इसमें लिखा नहीं है प्लीज आप लिख लेना sorry मेरे माइन में वह था कि यार accounting लिखा होना चाहिए था पॉइंट नंबर सिक्स कॉंसर डाल देना एकाउंट है एकाउंटिंग के आगे तो accounting में आपसे ज़्यादा कौन लिखेगा कि सर इसका accounting किसके बुक्स में क्या होगा यह भी एक समस्या एक्ट्वल में सेल है तो सेल है की नहीं है अगर सेल है तो फिर इससे कैसे वसुल कर सकते है आई-से आई-से बहुत वड़ी समस्या है जब एक्ट्वल में एक्ट्वल में सेल बेच रहे है तो आप आई-से आई-से इस कौन वसुल कर सकता है सवाली पैदा नहीं होता और अगर नहीं बेच रहे हो तो फिर तो और दिक्कत की वात है तो accounting भी उतना ज़ादा उसके अलावा हमारे तीन subject tax, account और law मतलब सर अच्छे से बुलो, एक तुशा। टायम डूटी, उसके अलावा, उसके अलावा, taxशन का आता पता नहीं किसके चैक्सबल होगा, accounting का आता पता नहीं, accounting कैसे होगा और जो foreclosure law है हमारे हां का वो किसके favor में बात करता है oblisers के favor में बात करता है ठीक है और सर जो lack of standardization है जो documentation होते है securitization के वो अच्छे नहीं है ठीक एक standard format में नहीं है और इसके अलावा कुछ था क्या भाई इन्हें हाँ debt market हमारे हां का ineffective है liquidity उतना अच्छा नहीं है आराम से आप निकल नहीं सकते बाहर एक बार वो घुस गया है तो तो कितना point हो गया हमारा सर चार point हो चुका है एक बार उसको revise करें सर वो हम कर लेंगे नहीं मैं जान दो हूँ आप कर लोगा मेरा काम ही है यहां कि मैं आपको याद करवा दू पहले में क्या पढ़ा था फिर last के दो point बढ़ेंगे तो पूरा revision करेंगे खतम बस इतना ही तो है सर फिर्ष्ट में क्या पढ़ा था सर फिर्ष्ट में हमने पढ़ा था कि कितने participant होते है एक था primary एक था secondary वो कर लेंगे सर प्राइमरी में कितने लोग थे सर प्राइमरी में तीन लोग थे originators SPV investors secondary में कौन थे सर है secondary में बहुत सारे लोग थे obligers rating agency credit enhancer receiving and paying agent और एक कौन था यार इधर कौन था सर structurer और एक trustee yes participant के बाद mechanism mechanism में होता क्या था सर हम पहले IC ICA bank क्या करेगा pull करेगा मतलब group बनाएगा assets का creation और pull of assets पहला step सर उसको बेज देगा SPV को दूसरा step सर SPV उसका rating करवाएगा तीसरा और फिर उसको security issue करेगा चौता फिर administration होगा receiving and paying agent पाचवा और फिर repayment होगा fund का छटवा और फिर records to originators हो जाएगा हो जाएगा तो यह था दूसरा उसके बाद हम लोग आगे चले उसके बाद किसकी बाद कि benefit यह याप करना मुसके लिए थोड़ा सा पर फिर भी सोचते हैं benefit दो angle से देखना सर originators के angle से और investors के angle से originators के angle से मैं theory नहीं पढ़ाता हूं यार मैं क्या बोलू मुझे यह आपको homework देना चाहिए theory पर सर originators के angle से कुछ फायदे थे पहला off balance with financing बिल्कुल सही रेश्यो इंप्रूमेंट हो जाएगा ठीक है financial ratio सहीं बोल रहा है दो सर more specialization in business हम जिस काम में उस काम में focus करें तीन चौहता और सर borrowing cost कम हो जाएगा बिल्कुल सहीं इसके अंगल से कौन है यह investor के सर डाइवर्जिफिकिशन है हां और क्या है चलो याद करते याद करते सर protection अगेंस डिफाल्ट और तीसरा आर बीए का रूल से इंडिया में क्या प्रॉब्म है सर इस्टाइम ड्यूटी बहुत है टेक्सिशन का समस्या एकाउंटिंग का समस्या और लेक अप स्टेंडिडाइजिशन है documentation और ठीक नहीं है मतलब कोई standard format नहीं है और inadequate debt market है वोई भूल गा थे पिछली बार inadequate debt market है डिपैन करता है और last में क्या था भई last में फ्रर लास्ट में था last में फोर्क्लोजर लॉग 3 subject तो याद रखना पड़ेगा taxation हो गया accounting हो के law हो गे बागे तो 3 हो जाएगा थोड़ा सा water break ले लोगे क्या हम मैं पानी पीनू एक बार और कितने question है और दो ही question है basically बस pricing on security और कुछ नहीं है तो break ले लेता हूं मैं दो मिनट का break लेता हूं और उसके बाद फिर securitization instrument की बात करेंगे जीज हाँ जी थियरी है थोड़ा सा बोर तो लगेगा option ही नहीं है अमारी बास okay अब क्या है किया security जो issue करता है कौन SPV लिखना नहीं है सब लिखा हुआ है जो SPV issue करता है क्या securities वो security क्या होता है या इक्विटी होता है या फिर कुछ और होता है या फिर short term instrument short term तो होता नहीं है होता क्या तो बहुत वह तीन टाइप के होता है उन्होंने तीन एक का नाम लिखा पास्तू सेर्टिर्फीके ट पी एष पास्तू सर्टिफीकेट और एक क नाम हैente neglected certificate तो C होता है सर और यह पे सेक्यूरीटी इस प्लीज नाम में गंफियूज नहीं हो नाम और क्सा butterfly सर इस्ट्रिप्ट यह तीन टाइप के सिक्यूरिटी एश्यू होती है एक बार समझाओगे सर समझा रहा हूँ देखो भाई यह थोड़ा सा टेक्निकल टॉपिक है इसके अलावा फिर कुछ है नहीं पहली बात यह है कि इन्वेस्टर बोलेंगे कि पैसा कैसे मिलेगा सुनो सिंपल है पैसा हमें अबलाइजर से तीन रुप में मिलता है तीन कहां दो ही तो सर इंटरेस्ट और प्रिंसिपल नहीं एक प्रीपैमेंट भी होता है और बोले जैसा पैसा मिलेगा भाई वैसा पैसा हम आपको देंगे जो भी मिलते जाएगा proportionately हम आपको देते जाएगे जो भी मिलते जाएगा देते जाएगे this is pass through certificate इसमें कुछ है नहीं है जो पैसा हमें मिलेगा वो पैसे हम transfer करेंगे pass through certificate और एक होता pay through security इसमें एक दिक्कत है मालू में सर किन लोगों को दिक्कत है एक वो जो पर्शन है ना जो रिस्क कम लेना चाहते बहुत कम भया हमको ऐसा है कि fix बता दो 10 बस खतल मतलब यार मिलेगा तो दोगे मिलेगा तो दोगे ज्यादा return मिलेगा ज्यादा नहीं चाहिए return कम भी चलेगा पर पक्का करो ना यार ये क्या है मिलेगा तो देगे ऐसा नहीं एक term fix हो जाए एक rate of interest कम मिलेगा तो चलेगा और हमें एक time fix हो जाए कि यार हमें इस साल इतना मिलेगा ही मिलेगा इस साल sorry वीडियो बन दोगा था इस साल इतना मिलेगा नहीं मिलेगा वस इत मिनस ऐसा है कि इसमें ज्यादा मिलेगा तो ज्यादा दे दोगे कम मिलेगा तो कम दे दोगे हमें उससे मतलब नहीं हमको fix कर दो इतना मिलेगा that's it अगर आपके पास कभी ज्यादा जाये सुनना ध्यान से अगर आपके पास prepayment हो जाए prepayment समझ रहे होन सब लोग yes home loan 20 साल का है और उससे पहले payment कर देते हैं लोटरी लग गई है किसी person को किसी obliger को लोटरी लग गई है तो उसको बलते प्री पैमेंट तो बहुते प्री पैमेंट जादा आगे है तो आप हमको जादा वापस मत करो आप उसको कहीं investment कर दो SPV SPV आप extra कहीं investment कर दो पर हमारा हमको tension खतम चाहिए हमको risk कम लेना है तो फिर issue होता है pay through securities pay through securities उसमें एक term होती है कि एक loan है कोई 10 साल का है पास साल के लिए security issue हो जाएगी पास साल के लिए security जैसे आते जाएगा देते जाएगी सर कुछ पैसे जल्दी आगया prepayment का तो SPV इसको कहीं invest करेंगी पर उनको उसी period में मिलेगा pass through certificate में सर जैसे आएगा ज्यादा आएगा तो ज्यादा देदेंगे कम आएगा तो कम देगे और pay through security में जैसे आएगा एक fixed maturity होगा जो आते जाएगा आते जाएगा देते जाएग जितना बनता है सामने वाले का और extra आ गया तो investment सर इस्ट्रीब्डी security के है नाम से लगेगा इसके अंदर दो है एक है interest only securities और दुसरा है principal only securities मतलब समझ रहा है मतलब सर समझ में आ गया थूड़ा बात पर फिर भी एक बार समझा दो बोले दो टाइप की securities है भाई सब दो टाइप की यह interest only मतलब जो interest का आएगा वो interest का आपको मिलेगा जो यह share खरीदेगा जो यह security खरीदेगा उनको वही पैसा दिया जाएगा जो obliger से मुझे interest के रूप में मिल रहा है जो aim आई आता उसके दो पार्ट आते interest तो इंट्रेस्ट वालों को interest देदेंगे principal वालों को principal देदेगे that's it okay sir और यह जादा risk की बोला जाता है क्यों sir sir उसकी वजह सुना सुनोगे ध्यान से लोगों का क्या क्याना मैं पढ़ा दूँगा ना तो वह जाला समझना है काम भी हो जाएगा तो securitization instrument में तीन instrument लेखा है एक है pass through certificate इसको क्या बोलते है पी टी सी पी टी सी पास्थू सर्टिपिकेट और एक है pay through securities PTS PTC transfer the entire receipt to investor proportionately इसमा कुछ लिखने की जरूत में और different tranche बना दिया जाएगा आपको क्या 10 साल दस साल के लिए ट्रांश बना दिया एक चार साल के लिए ट्रांश बना दिया एक पास साल के लिए उस तरह से हम payment करेंगे और prepayment जो आएगा उससे short term investment कर देंगे बात समझ में आ रहा ना हमारा target था कि यार इतना पैसा आएगा हम इतना दे देंगे that's it सामने वाले का उससे साब से हमने maturity भी decide कर दिये चार साल हर साल आपको इतना इतना मिलेगा और extra permit आ गया किसी की बज़ा से तो हम extra नहीं दे देंगे इसमें जो आएगा सब की सब देंगे इसमें जितना बनता था उतना दे दिया इस साल का बाकि हम investment कर देंगे और distributed security दो टाइप का interest only security और principal only security में यह सिर्फ interest रिस्यू करेंगे principal only security के holder सिर्फ principal वसूल करेंगे बस इसमें एक दो पॉइंट टेक्निकल है अगर interest rate बढ़ता है market में तो interest only security का price बढ़ जाएगा मतलब भाई साब आपने हमसे borrowing की बात जिन्नोंने home loan ले रखा मैं उनकी बात कर रहा हूँ मार्केट में तो बड़े महगे rate पे loan मिल रहा है rate of interest ज्यादा है market में जहां है ICIC इसे लिया है उसको प्यार से interest देते हैं बात खतम क्योंकि market में दूसरी जगह जाओगे तो rate of interest ज्यादा है तो फिर interest हमको time पर मिलेगा सही मिलेगा और इसलिए interest only security का price बढ़ता है अगर market में rate of interest बढ़ता है तो interest only security का price भी बढ़ेगा यहां तक समझ में आता है यस सर और सब prepayment हो जाएगा जब market में rate of interest कम हो गए टेक्निकल चीज है समझ में आ गया तो ठीक है ने तो लिखे दे न market में rate of interest कम हो जाएगा तो जो लोग हमसे ICICIC ज़्यादा rate of interest पे loan ले रखे वो पैसे प्रीपैमेंट करने का सुचेंगे कहेंगे यार बहार से उठाव ना दूसरी बैंक से फोन आता है जनरली कि रीफाइनेस करवा लो पता नहीं आपको आया होगे रीफाइनेस करवा लेजिए इट मिंस ICICI वाले को निप्टाओ हम दे रहा है पैसे और हमसे लोग ले लिजे कम rate of interest तो उसकी वज़े से प्रिपैमेंट बढ़ जाएगा और प्रिपैमेंट बढ़ने की वज़े से दिक्कत क्या मालूम है interest only security का price गिर जाएगा सब क्यों simple है ना भाई पैसा तो जल्दी मिल जाएगा पैसा जल्दी मिल जाएगा सर पैसा मिलेगा का interest का दो बाती कितम हो गया हमने सूचे थे interest मिलेगा कहा interest मिलेगा सबने प्रिपैमेंट कर दिया इसलिए price गरेगा सरी तो बहुत technical language है हां लिखना है तो लिखना नहीं तो आप क् principle only security market yield गरेगा तो principle only security गरेगा सर क्यों उसकी वज़ा है अब सुनो पता नहीं आपको समझ में आएगा कि नहीं आएगा हम लोगों को ना पहले से जब हम security issue करते हैं तो हम लोग एक अनुमान लगा लेते हैं कि इतने लोग कम से कम prepayment करेंगे प्रीपैमेंट इसलिए नहीं करेंगे कि market में rate of interest कम हो गया है इसलिए भी कि बहुत सारे लोग होते चलो यार कहीं से पैसा आ गया चलो खतम करते खतम करते लो एक हमारा अनुमान होता है कि इतने लोग कम से कम prepayment करेंगे इतना पैसा हमारे पास आएगा आएगा अब हुआ क्या market yield बढ़ गया तो जो prepayment करने वाले थे अब नहीं करेंगे prepayment market yield बढ़ गया मतलब market में rate of interest बढ़ गया है तो वो हमको क्यों prepayment करेंगे आप को सोच नहीं तो market में पैसा लगा देंगे ना भाई home loan चलने दोना या market में पैसा लगा उससे जो हमारा अनुमान था कि पैसा आएगा वो उतना पैसा नहीं आएगा अनुमान था प्रिपैमेंट आएगा उतना पैसा नहीं आएगा इससे लिए जो principal only security उसका price गिर जाएगा सर टेक्निकल है हाँ टेक्निकल है मेने नाम नाम याद करोगे तो भी चलेगा मत लिखो टेक्निकल सर्थ कुछ लिखती हो तो भी कितने टाइप की security इस्यू होती है तीन कौन-कौन सा pass through certificate, pay through security और strict के अंदर दो interest only और principal only इतना भी लिख लोगे कि interest only securities holder को वही portion मिलेगा जो interest के रूप में आ रहा है और principal only securities के securities holder को वही पैसा मिलेगा जो principal के रूप में आ रहा है including prepayment ठीक, ओके तो कितने टाइप के securities हो गई और यह लिखना आसान है बहुत मुस्किल नहीं ठीक है चले आगे, यसा features आप यह बहुत बेकार point है यह तो रटना ही पड़ेगा, features आपको याद करना पड़ेगा समझाए जबर दे रहा हूँ पर यह तो totally याद करना पड़ेगा आखे, securityization में होता क्या-क्या है सर, होता security issue होती है, और क्या होता है सिर्ब इतना नहीं, इस यहाँ कुछ अलग point है इसको याद करना, creation of financial instrument main क्या है, सर security issue करना है, वो ही तो है सब्सक्राइब कर रहा है फाइनेशल इस्टेटमेंट का सिंपल है बंडलिंग अन बंडलिंग का मतलब समझ रहा है मैं हूँ ICICI मैंने एक होम लोन जो 10-10 साल के थे होम लोन आटो लोन वगेरा एजूकेशन लोन थे मैंने होम होम लोन का एक बंडल बनाया और SPV को दिया य उसको खोल दिया और इस्टियू कर दिया बंडलिंग का मतलब क्या है क्रेblock अपलाइप असेट्स और ब्रोकन इंटू इंस्टूमेंट बंड advances दे रखे थे home loan के रूप में वो बेज दिया risk उन पर चलागा SPV के वो तब होगा जब कौन सा non-recourse basis पे non-recourse पे it means sir इन्होंने क्या किया जो loan दिया था वो asset को बेज दिया SPV को अब हमारा tension खतम non-recourse basis पे बेज दिया कि अगर पैसा डूबा तो कोई हमारे पास मताना that's it structural finance का मतलब सर पैसा generally कैसे लेते किसी से उधार लेते यहां आपने structural मतलब समझते होना है और आपने instrument बना कर issue किया है यह तो आपको बानो है trenching sir loan को आपने split कर दिया several part में बिलकुल loan दस साल का loan trench trench और homogeneity मतलब आपने एक group बनाया है सारी चीज़ों का sir features याद करना बहुत मुस्किल है main main बाते याद हो जाएगे sir creation कर रहे हम financial instrument का bundling और unmundling कर रहे है वो भी बात समझ में आती है और sir इसके अलावा किया trenching trenching का मतलब क्या होता आपने अलग-अलग trench trench तो समझाया था interest trench का मतलब होता आपने अलग-अलग maturity का आपने loan issue किया structural finance है okay sir और homogeneity के मतलब होता है आपने group बनाया है asset sir ये ये मुस्किल है थोड़ा सा याद करना features features मैं आपको humak दे रहा हूँ आप जानो इसको कैसे याद करोगे क्यार ये feature मैं ये नहीं बूल सकता कि आ नहीं सकता आ सकता है आ सकता ये आने की उम्मिद कम है pricing of securitized instrument आने की उम्मिद है आज तक आया भी नहीं surprising का मतलब यार जो security paper issue कर रहे हो उसका price क्या रखना चाहिए उसका price क्या होना चाहिए दो अलग-अलग angle से सूचो अगर मैं सोच रहूं कि मैं खरीदने का सोच रहूं ये paper तो मैं कितना पैसा दे सकता हूं अगर मैं investor के angle से सोचो तो sir इससे जो cash inflow आएगा उसका present value discounting cash flow techniques और जो कितना गया और मेरे जेब से जो गया outflow उतना पैसा मुझे आना चाहिए कम से कम उतना चाहिए तो outflow को amortize करेगा वो देरा एक साथ और मिलने वाला 10 साल में तो sir वो क्या करेगा future value penalty निकालेगा बस वो भी काम करेगा अब discounting कर रहा है वो आपका क्या करेगा future value निकालेगा present value निकालेगा future value निकालेगा एक साथ आज दे रहा हूं तो मुझे कितना आना चाहिए time pass है topic कोई मतलब नहीं है मतलब फिर भी दिया है तो पढ़ लिया pricing of securitized instrument originators के अंगल से outflow जी है जो किया उसको amortize करेगा और investors के एंगल से discounting cash flow techniques and the last securitization in India बिलकुल आज तक नहीं आएगा ना आया है ना आएगा पर लिखा है इसलिए मैं बढ़वा देता हूं कहां से start हुआ था sir इंडिया में सबसे पहले कौन किया था city bank ये पढ़ना पढ़ेगा आपको ओके sir सिर्फ sir उसके बाद इससे related कोई act आया है कि जो investor के एंगल से बात करता तो ये act आपने पढ़ा होगा so surface act surface act और फिर बताना पढ़ेगा कि धीरे धीरे Indian capital market में grow हो रहा है grow हो रहा है Indian capital market जो securitized instrument हो रहा है उसमें भी grow हो रहा दीरे दीरे market बड़ा सरे time और फिर उसके बाद जैसे city bank पहले आया है फिर IC ICA bank आ गया HDFC आ गया फिर सेबी ने लाओ किया कि बाहर वाले भी आ के investment कर सकते हैं सब कहानी किस्से हैं ये भी homework feature homework है मैं नहीं करवा सकता और ये भी homework है ये नहीं आएगा ये नहीं आया है और वो भी नहीं आया है features आ सकता है तो sir हाँ बोलो खतम करें क्या ये तीन topic है जो अभी मैं नहीं करवाँगा break के बात करवाँगा एक था मतलब second part में करवाँगा एक था हमारा risk in securitization risk in securitization problem नहीं risk in securitization और एक है tokenization आया हुआ है जिसमें blockchain concept मुझे पढ़ाना है बस खतम तो sir वो कितने मिनट करेंगा 15-20 मिनट उससे ज़्यादा निजोग पर उसस second part में क्यों करवा रहा है क्योंकि वो मुझे थोड़ा अलग से करवाना that's it जात कर ले finally क्या-क्या बढ़ा था yes पहला point बताते जाना yes sir participant बताओ जल्दी से कितने है main main जो question उसको तो याद करना पड़ेगा फाले features याद ना हो चलेगा किस तरह से pricing कर तो याद ना हो players participant कितने हो तो याद करना पड़ेगा sir primary secondary primary में बोलो कौन-कौन से sir primary में एक तो उपर वाला था जिसको बलते थे originators SPV originators SPV और investors secondary के बात करो sir secondary में जो टूटल थे बहुत सारे थे उसमें obligers था एक बिल्कुल उसके अलावा sir एक rating agency था एक credit enhancer था receiving and paying agent था एक trust ही था हो गया ना sir एक structural था ठीक है तो यह participant हो गया उसके बाद mechanism में क्या आएगा जड़ा बताओ second question sir पहले creation करेंगे pull up assets mechanism में हाँ sir creation वो ही तो था ना है creation pull up assets वो ही तो भूल गया थे हम लोग pull बनाएंगे assets का ठीक है फर security sell करेंगे sorry assets sell करेंगे किसको SPV को SPV rating कर वालेगा फर security issue करेगा कर दिया उसके बाद administration होगा receiving and paying agent वाला उसके बाद repayment होगा fund का repayment होगा fund का और चाहो तो recourse to originator हो सकता है ठीक है sir यह mechanism भी हो जाएगा हमसे उसके बाद चले आगे उसके बाद benefit हाँ यह मुस्किल है benefit benefit किसके एंगल से दो अलग-अलग एंगल से कौन-कौन से एंगल sir एक originators के एंगल से और एक investors के originators को क्या फायदा है sir originators को क्या फायदा है पहला तो off balance and financing वो तो याद हो गया sir वहीं भूल गया थे off balance and financing दूसरा sir ratio में improve हो जाएगा तीसरा sir cost of debt कम हो जाएगा cost of boning कम होगा more specialization in business रहेगा investors sir तीनी तो थे पहला आपने बताया था divergification और दूसरा नीचे कुछ बता protection against default और तीसरा SEBI का और RBI का rules and regulations आया यह लिख लेंगे sir ओके इसके बाद क्या आया था उसके बाद आया था problem in a securitization in India तीन act थे एक तो ishtam duty था और तीन act थे तीन हमारे subject थे कौन-कौन से accounting था taxation था और foreclosure law था ठीक है तो चार तो वैसी हो गया और inadequate debt market और documentation standardized नहीं है वाव समझा आ गया है तो उसके अलावा securities कौन-कौन issue होते तो तीन था कौन-कौन साथर एक होता था pass through certificate जो आएगा ते देंगे एक था pay through securities जो आएगा सब नहीं देंगे जो बात होगी हम आपको fix देंगे extra आ गया है तो हम invest और फिर था strip में दो थे interest only और principal only और सबसे question था features of securitization features में क्या था sir financial instrument को create ही तो कर रहे है security तो बना रहे है हम लोग ठीक है bundling and bundling sir ये भी बात समझ में आ रही थी मुझे तो दो point याद है इसके लावा sir ये structure and finance है बिल्कुल सही और सर और क्या लिख सकते features याद करना पड़ेगा homogeneity trenching करते हैं trenching मतलब branch अलग-अलग low ने अलग-अलग maturity period का अलग-अलग low issue कर सकते ये trenching था ठीक और एक group का homogeneity का मतलब क्यों होते है समझ रहे हो ना bundling बोलते है bundling जैसे 12 साल की maturity का एक bundle बनाया 12 साल की maturity वाल एक bundle बनाया तो bundling करके आप इसको आप homogeneity बोल रहे है और tools of risk management तीन अच्छा तीन पॉइंट ही में तो कोई दिखकत नहीं चार ही तो पॉइंट लिखना चार नवर का गोश्र आए गया creation of financial instrument bundling and unbundling ठीक है tool of risk management tool of risk management का मतलब है कि सर हम अपना समस्य अपना जो burden था ना सामने वाला डूबा लेगा तो अब हमारा टेंसर नहीं हमने बेज दिया तो तीन पॉइंट तो हमको वैसे भी याद हो जाए सर चार नंबर का कोश्र नहीं तो छे लिख सकते के लिख सकते तो उसे चार लिखोगे तो क्या पूरे नंबर मिनेगे मेरे पास आंसर सीट में ने लिख आया हूँ पिछलों सर प्राइजिंग कैसे करते दो अलग एंगल से सोचो एक ओरिजनेटर कैसे प्राइजिंग डिसाइड करेगा और एक इन्वेस्टर्स डिसकाउंटिंग कैस्ट्रो टेक्निक्स और यह तो बेकार की बात है कि यार इंडिया में क्या यह तो पढ़ा हो यह तो पक्का हो हो ठीक है अब खतम कर रहा हूं है यह वाला पार्ट पार्ट नंबर टू में इंपॉर्टेंट होगा उसमें तीन ही है एक तो मुझे करवाना है क्या रिस्क इन सिक्यूरिट आज़ेशन यह नया आया है रिस्क इन सिक्यूरिट आज़ेशन लीगल रिस्क रिज्ट रिमार्गर सिंपल है और दूसरा टोकनाईजेशन करके आजा हुगा है जिसमें ब्लॉक्चैन कॉंसेट समझाया तो चलो मैं भी समझा दूँगा बस सब बड़ी मुश्किल से पंधरा मिनट लगेगा अभी मैं खतम कर रहा हूँ पार्ट नमबर वान हर चेप्टर में ऐसे ही होगा जो फाइनेशियल पॉलिसी वाला चेप्टर है वो चेप्टर ही आदे घंटे का ठीक है तो इसके बाद रिस्क मैनेजमेंट होगा इस चेप्टर के बाद और उसके बाद बस इतना ही तो है मतलब सर्थ टोटल मिलाकर दो घंटी की थेयरी और बच्च वी क्या चल रहा था सा सिक्यूरिटाइजिशन और सिक्यूरिटाइजिशन में मैंने पहला पार्ट करवा दिया दूसरा पार्ट करने के लिए आपको पहला पार्ट किया होना चाहिए तभी ये दूसरा पार्ट समझ में आएगा नहीं तो सिक्यूरिटाइजिशन समझ में नहीं आने वाला अब जो मैं करवाने जा रहा हूँ अच्छा और एक बात कि जो सिक्यूरिटाइजिशन में अब ये जो second part में चल रहा हूँ वो amendments है It means ये है कि पहले सिक्यूरिटाइजिशन में ये नहीं था और अब ये आ गया है तो ये अब जादा important हो गया ऐसा नहीं है कि पहले वाला important नहीं है पहले वाला तो important है जेकर अब ये जादा important हो गया तो सर पिछली glass में हमने सिक्यूरिटाइजिशन में किया क्या है क्या पढ़ा था पिछले part में थोड़ा बहुत याद दिला सकती हो कि हाँ थोड़ा बहुत याद दिला दूंगा सबसे पहले हमने सिक्यूरिटाइजेशन में क्या पढ़ा था सर सिक्यूरिटाइजेशन में हमने बैनिफिट वगिरा पढ़ा था सिक्यूरिटाइजेशन प्रोसेस क्या होता यह पढ़ा थ originators कौन होता है हांसर इधर कोई होता था originators खीक है originators के अलावा borrower होता था yes special purpose vehicle होता था और investors होते थे हांसर याद आ रहा याद आ रहा उसमें हमने securitization अलग-अलग angle से भी पढ़ा originators के angle से क्या benefit है और investors के angle से क्या benefit है कितने लोग participant करते थे तो participant होता था और secondary participant होता है mechanism पढ़ा था ठीक है sir फिर एक पढ़ा था problem in securitization in India इंडिया में क्या problem है तो मैंने बात किया था यार इंडिया में problem यह time duty ज़्यादा है accounting का अता पता नहीं है taxation का अता पता नहीं है documentation क्या होना है debt market उतना हमारे पास adequate नहीं है और जो foreclosure है उसमें कुछ समस्या है वो क्या पढ़ा था problems in securitization in इंडिया अब एक नई theory add हुई है risk in securitization risk in securitization तो मुझे क्या लग रहा है कि मुझे यह लग रहा कि आप कहीं mix ना कर दो exam में और exam में अगर mix करोगे तो number कटेंगे और mix करने की कर रहा हूं problems in securitization in इंडिया वो अलग है और risk in securitization ही अलग है आपको यही points लिखने पड़ेंगे अगर आप problems वाला point लिख किया जाओगे खिलकतम हो जाएगा यहां इंडिया में क्या हो रहा है कि सर एकाउंटिंग का problem है टेक्स वो इंडिया में problem है मैंने का उसके अलावा सिक्यूरिटाइजिशन कहीं भी क्यों ना हो रहा हो उसमें कुछ टाइप का risk है पहला risk की बात किया है मैंने यहां लिख दिया है प्लीज यह theory अच्छे से करके जाना मैं याद करवा रहा हूँ याद करवा दो प्रेलिट रिस्क या counterpart रिस्क सर इसका मतलब क्या है हमने कहा था कि हमने मैं हूँ कौन मैं हूँ बैंक और मैंने किसी को लोन दिया था housing fall finance क्या है मालूम है समस्या है default अगर अगर जिन लोगोंने loan ले रखा है house loan home loan जिनोंने ले रखा है उन्होंने default किया तो क्योंगि counterpart रोड़ कर सकती सर उनका घर बेच देंगे इतना असान नहीं होता घर बेचना कहना असान है कि हम यह कर देंगे वो कर देंगे loan लिया है पैसे देने पड़े कि इतना असान नहीं होता एक्ट laws बहुत अलग है उसके लिए तो यह problem है कि अगर जो borrower है उन्होंने default कर लिया तो पैसे किस से वसूल करेंगे और especially non-recourse basis पे non-recourse आपको समझ में आता है अगर इन्होंने default किया तो investor मुझसे बैसे नहीं मांग सकते मेरा non-recourse basis होता तो मुझसे मांग भी सकते थी non-recourse basis तो पहला अगर जिनको loan दिया उन्होंने धुका दे दिया तो जिसको बोला जाता borrower और अगर bankrupt हो जाए तो ठीक है रिस्क of bankrupt एक यह रिस्क है पहले इसको मैं save कर लूँ किया सर जिसक क्योंकि मैं इसमें लिखूंगा ना तो फिर दिक्कत में पढ़े जाओगा है हाँ सर सर ठीक है छी रिस्क in banker ठीक है सर तो यह एक रिस्क हुई इसके अलावा सर याद रहेगा ओके सर ओके सर रिस्क इसका counterparty risk या credit तूसरा है legal risk इसका legal risk क्या है legal risk बस वही चीज़ तो मैंने बताया कौन default करेगा जिसने house loan लिया है उसका घर खाली करवा सकते हैं क्या तर करवा देंगे क्योंकि या loan लिया है उन्होंने अगर loan का क्योंकि registry का paper तो हमारी पास है bank के पास है अगर सामने वाले ने loan का repayment नहीं किया house loan का तो हम उनका घर बेज देंगे bank उनका घर बेचने का power रखती है कोट में जाईए अब कैसे power रहते हैं कोट में जाना पड़े और कोट जनरली किसके favor में decision देता है जनरली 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 जिसने house loan ले रखा है उसके favor में generally discussion देगा क्योंकि वो बताएगा कि देखो साब अभी covid आया था और covid आया था तो मैं कम मना कर रहा हूं कि मैं pad नहीं क decision आता है तो यह legal risk है भाई dispute होगा तो आपको नहीं मालूम कि legal ownership किदर जाएगा और इसके अलावे भी बहुत सारी चीज़ है ओके ठीक है तो दो टाइप के risk सर एक कौन सा counterparty default करेंगे और दूसरा legal risk होगा मतलब ownership में भी तो बहुत ज़्यादा जंजट होता है बैंक कई कई जमीनें ऐसी है जो बेस दी गई और अता पता नहीं ownership कोई और है किसी और को और बैंक तो इस पर लोन भी दे रखा ऐसा हुआ है हुआ लीगल रिस्क होगा और तीसरा कौन सा है market risk याद रखना पड़ेगा मैं रटवाऊंगा मैं क्या पढ़वा रहा हुआ हूँ risk in securitization तीन टाइप का risk counterparty risk, legal risk और market risk सर market risk क्या है वो समझा रहा हूँ उसमें सबसे पहले macro economic risk ultimately बस चल क्या रहा है चल ये रहा है कि अगर borrower धोका दे तो क्या होगा अगर सामने वाले ने धोका दिया तो हम investor को पैसे नहीं दे पाएंगे कहां से देंगे जिन से पैसे आने था उन्होंने पैसे देने से मना कर दिया ओके तो और क्या risk हो गया सर और ये कहना क्या चाहता macro economics उनका ये कहना कि देखो भाई अगर economy में recession होता है recession किस वज़े से हो सकता है बहुत सारा inflation की वज़े से होता है inflation बढ़ा तो हो सकता economy down होगा या फिर महगाई बढ़ी तो inflation हाठी के न सर आपने तो बोला और GDP कम हो जाएगा और भी बहुत सारी risk हो सकते macro economic factor बहुत सारी हो सकते मैं simple सी बात बलूँ अगर economy recession में होगा तो लोग बरबाद हो जाएगी अब ध्यान से समस्दा एक उन्होंने example के थूरू समझाया है आप ही की book में वो example ले ले रहा हूँ आप चाहो तो लिख लिए ना और क्या बात किया उन्होंने उन्होंने का देखो ऐसा होगा तो फिर लोग सामान कम खरी देंगे ठीक है कामान कब खरीदेंगे तो ट्रांसपोर्ट का कम यूज होगा ठीक है भई अगर ट्रांसपोर्ट का यूज नहीं होगा तो कॉमर्शियल वहिकल जो है उसका यूज नहीं होगा ठीक है और कॉमर्शियल वहिकल का यूज नहीं होगा तो जिन्होंने कॉमर्शियल वहिकल जो ल कोमर्शियल वहिकल के उपर लिखा हुआ सारी बात यह उन्होंने कोमर्शियल वहिकल के कि देखो एक चीज के एकोनॉमी के रेशिशन होने से लोन नहीं पैड होगा और लोन पैड नहीं होगा तो आप इनवेस्टर को पैसे कहां से दो कि यह भी तो इस रिस्क है अगर market down होगा तो आप खतम, bank भी खतम, bank खतम तो जिन्होंने investor ने, जिन्होंने security खरीदा है, वो भी खतम, यही बताया हूँ है, macro economic risk, तो दूसरा क्या है, दूसरा prepayment risk, इसके विशे में तो बहुत अच्छा समझा है, अब सुनो, उन्होंने क्या समझा है, बिल्कुल धिहा पब्लिक को, बिल्कुल धिहां से समझा है, बहुत अच्छा मजा आगया इस point में, prepayment risk, सर, prepayment risk क्या होता, सुनना धिहां से, मुले, हमने home loan दे दिया, लोगों को, on an average, 10% के हिसाब से, अब हमको मालू है, हमको 10% मिलना है, मिलना है, और, जिन लोगों को security issue किया है, security issue किय है, और, इसको हमने SPV को बेचाओगा, SPV ने security issue किया होगा, तो, जिन लोगों को हमने security issue किया है, उनको हमने का, ठीक है भाई, आपको 8% return मिलेगा, देखो, हमने, हमने, लोगों को कितने percent पे loan दिया, 10% पे, और, उसको हमने security के तौर पे issue कर दिया, और, हमने का, आपको 8% return मिलेगा, हमारी 2% की कमाई है, यहां तो कोई दिक्कत नहीं, और हमको मालूम है, 10% आएगा, 8% देंगे, 10% आएगा, 8% देंगे, अब हुआ क्या market में rate of interest, मान लोग, कम हो गया, 5% हो गया, अगर market में rate of interest, 5% हो गया, इन सब transaction में क्या फर्क पड़ेगा, बस यह समझना है, इसके लिए CA होना जरूरी, आप CA कर रहे हो, यह theory पढ़ाने में मुझे जोश आता है, इसको पढ़ाने में जोश आता है, तो वो time pass theory मज़ा नहीं आता, अब क्या होगा, अगर rate of interest, 5% हो गया, और sir, इन लोगों ने home loan कितने पे ले रखा था, 12% लोग क्या करेंगी, लोग कहेंगे, यार सुनो न, prepayment करो, 12% बहुत जादा है भाई, 5% पे market में पैसा मिल रहा है, तो वो लोग मझे prepayment कर देंगे, मैं bank हूँ, वो अपना home loan repay कर देंगे, जबकि मैंने सोचा नहीं था, prepayment का, उन्होंने का, prepayment, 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 पैसा आ गया, अब मैं जो सोच रहा था कि 12% मिलेगा, अब तो नहीं मिलेगा, sir, पैसा तो आ गया, उस पैसो को करूँ क्या, sir, reinvest करू, reinvest करने पे भी मुझे 5 ही मिलेगा ना, यार, market में तो 5 हो गया, और investor बैठे बैठे रास्ता देख रहा है, अब आएगा 8%, अब आएगा 8%, कहां से आएगा 8%, यहीं सब्द लिखा है, कि prepayment क्यों होगा, sir, interest rate के बढ़ने से, interest rate के गिरने से, prepayment होगा, और जो prepayment बढ़ेगा, और prepayment बढ़ेगा, तो उसको जब invest करेंगे, तो किस पे, इसको invest करेंगे, आप लेख लेना, investment होगा, तो किस पे, lower rate of interest पे हो, यह एक समस्या है, और फिर risk तो है, prepayment risk, इसी को बोलेगा, आपको क्या लगता, कि prepayment से bank of आइदा होगा, नहीं होगा, 100%, bank कभी भी नहीं चाहेगा, कि आप prepayment करती चे, हलाकि आपको जरूर ऐसा लग रहा हो आपको बैंक दुखी हो जाएगा, आप समझो, आप बैंक दुखी हो जाएगा, कभी नहीं चाहेगा, कि आप उसका prepayment करेंगे, हाँ सरी तो हमको पता था, तो macro economic risk और prepayment, interest rate risk जबर्दस्ति का डाल दिया, वो तो यहाँ cover हो जाना चाहिए, पर इन्होंने यहाँ कहानी को दूसरी बता रखा, ठीक है, ओके, तीन टाइप का risk है, risk in securityization, मुझे यह थेरी याद करवाना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि आने वाली है, counterparty risk, सर्थीक है, यह तो prepayment वाला है, मतलब default वाला, हाँ, default किया तो tension, पहले दिया तो tension, tension है, counterparty, ठीक है, legal risk, ownership, dispute है, पता नहीं कौ दूसरा prepayment risk और तीसरा है interest rate risk, इनका यह कहना है, यह सर समझा दो थोड़ा सा, थोड़ा समझा दो सर, यह bank, ठीक है सर, और यह है जिनको हमने loan दिया है, मान लो, इनको हमने loan दे दिया, किस पर fix पे, तो हमको fix मिलेगा, और हमने जो पैसा है उसको investment किया, yes, fix मिलेगा, और उसको हमने investment कर दिया, fix rate पर हमने loan दिया, तो हमको fix interest मिलेगा, fix interest मिलेगा, okay, अब यह जो पैसा दिया सर, वो कहीं और से लिया होगा, हाँ, कहीं और से लिया होगा, जो मैं उधार दे रहा हूँ, हो सकता मैंने कहीं और से लिया होगा, और वो ले लिया, floating, floating के साब से ल fix, माल लो 10% करेंगे तो fix, पर हमको अगर देना है, माल लो floating पे हमको floating देना है, हमने जिससे उधा लिया है, उसको देना है, उसको तो floating पे floating समझते हो, interest rate risk management देखा होगा आपने, floating मतलब floating बढ़ गया, और floating हो गया 15%, खिल गतम हो गया ना है, यह risk तो है ना भाई, आप नहीं समझ रहे हैं, इसी को तो risk बोला जाता है, तो इस point में उसने fix और floating का बताया, कि अगर हमने fix से उधार, लोगों को fix के साब से उधार दे दिया, तो हमको 10 मिलेगा, और हमने जो दिया है, वो हमने कहीं से लिया होगा, और हमने floating के साब से उधार ले लिया, तो खिल गतम हो गया, डर किस बात का, सब floating बढ़ेगा, floating बढ़ेगा, तो खिल गतम हो जाएग इसको बोल रहा है वो interest rate risk हाला कि उन्होंने लिखा भी है बोले हम एक काम कर सकते हम इस floating को हम fix में convert कर सकते वो कैसे करते interest rate swap से वो मैंने कहां करवाय रखा है interest rate risk management तो एक ये theory आया हुआ है add हुआ है जिसमें सब्द है risk in securitization please करके चले जाना ये मेरी request है हाँ छोड़ कितना risk सर counterpart risk prepayment risk और market risk तीन ही तो risk और market risk के अंदर तीन macro economic risk और repayment risk और interest rate risk बस हो जाएगा यत और जो भी मैंने बोला है अपने मन से कुछ भी नहीं बोल दिया तो सर कहां से बोला सब पढ़के बोला है पढ़ लिया था फिर बोला है मतलब सर मतलब एक सब आई सीए आई के मैं अपने हिसाब से खुछ भी नहीं करवान तो ये एक theory आया हुआ था इसके अलावा और add हुआ है tokenization tokenization अच्छा तो ये tokenization क्या है वो तो मैं समझा दूगा tokenization क्या है सबसे पहले token ना यार token मतलब token मतलब यार मालो समोशे खाए हो कभी कई दुकानों में ऐसा होता है आपको कुछ भी खाना होता है समोशा वगेरा तो आपको बोला जाता है पहले token लेकिया हो आप पैसे देती हो उसके बदले में एक token मिलता है उस token की value क्या है सब पैसे में token मिला मतलब उस token को में क्या किसी और को भी transfer कर दूँ और वो जाए ना counter पर उसको समोशा मिल जाएगा कितना समझ में आया ना पर समझ में तो आ गया पर यह हम ऐसा समोशा लिखेंगे कि एक्जाम है वह नहीं लिखे हो गए भाई वह मैं समझा दो tokenization पर बहुत बड़ा lecture हो सकता पर उससे पहले इन्होंने I.C.E.I. ने tokenization लिख तो दिया है लिखिन उससे पहले blockchain concept समझा जाया है अच्छा मतलब topic है tokenization लिखा है blockchains पूरा अब यह ब्लॉक्चैन पर अगर मुझे lecture देने के लिए बोले तो यार कितना time मतलब यह पाच्छे घंटे उससे में निकल जाएगा और सच्छा है कि YouTube में blockchain नहीं blockchain है पूरा blockchain और सर सायद ही कोई होगा जिसको blockchain नहीं समझता होगा पर्ट मेरा जो purpose किया है मेरा purpose please मुझे blockchain का आप यह मैं समझो कि मैं आपको बहुत कुछ समझाओंगा जरूरत भी नहीं है वही तो इसको पढ़ना तो expert knowledge लेने की कोशिश मत करो time है तो फिर तो जमाने भर के video है काम की चीज़ पढ़ेंगे तो important क्या है blockchain पर blockchain को समझाने के लिए उन्होंने google doc की बात किया पर यह क्या है यह हम लिख रहा हूं है google seed बोलते है google doc बोलते है google documents google doc क्या इसको huge किया है हाँ सर कैसी बात कर रहे है हम CA लोग है office में तो यह इसी पर काम होता है और हम तो आपको सलह भी दे रहे थे हम आपको नहीं क्या हो रहा था मेरे group में group में आप लोग हो ठीक है अब group में यार बच्चों को चाहिए schedule कौन सी class कितने घंडे की है अब उसमें कोई student है जो excel seat में पताओ कितने अच्छे बच्चे हैं मेरे यह जो काम मुझे करना चाहिए वह आप कर रहे है thank you so much thank you thank you तो वह लोग excel seat में schedule मनाती हुए जा रहे थे फिर वापस फिर schedule update करते थे फिर कोई student फिर बोलता था हमें schedule चाहिए फिर नए बच्चे जूड़ते थे फिर schedule वह बच्चा upload करता था thank you so much जो भी upload कर रहा है अब दिक्कत क्या हो रही है दिक्कत ये हो रही है क्यूंकि बाकी बच्चे भी चाह रहे है कि यह देखु हम भी तो आगे के lecture देख रहा है तो एखी बच्चय क्यों महनत करे हम लोग भी यार हम भी देखते जा रहे हैं तो हम भी उस में update करते जाएंगे कि यार सिक्यूरिटाइजेशन का लेक्चर देड घंटे का है लेक्चर नमबर पार्ट नमबर टू आदे घंटे का है सब ये चाह रहे है कि यार चलो हम भी मदद करते हैं पर मदद कैसे करें प्रोब्लम है कि एक्सल सीट कॉपी करना पड़ेगा और फिर उसमें एडिट करना पड़ेगा फिर वापस है फिर वहाँ पहुचेगा फिर तीसरा बच्चा उसमें एडिट करना चाहेगा तो उसके पास आएगी वह एक्सल सीट फिर वह एडिट करके फिर अफ्लोट करना पड़ेगा यह time consuming है तो आप ही में से किसी ने सलह दिया कि सर गूङल डॉक करो मुझे नहीं सलह दिया मुझे नहीं अपने ही दोस्तों को जै और एक काम करो नहीं है गूगल डॉक पर काम करते है बूगल डॉक में क्या है कुछ नहीं 8 है डॉकूमेंटर शे की बात है जो मैं पढ़ाने जा रहा हूं व会 काम तो आप अल्रेडि कर रहा हूँ और कहां कहीं अपने ओफिस में तो करी रहे हैं मेरे ग्रूप में भी कर रहा है वाट्सअप ग्रूप में ऐच्छा लगा देख करें हुं सर उसमें होता क्या उसमें कुछ नहीं होता है रियल टाइम पर उसमें होता है sir म भी एडिटिंग कर रहा हूं उसी पेर और जैसे WhatsApp गुरूप में होता है जिसे WhatsApp में होता है सब लोग लिखते उसी समय पे दूसरा बच्चा भी डेरिवटीव देख रहा तो डेरिवटीव कभी अपडेट कर देगा इस तरह से सब एक साथ अपडेट कर सकते उसमें एडिट कर सकते तो इसमें अभी तक आपने कुछ ब्लॉग चैन्स तो समझा नहीं मुझे पहले ब्लॉगचेंस से पहले समझ लो कि गूगल डॉकुमेंट्स क्या होता है ठीक है, तो Google Doc हमको ये समझ में आ गया, कि सब लोग उसी पेज पे रियल टाइम में एक साथ editing करते जाते हैं, जबकि MS Office में तो ऐसा copy paste करना पड़ता था, मैंने आपको दिया, फिर आप change करोगे, इस तरह से, ठीक है सर, पर ये इसमें दिक्कत क्या है, ये centralized होता है, मतलब होगा, अगर उसने उसको delete किया, या उसमें कोई change किया, ये सब को हटा दिया, it means, मैं क्या कहना चाता हूँ, ब्लॉक्चेन कौन से, पहले Google Doc के विसे में समझे, फिर ब्लॉक्चेन पर, तर ये Google Doc पे question आ सकता है, कि नहीं आना चाहिए, क्योंकि एक basic सी चीज है, जो हर office में होता, तो मुझे नहीं लगता किस पे question आएगा, पर भाई, I.C.A.E. का क्या कहना, उन्होंने डाल दिया है, उन्होंने समझाया है, ब्लॉक्चेन, पर सबसे पहले ब्लॉक्चेन जो समझाये, वो Google Doc के example से समझाये, कि Google Doc में हम करते क्या है, तो बोले हम create करते, एक document, ठीक ह हुआ, जैसे आप ही बच्चों ने किया, और फिर उसको सारे student को share कर दिया, अब share हो गया, ठीक है, group of people, आप सब लोगों के बीच में share हो गया, उसको access कौन कर सकता है, सारे लोग कर सकते है, एक ही time पर share कर सकते है, और उसमें क्या कर सकते है, modification कर सकते है, real time में, ठीक है, तो जो था न, copy paste वाला मैं आपको देता हूँ, आप मुझे दे देना, फिर मैं edit करूँगा, फिर मैं third पर ऐसा नहीं चलेगा, एक साथ, एक ही paper है, और उसी में सब की सब edit कर रहे है, मजा आ गया सर, यह तो अभी कर रहे है, इसमें तो कुछ लिखना क्या यार, इसमें तो पर पेज लिख दोगे, आप इतना यूज करती हो, और सर मालो यूज नहीं किया है, हमने तो यूज कर लो भाई, मोबाइल में कर लो, आपके गम मोबाइल में कर लो, मोबाइल में गूगल डॉक, अपलोट कीजी और देख लिजे, खेर, वो तो आप कर ही लोगे, पर उतन और नहीं हो, सेंट्रलाइस कुछ नहीं हो, मतलब, मतलब यह है कि सब इंडिपेंडेंट होगा, बीच में से, आपस में लिंक रहेगा, सर समझाओ, एक्जामपल समझाओ, एक्जामपल से, बिटकोईन, सब तो पढ़ा हुआ है, मैं ब्लॉक्चेन पढ़ा ही क्यों रहा पर सुन लो अब सुन लो, जब इतना है, तो कि मुझे ठीरी करवाना है थोड़ी बात तो सुननी पड़े है, प्ली सुन लेना यार, वही पॉइंट बताऊंगा, जो बुक में लिखा है, बस उतना काम करवाना, मेरे को बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाना, ब्लॉक् निकली ऐसे होता भई, वो जैसे भी होता, मेरा काम है कि मुझे आपको आंसर याद करवाने है, राम, शाम, मोहन, सर इसके बस कितने रुपए है, सर बीट कोईन का एक्जामपल नहीं दे रहा हूँ, नहीं दे रहा हूँ, इसके बस सौ रुपए है, और इसके पास एक सौ तीन दोस्त है, राम ने, मोहन ने का कि मुझे पैसे चाहिए, और राम ने सौ रुपए में से पचास रुपए मोहन को ट्रांसपर कर दिया, एक ट्रांजेक्शन हुई, ट्रांजेक्शन क्या हुई, राम ने मोहन को कितना रुपए ट्रांसपर किया, पचास, तो सर इसके एक ब्लॉग को अब थहां समय शूंफीन के लिखा आया अर उसस में लिखा आया मैं शूरल की ब्लॉग क्या बताता हर एक ब्लॉग बना कि राम ने मोहन को दिया कितना रुपए 50 पैसे इसके अलावा यहां इनका बैलेंस भी लिखा गया कि एक के पास राम के पास कितना श्याम के पास कितना मोहन के पास कितना कोई दिक्त की बात नहीं है यह सर राम के पास कितना श्याम के पास कितना मोहन के पास कितना ठीक है सर इसका य इसके बास 250 हो गया कि हाँ अपडेट हो गया यहां तक दूसरी ट्रांजेक्शन और हुई सियाम ने भी 100 रुपए दिया मौवन को कितना था सर 150 था उसमें से 100 रुपए दे दिया सर इस ब्लॉक में अपडेट नहीं होगा हर एक ट्रांजेक्शन के लिए एक ब्लॉक अब दूसरी ट्रांजेक्शन होई तो यहां भी यहां भी दो ब्लॉक बनेगा मतलब हर एक के लेजर में ब्लॉक बनेगा और सर इस ब्लॉक में क्या लिखा है सियाम ने मोहन को दिया कितना 100 रुप और यहां फिर लिखा कि राम के पास कितना श्याम के पास कितना मोहन के पास और सर यह दोनों ब्लोक एक chain से connected है मतलब यहां जो transaction होई है वो पिछली transaction से connected है आ समझे में आ रही है यह सर इसी को बोलते blockchain अगर सर हम इसमें छेड़ चड़ कर देंगे कर ही नहीं सकते पहली बात blockchain concept बहुत बड़ा है यार पढ़ते पढ़ते ठक जाओगे मुझे क्या करवाना मुझे research नहीं करवाना PhD नहीं करवानी मुझे बस एक roughly knowledge देना जो मेरे theory में काम आ जाए तो sir blockchain concept से अभी क्या समझे कुछ नहीं हर एक transaction के लिए एक block बनता है कि और same block यहां भी बनता है यहां भी बनता है तीनों party में जितने भी लोग है सब के बीच में लोग पिर दूसरी transaction होगी वो और एक block बनेगा लेकिन वो जो block है वो किस से connected होगा पिछले block से इसको बोला जाता चैन अच्छा और सेम ब्लॉक यहां भी बनेगा सेम ब्लॉक यहां भी बनेगा यह सर इसमें कोई भी editing possible है कोई भी editing possible नहीं है ठीक है एक ब्लॉक दूसरे ब्लॉक से शूड़ जाए और सब data यहां रहता है इन लोगों के पास अभी इसके बस कितना बचा सर इसके बास 50 रुपए बचा है पाई चांस अब श्याम राम को transfer कर रहा है मालो 200 रुपए कर सकता है क्या सर करी नहीं सकता तो जैसे ही यह transfer करने की कोशिस करेगा तो ब्लॉक बनना चाहिए पर यहां ब्लॉक तब बनेंगे जब एपूर्वल मिलेगा और सब को मालू है कि यह transaction गलत हो रही है सर यह लाश्ट वाला समझ में है तो इस तरह से ब्लॉक बनते जा रहा है तो इसको क्या बोला जाता इसको बोला जाता लेजर्स अच्छा सर यह है लेजर्स यस लेजर्स के मतलब क्यों था जिसके बीच जिसमें ब्लॉक सो बहुत सारे यह किसका लेजर है सर यह मोवन का यह कौन किसका है सर स्याम कर सब लेजर्स तो एक जैसे है इसको बोलते हैं distributed laser क्या पढ़ाने जा रहा था क्या पढ़ा रहा हूं मैं पढ़ा रहा हूं टोकनाइजेशन पढ़ाने वाला था ब्लॉक्चेन क्यूं आ गया बीच में मुझे समझ मैं नहीं आ रहा हूं सर बस इतना है मेन क्या है परपस क्या है परपस यह है कि यह कभी भी decentralized होते कोई honor नहीं होता कि किसी एक के पास control है और वो पूरी transaction को control करेगा ऐसा नहीं होता सब independent decentralized system होता इसलिए इसको क्या बोले था decentralized laser ठीक है distributed laser सब जगा है इसे फायदा क्या है कि आप change नहीं कर सकते transaction को modifier नहीं कर सकते हो हर एक transaction का एक block होता है इसी में आप change नहीं करते हूँ आपके लिए अगला block में जाना है उसलिए blockchain concept से फायदा क्या बहुत सारे फायदे अलग-अलग जगा फायदे पर पहले मैं एक बार रीट करूँ क्या ब्लॉक्चेन में क्या लिखा बैटे आप कर लेना इस थियरी को बिल्कुल सिंपल है distributed laser technology इसको distributed laser technology बोलते है ठीक और हर एक एंट्री permanent होती है ठीक है ये काम की चीज़ पर्मेंट उसको change या alter नहीं किया जा साथ और जब जब भी new transaction होती है जब जब भी new transaction होती है सर कहां से बढ़े उसका PDF मैंने आपको दिया है इसका PDF उसी folder में होगा ये वाला है ना इसका PDF उसी folder में हो जब भी new transaction होगी ठीक है blockchain generally uses chance of block each block representing the digital information ठीक है digital information होती है public database मुझे ज़्यादा कुछ समझाना नहीं है यह real time basis पे होता है अब पढ़ोगे तो समझ में आजाएगा ठीक है तो blockchain के विसे मैं पूछेगा थोड़ा बहुत अलिखी दोगे blockchain मुझे नहीं लगता कि कि कोई पूछेगा थेयरी तो कुछ और ही पूछने वाला तो उसके लिए होना मैं फिर से बोल रहा हूं मैंने बस इतना टाइम नहीं कि मैं धाई घंटे तक blockchain technology समझाओ सबको पता है बेट कॉइन वगेरा सब देखा है आपने तो इस पर मत बोलना कि सर यह बहुत अच्छी से समझाओ क्यों समझाओ मैं है नहीं यह बहुत अच्छी से बस आपको यह समझा दिया कि एक ब्लॉक का दूसरे ब्लॉक के साथ जो connect होता है वो इसको ब्लॉक चैनल में सबसे पहले transaction initiative इनीशेट होता है त्रांजेक्षन जैसे इन्हों है 50 रुपए का transaction किया 50 रुपए इनीशेट होगए transaction त्रांजेक्षन क्या होगा सर उसके बाद काम क्या होगा सर उसके बाद broadcasted wire network जो transaction होगा, वो broadcast होगा network के तो सब जगा जाएगा ठीक है sir, उसके बाद क्या है encryption होता है, encryption का मतलब सर वो पता है, हमको जो lectures दिये जाते है वो encrypted होते हैं, सिफ हम ही password डाल के देख सकते है ने तो ऐसे तो नहीं दिखने वाला है या बीच में कोई, सर encryption का मतलब आप हमको मत समझाईए encryption होता है, ठीक है और transaction जो represent होता है वो as a block होता है यह हो गए transaction हमाई as a block, यह है transaction ठीक है block में represent होता है ठीक है, और उसके बाद block is added to existing block, इसमें तो कोई मैंने पहली बताए कि add हो जाता है और फिर transaction complete हो जाता है कुछ नहीं करना सर यह कहां से लिखवा है, मैंने कहाना एक भी सब्द में आपको extra नहीं पढ़ाने वाला हूँ जो भी बढ़ा रहा हूँ सब आपके study mat से बढ़ा रहा हूँ तो transaction initiate हुआ ठीक है, network के के थूँ हुआ ठीक है, encrypted transaction था ठीक है, जो transaction हुआ सर तो हमें आएगा क्या अब blockchain का यूज कहां कहां, application कहां कहां वो उन्होंने बताया और वो यहां बताया blockchain का application कहां कहां है पोसकता है, मुझे ऐसा लग रहा कि यह theory आ सकता है, कि blockchain का application बताईए, खाला कि इनके अलावा भी बहुत जगा यूज होता है पहला उनका कहना सर्फ financial services में इसका यूज हो financial services में यूज होता है ठीक है, health care में इसका यूज हो सकता है तो सर्फ health care में, financial services में एक example की तोर पर बताऊए, health care जो भी percent आते हैं उनका BP क्या है, sugar क्या है उनको पहले कुछ problem तो नहीं थी ये सारा, कि सारा, AS वगेरा ये सब update होते रहता है डॉक्टर लिखता है ओके, और ये जो data है ठीक है, अब मालो ये ही किसी और या इन्होंने किसी को refer किया कहीं और गया, और अब भी नहीं सर्थ तुरंत जाएगा तो वो डॉक्टर की विशिप्ट लेकर जाएगा उसमें तो सब लिखा रहेगा, बिटे मैं कहा रहा हूँ एक साल बाद, मतलो वो ही पैसेंट, एक साल बाद गया, कहीं और गया उसका data अगर एक ही network में रहेगे और गूगल सीट में अबडेट रहता रहेगा, आज यहाँ है कल कहीं और गया, और एक ही network है मालो सब की सब health care में पूरा network है तो जैसी तो उसका real time पे update हो, जिसके भी पास जाते रहेगा हो सकता, पहले बीपी था, अभी बीपी नहीं है तो यह सब real time में update होता है तो इससे बहुत फायदा मिलेगा health care में वो उन्होंने समझाने की कोशिश किया है कि secure होता है भाई, ठीक है privacy maintain, इन्होंने बहुत कुछ लिखा नहीं है इन्होंने बास simple simple सी बात हुए security elimination of internet, और बीच security होती है और बीच में जो जो क्या बोल सकते हैं intermediary होता है intermediary बीच में मतलब मतलब यह जो data है ना वो बेचने वाला काम करते है patient आया उन्होंने अपना सब कुछ लिखवाया और इस data को doctor ने किसी और को बेज दिया और या उनको send कर दिया किसी और hospital में और hospital के पस पूरा data चला गया आपके हां call आ रहा है कि आपको यह problem है कि आप अपने हो बले यह सब कुछ नहीं हो ठीक है अच्छा यही सब समझाने की कोशिश कर रहा है कि यार elimination हो जाएगा जो intermediary है उसका तो कहां कहां यूज हो सकता सर फाइनेशल सर्विसेस में यूज हो सकता ब्लॉक्चेन कॉन यस सर कैसे बहुत सारे रियल टाइम बेसिस पे सैल पर्चिस हो सकता यह वो बताने की डारेक्ट हो सकता क्या नाम दिया है उन्होंने automated credit life cycle मतलब जो भी जरुरत की चीज़ है बहुत ज्यादा समझाने जाओं तो पूरा एक्जामपल जाके पर उतना टाइम नहीं है मेरे पास हेल्थ केर में बहुत सारा एक्जामपल दे सकते हैं अप हेल्थ केर से अगर देना चाहो तो उसके आलबा सर गॉर्मेंट में भी यूज होगा यस लेंड रजिस्टरेशन है एक बार किया तो सार इस सब लोगों का एक साथ रियल टाइम पे उसको चैंज वैसे भी नहीं कर सकते लेंड रजीशन रजीशन हो गया है वहिकल रजीशन हो गया है इवोटिंग में भी काम आ सकता है ब्लॉक्चेन इसके अलावर ट्रेवल इंडिस्ट्री में तो पास्पोर्ट वगेरा बार-बार आपको एक बार अपने अप्लोड किया रिजर्वेशन ट्रेवल इंसुरेंस अगर आप ट्रेवल चैंज कर रहे हैं तो यह सब अपडेट होते रहता है ठीक है और कहां यूज हो सकता है एकोनॉमिक फोरकॉस्ट करने में मार्केट प्रोडक्शन करने में वोटिंग में कि टोटल थेयरी में मैं कुछ भी नहीं समझा सकता और समझाने जाओं तो फिर एक्जाम्पल से बहुत ज़्यादा समय लगेगा तो यह आपको ज़्यादा लिखा भी नहीं है तो यह वाला जो थेयरी आपको याद करना कि कौन कौन से सेक्टर में यूज होता है अगर इसको रटा मार है रटना दो पड़ेगा फाइनेशल सर्विसस में तो रियल टाइम बेसिस पे सेल पर्चिस हो सकता यह लिखना है उसके अलावा और क्या थासर हेल्थ केयर में हेल्थ केयर में पैसेंट का जो इन्फॉमिश रिजिस्रेशन वहिकल रिजिस्ट्रेशन इसके अलावा ट्रेवल इंडूर्श्ट्री में पास पर्ट जो जो भी documents है वो सिक्जो रहीगे passport reservation इपस्पोर्ट वग्यरा यह सब लेखा हुआ है यह ट्रेल इइसे पर कोस्ट करू आ कि मार्कट क्या होने वाला इन सब में काम आएगा ठोटल एकोनॉइक कॉनमिक कोस्ट फार को तोटल मिलाकर आपको कितने पॉइंट एक दो तीन चार पाच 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 उ चाहिए पांच नहीं चार तो मुझे चाहिए चाहिए कहां कहां यूज होगा सर फाइनेशल सेक्टर में होगा प्लीज रट लेना यार इसको मुझे पढ़ा नहीं नहीं था पर चलो ठीक रट लेना इसको और एक कोशन आजाता है अगर अप्लिकेशन लिखना तो पहले ब्लॉक्चेन का बता दू और यह वाला पॉइंट बिल्कुल आपके पास होना जाए और बाकी अगर आपको डिटेल में पढ़ना तो इस पर कोई दो घंटे का लेक्चर मिल जाएगा इस पर हेल्थ केर में ब् इंडिपेंडेंडेंट काम कर एक दूसरे से क्लाइंट बीच में कोई मैनेज करने वाला नहीं है ठीक है सर दी सेंट्रलाइज सिस्टम बहुत है कोई डी सेंट्रलाइज इसमें दिक्कत क्या है सर दिक्कत यह है कि अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो responsibility किसकी तेंट्रा में कोई भी कुछ गरबर होता तो चलो group admin को सबसे पहले पक्ड़ो यहां कौन responsible कोई घटना घटी तो कुछ problem आ जाती है तो कौन responsible होगा who is responsible for managing risk अगर कोई risk होता है तो कौन responsibility लेगा पहली बात दूसरा वो जो transaction हो रहे उसकी reliability कितनी है वो actual है genuine है नहीं है यह सारी भी समस्या आती है अब कितना भी कर लो यार कितना भी system strong कर लो problem तो आती है पहला सबसे वड़ी बात है decentralized system में दिक्कत ही है कि भाई किसको को किसको दोशी मानोगे कल को कोई problem होती है तूसरा जो transaction होगी वो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं कुछ किरबर हुआ तो responsible होगा इसरा जबकि transaction बहुत ज़्यादा होती है ओवरलोड होगी transaction तो फिर सम्हालेगा कैसे system मतलब सर मतलब बस इतनी सी बात है कि यार अगर transaction overload होती है तो हर चीज होती है तो अगर transaction overlaid information overload होती है कोई problem आती है ओवरलोड हो जाता है तो फिर कैसे manage होगा क्योंकि decentralized चल रहा है और एक क्या है process control को changes होते है उसको कौन developer and maintenance कौन करें यह चार टाइप की problem है प्रीस प्रीस इसको भी याद कर लिना blockchain क्योंकि decentralized है तो responsibility किसकी blockchain में जो transaction होगी वो reliable है या नहीं तीसरा पीच में कोई updation आता है तो उस process को control, development, maintenance कौन करेंगा और चौता अगर overload information है तो उसको संभालोगे कैसे यह चार चीज़े आपको याद करने पर लोक्चेन डाला ही क्यों मुझे वो समझ में नहीं आया था खैर blockchain का tension खताम blockchain आपको मैं बहुत ज़्यादा detail में नहीं पढ़ाया हूँ मैं seriously बता रहा हूँ आधा अधूरी चीज़े है detail में पढ़ना तो फिर वो अलग बात है पर detail में मत पढ़ो last मैं समाली नहीं पर होगे सबसे बड़ी बात है tokenization इस पे होना चाहिए था लंबा topic इस पे चाह लाइन में खतम कर दी tokenization क्या है tokenization कुछ नहीं एक simple सा example के साथ समझा रहा हूँ मालो एक real estate है बहुत बड़ी इलको ध्यान से समझना real estate मैंने purchase किया हूँ real estate अब सुनना ध्यान से करोडों की अब उस real estate को मुझे बेचना है ऐसे थोड़ी भी कहेगा लाग दो लाग का तो भी भी जाएगा करोडों की real estate को बेच होगे कैसे तो मैंने कहां मेरे मन में एक बात है क्योंना token बनाया जाए मैंने token बनाया और उस real estate के लिए मसाला लगा कर बता रहा हूं प्लीज समझना मतलब सर टैंजीबल एसट है यस और उस real estate क्या वो लिक्वीड है की इलिक्वीड है सर इलिक्वीड है बिकी नहीं रही है ना यार बहुत बड़ी है कोई खरीदने वाला नहीं तो मैंने क्या किया token बनाया छोटे छोटे कि थोड़ी थोड़ी ओनर से सबको मिलेगी और मैंने वो token blockchain के जरीए सबको जैसे Bitcoin होता वैसे मैंने सबको बेचना श्टार्ट कर दिया कि आप थोड़े से के ऑनर आप थोड़े सर एक हां blockchain के और वह आप क्या है सर हमारा अधिकार token money भी सुनाओगा ना इसी टाइम का कुछ है अच्छा मतलब सर आप जो illiquid acid थी उसको part में करके token मना कर बेच रहा है और वो token आपस में trade होना स्टार्ट कर दे और वो उसका demand बढ़ेगा तो वापस में बढ़ेगा और ऐसे दूसरी property की भी token लग तो अगर एक ही बंदे ने इसका भी एक token खरीदा इसका भी token खरीदा तो उसका जो risk है वो divergify हो गए वा समझे नहीं होना थोड़ा सा कुछ नहीं उसमें लिखा है converting tangible और intangible asset into blockchain token token में convert कर दिया तो question क्या सकता है question यह वाला आ सकता है ज़्यादे important है securityization में क्या होता है यह वाला question important है और यही है बस token के उपर बस यही question है sir securityization में क्या था home loan थे बहुत सारे होम लोन थे हमारे securityization याद कुरूआ और उसको हमने SPV को बेचा था और SPV ने उसके बदले में छोटे छोटे shares issue कर दिया था याद है security issue करके पैसे ले लिया था home loan को home loan क्या मेरा liquid था sir illiquid था उसको उन्होंने convert कर दिया किसमे liquid में आ गया है ना बात समझ में यहाँ भी होई हो रहा है यहाँ भी real estate है और real estate क्या है illiquid और मैंने उसको convert किसमें कर दिया लिक्विट तो एंट अग्जाम में क्या आ सकता है एक्जाम में आता आ सकता है कि भई tokenization यहने sekuritization तोनों में क्या समानता है यह बताई तोनों में समानता है पहला liquidity कर्णवेट हो रहा illiquid acid in liquid acid एगरी हो वहाँ भी illiquid से लिक्विड में कनविट हो रहा और यहां भी लिक्विड से लिक्विड में कनवमें तूसरा divergification divergification समझ रहा हो न एक real estate में पैसा लगाने की पिक्चर आप बहुत सारे real estate का और उसे बेची divergification भी हो रहा और सा ट्रेंडिंग भी स्टार्ट हो गया और यह new opportunity तो मुझे समझ में नहीं आया उनका कहना कि fees collection हो रहा जो intermediary वहला है उनका fees collection हो रहा और जो financial institutions है उनको भी फायदा हो रहा है यह आप देख लेना पर इस चारो point लिखना पड़ाईगा liquidity की बात मुझे समझ में आती है बिलकुल diversification भी समझ में आता trading भी समझ में आता है यह new opportunity अप पढ़ लेने और रहे गया बस खतम हो गया तो securitization में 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 क्या बात याद रखनी जो अभी आज हमने पढ़ा है securitization की एक theory important है जो एड़ वा securitization की space ले कौन सा risk in securitization कौन का सा risk था याद है क्या याद है हाँ सर एक counterparty risk था बिल्कुल सही दूसरा कौन सा risk था सर उसके अलावा legal risk था और तीसरा था market risk का और market risk के अंदर तीन था सर कौन कौन सा risk market risk के अंदर पहला था पहला prepayment risk वो नहीं था पहला था macro economic risk ठीक फिर prepayment risk और फिर interest rate risk ओके सर उसके बाद क्या बढ़ा हमने blockchain blockchain क्या होता है तो google doc का theory दे रखा क्यों दिया है मुझे नहीं ये इसमें कुछ है नहीं blockchain हमको समझ में आए गया तो working of blockchain कैसे हो तो sir transaction initiate होता है transaction initiate हो गया initiate हो गया उसके बाद काम क्या होगा sir broad cost होगा via network encryption होगा और उसके बाद जो होगा वो represent कैसे होगा ऐसे block और फिर एक block ये जो block है वो previous block से link हो जाएगा chain के through और फिर transaction complete हो जाएगा आ सकता है आपकी book में दिया हुआ मैं क्या कर रहा हूँ मैं share कर देता हूँ PDF कौनसा वाला ICAI वाला जो दिया है वो वाला PDF share कर देता हूँ तो आपको पढ़ने में असानी होगा सर बुक में है क्या ये थियरी हमार हमको जो दुब बुक दी गई है volume number one उसमें दिया है कि नहीं दिया है ये नया edition है तो volume number one में ये थियरी नहीं है आपको मैं इसका PDF दे देता हूँ तो प्लीज आप उससे देख लीजे उसके बाद blockchain का application कहां से ये मैं बहुत ज़्यादा detail में इसलिए नहीं पढ़ा पाए क्योंकि detail में दिया ही नहीं है example के साथ देता तो मजाता पर मैं example भी नहीं दे पाऊँ तो कौन कौन सी जगह यूज होगा application कहां कहां एक तो financial sectors या services हमको समझे हल्थ केर हासर आपने थोड़ा बहुत हल्थ केर के समझाए था और क्या होगा इसके अलावा हल्थ केर के अलावा हसर government yes traveling उसमें यूज होगा travel agency में और economic उसके अलावा tokenization risk associate in blockchain तो मैंने कहा कि responsibility कौन लेगा decentralized और जो transaction होगा उसके reliability के है overload information होगी तो कौन समालेगा और development और maintenance का process कौन करेगा ठीक है और इसके अलावा tokenization मैंने पढ़ा है tokenization और securityization में समानता आई क्या है तो पहला liquidity liquid liquid asset को liquid में convert करते हैं दूसरा क्या लेका trade कर सकते हो और चौता नीवी opportunity इसका PDF मैं आपको दे देता हूँ सर आप complete PDF दे दोगे कि complete PDF दे देता हूँ securityization पे हाला कि IC AI के website से आप निकाल सकते हो पर फिर भी क्यों निकालोगे मैं इसका PDF lecture के साथ ही upload कर देता हूँ जिस फोल्डर में ये lecture उसी फोल्डर में आपको PDF मिल जाएगा security ठीक है जी अगला topic कौन सा होगा अगला topic अगला topic बचा क्या है अगला topic startup कर ले थे यस और startup के लिए बाद आदे घंडे का chapter होगा कौन सा financial policy ठीक है जी thank you so much, bye-bye तो risk management करके एक topic है जिसमें आपने पिछला जो किया वो numerical किया और वो क्या किया वो वार निकालना सीखा maximum loss risk management को अगर हम दो पार्ट में बाटे तो part 1 में numerical था part 2 में theory था अब स्यार theory क्या है theory ऐसा है कि चाहो तो आप खुद से भी कर सकते हैं प्लीज इस पे ज़्यादा समय मत लगाना क्योंकि ultimately तो practical है पर सर theory भी आता वो तो आपको करवाना पड़ेगा वो मैं करवा रहा हूं पर जो भी करवा रहा हूं सब सोच समझ के करवा रहा हूं तो मैं आपको सला दूँगा कि जैसे मैं करवाते जा रहा हूं ऐसे करो के तो अब हम बात कर रहा है risk management का theory आराम से यह जो पहली जो class है न theory की बड़ी important है टूटल मिलाकर देखा जाए तो चार ही chapters से theory आता है risk theory चार ही chapters से 90% questions चार ही chapters से आता है अगर theory आया past को देखकर जैसे risk management है उसके बाद securityization है उसके बाद start-up finance है और उसके बाद security analysis भी करवा दूँगा और एक topic है financial policy करके और एक topic है ठीक है सर इसमें कुछ amendment भी है वो सब मैं करवा दूँगा आप उसका attention मत लीचे financial policy करके चार chapter है theory के और एक chapter में आप जेल भी नहीं पाऊगे मैं कम से कम time लगाऊँगा मैं कोशिश करूँगा कि आपको याद करवा दूँ क्योंकि खुद से याद करने में बहुत time लगे और सर बाकी chapters के theory मैं जरूर डाल दूँगा बाकी chapters के theory का भी recording डाल दूँगा पर आने के chances और लग भग बाकी chapters में मैंने theory लिखवा रखा है आपका जैसे जैसे derivative करवाँगा तो मैंने उसमें लिखवा रखा है कि forward क्या होता है future क्या होता है option क्या होता है beta management क्या होता है short selling क्या होता है arbitraiser क्या होता है forex में भी लिखवा रखा हूं transaction exposure translation exposure economic exposure portfolio में भी लिखवा रखा हूं कि अगर correlation perfect negative है perfect positive है तो क्या है Markovids क्या बोलता है CAPM क्या है यह सब चुछ आपको already मैंने copy में लिखवा रखा हूँ बाकी chapters के मैं बात कर रहा हूँ पर फिर भी उसमें कुछ ऐसा theory है कि क्या theory है सर बताओ mutual fund कितने types की होते हैं वो भी करवा रखा open ended close ended यह सब करवा रखा हूँ पर फिर भी कुछ बचा हुआ तो मैं वो करवा दूँगा ठीक है वो मुझे पर छोड़ दीजी पर सबसे ज़्यादा अगर important theory है तो यह चार chapter जो आपके book में डले हुए है okay सर इसमें amendments भी हैं तो मैं कहूँ कि अगर इसमें एकाद paragraph है जो cover नहीं हुआ risk management में ऐसा कोई पैरा डला नहीं है लेकिन security जब पढ़ोगे हम पढ़ेंगे हम लोग साथ साथ तो उसमें एकाद paragraph add कर दिया है institute में तो वो book में तो नहीं है पर आप मैं यहाँ करवाँगा यहाँ करवाँगा यहाँ study mat में जो add हुआ है वो यहाँ करवाँगा it means theory जो डला हुआ है उसमें एकाद paragraph miss भी हुआ होगा तो वो मेरी जिम्मेदारी मुझे पर trust करो बस बाकी भोल जाओ तो दो देखो मैं एक बात बता हूँ हर chapter में मैं कम से कम एक से देड़ घंटे लगाँगा आपको समझाने के लिए ठीक है इसके अलावा मेरा दो घंटे में सारा theory वाला video भी है वो भी upload कर दूँगा चाहो तो आप यह हर chapter का theory देखे मेरे साथ दो दो घंटे देड़ देड़ घंटे करके हो जाएगा पाच्छे घंटे या तो एक alternative है कि वो दो घंटे का आप video देख लेना तो भी हो जाएगा मतलब सरे एक ही बात है एक ही बात है यहाँ थोड़ा सा time लगाँगा थोड़ा सा detail मैं पढ़ूँगा भी और वहाँ मैं पढ़ूँगा नहीं वहाँ मुझे मालूम है कि क्या करवाना मैं दोनों चीज़े एक student से जिसने मुझे answer sheet पहुचाय था वो भी मैं आपके साथ discuss करने वाला हूँ अभी कि theory उन्होंने कैसे लिखा था और उन्होंने एक audio भी डाला था वो audio भी आपके साथ आपको सुना दूँगा discuss करवा दूँगा ठीक है जी start कर रहे हैं लोग आप चिंदा मत करो मैं बताऊंगा कैसे करना बस वैसे करते जाना तो अब सर्क्या start करें अब हम start करें risk management का theory वाला पार्ट लिखोगे मेरे साथ सर्क बटे बहुत कम टाइम होता है अगर आप सोचें एक्जाम में हम theory पूरा पढ़ लेंगे नहीं पढ़ सकते जो करवा रहा हूँ सोच समझ के करवा रहा हूँ मेरे साथ सा चार्ट बनाओगे यही काम आने वाला है आपका सर्जो बुक में लिखा है theory वो सिर्फ आज की दिन पढ़ने वाले और इसके बाद नहीं पढ़ेंगे risk management पहला कोशन सोच समझ के बताना थोड़ा boring लगेगा पर मजबूर यह theory पढ़ना पड़ेगा ओके सर्जो बोलो बोलना ऐसा है कि यह हम कोई भी business start कर रहा है कोई भी business कोई भी business मैं teaching का business कर रहा हूँ business नहीं बोलना चाहिए पर मैं teaching कर रहा हूँ यह भी मेरी एक कमाई का जरिया है और भी बहुत सारी business होते है तो business अब जब में start करते है तो tension तो रहता है क्या tension रहता है बस अगर आपने यह सोच लिया आपका risk manage क्या risk है business start कर सकते business करते तो risk क्या है क्या हो सकता जदा सी जदा क्या हो सकता बस यही सोच समझ के बताओ तो हमारा tension कता है सर business start कर दिया और किराय पर हमने दुकान ले लिया सबसे बड़ा मुद्ध मालुम है और हमने bank से भी लोन लिया business start किया तो bank से लोन लिया होगा तो सबसे जदा जो परिशानी है वो परिशानी इस बात की आएगी कि हम time पर rent पे कर पाएंगे की नहीं हम time पर EMI पे कर पाएंगे की नहीं यस यस ये भी एक risk है हाला कि इसका हमारे पास पैसे रहेगे या नहीं रहेगे मतलब ये एक risk है और इसको बोलते है financial risk अच्छा इट मिंस आपको याद रखना risk management में types of risk पूचेगा सबसे इंपोर एक ही एक ही question है types of risk और वो types आपको बताना पड़ेगा एक आपनी जो बताए ना पैसे रहेगे कि नहीं रहेगे क्या होगा क्या नहीं होगा ये सारा किस पैसे सबसे पैसों से related जो risk है उसको बोलते है financial risk वाव सर मजाया तो total में आगर कितने risk है time pass मत करो सर काम काम की बाते कीजिए types please मेरे साथ सद बना लो काम आएगा मैं बना बनाया भी दे सकता था पर थोड़ा लिखोगे ना तो थोड़ा अच्छा लगेगा types और कितने types का risk है तो total मिला कर 4 type का risk उन्होंने बता रखा पर वैसे तो बहुत सारे types के risk हो सकते हैं बहुत सारे types का लिखने का number नहीं मिलेगा okay पहला फैस्ट थोड़ा छोटा छोटा लिखना नहीं तो मेरे नाम से फिर फैस्ट आपके बाद बुक भी है यस पहला रिस्क और पहला रिस्क है strategic risk strategic रिस्क क्योंकि बच्चों की आदत होती है कि यह बुक से पढ़ाओ सर बुक से तो भाई बुक है मेरे पास वही है जो ICAI का मॉडूल में कहीं भी अपने मन से कुछ नहीं ऐसा कौन कौन सा रिस्क है जो फेस करता है organization तो उसमें एक कौन सा है strategic risk सर अगर एक्जाम में आएगा तो एक्जाम में क्या आएगा यहीं आएगा कि कितने टाइप का रिस्क फेस करते तो टोटल मिलाकर चार रिस्क है भाई वो मुझे याद करवाना है सर इसके अंदर क्या लिखना है उसके अंदर मैं बताऊंगा ना बताऊंगा क्यों टेंस अपर strategic risk क्या है सर strategic risk प्लीज जल्दी से discuss करके काम खतम करो time जादा नहीं लगाईगे मैंने पहले लिखा था strategic risk का मतलब है यार आपने proper strategy बनाया कि business कैसे करना है, क्या करना है, सारा strategy बना लिया, पर किसी वज़ा से वो strategy जो आपने बनाया था, वो goal अच्यू नहीं कर पाओगे, ineffective हो जाएगी strategy, सर उसकी वज़ा क्या है, क्या वज़ा हो सकती है, वज़ा सुननो, यह आपको याद रखना पड़ेगा, इसके अंदर आ जात टेकनोलोजी की वज़ा से, मतलब, मतलब ऐसा है कि अभी मैं टेकनोलोजी यूज कर रहा हूँ, जब मैं face to face कर पढ़ाता था, बात है, टेकनोलोजी की वज़ा से, सर टेकनोलोजी की वज़ा से, तो सुनो, ध्यान से, ध्यान से समझ नहीं, टेकनोलोजी की वज़ा से आप पहले इंटरनेट काफे चलता था, येस, क्या मोबाइल ने खिल खतम कर दिया, येस, सोचो उन्होंने क्या सपने देखी होगे, जब बिजनिस इस्टार्ट किया, और दो एक्जामपल तो इंस्टिट्यूट ने लिख रखा, टेकनोलोजी की वजह से, या दो एक्जामपल कोडेक, जब बर्दस्थ चलता था, पर धीरे से आ गया, डिजीटल कैमरा, और डिजीटल कैमरा ने, इन्होंने अपने आपको अपडेट नहीं किया, तो ये खतम हो चुका, इस टेकनोलोजी की रिस्क, आपने इस टेकनोलोजी की खुब बनाया, लेकिन टेकनोलोजी की व अपड़ेट करना पड़ेगा, आप कितनी भी स्ट्राइटीजी बनाई, जहां टेकनोलोजी चैंज होगा, वहां आप खतम हो चुके होगा, आपको खुद को अपड़ेट करना पड़ेगा, इस इस ट्राइटीजिक रिस्क, इसको पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे भी, लिखना हुआ मैं लिख वाँगा ठीक है पहले दूसरा रिस्क लिख लेते हैं यह सर ऐसे मैं थोड़ी सी जगह लगेगे यहां नीचे लिख वाँगा और यहां तक आजाएगा पूरी उम्मीद है सर दूसरा रिस्क और दूसरा रिस्क उन्होंने कहा compliance रिस्क compliance पढ़ लूं किया बस दोपेज का तयईरी है बहि और बिसनेस करते तो compliance का मतलब compliance का मतलब rules regulations companies act cbee वगेरा बहुत सारी चीजे, tax, मैं कितना भी अच्छा business करूं और मैं अपने tax पर या से भी guidelines पर या companies पर focus नहीं करता हूं और focus नहीं करता हूं और comply नहीं करता हूं, मुझे compliance करना पड़ेगा सारे, rules, regulations से भी law वगेरा का, अगर नहीं करते हो और अगर आप ध्यान नहीं देत हो, तो आपको पता भी ने लगेगा इतना जबरदस्त penalty लग जाएगा, खिलकतम हो जाएगा business का, तो दो चीजे, दो risk है, ये risk क्या बोलते हैं, आपको पता है, आपको उस industry में आप काम कर रहे हो, जिसके विसे में कुछ भी knowledge नहीं है, और उसमें क्या-क्या compliance करना ये पता नहीं है, तो बहुत बड़ी दिक्कत में पड़ जाएगे, इसकी वजह से भी आपका business बंद हो जाकता है, अच्छा, और बहुत सारी चीजे, ऐसे भी बोलती है, अभी bank के और कुछ regulations अपडेट हुए है, बहुत सारी bank को पता ही नहीं, दिक्कत ये आती है ना, यार, कि regulations के change होने से हमारा business बंद हो सकता, हो सकता, देखा है आपने, अच्छा, ये कौन सा risk है, ये compliance risk, पहला strategic risk, important क्या मैंने बोला, technology की change होने की वजह से, आपका strategy जो बनाया था, वो ineffective हो जाएगा, दूसरा मैंने क्या बोला, compliance risk, मुझे रटवाना पड़ेगा, मैं theory पढ़ाता नहीं पर यहां मजबूरी बन गई है, मैं चाता तो ये बोल सकता था, खुछ से कर लो भाई, पर चलो आपकी आदत हो गई है, बाद में बोलोगे कि सर सब करवाते हैं, आप नहीं करवा रहा है, सर तीसरा बोलो, तीसरा, और किस type का risk है, और मालूम है कौन सा type का risk है, सुनो, मैं टेकनलोजी, टेकनिकल इस्यू आता है, यस, कौन जवाब देगा सर, आप तो पढ़ाने का काम कर रहे हो, पर आपके नीचे जो काम कर रहे है, डे टू डे ओपरेशन, उसको कौन, उस पर अप तो फोकस ही नहीं है, अगर वो खराब है, तो आप कितना भी अच्छा बढ़ में लिखा है, दस जार का चेक इश्यू करना था, एक जिरो बढ़ा के, आप तो खतम, यस, इस ओपरेशनल रिस्क, डे टू डी बिजनेस के, अच्छा सर, ये भी है, प्लीज आपको यही सब्द लिखने पड़ेगे, अपने मन से कुछ मत लिख देना, टाइपस ओप रिस दूसरा कंप्लाइंस, तीसरा मैंने क्या बोला सर, ओपरेशनल रिस्क, ओपरेशनल रिस्क, लाष्ट, इसको बढ़ाना बड़े, इसके अंदर चीजे लिख लेंगे, और चोहता पैसो की समस्या के विसे में मैंने बोला था सायथ, और उसका मैंने क्या नाम दिया था सर, फाइनेशल रिस्क, बस चैप्टर कतम, वाउ सर, इतना ही चैप्टर में, हाला कि इसके नीचे मचे लिखना पड़ेगा, तो मचे थोड़ा सा बढ़ा कर लेता हूँ, चार रिस्क हैं, चार रिस्क आपको याद करना पड़ेगा, भगवान का नाम लेके सर, इसके अंदर क्या लिखेंगे, वो मुझ पे छोड़ दीजिए न, वो मैं करवा रहा हूँ, इसके अंदर क्या लिखना पड़ेगा, मुद्दे की बात ही, क्या लिख सकते हो, सबसे पर क्या लिख सकते हो, कंप्लाइंस रिस्क के विसे में क्या लिख सकते हो, सर, कंप्लाइंस रिस्क के विसे में हम लिख सकते हैं कि, एक बिजनेस को सारे रूल्स एंड रेगुलेसंस को कंप्लाइ करना चाहिए, जितना भी act है सब लिख देंगे C-B, Companies Act, Income Tax Act अगर वो comply नहीं करता है तो heavy penalty होगी जिसकी वज़ा से business पर बहुत ज़्यादा effect पड़ेगा बिल्कुल खतम strategic risk क्या लिख सकते हो सर यह तो नहीं मालब operational risk में क्या लिख सकते है operational risk में हम लिख सकते सर हम day to day जो operation करते है business का business जो operate करते है उसमें हमारा जो person है, जो employee है वो fraud कर सकते है, बिल्कुल कर सकते है सर और day to day operation, जो process है वो सही नहीं pupil and process की बात कर रखा तो उसकी वज़ा से भी हमारे business पर फर्क पड़ सकता है yes risk है, आप कितना ध्यान दोगा मैं कितना ध्यान दूँ, मैं आपको पढ़ाओं कि बाकी चीजों पर ध्यान दूँ this is operational risk और सर, financial risk तो वो तो बहुत बड़ी बात है वो तो पैसे वैसे financial position जो है उस पर effect पढ़ सकता है आपका पैसो की वज़ा से वो risk, मैं आपको लिखवा दूँगा तो सबसे पहले हम लिखना ही start करेंगे या सर, पढ़ाओंगे भी आप book से बहुत सारे बच्चे बोलते ने, सर, अपना ग्यान अपने पास रखो book में क्या लिखा है, वो बताओ हाँ, मैं वो ही लिखवाओंगा okay keyword समको लिखना पड़ेगा और आप please, मैं आपको theory देतो दिया हूँ, वो नहीं पढ़ पाओगे exam से पहले hundred percent नहीं पढ़ पाओगे तो हम एक chart बना रहा है, हम कुछ नहीं कर रहा है और सर, ये chart फाइदा देगा कि इतना ज़्यादा फाइदा देगा, इतना ज़्यादा पहला dot लगा रहा हूँ पहला आप भी लिखोगे, थोड़ा सा लिखेंगे चार नम्मर के लिए हमारे पास sufficient strategic risk क्या है और क्या लिखा है institute ने इंस्ट्रेट्योट ने strategy जो है become less effective and struggle to achieve its goal important है काम काम की चीज़, जो आपने strategy बनाया है, वो क्या हो जाएगा, सर्थ effective नहीं रहेगा effective नहीं रहेगा अब goal achieve नहीं कर पाएगे, किस वज़ह से ये सब्द आपको लिखने पड़ेगे actually ना, मेरी बात समझो जो paper check करेगा न, वो बाहर-बाहर की चीज़ चेक करेगा वो क्या देखेगा, वो सिर्फ ये देखेगा, कि ये 4 point लिखे हैं कि नहीं लिखे हैं, अंदर की चीज़े देखना नहीं है, अगर आप अंदर अपने मन से भी लिख देते हैं, तो बहुत अच्छी बात है पर मेरा जो उद्देश है at least हम वो सब्द तो यूज करे जो वो सब्द कीवर्ट तो यहां होना चाहिए हमारे पास हम वो सब्द यूज करे जो institute ने लिखा हुआ तो कम से कम confidence भी आएगा तो उन्होंने क्या कहा है उन्होंने काम की ची मैं आपको कभी भी paragraph में नहीं लिखवाऊंगा आपको paragraph खुद बनाना पड़ेगा क्या लिखा strategy becomes less effective छोटा लिख लो भाई लिख लो सर यह boring है हाँ मैं भी जानता हूँ strategy becomes less effective सर देख देख कर लिखना है कि देख कर लिखना है less effective हो जाएगा किस वजह से किस वजह से three point लिखा इसमें सर new competetor आजाएगा new competition competetor आजाएगा वो ज भी तो एक डर है कितनी भी strategy बना सामने वाला जबर्दस्त है आपका खेलका था कि वो टंसने स्र उसको कैसे करेंगे उसको फेस तो गरेंगे उसका स्वाट अपको लिखना पड़ेगा किस वजह सी हो जाएगा पैला कौंपेटिशन कैसे बनता है कौंपेटिशन अ बन्यू कौंपेटिशन देख देख के लिख रही हूँ कि हाँ मैं देख देख के लिए नीव कॉम्पेटिशन ठीक एक सब्द कॉम्पेटेशन लिखना पड़ेगा कि न्यू़ कॉम्पेटिटिर के आने से आपकेٍ स्ट्रेटिजी लेसिफक्टी हो जाएगा दूसरा मैंने जिस वे फोकस किया टेकनोलोजी टेकनोलोजीकल चेंज ये असरद आपको लिखना पड़ेगा और तीसरा कस्टमर की डिमांड सिफ्ट हो गई होता है हाँ सर होता है कस्टमर की डिमांड सिफ्ट कैसे हो सकती है बहुत सारे एक्जांपल है इकोनोमिक से मैं पड़े है चाय पीते थे आजकल लोग कॉफी तो तीका आप मार्केट खतम हो गया कस्टमर की डिमांड सिफ्ट होते रहती है ठीक है सर कस्टमर डिमांड सिफ्ट डिमांड सिफ्ट लेते था तो स्ट्रेटिजिक रिस्क क्या है सर स्ट्रेटिजिक रिस्क का मतलब है कि हमने जो स्ट्रेटिजी बनाया था वो लेस एफेक्टिव हो सकती है because of new competitor है in market या technological change हो गया है या फिर कस्टमर का जो डिमांड है वो सिफ्ट हो गया और क्या लिख सकते हैं 100% increase in cost of pro material यह भी लिख सकते हो कोई दिकत नहीं है तीन लिख लिए ना बहुत है आपके लिए example में क्या दोगे मैंने जो लिखा है codec आपको लिखोगे तो अच्छा है it means कभी भी example में बताओगी कि जो camera चलता था वो कौन सा चलता था codec पर एक खतम हो चुका है क्यों क्योंकि technology change हो गया और इन्होंने अब digital camera आ गया उसकी जगा दीजिटल camera दूसरा Nokia Nokia ने सर अपने आपको अब्रेट तो किया पर लेट हो गया उसकी वज़ा से touch screen mobile आ गया सर एक्जामपल किसका देदना है आप Samsung का देदीजिए सर Samsung का उससे अच्छे एक्जामपल है बटे इसमें Samsung लिखा हुआ था Samsung लिख देदा को कौन खतम कर दिया digital camera ओके यह सब्द है keywords और सर यह मैंने लिखा कोड़ेक डिजिटल कास ही आपको याद रहे याद रहेगा तो और दूसरा क्या दूसरा मैंने आपको क्या-क्या नोकिया वह भी फैल हो गया क्यों क्यों क्योंकि वह अपग्रेट नहीं किया technology तब तक कौन आ गया मार्केट में सर Samsung आ गया इस सरी खुष से पढ़ सकते पढ़ सकते हैं आप ऐसा कुछ नहीं है और एक और जहरॉक्स जहरॉक्स नहीं खुद को अपडेट कर दिया जहरॉक्स पहले फोटो कॉपी वाला काम करता था जहरॉक्स कंपनी अब वह धीरे धीरे वह लेजर प्रिंटर में सिफ्ट हो गया पर कैर आप यह दो एक्जामपल लिखोगे तो बात करता मदेगी इटमेश चार नंबर का है चार नंबर के लिए आपको चार रिस्क लिखना पड़ेगा ओके सब्सक्राइब नोट करो अगर कोश्चन आता रिस्क फेज्ट बाई और्गनाजिशन चार रिस्क इस्ट्राइटिजिक रिस्क कंप्लाइंस से भी वगेरा ओप्रेशनल ठीक है और एक चोहता कौन सा था यार मुझे यात नहीं आ रहा है फाइनेशल फाइनेशल रिस्क सरक कसम से आप बिलकुल रहा हूं क्या करूं मैं बोलूं पढ़ दो होमवक जान ले लोगे आप मेरी ओगे ठीक है सर तो बात समझ में आती अच्छा स्ट्राइटिजिक रिस्क में क्या लिखोगी कीवर्स क्या है सर कीवर्स यह है कि जो स्ट्राइटिजी है वो इफेक्टिव नहीं रह पाईगी यूट व न्यूकोंपेटिटर डी टूट टेकनो कोल चैंच डिए ऍटेक्ञोनगल चैंज डीओ टू दिमांडशीक हो गया और OUTा की लिए ㅇतना लिखALK मँठो भूत और फिर तो बहुत कुछ लिखोगी इट मींस सर हमें कितनी लाइन लिखना पड़ेगा वो मैं बता रहा हूं किसी स्टुडेंट के मेरे पास आंशुशिट है उससे मैं बता रहा हूं आपको सर प्लीज अभी बता दो बता रहा हूं अभी रुख जो पहले ये खतम करे थी अधी सर कंप्लाइन्स रिस्क मैंने क्या लिखना कंप्लाइन्स मैंने आपको कंप्लीज अक्ट और सेबी का एक्जामपल दिया था और और भी थोड़ा पढ़ लेते हैं compliance risk के मतलब business को comply करना पड़ेगा rules and regulations और उसमें किसका example देदोगे companies act और सेबी का example देदोगे और अगर आप comply नहीं करते हो तो आपको imprisonment और penalty तक हो सकता है और उन्होंने एक example बताए कि सुगर वगिरा की जरूरत नहीं है और सर ये बहुत सारी बाते लिखना हो तो लिख लेना मैं आपको सिर्फ का keywords दे रहा हूं इतना लिखो के तो सर क्या लिखे किसमे comply with rules and regulations बिजनेस इसकों का इक्जाम्पल जितने एक्ट है सब लिख सकते हों प्रपेला कौन सा लिखो सर कंपनी जख लिख सकते हो कि येस कंपनी जएक्ट और कौन सा सेबी और इंकम टैक्स लिख दो वही सब दी तो डालना है नॉन कंप्लाइंस अगर सर हम कंप्लाइंस नहीं करते तो पैनल्टी और क्या इंप्रीजनमेंट इंप्रीजनमेंट आप लिख लेना भई ठीक ओके तो पहला तर ऐसा तो बच्चों को पढ़ाए जाता है हाँ जी आप मेरे लिए बच्चे ही यह क्या कर लूँ मैं ठीक है एक इस्ट्राइटेजी का रिस्क हो गया जल्दी से बोलो इस्ट्राइटिजिक रिस्क में क्या लिखोगे सर सारी बात है सर आप प्लीज रिपीट मत कीजिए बिटे में रिपीट का मतलब रटवाना मतलब रिपीट ही होता है इस्ट्राइटिजिक रिस्क में तीन चीजे लिखना है नियू कॉम्पेटिटिटर की बात लिखना है यस कस्टमर का डिमांड सिप्ट हो जाएगा और टेकनोलोचीकल चैंज और कॉडिक और नोक्या और ठीक है सर हो जाएगा जितनी भी रूल सेने रेगुलिशनस और एक्ट है वो लिखना परेगा तीसरा कॉन सा जाएगा तीसरा है ऑपरेशनल रिस्क operational risk मतलब day to day operation में गरबढ होने का या फिर careless होने का सब दिन होने क्या यूज किया operational risk में एक बर देखूं क्या सर देख लेजिए operational risk में लिखा है internal risk risk related to internal risk ठीक और day to day operational problem ये keywords रहेगे day to day operational problem और operational problem किस से related होती है pupil as well as process और check वेक के विसे में लिख लेना कि account में 10,000 की जगा एक लाग का check issue कर दिया ठीक बस ओके सर इसको लिखे क्या येस हमारे charts में आपको क्यों ये सारी चीज़े रट सर हमें तो पूरा paragraph लिखना खेल खतम हो जाएगा इतना रटा में लिखे देता हूं आपको कि आप अगर सोच रहें कि नहीं नहीं सर हम तो लास्ट में पूरा पूरा theory a to z ही रटा मारेगा नहीं मार सकते हैं hundred percent वाई साब अगर में paper चेक करना हूं तो मैं ये सब्द देखूंगा बस और कुछ चेक नहीं करने वाला हूं ओके तो सर operational risk में क्या सब्द हो जाएगे पहला रिस्क रिलेटेट टू इंटर्नल रिस्क सर आपको याद नहीं मुझे याद नहीं मेरा ए-fm पढ़ाने का काम है रिस्क रिलेटेट टू इंटर्नल रिस्क और यह रिस्क में किसमें होता है सर दे टू दे ओपरेशन और बिजनेस और किसकी वज़ा से होता है पर्शन भी कर सकता, एंप्लॉई भी कर सकता, प्रूसेस में भी होता है तो यह सब्द लिखा था यह सब्द लिखा था operational रिस्क रिलेट टू प्यूपिल इस वेल अज प्रोसेस यह सब्द लिखो कि ना तो मज़ा जाएगा और सर एक्जाम्पल के तौर पर क्या लिख सकते हैं चेक इश्यो रूपीज वन लेक इंस्टेंट और रूपीज तैन थाउजन सर याप पहले भी लिख सकते थे और समझा देते हैं सोजाते हैं अगर मैं इसको पहले से लिख के रख लेता है और सिर्फ डिस्कुशन करने का काम करता न तो आप लोग सोजाते हैं अभी लिख रहा होना तो थोड़ा सा लग रहा है कि चलो ठीक है याद हो जाएगी चीज़ है तो तीन चीज़े याद करें यस सर ये थियरी आती है बहुत बार आती है रिस्क फेश्ट बाई एन और्गेनाईजेशन बहुत बार आती है तो क्या क्या पढ़ा सर टूटल मिलाकर चार टाइप का रिस्क है एक इस्ट्राइटिजिक दूसरा कंप्लाइंस तीसरा ओपरेशनल और चौता पैसो वाला फाइनेशन और जो चार टाइप का रिस्क है उसमें पहला जो इस्ट्राइटिजिक रिस्क है उसके अंदर क्या लिखेंगे उसके अंदर ये लिखना है कि जो strategy बनाया है organization ने वो less effective हो सकता है because of new competitor in market हाँ मुझे भी याद होने लग अब धीर धीर है ठीक है sir new competitor in market दूसरा customer का demand shift हो सकता है yes आज यहाँ हो कल गई और किसी और चीज में मचा आ गया वहाँ जले गया अच्छा टी और coffee का मैंने example बताया हलाकि वो ऐसे ही था उसके अलावों ऐसा कुछ लिखा नहीं है और तीसरा क्या technological change हो सकता है तीन चीज़े लिखना है technological change हो गया ठीक है दूसरा हमने ने क्या बोला था customer का demand shift हो गया तीसरा भी तो कुछ बोला था यह याद नहीं रहती है मुझे चीज सर तीसरा आपने बोला था new competitor in market ठीक है example के लिए codec का ले लेना और किसका Nokia का ले लेना बहुत कुछ लिख सकते हो तीन लाइन लिखनी है भी या तीन एक दो लाइन भी लिखो कि तो भी चल जाएगा दो लाइन के लिए sufficient है compliance risk के विसे में मैं ने किया बोला था sir compliance risk के विसे में आपने बोला था कि हर business को rules and regulations को comply करना ज़रूरी है जैसे companies act जैसे से भी जैसे income tax अगर आप compliance नहीं करते हो तो penalty हो सकती imprisonment हो सकता है जिसकी वज़ा से business को बहुत ज़्यादा फर्क पड़ सकता है तीसरा अगर मैं business कर रहा हूं तो सबसे ज़्यादा परेशान हूं अपने employees से अपने process से मुझे नहीं idea मैं कहां कहां focus करूं तो वो जो risk है this is operational risk यह internal risk है day to day operation की risk actual ठीक है और यह कौन है process में भी है प्यूपिल में भी है और example के लिए है कि मेरे employee को जो मैंने बोला था check issue करने का दस जार का उन्होंने एक लाग का issue कर दिया ऐसे कई बार कुछ भी हो सकता तो मैं बर्बाद हो सकता और लास्ट वाव सर क्या रटवाया आपने मैं जिन्हें न बोर लग रहा है ना कि सर यार छोड़ो ना homework दे दो हम कर लेंगे वो please class over हो चुकी उसकी वो homework कर ले न okay financial risk financial risk पता है financial condition financial risk मतलब मेरे जो financial condition है जो पैसे वाला से उसमें change आ सकता है पहले वो लिख लूँ क्या हाँ सर पहले लिख लेजी unexpected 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 change in financial conditions unexpected change in financial conditions अब सुनो financial risk को भी उन्होंने category में बाठा है वो भी समझना पड़ेगा financial risk को भी उन्होंने category में बाठा है तो अभी तो basically कौन कौन सी category में यहां लिख लेता हूँ अगर financial risk बताओ finance से related कौन सी risk हो सकती है सर एक तो है liquidity risk liquidity का मतलब समझते हूं हाँ सर किरा मकान मालिक आया बोलता किराय दो किराय नहीं है time पर मुझे एक होता counterparty में सर उसी सिक्वेंस में लिखवाई है counterpart risk क्या है counterpart risk counterparty पहले भी पढ़ा चुका हूं है सर डिफाल्ट सामने वाला डिफाल्ट कर देगा बस यही तो लिखना सामने वाला डिफाल्ट करेगा सामने वाला डिफाल्ट कर सकता है अब यार बिजनेस में सामने वाला कैसे डिफाल्ट कर सकता है सर हमने किसी को पैसे दिये वह भाई साब दिया है नहीं लटका रहा है या हमने पैसे दिये अपने कुछ वरकर्स को एडवांस में दे दिया कि advance लेकर भाग गया, yes या फिर हमने material के लिए किसी को पैसा दिया, सामने वाले को material पहुचा दे न, advance ले लो वो लटकाए जा रहा है, होता है ऐसा business में seriously, this is counterparty और counterparty default में failure to deliver of goods यह main लिखा है, कि सामने वाले को advance तो दे दिया, पर उन्होंने goods deliver नहीं किया, और भी counterparty में क्या क्या नहीं लिख सकते failure to deliver of goods तो दूसरा क्या हो सकता इसी के अंदर सरी कितना बड़ा जाएगा, ज्यादा बड़ा नहीं जाएगा लिखवाना ज़रूरी है तो दूसरा क्या हो सकता counterparty risk मतलब सामने वाले को business कर रहा है सामने वाले को हमने advance दिया, वो उन्होंने material नहीं पहुचा है यह भी एक risk है, अभी आपको ऐसा लग रहा है यह क्या risk है, अभी आगे जाओगे बिजने सीरियसली करोगे तो समझे नहीं दूसरा interest rate risk interest rate risk इसके विशे में क्या लिखना है, क्या नहीं लिख सकते यहाद है floating rate, fix rate वही तो है chapter है भाई floating rate floating rate क्या interest rate risk management पढ़ा हुआ है यह सर पढ़ा है, और पढ़ा है तो मैं आपको बताने की जरुरूरत नहीं है कि आप floating rate से उधार लेती हो floating rate का मतलब मतलब पता है सर, हर छे-छे मेने में rate change हो रहा है, LIBOR LIBOR तो बंद हो गया है, मानो LIBOR floating rate पे उधार ले रहा हूँ, तो डर किस बात का है कि हर छे-छे मेने में rate change होगा, और change होगा तो हमको डर है न कि यह वो benchmark rate आपको पता है, याद रखना यह तब ही समझ में आएगा जब आपने interest rate risk management किया है तो इसके विसे में क्या नहीं लिख सकते जबर्दस लिख सकते हैं, कि सर हम अगर floating rate से उधार लेते हैं तो हमें डर है कि कहीं rate बढ़ना जाए अगर rate बढ़ेगा तो हमें ज़्यादा देना पड़ेगा, इसको हम hedge भी कर सकते हैं, और hedge करने के हमारे पास बहुत सारी तरीके हैं, सपोज एफारे, सपोज एफारे के अलावा और क्या था है, याद है, सर interest rate future, cap, collar, floor ना जाने क्या क्या लिख सकते हैं वही हैं, यह chapter है आपका तो सर फिर तो forex भी है, yes currency risk, वाउ, मजा गया है currency risk और currency risk में लिख सकते हो import किया है हमने या हमने export किया है, तो हमको dollar के गिरने काडर, dollar के बढ़ने काडर generally यह वो लोग face करते हैं, जो import export का करते है transaction exposure, translation exposure, economic इतना कुछ लिखने हैं, जरूरत नहीं पढ़ेगी पर यह सारी चीज़े मैं बता दिया इंपोर्ट किया है, तो dollar rate बढ़ गया, तो हमको ज़्यादा payment देना पड़ेगा यह सब कुछ लिखना है मुद्धी की बात है कि financial risk में क्या क्या आता counterparty interest rate currency risk पढ़ाओगे ना, हाँ चीज़ पढ़ाओगे ना पहले इसको छोटा करना, मेरे board में आयेगा की नहीं है आ गया, यहां तक तो ठीक है हमेरे पस इधर जगा बच्ची हुई है, तो मेरा काम हो जायेगा ठीक है, ओके सार्थ सर्क और कौन सा रिस्क है, इसको मैं याद कर वहूँगा चिंता मत करूँगा, और कौन, एक है political risk, political risk actual में financial risk का हिस्सा नहीं होना चाहिए political risk सर्फ political risk है क्या बेसिकल है एक चैप्टर है जिसका नाम है international financial management international financial management ठीक है, अब सुनना ध्यान से सॉरी आपका टाइम बर्बाद कर रहा हूँ international, यह topic थोड़ा सा बोरीग है लेकिन इसके बाद अच्छे topic है मैंने गहाँ, एक risk management थोड़ा सा बोरीग लगेगा और financial policy थोड़ा सा बोरीग लगेगा बाकि start-up finance मजा आएगा पढ़ने में securitization मजा आएगा पढ़ने में बस यह financial policy एक जो topic है वो थोड़ा सा बोरीग लगेगा दो पेज का यह सायद और एक यह risk management थोड़ा सा बोरीग लगेगा इसका practical part अच्छा है value at risk पॉलिटिकल रिस्क क्या है यह बताओ सर पॉलिटिकल रिस्क मैंने का एक चैप्टर पढ़ा था आपने international financial management जनरली यह उन लोगों के लिए जो इंडिया में business नहीं करते host country कई outside business करते मतलम हम business कर रहे है यूएस में अब यूएस में भहिया अपने project लगा तो लिया yes host country कौन सी हो गए यूएस वो क्या क्या नहीं कर सकते सर क्या कर सकते जर्बता स्वधेसी अपना हो आप बरबात इंडिया में भी अगर हम बोलते स्वधेसी अपना हो तो बाकी सब जो foreign की company वो खतम बात समझ रहे हो न आप ये भी तो एक risk है अच्छा सर और बोलो सर और बोलो और वो बोल सकते कि भीया ऐसा है कि आप अपनी currency हम आपको वापस नहीं ले जाने देंगे बोल सकते है आपने जो patent है उस patent जो अपने patent आपने research किया है वो उस patent को वो चाहो तो जब्त कर सकते है बोले कोई patent नहीं और क्या कर सकते है वो repatriation पर repatriation समझ रहे है इंटरनेशनल financial management जब भी आएगा ना किया पॉलिटिकल रिस्क किया आप प्लीज इंटरनेशनल financial management पढ़ लेना इंटरनेशनल financial management याद कर लेना किया हमारा इंडिया से बाहर project लगा हुआ है तो क्या-क्या हो सकता है सिर्ट बताओ ना क्या-क्या हो सकता है यहां लिखनेगी मिरे पास जगह तो नहीं है पर में वो financial sorry कॉन सा रिस्क financial risk में क्या-क्या है counterparty risk counterparty risk सर underline करवा दो ज़्याद अच्छा counterparty risk देखोगे तो मैंने main जो है वो कौन सा किया है मैंने इस तर main जो आपने लिखा है failure to deliver of goods एक ये किया था एक चाहो तो लिख सकते repayment of boring उधार मांगते मांगते ठक जाओ कि तो मैं उधार counterparty default counterparty default business में कैसे होगा सर जिसको उधारी दिया वो पैसे नहीं देगा यस और क्या होगा सर जिसको पैसे advance में दिया वो goods नहीं पहुंचा रहा है इंट्रस डेट पॉलिटिकल रिस्की में बात करूं आपने कहां बहार overseas investor आपने बहार project लगाया है international financial management की मैं बार बार बात करूंगा प्लीज वो chapter आपका देखा होगा न तो आपको याद जाएगा कि हम विदेश में investment कर रहे हैं प्रोजेक्ट लगा रहा है तो वो लोग क्या कर सकते हैं वो home currency को प्रेमिटेंस के लिए रोक सकते हैं रिश्ट्रिक्ट कर सकते कि आप conversion नहीं कर सकते हैं आपको borrowing के लिए मना कर सकते हैं आपका patent को invalid हैरा सकते हैं और price को control कर सकते हैं प्रोड़क्ट का जो price है साब बोल सकते हैं इससे ज़्यादा का नहीं भीखेगा सर यह याद रहेगा बिटे मिने कहा ना कि आप international financial management याद कर लेना और जो जो हो सकता वो वो सोच लेना बस हमने विदेश में project लगाया है यस विदेश में project लगाया है तो क्या हो सकता है सर वो हमारा हमको पैसे देने से हमको dollar वापस लाने से मना कर सकते हंड़ेट पर और क्या कर सकते सर वो currency को में या फिर प्रोड़क्ट पे प्रोड़क्ट तो उनका है उसके price पे control कर सकते कर सकते सर हमने जो patent इदाद किया है इदाद वो invalid ठाहरा सकते है ठाहरा सकते है तो ये सारी चीज़े लिखना पड़ेगा political risk में तो मैंने keywords की बात क्या किया है वो किस पर restriction कर सकते बॉर्विंग पर आप बॉर्विंग नहीं कर सकते है याद क्या करना याद करना international financial management जैसी वो याद आएगा बात कता मज़ है और एक होता liquidity risk interest rate के विसमें मैं fix और floating के विसमें इतना पढ़ाया हूँ कि अब मैं यहाँ पढ़ाना नहीं चाहता पढ़ा हुआ है आपका बहुत अच्छे से currency risk import export का बता देना कि क्या होगा dollar के बढ़ने से यह सब forex है forex और liquidity risk क्या है liquidity का मतलब है time पर आपको EMI चुकाना है ठीक है और it means आपके पास क्या adequate cash होना चाहिए yes और cash नहीं है तो आप default कर जाओगे और default करवा जाओगे तो वो business के लिए अच्छा नहीं है it means आपको time पर liability का payment करना है और कुछ नहीं लिख सकते यार मतलब सर सिफ फेकना है यहां जी फेकना है बस main चीज़ है okay कौन सा रिस्क बोला मैंने liquidity risk sir आपके पास इधर जगा नहीं है यहां लिख सकता हूं मैं कोई दिखर ले आप नीचे लिख ले न liquidity risk कितना time हो गया sir आपने इस छोटी सी चीज के लिए 45 minutes बरबात कर दिया yes पर क्या करो okay चलो एक बार देखे क्या क्या है yes 10 chapter खतम होने माला है वाफ risk management में ऐसी कौन-कौन से risk है जो organization face कर सकता है मैं रटवानी के कोशिश कर रहा हूं चार risk लिखना है भाई लोगो पहला risk है strategic risk उसके चार रिस्क का नाम याद कर लेते है strategic risk compliance risk operational risk और financial risk इतना लिखोगे चार नमबर मिल जाएगा अगर मैं कहूं strategic risk में क्या लिखोगे तो हम लिखेंगे company ने जो strategy बनाया है वो effective नहीं रह पाएगी due to technological change customer का demand shift हो गया उस वज़ा से और तीसरा new competitor आ गया मार्केट में उसकी वज़ा से ठीक है और इसमें समझने वाला कुछ नहीं है example लिखने ना kodak का और एक example लिखने ना Nokia का ठीक है sir please आप समझा नहीं रहा है इसमें समझा हूँ क्या समझा हूँ मैं इसको homework देने वाला chapter था पर ना homework दूँगा तो आप लोग को गए यार यह तो पैसी पूरे लिए है फिर homework कैसे दे रहा हूँ इसलिए मैं यह करवा रहा हूँ ठीक है operational risk का मतलब internal risk sir सब्द कहां के सब्द आप भी जानते हूँ आप भी की book के लिए internal risk और internal मतलब day to day operation of business किसकौन कर सकता सब process में भी हो सकता है process हमारा book का process देख रहा है ना बड़े देर से पहुशती process में भी हो सकता है और technical issue आता तो वो भी शौल नहीं होता तो ये भी risk हो सकता pupil भी कर सकता एक दस जार का check एक लाक रुपिया दे दिया financial risk में important है कि financial risk का मतलब आपका financial condition change हो सकता उसमें अगर आपको सुनो अगर आपको चार नंबर का question आता ये चार risk लिखोगे और financial risk के अंदर लिख दोगे न तो मज़ा जाएगा कि financial risk के अंदर क्या क्या category है तो क्या क्या category है पहला counterparty दो chapter हमारे interest rate और कौन सा तीन chapter तीन chapter सर कौन कौन से तीन chapter एक तो सर interest rate risk management दूसरा हमारा forex और तीसरा international financial management ये लिख दो मज़ा जाएगा interest rate risk management के लिए मैं क्या बोल रहा हूं interest rate risk currency risk और political risk international financial management याद करना सर political risk में हम क्या लिख सकते हैं क्या क्या नहीं लिख सकते international financial management याद करोगे आपको समझ में चाहिए और एक कौन सा risk में भूल गया सा liquidity risk टाइम पर पैसे नहीं है किराएदार आ गया है अब सर कोश्चन कैसे आ सकते हैं कोश्चन आज तक डाइरेक्टी पूछा है risk faced by an organization चार पर एक कोश्चन ये भी हो सकता है कि financial risk का क्या है होता क्या है और कितने टाइप के होते हैं तो आई एफ हम नहीं लिख सकते कि नहीं number नहीं मिलेगा sorry लिखना तो आपको political risk की पड़ेगा ठीक है और counterparty और liquidity risk लिख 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 लेगे ठीक है ओके ओके सर बोलते बोलते गला सुंके है थेयरी पढ़ानी की आदत नहीं है न क्या कर लें सर ये तो हो गया और एक थेयरी आता है evaluation evaluation of financial risk इसका financial risks पे क्या क्या फर्क पड़ता है तो financial risk की वज़ा से क्यूंकि मेरे पास यहां जगा नहीं है तो सर अगले पेच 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 चले जाओ चाह नमर का question आ सकता evaluation of financial risk evaluation का मतलब सर वो पूछ रहा है कि अलग-अलग point of view से बताइए कि किसको क्या क्या फर्क पड़ सकता है तो उसने इसके अंदर तीन कैटिगरी लिख रहा है प्लीज डियाग्राम बना लो मेरे साथ सथ यही काम आने वाला है आपको seriously बोल रहा हूँ first, second, third, first, second, third मतलब अगर financial risk है तो किसको फर्क पड़ेगा कंपनी को फर्क पड़ेगा कि shareholders को फर्क पड़ेगा मतलब company के management को फर्क पड़ेगा कि shareholders को फर्क पड़ेगा कि government को फर्क पड़ेगा sir, government को क्यों फर्क पड़ेगा फर्क पड़ेगा सबसे पहले किसके from shareholders point of view लिखा evaluation of from shareholders point of view और उन्होंने बस एक ही बात लिखा, finance का मतलब उन्होंने debt मानके चला, वैसे ही लिखना है, इस theory का तो मतलब ही मुझे समझ में जाना था, उन्होंने का debt equity ratio अगर जादा होगा, तो shareholder का risk के जादा होगा, क्योंकि अगर company बंद हुई, तो सबसे पहले पैसे किसको बटेगे, debt holder को, और उसके बाद अगर पैसा बचा तो किसको मिलेगा, equity shareholder को, बस, चाहो तो पढ़ लेना, sir आप ही बता दो कहां लिखा हुआ है, असर बाद में पढ़ लेना ना, मैं बाद में दिखा दूँगा आपको, underline भी करवा दूँगा, shareholder के point of view से, दूसरा, sir, company के point of view से, from the company's point of view, from company's point of view, और यहां भी उन्होंने क्या लिखा है, access अगर लोन लेओगे, तो company क्या कर सकती है, company default करेगी, company bankrupt हो सकती है, कोई logic नहीं, और तीसरा, उसने कहा, government point of view, उन्होंने कह, अगर आप loan लेगे, और आप भाग गए, तो, विजय मालिया, Lehman Brothers, Lehman Brothers के exam, आप भाग गए, तो, तो सर्फ bank को फर्क पड़ेगा ना, bank में किसका पैसा, bank में आपका पैसा है, आप बरबाद, आप बरबाद, public बरबाद, public बरबाद, government को बहुत ज़्यदा loss होगा, इट मेंस, उसकी default की वज़ह से, क्या, government को फर्क पड़ जाएगा, यास, और उन्होंने example ले रखा, याद है, ये Lehman Brothers वाला केस, सर बताओ, मैं नहीं बता सकता, आप रीट कर लेना, इसकी वज़ह से, इन्होंने इतना बड़ा default किया था, bank के साथ मिली भगत करके, कि पूरा, कि पूरा system, पूरा economy बर्बाद हो गया था, अच्छा, तो वही वाली बात लिखा, सर ये total theoretical है, मैंने करवाने वाला हूँ, या आप कर लेना, important क्या है, रट्टा मारे एक बार, या सर रट्टा मारते, खतम काम, खतम काम, पहला, क्या लिखना है आपको, types of risk, कितने risk, चार, strategic, compliance, operational और financial, financial risk की category बोलो, सर तीन chapter हमारे, पहला तो counterparty, पहला counterparty, दूसरा क्या दूसरा, जल्दी से बोलो, पहला सर, counterparty हो गए है, दूसरा, interest rate risk, currency risk, political risk, और पाच्वा, जो कौन सा था यार, liquidity risk, ओके, और उसके बाद, evaluation, financial risk का evaluation कैसी करेंगे, तो बहले तीनी लोग तो होते है company में, एक तो shareholder evaluation करेगा, shareholder का tension है, debt equity ratio बढ़ेगा, debt जादा borrowing करेंगे, debt बढ़ेगा, debt बढ़ेगा, तो हमारे risk बढ़ जाएगा, company के point of view से, sir, आप ज़्यादा उधार लोगे, तो आप default कर दोगे, आप default कर दोगे, आप bankrupt हो जाओगे, तो आपका business बंद हो जाएगा, तीसरा, government के point of view से, अगर आप बहुत ज़्यादा borrowing करोगे, और भाग गया, तो, या कोई issue आ गया, तो bank बरबाद, bank बरबाद, तो economy बरबाद, और आप भी बरबाद, government भी evaluation करेगा, इस बात का, ओके, सर, आप theory बहुत बुरा पढ़ाते हैं, वहाँ मैं पढ़ाता हूँ, मेरे पास इतना time नहीं, कि मैं ये सारी चीज़िए, ये हैं, मैं आपको homework देने वाला था, that's it, बस यही था chapter, ओके, अच्छा, तर ये भी एक बार दिखा दो, कि क्या, ये बताया हैं उन्होंने, stock evaluation, किस-किस के stack holders point of view से, shareholder के point of view से, और उन्होंने जो focus किया हूँ, ratio of debt equity की बात किया, ठीक है, companies के point of view से, उन्होंने access borrowing की बात किया है, और किसके government के point of view से, उन्होंने बात किया, layman brothers की, ठीक है, इसकी वज़ा से, society destruct हो जाएगी, willful defilter हो जाओगे, तो आपका society बरबाद हो जाएगी, sir, हाँ, बोलो, अब मैंने किसी student को, सुनोगे दिहान से, अब किसी student को, इस तरह से, समझाया, yes, और sir, उन्होंने, वैसे तो यार, इसको हमको, ऐसे लिखना था, first, strategic, second, compliance, तीसरा, operational, और चोहता, financial, ऐसा paragraph में लिखना था, उस student ने, भाई साब, ऐसे लिखकर आ गया, जैसे मैंने बताएं था, बस ऐसी, जो है वो लिख दिया, और ऐसे, ऐसे, डॉट, डॉट, कोई paragraph भी नहीं लिखा, बैसे इससे लिख दिया, क्या उसको number मिले होगे, क्या number मिलते हैं, अगर हम ऐसी copy करके आ जाये तो, यस, मेरे पास उसकी answer sheet है, और मैं please answer sheet बता रहा हूँ, सर, student का नाम, वो मचे नहीं मालो, यह है, बैटे, आपको देखने ही रहा होगा, और सर, यह वो, question number seven सी यह, देखो, सब में right का निसान लगा है, हला कि यह सर, कहां कहा है, यह question, risk management का नहीं है, इस startup finance का, page number one पे आओ, देख लो, बैटे, देख लो, सीख लो, startup finance करके होगा, कहीं, check करो, startup finance, में page number one, yes sir, उसमें यह था कि यह startup finance में, पैसो का विवस्ता कैसे है, page number one, check को, chapter number seven, startup finance, please check करो, हमें यह important नहीं, हमें यह important है कि effective कैसे हम number लाए, अभी number लाना, अभी concept, concept, सब एक तरफ, हमें number कैसे लाए, अब जब मैंने यह करवाया हूँ, जब मैंने यह करवाया हूँ, तो देख ही रहे होगे, आप startup finance का मेरे पास नहीं है, पर आप देखोगे, कि पैसो का arrangement कैसे किया जाए, बहुत सारे points लिखे, 9 points, कितने number का question आया था, 4 number का, किस तरह से लिखा है, उस student ने को paragraph उसका ऐसा था, 9 points है, पर 4 number का कोशन है, तो 4 points लिख लेते हैं, 1, 2, 3, 4, same chart में ने बनाया हुआ, और उसने chart में जो था, वो यह लिख दिया, क्या उसको पूरे 4 number मिले, yes, मैं आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, बहुत सारे बुच्चे बोलते, सर्थ 6 points है, पर हमको 4 ही आते, तो 4 ही लिखो ना भाई, number मिलते, पूरे number मिलते, दिख रहा है आपको, यह IC AI का अंसोसीट है, सर्थ इस बात का क्या सबूत, सबूत मेरे पास है नहीं, ठीक है, और एक बता दाओ, page number 9, और सरी एक किसका है, question, यह भी start of finance का ही होगा, page number 9 पे आओ जल्दी से, structure of venture capital fund, यह भी उन्हें पढ़ाया नहीं, बस मैं बता रहा हूँ कि क्या होता है, दिख रहा हूँ उसमें, domestic fund, opsor fund, domestic fund, page number 9 इसी chapter में, आया था, structure of fund in India, domestic और opsor, और opsor के अंडर है, opsor structure और unified structure, देखो उन्हें कैसे किया, जैसा मैंने chart बनाया था, दिख नहीं रहा होगा, चल जाएगा, domestic, opsor, opsor के अंडर 2, 1-2, पूरा नंबर मिला, सर अंदर क्या लिखा बेटे, ये देखो, ये खतम कर दिया उसने, और देखो, वहां कितना बड़ा line लिखा paragraph, और उसने बस दो line लिखकर, खतम कर दिया, सर दिख नहीं रहा, मत देखो, बस मैं बता, मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये जो आपकी चिंता है है न, किसको लेकर, इस बात को लेकर, कि यार अंदर हमको क्या-क्या लिखना पड़ेगा, कुछ नहीं लिखना बड़ता भाई, दो-चार कीवर्ड से तो काम कतम हो जाएगा, बस बात कतम, ठीक है, हाँ बोलो, सर तो इन्होंने, इन्होंने सिर्फ मेरा दो घंटे का वीडियो देखा था, और उन्होंने बच्चों को मोटिवेट करने के लिए, वो ओडियो भी डाला था, वो ओडियो मैं सुनुआ दूँगा, क्लास के बाद, आज की क्लास के बाद, ठीक है, तो अभी तक जहां तक किया, वो टोटल मिलाकर चार रिस्क पड़ा, और फाइनेशल रिस्क के अंदर में पाच कैटिगरी पड़ा, अब इसमें बेकार सी एक थेयरी दिया, वार का थेयरी मैं बाद में डिस्कूस करूँगा, सबसे लाश्ट में, एक बेकार की थेयरी दे रखा है, आता नहीं है उससे, पर एक बार आ गया तो, कर जब कर ही रहे तो पूरा करते, वापस आ रहो हमें श्टार्ट अप फाइनेंस में, पेज नंबर सेवन उपन करो कि, वार को एक मिनट के लिए छोड़ना, पेज नंबर सेवन, पेज नंबर सेवन में, जैसे काउंटर पार्ट रिसक है, सर यह तो फाइनेंशल रिसक है, तो पता कैसे लगाओगे, कि काउंटर पार्टी डिफाल्ट कर सकती है, यह उसने बताया, पता कैसे लगाओगे, identify कैसे करोगे कि सामने वाली party default कर सकते और उससे बचने के लिए हम क्या technique यूज करेगे time pass है due diligence करेंगे हम over commit नहीं करेंगे सामने वाले को exposure है सब time pass है तो क्या आ सकता है यह आ सकता कि identify counterparty risk and technique to his counterparty risk यह मैं नहीं पढ़ाने वाल हूँ मैं idea दे रहा हूँ बस आता नहीं है यहां से बहुत ना के बराबर chance है बस इतना है कि मैं अपनी duty पूरी कर दूँ मैं आपको सारी बाते discuss कर दूँ ओके sir तो अभी क्या है सब पता कैसे लगाओगे ऐसी और financial risk के अंदर क्या है सब political risk तो political risk है इसको identify कैसे करोगे identify यह बहुत सारा दे रहे का और एक बार identify हो गया तो उसको hedge कैसे करोगे वो देख ले ना कहीं दिया होगा hedge कैसे करोगे identify आप international political risk मतलब IFM आप बाहर project लगा रहे हो और risk है identify कैसे करोगे इंडिया में कोई project लगा रहे हो identify कैसे करेगा कर सकता भी जो चल रहा उसके सबसे और उसको बचने के लिए क्या करेंगे वो पढ़ लेना assist कैसे करोगे ऐसी कैसे पता लगेगा कि interest rate risk है और इसको hedge कैसे करोगे hedge वाला तो आप ना जाने कितना लिए पता कैसे लगेगा कि currency risk है और इसको hedge कैसे करोगे तो ये वाला तो ना के बराबर chance आने का वो आप पढ़ लेना यह मैं नहीं करवा सकता जो pure theory है उसे तो मैं बिल्कुल नहीं करवाँगा अब क्या आ सकता है सर वार पर theory आ सकता वार value at risk value at risk पर theory आ सकता वार क्या है सर बताया है break से पहले first part में आपने बताया है कि value at risk में हम maximum possible loss निकालते है maximum possible loss यह सब समझ में आजाएगा मैं बस याद करवा रहा हूँ maximum possible loss calculate करते है कि एक दिन में कुछ confidence level होता है उसके इसाब से आप maximum possible loss पता करते हैं और एक benchmark set कर देते हैं कि यह इससे ज़्यादा loss नहीं होगा तो चलो trading करते हैं तो इसके features क्या है main features sir एक तो confidence level ठीक है एक one day war निकालना कि ten days war निकालना यह सब कुछ ठीक है और loss निकाला जाता है rupees में और percentage दोनों में निकाल सकते हैं तो पहले क्या लिखो कि क्या क्या लिख सकते हैं features में features में सुनो क्या क्या लिख सकते हैं सर एक तो हमको देखना पड़ता है standard deviation लिखा है standard deviation दूसरा normal distribution table yes एक तो time period one day two day three days और क्या सर confidence level बस इतना भी लिख दोगे ना जो चीज पड़ा बस वो लिख दो sufficient है confidence level क्या है ठीक है और deviation कितना है उस वो एक tool होता है जिसको हमको यूज करना पड़ता है jet table चाहिए होता है normal distribution table का यूज किया जाता है और one day निकालना कि ten day निकालना कि ये सब ये सारी चीज़े लिख दोगे features में ठीक है और war का application क्या है कहां यूज होता है तो वो सारी चीज़े लिख सकते हो कि सर maximum possible loss जब हम trading करते है तो उसमें काम आता है ये सब already हम में करवा चुका हो और कहां करवा चुका है ये theory पढ़ना बहुत आसान होगा ठीक है ओके तो भाई खतम कर रहा है topic बहुत हो गया सर इतना time में लेता नहीं हूँ इसमें पर ले लिया है ओके final करे फटा-फट से बलो फटा-फट से जो काम की theory है खतम कर रहा है एक बार revision कर रहा है end कर रहा है पहला एक organization कितने type अभी दिख तो नहीं रहा है न आपको इधर मत देखना कितने type का risk face कर सकता है सर एक strategic बिलकुल दूसरा compliance बिलकुल तीसरा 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 compliance के बाद operational और चोहता financial strategy के रिस्क के अंदर क्या लिखोगे सर इस्ट्राइटिजी less effective हो जाएगा due to new competitor in market बिलकुल और सर कस्टमर कर डिमांड सिप्ट हो गया तो भी ठीक है और सर टेकनोलोजी कल चेंज हुआ तो example लिखोगे कोडेक का example लिखोगे Nokia का compliance risk कि हर business को rules and regulations को comply करना जरूरी यह जैसे company direct से भी बहुत कुछ और अगर आप compliance नहीं करते हो तो heavy penalty लगी कि imprisonment हो सकता है और जिसकी वज़ा से business पर effect पड़ सकता compliance तीसरा कौँ सा risk हो गया याद नहीं जा रहा मुझे सर तीसरा हो गया हमारा ता 10,000 का चेक हमने एक लाग रुपए यह लिख दो टाइम पास चौता financial risk financial risk में कितनी category है सर financial risk में को पाच category है पहला counterparty default counterparty risk अब तीन हमारे chapter currency risk, interest rate risk और कौन सा था IFM मतलब political risk और एक था liquidity risk और evaluation कौन कौन कर सकता अलग-अलग shareholder evaluation करेंगे कि भया, debt बढ़ेगा तो हम बरबाद हो जाएंगे हमारा risk बढ़ा दूसरा company company का debt बढ़ेगा वो debt की बात किया debt बढ़ेगा access loan लेगे तो हम bankrupt भी हो सकते तीसरा अगर company bankrupt होती है तो government को बहुत ज़्यादा effect पढ़ सकता अगर heavy loan रहता हूँ बस इतना ही था chapter अच्छा मैं आपसे एक बात बोल रहा हूँ अभी इस chapter में करीब करीब हमारा एक घंटा लग गया theory वाले part में पर मैं आपसे बोलू मेरे दो घंटे में सारे chapters है ये चार्ट के थू समझाया हूँ वो भी मैं upload कर देता हूँ आज ही upload कर देता हूँ जिनको ये chapters अलग-अलग chapters नहीं देखना है बुक से नहीं पढ़ना वो chapters देखना है जो amendment होगा वो मैं अलग से discuss करी दूँगा जैसे risk management में कुछ add नहीं हुआ है ठीक है तो चाहो तो आप दो घंटे में topic देख सकते हूँ अच्छा मैंने कहा था उस student ने जिसने किया है चाहो तो मैं उसकी जो advice है उसको मैं सुना सकता हूँ ताकि आपको यकीन हो जाए कि नहीं है कोई दिक्कत में हाँ सर एक बार सुना दो तो मैं वो स्टार्ट करता हूँ वो दिक्कत करता हूँ हो जाएगी question नमर तीन कसी चार कसी और पांच कसी यह तीनों question सर के जो theory वाला चार्ट जो मैंने उपर share किया है जिसका YouTube वीडियो है दो घंटे का उसमें से seat हो किया है था question नमर 6 कसी जो था वह भी सर के चार्ट में था बट मुझे आता नहीं था इसलिए मैंने एक्जाम में लिखा नहीं था मैं यहां पर copy copy जो अपना answer seat है त्योरी वाला पूर्चन इसलिए शेर कर रहा हूं पता नहीं लोग बोलते रहते कि नहीं करना चाहिए क्या हो चाहता है मैं तरता इसलिए नहीं कि सर की यूट्यूब विडियो से मैंने इतना परपर कि मुझे हल्प मिला इतना है इस वाई मैं इसलिए कर रहा हूं कि मैं भी आपको confidence आजाएगा कि जो सर्का थिओरी वाला चार्ट है वो इतना इतना हुआ मैं लगों की इस ना इतना पर तो भी और थे इस लिए पॉंट तुरा दोरा यथा और 6 में मतलब तो इसको मैंने लॉन किया लॉन करके इतना मुझे तो बिल्कुल यह याद आज आएगा तो यह नी पता कॉपी करने से क्या ही हो जाता है सुनाने का परपस किया था सुनाने का परपस वशितना था ऐसा नहीं कि मैं यह बोल रहा हूं कि आप यह जो बोल रहा है वह सही है पर इन्होंने जो आंशर शिट शिगर किया है और इन्होंने जो किया है उसके सबसे भई बस मेरी यह रिक्वेस्ट है अब डरना मत कि सर हम charts बना लेगे या charts से कर लिएगे तो हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा. तो ऐसा है कि वो 2 घंटे का वीडियो भी मैं आपके साथ share कर देता हूं. पर इसका मतलब ये नहीं कि हर एक chapter में time नहीं लगाऊँगा. हर एक chapter में time लगेगा. जैसे securitization है तो इसमें 2 घंटे का time लगेगा वो proper जैसे classes है वैसे classes चलती रहेगी पर अगर time कम होगा तो वो 2 घंटे का वीडियो भी देखोगे वही चीज रहेगी और आप जब देखोगे तो आपको समझ में आजाएगा ठीक है तो प्लीज इसको learn कर ले ना ये काम की चीज है और last में सुनो वो जो ये लिखा है ना ये सब ये सब काम नहीं आएगा जो काम आएगा वो यही वलाएगा ठीक है thank you so much बाई बाई अगले chapter में मिलते है securitization कम से कम 2 घंटे लगेगे इसको तो अगर आपके पास time नहीं है तो वो एक साथ 2 घंटे में 4 चैप्टर का theory है वो देख सकते हो पर अगर time है तो मेरे साथ साथ पढ़ते हूँ चला ओके thank you so much बाई बाई तो theory चलना था हमारा और theory में हमने करीब करीब एक topic किया था जिसका नाम था हमारा risk management उसमें कोई amendment वैसे भी नहीं था जो बड़े chapter नहीं वो 4 चैप्टर है जो हमें discussion करना है एक था हमारा risk management जिसमें numerical भी था value at risk बाले question था वो हमने कर लिया सर दूसरा securitization था अच्छा theory है वो और उसमें नया क्या आया था tokenization ठीक है वो भी हमने कर लिया अब तीसरा start of finance बड़ा topic है इसमें भी amendment है तो ये भी दो पार्ट में करेंगे पहले पार्ट में जो existing था वो तो पड़ी लेते है और second part में जैसे securitization में दो पार्ट में किया है वैसे इसको भी हम दो पार्ट में करेंगे part one में जो पहले से theory है वो करेंगे और part number two में जो amendment से वो करेंगे ताकि हमारा जो focus रहे last में वो amendments जो हो रहा ना उस पे ज़्यादा focus रहे तो हर theory के second वाले part में आपको amendments मिले इसके बाद सर इसके बाद financial policy करके है तो financial policy जो chapter number one है आपका वो बड़े मुस्किल से आदे घंटे का chapter उसमें कुछ है ही नहीं समझाने के लिए it means अगर वो chapter खुछ से भी करोगे न तो मुझसे पहले कर लोगे पर फिर भी बच्चों की demand रहती है कि सर नई सर प्लीज करो उसमें तीन decision समझाओंगा investment decision होता financial decision होता dividend decision होता है मतलब सर वो जो पहला वो चैप्टर जो financial policy वो प्योर theory है growth rate क्या होता sustainable growth rate क्या है यह सारी चीजे है और theoretical है तो मुझे नहीं लगता कि उसमें मेरी class की जरूरत पड़ेगी आपको फिर भी आपकी संतुष्टी के लिए मैं वो डाल सर थेयरी आता है कि हाँ जी और बात हो रही है इस्टार्ट अफ फाइनेंस इस्टार्ट अफ फाइनेंस सर कितना टाइम लगेगा लगेगा एक घंडा से कम तो लगेगा लेकिन यकीन मानना कि मैंने सारे चारो चैप्टर का थेयरी का समरी वीडियो एक ही घंडे में खतम कर दिया है और एक देड़ घंडे में और यह वीडियो यूट्यूब में अल्रेडी डिला हुआ मैं आपके ड्राविए में भी अपलोड कर दूँगा अल्टिमेटली वही वीडियो काम आएगा पर ठीक है मैं यहां कोशिश करूँगा याद दिलाने की तुसर स्टार्ट अप फाइनेंस है क्या अक्चुन कुछ नहीं है शार्क टैंक इंडिया देख रहे हैं आप लोग हाँ सार्क इंडिया येस सार्क इंडिया के विसे मैं बात मत कीजिए उसके अलावा और कोई बात कीजिए ठीक है हमको कोई आइडिया आया है सर आइडिया का मतलब हमको ऐसा लग रहा है रिशर्च करने से यार ये बिल्कुल नया बिजनेस है ऐसा बिजनेस तो है नहीं है और ये जो हमा हम जो सोच रहे जो रिसर्च कर रहा है वो पका पका मार्केट में चलेगा चलेगा ओके सर इग्जामपल मैं किसी भी स्टार्ट अप की आईडिया की बात नहीं करूँगा क्योंकि आप लोगों के पास जमाने भर के आईडिया होगे हर एक पर्षन को दिन में दो तीन आईडिया आते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता मैं आईडिया की बात नहीं करूँगा आप कुछ भी आईडिया अपने मन में ले लेजी हम ऐसा करेंगे तो हमारा बिजनिस खुप चलेगा क्योंकि आज तक ऐसी चीज मार्केट में आई नहीं है हमारा काम आईडिया नहीं है हमारा काम है पैसो की विश्था जो भी आईडिया है क्या उसमें पैसे लगेंगे है अगर पैसे लगेंगे तो पैसो का अरेंजमेंट कहां से होगा सवाल बस इतना से इसी कनाम है स्टार्ट अप फाइनेंस पैसो का अरेंजमेंट कहां से होगा हमारा काम है कि हमें आइडिया नहीं सोचना है आइडिया सोचने का काम जो सोचे हमारा काम है पैसी कहां से आएगे तो एक आम आदमी की तरह बस मुझे बता दीजी, पैसो कहां से आएगे, सर पैसे कहां से आएगे, सर बैंक से उधा लेंगे, पागलो बैंक दे गई नहीं आपको, आइडिया का पैसा देगा, ऐसे तो ना जाने कितना लोगों को आइडिया आते और बैंक चले जाएगे, और आइडिया ये है कि यार देखो बच्चे पढ़ते, क्लास लेते, फैल होते है, याद ही नहीं रहता, एक्जाम के समय याद ही नहीं आता, तो क्यों ना ऐसी दवाई बनाई जाए, आइडिया है, कि जिसको खाए और याद हो जाए, और मैं रिसर्च भी कर रहा हूं उस बैंक पैसे नहीं देगा, क्योंकि ये इंपॉसिबल बात है, जल जो पॉसिबल भी बात है, उस पे भी बैंक नए आइडिया के लिए आपको पैसे नहीं देगा, भयानक टाइप का रिस्क है, तो अगर आप सोच रहे हूं कि बैंक से उस आइडिया के नाम से पैसे ले रह समझाना नहीं समझाना कि आप पढ़के आप खुद पढ़ सकती इतना सिम्पल टोपिक है पर मेरा गाम है आपको याद करवाना याद करवादू मेरा टेंशन खतम हो भाई अब मुक्ति पाउंखी हाँ जी आपको याद हो गया तो सर एक तो यार दोस्तों से ले ले क्या रिलेटिव से कम से कम वाइप तो विस्वास करेगी तर वाइप कहां पैसे देखी कहीं ना कहीं से तो पैसे दोस्तों से दोस्त करते हैं दोस्तों को आप पे ट्रस्ट होता है और बच्पन से साथ में रह रहे हैं तो हो सकता है यार कर देता है और उब्यात सही तो वापस करूँगा और आपको ज़्यादा तो मदद कर देती है पर दोस्त भी तब मदद करेंगे जब आप खुद भी तो पैसे लगाओ सबसे important है सबसे important है कोई भी आपके business में पैसा लगाने को तयार है शर्त यह है कि आप कितना लगा रहा है तो पहला point पैसो का arrangement कहां से होगा personal financing खुद का savings वहाँ से पैसो का arrangement होगा अच्छा सर उसको बोल रहा हूँ मैं personal financing प्लीज इसको याद रखना है कि सबसे पहले पैसो का arrangement खुद के packet से होगा खुद से करो तब दोस्त के पास जाओ ठीक है सर तो पहले पैसो का arrangement कहां से होगा खुद से personal financing बोल रहा हूँ अब दोस्त से के पास यह relative उसके पास जाने से पहले आप के पास अगर bank जाईए सर बैंक तो देगा ना भाई नाम ही मतलो वहां business का personal loan तो ले सकते हो रेट आप interest जाता है हो जाने तो दोस्त के सामने गिरगडानी से अच्छा पर्सनल लोन ले जी रिलेटिव क्या लगता है रिलेटिव हो सकता कुछ अच्छे रिष्तिदार हो पर वो second सबसे पहले क्या हम पर्सनल फाइनस पर्सनल फाइनसिंग तो हो गया यस पर्सनल फाइनसिंग हो गया पर्सनल सेविंग्स हो गया लेकिन personal credit line से तो हो सकता personal credit line मतलब credit card है आपके पास उसका यूच कीजिए पैंके पास जाईए और personal loan ले लीजिए ये भी एक तरीका है अच्छा तो आप ऐसे भी काम कर सकते है तो startup finance के तरीके कितने होगे तो दोस्ते भी हो सकता है मतलब तीन तीन तो मैंने बताया सर खुद का पैसे लगाओ ठीक है सर ये क्या पढ़ा रहे हो आप पढ़वा रहे हो भाई अगर मैं ये बोल दूँ कि प्लीज होमवक है तो आप काओगे पैसी क्यों लिए हो सर पीस लिए हो तो पुरा पढ़ाओ और मुझे पढ़ाना पढ़ा है और यकीन मानिये मुझे पढ़ाना पढ़ा तो मुझे इतनी शर्म आ रही है अगर मैं अपने घर में भी ये वीडियो दिखा हूँ क्या पढ़ा रहे हो आप चलो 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 बेकार को पैसे को अरेंजमेंट कहां से हो सकता है तर पैसो सर यह हमारी किताब में लिखा हुआ है न हाँ जी आपकी बुक में लिखा हुआ है सर पहला आपने क्या बताया पहला मैंने बताया कि आप खुद का पैसा लगाई है दोसरा personal credit line आपके पास credit card है या personal loan है वहाँ से bank से बैंक से वस्ता कीजिए अपने नाम से कीजिए तीसरा family and friends दोस्तों से पैसे लीजी relative से पैसे लीजी अगर वो दे दे तो बहुत अच्छी बात है अगर वो दे दे तो मैं उनको angel investors बोलूँगा angel वो मेरे लिए तो angel ही है यार जो इस वक्त पे साथ दे रहा है उस business के लिए जिस business से पता नहीं success होगा की नहीं होगा अभी बस start भी करने का सोच रहा हूँ और अगर वो मदद कर रहा है तो वो मेरे लिए angel से कम नहीं उनको बोला जाता है angel investors आएगा theory अगर सर angel investors पर लिखना है तो दोस्त और फ्रेंड्स और इनके विसमें इतना लिख देना अगर ओके सर तो तीन आपने बताया सर ठीक है उसके अलावा मालो हम इन तीन के अलावा भी और पैसों का arrangement करने का कोई तरीका है क्या बैंक जा नहीं सकते इसके नाम से idea के नाम से बैंक जान नहीं है business के नाम से बैंक फाइनस इसके अलावा सर बताये न और कोई तरीका क्या है social media facebook whatsapp नहीं website में जाओगे दो platform मिलेंगे एक होगा crowdfunding crowdfunding social media पर crowdfunding में क्या है crowdfunding में simple सी बात है जैसे यार SAR tank India में वहाँ जो लोग बैठे है मैं किसी का नाम नहीं लूँगा जो pitch presentation करने आते है और बताते हैं कि देखो मेरा ये product है मेरा ये idea है और वहाँ जो बैठे हुए लोग है वो पैसा लगाते है ठीक और उनको idea पसंद आये तो पैसा लगाते जब आप TV में ये सब देखते तो आपका भी मन करता ना यार ये वाला जो बता रहा है ये वाकिए success हो सकता है अगर वो success हो सकता है और आपका भी दिल करेगा पैसा लगाने का उसर पैसे लगा सकते हैं कि कैसे लगाओगे पैसे सुरू में पैसे लगाना अभी कोई शेयर्स वेयर्स इश्यों नहीं हुए कैसे लगाओगे पैसे तो चुने यार अगर आपको उस सामने बैठी वह तो लगा देंगे उनको मालू मैं फायदा दिख रहा है हाला कि उसको मैं वेंचर कैपिटलिस्ट का भी नाम दूँगा बाद में अभी वो तो पैसा लगा देंगे सवाल यह है आपका दिल कर रहा है आप कैसे पैसे लगाओगे और आपके पास उतना पैसा नहीं है कि वो करोड़ो रुपे मांग रहा है करोड़ो नहीं लगा सकते थोड़ा बहुत लगा सकते आप होते तो आप भी यही बिजनेस का सोचते अलग-अलग टाइप का आप कैसे करोगे और सुरू में ही पैसा लगाना है याद रखना कि स्टार्ट अप में जो पैसे लगाती है स्टार्ट अप में जनरली उनको रिटन ज्यादा मिलता है तो क्राउट फंडिंग होता क्या सर क्राउट फ बिजनेस के विसे में पूरा पिछ प्रेजनेशन उस क्राउट फंडिंग में लिखा रहेगा कि यार क्या बिजनेस करना चाहते किस तरह से ग्रोथ होगा वह सब कुछ लगा रहेगा और इस बंदे को पैसो की जरुबत है और जो जो है वो इसको देखेंगे बदले में उन क्राउट फंडिंग और अपना पिछ प्रेजनेशन जो मैं शार्क टेंग इंडिया में बता रहा था उसको मैं वहां अपलोट कर दूँ ताकि लोग देखेंगे सारी बाते नहीं ताकि लोग देखें और उनको आईडिया पसंद आए और वो फंडिंग कर ले उसमें मैं कि लिटन दूँगा सब कुछ लिखा रहेगा दिस इस सोशल मेडिया नेट क्राउट फंडिंग के जैसा ही पियर टू पियर लेंडिंग है पियर टू पियर लेंडिंग मतलब किसी को पैसो की जरुवत है कोई पैसे देना चाहता है वहां रेट अपिंट्रेस थोड़ा सा तो बीच में कोई बैठा हुआ है आप पैसे लगाईए एट सिट पैसा रूब गया तो वह डूल से रेगुलिशन से बहुत सारी चीज़े होते ही वह आप दे जिसको मतलते पियर टू पियर लेंडिंग भी सोशल मेडिया है येस और पियर टू पियर लेंडिंग भी सोशल ये बस उन्हेंने नाम दे दिया क्राउट फंडिंग और पियर टू पियर लेंडिंग तो से टूटल मिला कर कितना है इस्टार्ट आप फाइनेंस की आप बात कर रहे थे स्टार्ट आप फाइनेस वह हम पढ़ किया रहा है पैसो का अरेंजमेट कहां से हो सब्द लिखा है innovative ways to finance a start-up पैसो का arrangement कहां से होगा start-up के लिए total मिला कर अगर 4 points लिखते हो तो भी काम हो जाएगा पर क्योंकि 9 points लिखे हुए तो मैं वो सारे points डिसकस कर लेता हूँ जितना ज़्यादा लिखोगे अच्छा है अगर 4 भी लिखोगे तो कोई दिक्कत ने याद रखना कि आप अंदर इसके अंदर कुछ भी लिखो लेकिन ये points आपको याद रखना पड़ेगा ये वाला point ये जो main points है आपको ये याद रखने पड़ेगे उसके अंदर आप कुछ भी लिखिए बहुत फर्क नहीं पड़ेगा जैसे मैंने personal financing सब्द बोला था एक्चुली ये personal savings ओके सर एक बार चेक कर लीजिए हाँ चेक क्या करना मैं आपको बता रहा हूँ एक बार मुझे time दे दो दो मिनट का मैं चेक करके आपको बता दूँ क्या ये सर क्या है मुझे वो एक-एक सब एक-एक सब्द चाहिए सर इनोमेटिव वेज में personal financing ही सब्द है तो जो मैंने personal savings लिखवाया है आपके बस book होगी तो आप वहाँ से देख सकते हो एक्चुली क्योंकि मुझे ये रटा हुआ था आप भी रटते हो एक्चुली ये personal financing सब्द personal financing मतलब personal savings वहाँ से पैसा लगा सकते हो आप contribute करोगे तो investor को confidence आएगा और वो contribute करेगा ये सब कहानी लिख देना personal savings से यूज करोगे दूसरा मैंने सब्द क्या नाम लिया personal credit line credit card दिखी रहा है आप समझ जाओगे तीसरा कहां से सरदोस्तों से और relative से सर वो देगे क्या वो आप पर depend करता कि आपने क्या उनकी मदद की थी हालकि इसमें कहानी वानी ये हमारे लिए angel investors है और कहानी लिखिए कि ये जो होना चाहिए ये writing में होना चाहिए ये सब कहानी लिखिए है वो पढ़ दोगे वो मेरे काम की चीज नहीं है इसके अंदर आप लिख लोगे और चोहता मैंने क्या बताया है crowdfunding social media websites पे काम होता crowdfunding और एक बताया था peer to peer learning total मिला कर अभी कितना बताया है पाच ये पाच आपको कम से कम पाच पॉइंट्स तो याद होना चाहिए क्योंकि एक भूल भी जाओगे तो चारत आएगा total मिला कर कितने है 9 9 में से कितना बता दिया मैंने 5 personal financing याद हो गया sir personal credit line सरी ये भी याद हो गया तीसरा दोस्तों से family and friends चौता crowdfunding और पाच वा पियर टू पियर लैंडिंग पियर टू पियर लैंडिंग ओके land money to each other sir आप बोल रहे थे ना वो जनरली किस से होता है वहाँ equity वाले लोग जाते हैं equity लोग participate करते हैं और यहाँ किसी को उधार चाहिए और जो उधार मतलब यहाँ fix rate of interest के सबसे काम होता हाँ जी जनरली यही होता है पर ICAI के module में ऐसा सब्द कुछ लिखा नहीं है तो मैं बेने लिखूँगा sir तो इनके अलावा और कुछ है और यह है micro loan sir micro loan क्या होता micro loan मतलब यह वही बैंक से पैसे लेजी जी personal हम से तो होतो गया ना sir यस यह तो बेकार का point दिया जब लिखा हुआ है personal credit line तो micro loan लिखने की जरूरत नहीं थी तो यह micro loan मेरे समझे में नहीं आए कि वापस micro loan क्यों डाल दिया तो अगर मुझे छुडवाना रहेगा तो मैं micro loan तो पक्का पक्का छोड़ दूँ तर इसके अलावा और पैसो का arrangement कहां से होगा तो अब सुनो ध्यान से अब ध्यान सुनो तो तीन सब्द मुस्किल आएगी एक आएगा purchase order financing एक आएगा vendor financing vendor financing तो इसी है और एक है factor तीन चीजे और याद रखना कम से कम तीन चीजे या तो पुराना वाला चार भी रखो कि तो पर यह समझाना जरूरी है कि यह purchase order financing क्या होता है vendor financing क्या होता है factoring account receivable क्या होता है ओके तैयार हूँ यह सर यह हो आप मेरे ख्यासे दिख रहा है आप लोगों कहां सर दिख रहा है आप चिंता ना करो यह हो आप नहीं सर यह हम नहीं है sorry यह हो आप ओके सर यह हम है ठीक यह है हम यस color change कर रखे green यह हम हम को चाहिए पैसे पैसे क्यों चाहिए पैसे इसलिए चाहिए क्योंकि मेरा काम क्या सुनो अब या मेना सर फाइनेंस ही चाहिए हाँ पर मैं सोच रहा हूँ यार चलो ना काम start करते है कहीं से मुझे माल खरीदना है supplier से और मुझे अपने customer को बेचना है पर समस्या ही है sir खरीदने के लिए पैसे चाहिए अब खरीदने के लिए सामने वाला पैसे देगा की नहीं sorry माल उधार देगा की नहीं देगा क्योंकि मुझे खरीदना है sir वो माल क्यों उधार देगा simple सी मात एक ये तरीका की मैं सामने वाले से ये बोलू की please एक मेहने बाद पैसे वह तो सायद मान जाए सायद नहीं माने मैं गयारो मान लो नहीं मानता है क्योंकि ये श्टार्ट अफ के लिए तो सायद हो ना माने भी ये पैसा रखो और सामान ले जाओ माल ले जाओ और उस माल को लाके मुझे manufacturing करके अपने customer को बेचना है दूसरा दरीका की कि मैं customer से advance ले लूँ वो देख की नहीं थे क्या किया जाए ना तो ये माल उधार दे रहा है ना तो मैं बना पा रहा हूँ ना तो मैं बेच पा रहा हूँ क्योंकि ये भी मुझे अगर ये मुझे advance दे देता तो मैं इधर पैसे दे के माल लेके बना के दे देता खतम समस्या यह है कि करें तो क्या करें तो इसमें एक रोल है जिसका नाम है एक कमपनी अच्छा इसका मैं फंडर बोलूँगा यह पैसे देगा मुझे पैसे नहीं देगा यह सामने वाला मैं प्लीज, मुझे पैसे चाहिए, ऐसी situation है, बोले, सुनो, सुनो, मैं पैसे आपको नहीं दूँगा, इसको आपको चाहिए क्यों पैसे, मुझे supplier को देना, बोले, मैं दूँगा, ये भाई साब जो है ना, जो पैसा दे रहा है, finance, funder जो बोलते है, जो मुझे फंड दे रह वो मुझे नहीं दे रहा, वो supplier को दे रहा है, supplier इस भिहाब पर मुझे माल दे देगा, goods, और मैं manufacturing करूँगा, और मैं बना के customer को बेचूँगा, और customer से पैसे वो बोलेगा, छूना मत, customer मुझे पैसे देगा, मैं पागल हूं कि, बोले, मैं आपका जो भी profit वगेरा, वो सब हम सम्हाल लेंगे, वो हम आपको दे देंगे, पैसा, फिर से, जो finance कर रहा है, इसको बोलते है, क्या, purchase order finance, simple सी बात है, तर हो क्या रहा है, सामने वाले से, सामने वाले से, मुझे purchase करना है, और manufacturing करके बेचना है, सामने वाला जो person, जो पैसा देने वारा, वो सीधर supplier को देग supplier मुझे goods देगा, उसको मैं बेचूंगा, और जो customer है, वो उसको पैसा देगा, that's it, ओके, यही सारा कुछ लिखा है, कि जो पैसा finance करने वाला, वो सीधर supplier को देगा, supplier काम क्या करेगा, supplier किसको देगा, supplier को देगा, supplier मतलब, sorry, supplier मुझे goods देगा, मैं manufacturing करूंके उसको बेज purchase order financing, इतना detail नहीं लिखा है उसमें, पर यह याद हो जाएगा, कि purchase order financing क्या होगा, ठीके सर, purchase order financing, purchase order, okay, purchase order financing, मतलब सर, ऐसा बोल सकते हैं, कि सामने वाला जो customer है, उसने कहा कि हमको purchase करना, उसने purchase order दे दिया, yes, अब मुझे इससे माल खरीदना यह दे नहीं रहा, तो यह purchase order मैं अपने पैसे finance जो कर रहा, उसको दिया, कि देखो नाया, मेरे पैस तो आ गया, अब ऐसे समझ लिजे, याद कर लिजे, जैसे भी याद हो सकता है, but, आपको purchase order financing, यह सब्द लिखना पड़ेगा, अंदर की अब आते हैं, मेरे खाल से इतना समझाने की बाद तो आप लिखी से, ऐसी और एक सब्द है, जिसका नाम है vendor financing, sir, vendor financing क्या होता है, vendor financing, sir, यह vendor financing क्या होता है, अभी सुनो मेरी बात, मैं गाड़ी खरीदने गया था, अच्छा, sir, सुनना धियान से, बिटे, क्या कौन सी गाड़ी, sir, महिंदरा की कोई कार है, 3OO, एक्स योवी 3OO, गाड़ी खरीदने गया था, जब वहां गया, तो मैंने का, यार सुनो ना, मेरे पैस तो वो नहीं है, मतलब मुझे finance करवाना, बोले हमारे यहां तो है, मैंने का, आपके यहां कौन सा finance है, HDFC है, या IC बोले, वो सब छोड़ो, हमारा महिंदरा finance है, मैंने का, यार, HD नहीं कर दिये, महिंदरा finance, बोले, हां, मैंने का, ठीक, मतलब आप गाड़ी उधार दे रहे, गाड़ी उधार नहीं दे रहे, गाड़ी उधार नहीं दे रहे, गला समझ रहे, मैंने का, मतलब, बोले, पैसे नहीं खरीद सकते, खरीदना है हमारी मैंका यार, हद नहीं हो गई मतलब आप ही का मैसामान खरीद सामान उधार देने में किया दिक्कते बोले, नहीं वो आप भी जानते हो कि क्या प्रॉब्लम हो बॉसकते लॉध या आप अच्छे से जानते हो बोले अब इन पैसों से अब मेरा माल खरीद लीचे अच्छा सरी चलता है कि जा कर देखो एक बार रेनो चले जाओ रेनोल्ट की कार तो सर ये कौन है सर ये वेंडर फाइनसिंग ये कस्टमर ये में हम है हमें पैसा चाहिए तो ये हमें क्या देगा सर हमें ये पैसा उधार देगा इस पैसे को हम देगे तो बदले में ये फिर हमें क्या देदेगा सर हमें गोट से देदेगा तो सर यहां महिंडर फाइनस लेगे दूँ कि ताकि याद रहेगा वेंडर फाइनसिंग हाँ आप लेख सकते हो महिंडर फाइनस याद एक्जाम्पल समझाया था तरके महिंद्रा फाइन ठीक है सर याद रहेगा ओके इस इस वेंडर फाइनसी वाउ मजा आया और एक है जो आप सीए इंटर में पढ़ रहे थे जिसका नाम है फैक्टरिंग एकाउंट रिसीवेबल्स सर ये क्या है फैक्टरिंग एकाउंट रिसीवेबल्स भाई आपको अच्छे से पता है जब हम माल बेशते हैं ठीक है जैसे मैंने आपको एक्जाम्पल भी दिया था सीए इंटर वालों को में एक्जाम्पल देता हूँ एर टैल एर टैल में एक पोस्ट पैट भी होता सर पोस्ट पैट का मतलब होता है कि आप जो जो पॉल पे बात करोगे जैए या जो डेटा पैक यूज करोगे उskाब बिल आपको पहले से पैट नहीं करना होता है इस मेने का बिल अगले मेने आएगा ठीक है सर इतना हम को समस्तम CA final में ठीक है CA final में होता है तो यह पड़वाते हैं कि मस्स तो सर अगले मेने आएगा तो उस हिसाब से क्या Airtel का हर मेने का जबरदस्त पैसा ब्लॉक होता होगा हाँ वो कब मिलता होगा अगले मेने फिर इस मेने का कब मिलेगा अगले मेने फिर इस मेने का अगले मेने मतलब सर एक मेने के लिए तो हमेशा पैसा ब्लॉक होता है यस और कुछ-कुछ गयागा तो तीन-तीन मेने के लिए ब्लॉक हो जाता है यस तो यार क्या हमेशा डेटर्स खड़े रहते हैं यस डेटर्स खड़े रहते हैं इट मिन्स प्रॉब्लम क्या है प्रॉब्लम ही कि जैसे तैसे हम पैसो की विवस्ता कर ले जैसे तैसे पैसो की विवस्ता करके हमने माल प्रोड्यूस किया बना लिया और बहुत अच्छी quality है और सामने वाले से बोला कि चलो यार ले जाओ goods ले जाओ हम बेचने को तो यार सामने वाला कहे गए भई यह उधारी दो simple सी बत बिसनेस ऐसे नहीं चलता cash पे नहीं चलता आप दो नहीं तो हम किसी और से ले ले लेते है तो नीद आ रही है आज आने तो नीद में जानता हूँ नीद आ रही होगी आपको तो आप या तो या तो आप उधार दीजिए या तो हम किसी और से खरीद लेंगी अब मैं करूं तो क्या करूं मुझे उधार देना पड़ेगा मार्केट में जमाने बर के लोग बैठे उधार दोगे तो बिजनेश चलेगा भाई अगर सीधी सी बात करो तो मैंने उधार दे दिया अब वो कहता मैं तीन मैने बात पैसे दूँगा कांकि सारी जगह तीर मैने मतलब क्रेइट पीरिट तीन मैने अब पैसे कहां से लाओ यह तो मेरा पैसे ब्लॉक हो गया अब क्या करूँ तो यहां पिक्चर में आता फैक्टर्स तर सीए इंटर में पढ़ा हुआ है अगर आप ना भी पढ़ा हो तो चल जाएगा मैं जानता हूँ आपका पढ़ा हुआ है पर थोड़ा सा आइडिया देना जरूरी है यह कौन है यह हूँ मैं तैलर्स मैंने माल बेचा माल बेचा कैसे उधार जिसको मैं बोलता हूँ डेटर्स ठीक है सर और वहां से इन्वाइस इश्यू हो गया सामने वाले को और उसकी एक कॉपी मेरे पास ठीक है अब आगे क्या हुआ सर आगे यह हुआ कि अब यह जो डेटर्स है मैं किसको बेज देता हूँ फैक्टर्स को और यह मुझे एडवांस पेर्मेंट कर देता है यस यह एक एजनसी है फैक्टरिंग एजनसी अब पैसा उसूल करने का काम है वो इन लोगों का डेटर्स से पैसे उसूल यह करेंगे और पैसे वसूल करके अपना पैसा काटेगा और बदले में बदले में बचा हुआ पैसा फाइनल सेटल्मेंट कर देंगे कुछ नहीं है आपके पास डेटर्स है क्या चलो उसके पैसे ले लो अब डेटर्स को हम पे छोड़ दीजिए हम आपको उतने पैसे नहीं देंगे हम थोड़ा अपना कमिशन तो काटें गई और वसूली हम करेंगे और पैसा वसूल करके जो पैसा आएगा हम आपको दे देंगे जो भी आपका है हमारा हम अपना रख लेंगे जो भी 80% रिज़र वगी रहा है और बचाव आपको दे देंगे क्या फैक्टरिंग आपने पढ़ा हुआ है हाँ सर पढ़ा हुआ है मैं ढंग से वर्किंग कापिटल चैप्टर में तो मैं बेकार की बात कर रहा हूँ हो भी अभी मेरे लिए मैं तो इतनो सा आपने तो दो तीन दो क्लास है मतलब पाच तीन चार घंटे तो कम से काम फैक्टरिंग पढ़ा होगा मुझे पुरी उमिदे चार घंटे की क्लासे से और मैं उसको चार में खतम कर रहा हूँ सर अगर डेक्टर्स पैसे नहीं देते तो डिपेंड करता है रिकोर्स है कि नॉन रिकोर्स है अब इंपोर्टेंट है रिकोर्स नॉन रिकोर्स कहां पढ़ा रखा है मैंने मैंने पढ़ा रखा है सिक्यूरिटाइजिशन में रिकोर्स और नॉन रिकोर्स सर रिकोर्स में क्या होता है रिकोर्स में अगर डेक्टर्स पैसे नहीं देते तो हम इससे पैसे उसूल कर सकते हैं नॉन रिकोर्स बोलते हैं हम बोलेंगे भीया फैक्टर जाओ उनसे मांगो कमीशन दे रहा है न पर हमारे पास मता ना पैसा अडूबा तो आप जाना इस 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 इन नोन रिकोर्स पैसा अडूबा तो आप देख ले ना इसको बलते नोन रिकोर्स याद करना पड़े innovative ways to finance a startup innovative ways यह पेज हटाओ दो ना वैसी सोच कर देखते है innovative ways पेला point इतना time लगा हम पीछिया पीछित्ना time नहीं लगाउगा भाई यह बहुत जाद़ important theory यह आता है इसी वज़ा कि अदर गlusion में पर इतना टाइम नहीं लगा ओक चिंता मत खुरू पहला क्या बोला सर पहला आपने बोला पर्शनल सेविंस नहीं पर्शनल मतलब अपना खुद का पैसा लगाओ तो भी सामने बला दूसरा क्या बोला सर पर्शनल क्रेडिट लाइन तीसरा क्या बोला सर फैमिली एंट रेंट्स चोहदा क्या था सर क्राउट फंडिंग पाच्वा पीर टू पीर लेंडिंग इसके अलावा माइक्रो लोन है पर वो हम लिखेंगे नहीं उके उसके अलावा दो चीज़े पर्चिस ओर्डर फाइनसिंग पर्चिस ओर्डर साइच तर आपको याद अजाए और इधर कुछ था सर वेंडर फाइनसिंग महिंद्रा फाइनस और फैक्टरी एकाउंट तो हो जाएगा याद मुस्किल नहीं पर प्रॉब्लम क्या है पता है यस सर प्रॉब्लम ये है कि बोलो प्रॉब्लम ये है कि यार हमारे ICEI में और एक थेयरी दे दिया है मोट्स और फाइनसिंग फार श्टार्ट अब बच्चे कनफ्योज ये बहुत डेंजर है सर इनोवेटिव वेस और मोट्स और फाइनस हमें पैसो का अरेंजमेंट करना ये ही तो थेयरी है यार तो ये क्यों अलग-अलग करवारा बस ये ही तो दिक्कत है जुरुत इन एक ही बात है पैसो का अरेंजमेंट इस्टार्ट अप के लिए कहां से होगा अब प्रॉब्लम ये है कि अगर थेयरी आ गया है मोट्स और आपने वो लिख दिया तो काड़ देगा हूँ जीरो नंबर ये भगवा और अगर वो वाला थेयरी आ गया इनोवेटी वेज और आपने ये लिख दिया तो भी काड़ देगा जीरो नंबर अगर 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 चार नंबर का थेयरी आता है तो यही तो चीजे है रटवाने में बस ये फायदा हो जाता क्लास का कि यार इसको कैसे करना बस तो इसकी हमको अलग से बात करनी पड़े और इसमें तीन पॉइंट से लिखे हुए एक बूट स्ट्रैपिंग और एक एंजल इन्वेस्टर और एक हैं वेंचर कापिटल तीन, bootstrapping, angel investors और venture capital, venture capital का तो बहुत बड़ा टॉपिक है, ठीक है, डिसकस करेंगे venture capital, सिबसे पहले बात हैंगे, bootstrapping और angel investors, angel investors में मुझे कुछ नहीं लिखवाना है, relatives होते हैं, जो सुरू में पैसा लगाते हैं, और बिना आपसे paper work के काम करवाते हैं, return, यह बहुत सारी बा मैं लिख सकते हो, उसमें लिखा हुआ, मैं इस पर ज़्यादा बात नहीं करूँगा, मैं बात करूँगा, bootstrapping, फिर एक pure theory आया, short note on bootstrapping, यह काम की चाहिज़, सर, bootstrapping कहां पढ़ा है, अगर मैं देखा जाओं, तो मैं कहीं finance में use हुआ है, yield structure क्या करके, यह yield curve करके, पर फिर भी हम मेरी वास सुनो, तो उसमें क्या लिखा, या bootstrapping का, जो dictionary meaning है, वो क्या है, वो सब बेकार की बात है, वो सब लिखने का कोई number नहीं मिलेगा, मैं जो बो कहा जाता है, सुना थी यहां से, जो लिखा हुआ है, वो मैं बता रहा हूँ, कि ऐसा है कि आप खुद का पैसा, खुद का पैसा, जब आप business कर रहे हूं ना, एक example ले रहा हूँ, example से बात समझ मैं, दोस्त, दोनों ने business start किया, एक दोस्त के बस खुब पैसा था, खुब पैसा, खुब पैसा था तो बोले, आली शानों office, AC, VC, furniture, furniture, खुब खर्चा किया, और एक दूसरा दोस्त, और C.A. था, उसने भी अपना office को ला, पर खुद के दंपर, बोले नहीं, मैं पैसा लगाँगा, तो खुद की, धीरे काम होगा, पर अच्छा, उसको पैसो कि एक बाद सोच के बनाना, इसके unnecessary खर्ची रहेगी, जिसके बस already पैसा है, अगर वो खुद का लगाता तो उसको पैसी के कीमत पता रहती, तो अगर बोले, आपके बिजनेस कर रहे हो ना, मत लो किसी से उतार, मत करो पैसा, अगर आपके पास जमाने खुब पैसा रहेगा तो खर्ची भी वैसा हो, तो बोले, आप खुद के दम पर बिजनेस खड़ा करो, तो फायदा दी से bootstrapping, bootstrapping ये बोलता है, कि अगर आपको finance करना है, मोर्स, finance का एक ही तरीका, bootstrapping मतलब अपने दम पे पैसा का arrangement करो, मत मांगो किसी से, angel, investor, venture capital खा जाएगे आपको, capital की तो कहानी अभी आगे चलेगी, खुद के दम पर बिजनेस करो, तो भया खुद के दम पर कैसे बिजनेस करे, माल कहां से लाएगे, और चलो ला भी लिया, बेचेंगे, और बेचेंगे तो वह सामने वाला credit मांगेगा, वो पैसे तो देगा नहीं, वो गएगा, दो तीन savings से मैं काम करूंगा, पर फिर भी इसके अलावा भी पैसो का arrangement कहां से होगा, सबसे पहली बात है, सबसे पहला बात है, कि गोट्स कैसे purchase करेंगे, सबसे पहली बात है, गोट्स कैसे purchase करेंगे, तो बले सबसे पहला एक काम करो, मत मांगो दोस्तों उससे एक काम किजिए, जि महने बात पर, वो मानेगा उसके लिए आपकी communication skill अच्छी होने चाहिए आप owner से बात कीजिए अगर बड़ी company है तो आप उसके CEO से बात कीजिए CFO से बात कीजिए Sir, इस अब आप कहानी बता रहा है, मैं नहीं बता रहा हूं दोस्तो आपकी book में लिखा है जो book में लिखा है, वो ही पढ़ड़ा हूं उसमें ऐसे लिखा है, ठीक है तो मैं वो sir, यहाँ रीट करो न कुछ भी बत मत करो, आप कर ले न रीट उसमें यही लिखा है, कि आप credit से पैसो का अरेजमेंट कीजिए सामने वाले supplier के पास जाएए उससे request कीजिए उससे communication skill इतनी अच्छी होनी चाहिए और इतना अच्छा अपना business का बताइए कि आपको वो उधार दे पैसे उधार नहीं, आपको माल उधार देने के लिए त्यार हो जाएए, vendor financing में ऐसा नहीं होता था ठीक, okay sir माल उधार देने के लिए त्यार हो जाएगा आप owner से बात कीजिए, आप CFO से बात CFA से बात कीजिए, आपकी communication skill अच्छी होनी चाहिए ultimately trade credit का मतलब है credit purchase कर लिए ठीक के साथ हमने कर लिया purchase बनाएंगे कैसे, machinery machinery, machinery कहां से लाएए खरीदने के लिए पैसा तो चाहिए बोले एक और तरीका है, leasing बोले machinery वगिरा lease पर ले लिजए आप खुद सोचिए ना bank आपको क्या लगता है आपको ये लगता है कि हर bank जो भी bank है, वो अपनी premises में bank open करती होगी, क्या या ATM जो open करते हैं क्या अपने premises में ATM open होते है नहीं सर, वो तो किराय से लेते है, अधिक तर लगवक किराय से चलता है, सर, bank तो किराय से लेता है, यस तो क्या bank के पस पैसे नहीं है, घर खरीदने के लिए जो दूसरों को घर खरीदने के लिए पैसे दे रहे ठीक है, और क्योंकि लीजरेंट एक expenses है, तो आपको tax savings से लग होगी, तो चो थोड़ा से चलो सर, machinery भी ले लिया उधारी में माल खरीदा, machinery भी खरीद लिया बना भी लिया, पेचेगा, तो सामने वाले तो पैसे फसाएगा, फिर तो भले उसके लिए फैक्टरिंग है ना, इधर फैक्टरिंग तो है ना, फैक्टरिंग के विए से में मैंने हमसी समझा चुका हूँ, ओके, तो भाई, तीन क्या आप बढ़े थे सर, modes of financing for startup, modes, modes क्या-क्या है याद रखना, innovative way अलग है, रटना पड़ेगा, और modes से अलग है, please, innovative ways में कितने point लिख पाई हूँ, मैंने total 9, उसको मैं repeat नहीं करूँगा, आप लिखकर देख लेना, please, modes से अलग है, और modes में 3 point है, bootstrapping, angel, investors और venture capital, venture capital के विए से में detail में पड़ना है, ओके, और bootstrapping के में 3 point है, trade credit, factoring, or leasing, ठीक है, ओके, सर, तो यह आपको याद रखना पड़ेगा, मैं venture capital के विए से में, सर इसमें क्या लिखेंगे, बैटे, वो discuss करूँगा न, उसमें इतना, इसमें इतना लिख सकते हूँ, थक जाओगे, लिखते लिखते, इतना पढ़ाने वाला हूँ, venture capital, अगला एक घंटा, पुरा venture capital पर ही चलेगा, और लग भग यह chapter भी खता हो जाएगा, वाव सर, आजी, दो यह दो theory है, जो आपको करना है, तो पहले innovative ways, 9 point, और moats, moats में 3, 3 कौन कौन सा, बूटी स्ट्राइपिंग था, और दूसरा क्या था, दूसरा, दूसरा सर, एंजल इनविश्टल, उसके विश्य में लिख लेना पढ़ गे, और तीसरा, venture capital, यह technical, बूटी स्ट्राइपिंग में 3 point, trade credit, factoring receivable, और lease, ठीक है, बड़ा गला सुकराओ, वाटर ब्रेक ले रहा हूँ, और उसके बाद मैं venture capital समझाने वाला हूँ, ओके, चलो जी, आगे चले, यह सर, तो अब, अब discuss कर रहे हैं लोग, venture capital, मुझे पुरी उमीद है कि आप angel investor पढ़ लोगे, सर, venture capital क्या होता है, यह बता हूँ, venture capitalist, mutual fund सुना है क्या, mutual fund, yes sir, mutual fund और venture capital fund, लग भग एक है, बस अंदर क्या है सुनोगे, mutual fund में आप क्या करते हो, लोगों से पैसे लेते हो, आप mutual fund हो, आप लोगों से पैसे लेते हो, और उसको company के shares खरीते हैं, यह काम है, mutual fund, venture capital fund क्या है, venture capital fund क्या है, तो venture capital fund का मतलब है, investors, यह जो investor है, यहाँ भी पैसे लिए जा रहा है, it means, यहाँ भी एक fund बनाया जा रहा, जैसे mutual fund में एक fund बनाया जाता था, जिसमें लोगों के पैसे लेकर एक fund बनाते थे, और उसमें हम company के, अलग-अलग company के shares, bonds वगेरा खरीते थे, यह mutual fund में मैंने discuss किया होगा, और नई भी आपको, नई भी किया होगा अपने mutual fund chapter, तो भी कोई दिक्क्र के नहीं है, venture capital fund में भी, इसमें भी हम पैसे लेते हैं, लेकिन यहाँ पैसे public से नहीं लिया जाता, यहाँ पैसे, बड़ी-बड़ी insurance company है, या pension fund है, या फिर बड़ी-बड़ी लोगों से पैसे उठाये जाते हैं, investor बोलते हैं, और एक venture capital firm है, वो भी पैसे लगाती है, और उन पैसों को यूज किया जाता है, कहां startup में, अच्छा सर, मतलब क्या है सर, मतलब बस simple है, यह एक firm, venture capital firm, ठीक है, और पैसे जिन से उठाते हैं, जिसको बोलते हैं investors, यह investors, और investors कौन हो सकते हैं, insurance company हो सकती है, bank हो सकते है, pension fund हो सकते हैं, और यह सब, पैसा एक pull बनाते हैं, जिसका नाम है venture capital firm, और venture capital firm क्या करता है, invest करता है, सर, कहा invest करता है, यह startup में, मैं इसको startup लिख दो, yes, start up, यह startup, startup one, startup two, startup three, इसका मतलब होता क्या है, इस startup को क्या होते है, venture capital unit one, venture capital unit two, venture capital unit three, मतलब समझ में नहीं है, सर, एक बाद फेसे discuss करो, देखो, हमने पैसे एकटा किया, ठीक है, पैसे एकटा हो गया, सर, अब पैसा, सर, process बताओगे, की process है, process मैं करवा दूँगा, पैसा एकटा किया, insurance company से पैसा एकटा किया, banking company से पैसा एकटा किया, हमने खुदने पैसा डाला, और बहुत पैसे एकटे हो गया, ठीक है, सर, एकटा मतलब fundी तो है, सर, एकटे हो गया, अब उनको क्या करना, अब हमने गा, चलो ढूंडते हैं, हमें आइडिया नहीं देख, ऐसे लोगों को ढूंडते हैं, जिनके पास नया, नया आइडिया हो, और हमने ढूंडा, और हमने उस, वह लोग pitch presentation करेंगे, वो बताएंगे की क्या करना, अब सर्मान लो, सार्क टेक इंडिया चल रहां, और उसमें क्या होगा, उसमें लोग आएगे, बताएगी, देखो हमारा ये आइडिया अच्छा है, और उसमें से हम select करेंगे, वो process में करवा दूँगा, और फिर जब final select हो गया, तो अब हम investment करना start करेंगे, investment एक से एक में भी कर सकते हैं, एक से ज़्यादा start अप में कर सकते हैं, finally selection के बाद हम पैसा देना start करेंगे, चलो जी काम करो, हम है साथ में, अच्छा, और ये जो है, इनका क्या process है, इनका ये प्रोसेस है, कि हम पूरा administration देखेंगे आपका, start up में पैसा लगा रहे है, रिस्क बहुत ज़्यादा है, इनके पैसे लगे हुए, इनके पैसे लगे हुए, तो क्या risk है, अगर risk है, तो ये लोग क्या कहेंगे, ये कहेंगे कि भाई, आपका valuation क्या है, और उसके साब से, हम आपको funding करेंगे, पैसा देंगे, पैसा देंगे, तो हम आप से, उन पैसों के बदले में, risk ज़्यादा है, तो return भी ज़्यादा ले, simple सी बात है, risk ज़्यादा है, तो हमें return भी ज़्यादा चाहिए, हम हर एक start-up से बुलेंगे, कि देखो, हम administration करेंगे, हम यह कहेंगे, कि देखो जी, पैसा हम दे रहा है, हम future में आपके help करेंगे, हम participate करेंगे आपके business में, अगर किसी भी चीज़ की ज़लूरत है, तो हम हैं साथ में, लेकिन बदले में हमें equity चाहिए, generally यह equity में participate करते हैं, ध्यान से समझना, तो सरी क्या business में हमेशा के लिए, बने रहते हैं, नहीं बिटे नहीं, अब समझना ध्यान से, जब business start होता है, यह पैसे तो लगा देते हैं, तो बहुत कम valuation पे पैसा लगा देते हैं, बहुत कम valuation, मतलब सामने वाली company के, सामने वाले startup का, सामने वाले venture capital unit का, उतना valuation नहीं रहता, यह पैसे लगा देते हैं, और उसको grow करने के लिए help करते हैं, equity participate, मानलब 20% पे हमारी बात होगे, और हमने किया, हम help भी करते हैं, हम सारा process करते हैं, हम काफी कुछ जगा आपकी मदद करेंगे, business कैसे करना, हमारा network बहुत अच्छा रहता है, हमारा मतलब venture capital fund का, इनका network बहुत अच्छा रहता है, यह सारे business में मदद करते हैं, और एक समय, जब valuation बहुत ज़्यादा हो जाता है, valuation ज़्यादा हो जाता है, पका business चलेगा तो valuation होगा, और जब valuation होता है, तो यह exit हो जाते हैं, या तो equity base देंगे, या फिर किसी भी तरह से, मतलब यह बहुत कम, valuation पे पैसे लगाएंगे, और जब value ज़्यादा बढ़ जाएंगे, तब हम वहाँ से बाहर निकल जाएंगे, IPO, IPO जब भी आएगा, हम बाहर निकल जाएंगे, बात समझे में आ रही हैं, हाँ बोलो, हाँ, अच्छा सर, इसका मतलब क्या हर एक success होगा, जितने start-up में पैसा लगाऊगे, जितने venture capital unit में पैसा लगाऊगे, ज़रूरी नहीं कि सब की सब success हो जाए, एकाद भी success होगा ना यार, एक दो भी success होगे, तो इतना कमा कर दे देते कि tension वाली बात ने रहे, this is venture capital, तो सर, पहली बात, venture capital है क्या, venture capital fund क्या है, venture capital fund कुछ नहीं है, ये start-up को finance करने का एक तरीका है, ओके, पर venture capital से पैसे लेने में फाइदा क्या है, फाइदा बहुत है, तरसे पैसे ही तो लेना है, तो family and friends और ये bootstrapping वगेरा पढ़ा, तो venture capital से bootstra, जो आपका moats आया था, उसमें venture capital भी तो आया था, तो इनसे फाइदा क्या है, फाइदा बहुत है, पहली बात, ये equity में participate करते हैं, ठीक है, equity में participate करेंगे, इससे क्या फाइदा है, पैसे देगी, पैसे भी देगी, और क्या फाइदा है, फाइदा की में बात आगे करूँगा, तो अगर मैं कहूँ कि venture capital है क्या है, main main चीज़ आपको याद रखना, main main चीज़ आपको याद रखना, अगर आता है venture capital, ये finance करते हैं किसको, new company, ये new company बनेगी, इनको finance किया जाएगा, ठीक है, क्या खरीदते हैं अक्चुल में, ये equity में participate करते हैं, सबसे बड़ी बात है equity में participate करते हैं, और क्या करते हैं, ये assist करते हैं new product बनाने में, क्योंकि इनको knowledge बहुत ज़्यादा होता, ये ही काम कर रहा हैं ये लोग, venture capital fund क्या होता है definition लिखना है, तो definition के लिए कुछ है नहीं है, venture capital fund में जो बड़ी-बड़ी investors होते हैं, ये लोग आते हैं ये एक fund बनाते हैं और इस fund से ये जो नए-नए startup हैं उनको finance करते हैं ठीक है, और ये equity में participate करते हैं ठीक है, ये active investor होते है, active investor समझ रहे हैं ठीक है सर ये भी बात समझ रहे हैं ये new company में ठीक है start-up लिख दिया कोई दिक्कत नहीं है तो ये मेरे ख्यांसे definition में कुछ है नहीं है ये आराम से जितना चाहिए उतना लिख सकते हैं सर एक्जाम में क्या आएगा venture capital fund पहले एक्जाम में जो आपके IC AI के module में दिया हुआ है वो चारों आपको learn करने पड़े पहली नम्मर पे लिखा हुआ है long term के लिए पैसा लगाते हैं याद रखना ये आपको रेटना पड़ेगा long term के लिए पैसा लगाते है अगर हम श्टार्ट अप में पैसे नहीं लगाते हैं हम शेर मार्केट में पैसे लगाते हैं आज पैसे लगाए लेकिन अगर आपने श्टार्ट अप में इन्वेस्ट किया तो बदले में से आपको 30% का equity मिल गया ठीक है अब मैं कह रहा हूँ कि अब जब मुझे 30% का equity मिल गया ये मेरे पास right है कि मेरे पास सामने वाले startup में 30% share है कि इसको बेच सकते हूँ नहीं बेच होगे कोई खरी देगा ही नहीं कोई इतना risk नहीं लेगा तो liquidity का issue है main है कि और मैं पैसा लगा दूँगा तो लगा दिया लंबे समय के लिए भूल जाओ कि आप उसको आप cash में convert कर सकते नहीं कर सकते वो पैसा गया जब वो business बढ़ेगा और success होता तो खूब मिलेगा और अं-success होता तो डूब जाएगा तो liquidity कम क्यों हैं क्योंकि long term के लिए पैसा लगा तो बस यही मैं कहना चाहता हो कि share market में पैसा लगाने के आप आप चार्ट अप में पैसा लगाओ के तो भाई लंबे समय के लिए है और liquidity कम है इसलिए हम जब पैसा लगाते हैं तो जैसे पैसा लिए रहा है या 20 लाख रुपिया लगा रहा है मानलों वो कहेगा कि 15 पर्षन एक्विटी हम कहेंगा नहीं 20 पर्षन एक्विटी अगर आप 20 पर्षन देते तो हम 20 लेक्स देंगे सब्पोज एक्जामपल के लिए इटमिस कहना क्या चाहते हूँ कहना यह कहा चाहता हूँ कि सामने वाले का जो वैलिवीशन है ना सामने वाले का और वो हमसे जितना मांग रहा है उसके वदले में अमान लोगो 15 पर्षन एक्विटी देने को तेयार है 15 पर्षन तो हम उससे ज्यादा चार्ज करेंगे क्यों कि हम अपने प्रीमियम लिक्विडिटी प्रीमियम भी आप से वसूल करेंगे क्योंकि लिक्विडिटी बात समझे मतलब सर कम पैसों में ज्यादा एक्विटी मागोगी कि हां कम पैसों में ज्यादा एक्विटी उसकी वज़ा क्योंकि लिक्विडिटी नहीं है पैसा लगाया कल रूम कम मिलेगा वापस नहीं माना तो लंबे समय के लिए लगाना लॉंग टाइम होराइजन है दूसरा लिक्विडिटी की कमी है इसलिए हम रिस्क प्रीमियम चार्ज करते हैं हाई रिस्क है कोई सक्की बात नहीं और हाई रिटन है एक्विटी में चार चीज़े क्या लॉंग टर्म के लिए पैसा लगा रहा है यह सर क्या रिस्क ज्यादा हाई रिस्क है तो हाई रिटन वाले कॉंसेप्ट पे चलेगा और चोहता एंड लास्ट एक्विटी में पार्टिसिपेंट करते हैं वेंचर कापिटल यह चार चीज़े आपको लर्न करना पड़ेगा हो जाएगा इसको मैं याद नहीं करवा सकता तो पहला अगर हमने थियरी किया था तो एक इनोवेटिव इस मेरे ख्याल से याद हो जाए दूसरा किया था मोट्स ऑफ तो दोनों में अंतर है ना तीसरा मैंने क्या लिखा वेंचर कापिटल क्या होता उसका थेहरी आता नहीं पर लिख दोगे और चोहता क्यारेक्टरिस्टिक अगर क्या होता है मिनिंग आता है और उसमें आप characteristic भी लिख देती हो ना तो भी आपको number मिलेगा वैसे meaning नहीं आता है आपसे पुछेगा कि क्या characteristic है अगर ये बोला है तो ये 4 points आपको लिखना ही पड़ेगा long term horizon, दूसरा क्या बोला था less of liquidity तूसरा क्या बोला था higher risk और चोहता क्या बोला था equity participant इसके अलावा एक theory और आता है, मैं इस पे ज़्यादर समय नहीं लूँगा यार ये तो ultimately आपको ही पढ़ना पड़ेगा, मैं बस idea दे रहा हूँ कि आपको पढ़ना कैसे ओके सर इसके बाद क्या था, इसके बाद आता है company को क्या फायदा, company का मतलब क्या है इन लोगों को क्या फायदा, venture capital से, पैसे उठाने से, सोचते थोड़ा सा, सोचो, काम हो सकते सर फायदा ये है, पहले नंबर पर, कि long term के लिए पैसा लगा रहे तो tension नहीं है ये भी एक फायदा हो गया, long term के लिए पैसा लगाते दूसरा सर ये participate करते हैं, इनका experience बहुत अच्छा होता है उस experience का हम फायदा उठा सकते हैं, हम का मतलब हम, हम, हम फायदा उठा सकते हैं दूसरा फायदा तो तीसरा फायदा है, सुरू में पैसा दे दिया, बीच में और पैसा लगा इसको में बोल रहा हूँ, second round में और पैसा लगा, ये second stage में पैसा लगा फिर कौन देगा, तो भी ये मदद करते हैं इसरा सर इनका network अच्छा रहता है, yes network अच्छा रहता, it means, it means अगर मुझे raw material चाहिए इन लोगों को, या इनको और कोई समस्य आ रही है तो इन लोगों का, venture capital fund का, इन लोगों का इतना अच्छा network रहता है इनका काम ही है, तो ये उसकी help मिल जाती है ठीक है, ये खुद assist करते है, board of management में खुद बैठते है मतलब यार क्या नहीं लिख सकता है, और इसमें point भी याद रखने की ज़बत में है फोड़ा बहुत मैंने बताया, IPO आएगा future में, तो ये IPO में भी help करते है तो बहुत सारी बाते हैं, main main बाते अगर मैं underline कर लूँ कि venture capital fund से, पैसे लेने से company को क्या फायदा हो company को क्या फायदा हो तो ये सार long term के लिए पैसा लगाती है, एक तो फीक ठीक है, वो तो सार characteristic में भी आ गया है, और यहां भी आ गया है, long term के लिए पैसा लगाती है दूसरा, ये business partner रहते हैं, तो ये sharing करते है, risk and reverse दोनों में it means, कमाई होगी तो इनकी भी होगी, अगर पैसा अडूबेगा तो इनका अडूबेगा, टेंशन वाली बात ही नहीं risk में भी ये participate करते है, business partner है, दूसरा इनको practical advice मिल जाती है, ठीक है सर, practical advice मिलती है, ये भी समझ में दूसरा, इनका contacts अच्छा रहता है, बहुत लोगों के सब संपर्क रहता है, ठीक है, तो आपको help मिल जाएगी business में, चौता, additional round of funding, और आगे पैसे लगे तो ये, और IPO में experience होता है, और trade sell, trade sell होता है, एक static sales होता है, तो बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं, उस सब्द के पी क्या-क्या समझाया, पहले जो-जो समझाया, उस उसकी बात कर ले, अभी मैं आगे चलूँगा, पर पहले उसकी बात करते हैं, सर, venture capital से क्या-क्या फाइदा होगा, क्या-क्या डिस्कूस करें, यसा, पहला काम, venture capital, if characteristic, characteristic याद कर लेतें सब, क्या आएगा, point number one, sir, point number one आएगा, characteristic में, ये, long term के लिए, पैसा लगाते हैं, बिल्कुल सही, long term के लिए, financing होता है, तूसरा, less of liquidity होता है, बिल्कुल सही, तीसरा मेंने क्या बताया था, sir, तीसरा आपने बताया था, ये high risk, high return वाले concept पे चलते हैं, और equity में participate, अब ये company को क्या फाइदा, company को, sir, company को फाइदा कि long term वाला तो लिखी देंगे, long term के लिए पैसे लगता है, ठीक है, तो हमारा attention नहीं लेता, दूसरा additional round of funding में हमको help हो तीक है, ओके सर, तो पहला आपको याद रखना पड़ेगा, characteristics और दूसरा company को क्या फाइदा, ठीक है, ओके सर, अब यार venture capital जो पैसा लगाते है, venture capital, venture capital fund बोल रहा हूँ है, venture capital fund, जो पैसा लगाते है, venture capital units में, तो कब पैसा लगा, तो बुले, startup के कुछ stages होती है, पहले जो शुरू में बिलकुल अभी idea आया है, और उस idea आपने venture capital firm के पास, venture capital fund के पास, pitch presentation किया, पताया कि देखो यार, हमको ये करना है, वो करना है, बहुत सारी बात बताया है, वो idea, तो जब idea आया है, तब भी पैसा लगता है, पैसा यार पैसा लगता है, marketing के लिए पैसा लगता है, IPO के लिए पैसा तो बहुत बड़ा जगा लगता है, तो उन्होंने बताया कि देखो stages होती है, startup की कुछ stages होती है, जब funding की जिर्वरत पड़ती है, सबसे पहले जब new idea आता है, उसको support करने के लिए, जो पैसा लगता है, उसको ब पैसे लगेगे, तो venture capital, उसके लिए जो पैसा, finance, पैसा देगा, उसको बोलते, seed money, research हो गया, उसके बाद, उसके बाद, marketing, product का marketing करना और development करना, उसके लिए जो पैसा लगता, उसको बोला जाता, startup stage, यह stage is, stage number one, stage number two, सबसे पहले, seed money, दूसरा startup, startup में क्या होता है, marketing और development करन होता है, product, हो गया, यहां तक, अब stage number one, two, three, four, round one, two, three, four, मतलब सर इसको रटना पढ़ेगा, कि हाँ जी, कब-कब पैसा लगेगा, startup को, शुरू में जो लगेगा, उसको बोलते, seed money, जब, जब idea को support करने के लिए, research में जो काम होगा, उसके लिए, जो पैसा funding किया जाएग उसको बोलते है, seed money, उसके बाद product को development करने के लिए, जो पैसा लगेगा, उसको बोलते है, start, अब sir, manufacturing का काम start होगा, तो वहां first round का funding की जड़ुत पड़ेगी, manufacturing और sales, और एक बार वो हो गया, तो फिर working capital भी लगेगा, आपको बार-बार-बार working capital, उसके लिए भी पैसा चल फिर funding चाहिए, उसको बलते है second round, third round में, अब सुनना धियांस, sir, working capital के लिए पैसा मिल गए, आपको माल बेचना भी अपनी start कर दिया, अब हमारा काम खूब चल रहा है, जबरदस चल रहा है, उसके बाद, sir, और पैसा लगता कि हाँ, अब हमारा target, अब हमारा target से हमारा business न कर रही है, तो सुनो ना यार, अब उसको खरीद लो, और उसके खरीदने के लिए हमें funding चाहिए, वो भी funding मिलेगी, और उसको बलते है third round, वहां भी venture capital पैसा लगता है, और sir, IPO, IPO का IPO का process में बहुत पैसा लगता है, वहां भी लोग funding करते हैं, उसको बलते है fourth round, और यह रट बले चलो एक काम कर लो, चलो research तो करो, अब जो idea बताए हो ना मज़ा आया उसमें, चलो research कीजिए, और उसके लिए हम अभी कुछ पैसे दे रहे हैं, जिसको बलते है seed money, risk बहुत जादा होता है, ठीक है, आपके ICAI के module में years भी दिया, यह पैसा कितने समय के लिए block हो research हो गया, अब product को आपको development करना, उसके लिए जो पैसा दिया जा तो उसको बलते है startup stage, वहाँ भी funding आपको मिलेगा, अब चार stage है, stage number one, यह round number one, जो बोड़ो, अब एक बार हो गया तो उसके बाद working capital, sales करोगे, sales के लिए manufacturing के लिए, वो first round में होगा, second round में किसके लिए होग पैसा working capital, third round में, आपको नई company खरीदा है, उसके लिए पैसा, fourth round में, IPO आने से पहले, जो भी process है, उसको क्या बोलते है, fourth round, okay sir, अब क्या करने वाले है sir, इसके बाद हम लोग करेंगे, venture capital, अखे process कैसे होता है, ठीक है, तो अभी तब कहूं मैं कि venture capital की कितने theory मैंने आपको पढ़ाया हूं, एक characteristic, याद करना पड़ेगा, दूसरा company को क्या advantage है, venture capital finance, दो, और तीसरा, क्या stages होती है, funding का, stages आपको रटना पड़ेगा, प्लीज, seed money, startup और 4 stages, ठीक है sir, होई, तो चलो, कल रहा है, आगे हम लोग, तो टोटल मिला कर sir, startup finance का कितना theory हुगा, छे, theory number seven, venture capital investment process, this is most important, venture capital investment process, total मिला कर 6 points है, जो आपको याता, sir, venture capital में investment कैसे होता है, क्या process है, पहला गाम होता है, deal origination, sir, deal origination का मतलब, deal origination, startup की बात करो, सीधा-सीधा, startup से आपको सब कुछ याद जाएगा, जो आपने shark tank में देखा होगा, sir, उसमें क्या कोई भी जाकर अपना pitch presentation दे सकता है, नहीं, कोई भी जाकर अपना pitch presentation नहीं दे सकता, एक उसके थ्रू बता रहा हूँ, actually, वो venture capital investment process नहीं है, पर एक idea हो जाएगा, सबसे पहले, बीच में venture capital fund हो गया, और बहुत सारे startup हो गये, बीच में होता intermediary, और intermediary पूछता है, actually, venture capital fund नहीं ढूंडता, startup कहां है, कहां startup कोई है, कि किसी को नया idea है, कि ऐसा कुछ नहीं, बीच में होता intermediary, और वो कहता कि भी यह venture capital fund, आपको क्या startup में investment करना है, वो कहते हैं, हाँ जी हमको investment करना है, अच्छा, तो सलो फटा-फट से बता दो कि क्या deal रहे, deal origination, वो हम start करेंगे, वो बताओगे कि देखो हम इस sector में, इसी sector की जो startup है, उसमें हम investment करेंगे, ठीक है, और बुलो, size क्या रहेगा, ये भी बता दो, turnover कितना generate हुआ है, अभी तक ये भी बता दो, किस stage पे investment करोगे, मतलब seat पे करोगे, कि manufacturing हो रहा है, तब investment करोगे, तो ये सब एक deal में, प्लीज venture capital, तो venture capital fund, किसको बताएगा ये सारी चीज़े, intermediary, CA वगेरा, खुज भी हो सकता, अब intermediary को सारी चीज़े पता लगी, कि किस sector में investment करना चाहता है, venture capital fund, या किस stage पर, promoters का क्या situation रहेगा, turnover, कितना turnover रहना चाहिए, ये सब कुछ, हो गया, okay, तो intermediary के पास ये बात पहुच गई, deal origination हो रहा, अब intermediary क्या करेगा, वो पता लगाएगा, कौन कौन से, उसके पास बहुत सारी list है, तो वो selected startup को बुलाएगा, कहेगा, चलो भाई, screen test के लिए तैयार हो जाएगे, सर, screen test मतलब screening के लिए, pitch presentation के लिए, screening होगी, और सर, screening में होगा, क्या pitch presentation होगा, सर, वो कैसे होगा, it means, intermediary कहेगा, कि मेरा काम है, आपको वहाँ पहुच आना, उन लोगों के सामने, अब आप किस तरह से pitch presentation करते हो, आप देखो, उसको बला जाता है, screening, और screening में, venture capital fund के सामने, selected, जो company select किया था आपने, उन लोग select किया जाएगा, जिसका नाम होता screening, तो पहला क्या होगा, deal origination, दूसरा क्या होगा, screening, अब सर, screening हो गई, screening होगी, आपने company select कर लिया, और जब pitch presentation किया था, तो आपने बड़ी-बड़ी बाते बताया था, कि देखो, हम इतना turnover अभी generate कर रहा है, आगे इतना और करेंगे, already कि किसने पैसा लगा दिया है, किसने पैसा नहीं लगा है, सब कुछ आपने बताया, कि ये problem थी, इसका ये selection है, हमारा projection क्या है, सब कुछ बताये, मैं pitch presentation में करवाने वाला हूँ आपको, कि यार, जब आप जाओगे venture capital fund के सामने, तो उसको किस तरह से क्या-क्या बताना जो बताया है, वो सही है कि नहीं, पहला deal origination किया, intermediary ने ढूंड कर ला लिया, दूसरा screening भी हो गया, तीसरा उन्होंने बड़ी-बड़ी बाते बताया है, और बताया है भाई, तो सही है कि नहीं, कि हवा में बात हो रही है, तो papers, तो उसका due diligence होगा, सर audit, हाँ, due diligence होगा, मत कैसर verify वी हो गया, verify वी हो गया, तो अब क्या है, आओ, आमने सामने बैठे, और deal को structuring कर ले, मतलब कैसे काम होगा, convertible debenture issue किये जाएगी कि नहीं, और venture capital fund का main target किया, प्लीज समझने की कोशिकना, उनका ये target नहीं, बिजनेस चलाना, मैं फिर से बार-बार, उनका target है, आप की company में पैसा लगाना, जैसे ही grow होती है, तो कम rate में पैसा लगाना और ज्यादा rate में निकल जाना, exit हो जाना, तो अगर मैं कहूं, venture capital fund ने, पैसा लगा दिया, और equity आ गई, अब जब कुछ साल हो जाएगे, जब इसका valuation बढ़ जाएगा, तो equity बेचेगा, बाहर कैसे निकल तो बाहर निकले के लिए, deal, deal क्या structure की जाएगी, bonds issue होगे, venture क्या, या equity issue होगे, यह सब बताया जाएगा, इसको बोले deal structure, पहले deal origination, उसके बाद screening, उसके बाद documentation, इसको आप क्या बोल रहा है, due diligence, उसके बाद deal structure, उसके बाद post investment activities, तर post investment activities क्या है, post investment activity आप समझी गया है, venture capital fund, आपको business ऐसे चलाने नहीं देगा, वो आपका management information system strong करेगा, बहुत सारा काम करेगा, post investment activity क्या क्या होगी, वो board में actively involved होगा, decision लेते समय आप किस का साथ देगा, और किस तरह से उसकी limit क्या होगी, यह सब कुछ होगा, अब फिर exit कैसे होगा, अब जो equity है, exit होने के दो तरीक है, पहला किसी third person को base दे, और दूसरा, या तो जो company है, please, मैंने तो investment किया, मैं हूँ venture capital fund, अब आपकी company grow हो गई है, तो इसको please अपनी equity buyback कर लीजिए, पर return का एक percentage, बता दीजिए, कितने percentage, extra पर आप buyback करोगे, तो total मिला कर, venture capital process में, 6 stages, 6 steps आपको पढ़ना बढ़ेगा, process में, पहला, deal origination, ठीक है sir, उसके बाद screening, screening समझ गया उना, उसमें pitch presentation होगा, sir, screening के बाद, sir, screening के बाद due diligence, उसके बाद deal, structure, उसके बाद post investment activity, और उसके बाद exit, हो जाएगा, sir, यह याद, कि याद की चिंता मत करो, यार, मेरा 2 घंटे का वीडियो मैं upload कर रहा हूँ, Google Drive में, जिसमें 4 चैप्टर को मैंने वापस revise करवा रहा है, 2 घंटे में सब कुछ revise करवा दिया, यह detail में क्यों बढ़ा रहा हूँ, क्योंकि आपको याद रहीगी चीज, ठीकिस, आगे चले, तर यह pitch presentation, आप बार बार भोल रहा हूँ, तीज pitch presentation समझाओगे, कुछ नहीं है, मैं यह पहले pitch presentation समझा देता हूँ, pitch presentation, पहले यह समझा दे रहा हूँ, फिर last वाला point हम आराम से कलेंगे, वो थ्वड़ा सा technical, जब आप जाते हो, इसके सामने, सामने, सामने खड़े हूँ, क्या बताओगे, तर मैं कौन है, अपना नाम बताओ, खुद का introduction दो, और अपनी team का भी दो, तर टीम की ज़िवरत है, बिटे है, क्योंकि कहीं ना कहीं business कैसा है, ये important है, business model क्या है, ये भी important है, लेकिन आप कैसे हो, आप पर पैसा लगाया जाता, आपकी team पर पैसा लगाया जाता है, business बाद में देखा जाता है, अपना और अपनी team का introduction सबसे पहले दोगे, वो screening है ना, screening था ना, हाँ सर, venture का है, उसी का मैं बता रहा हूँ, कि सबसे पहले introduction खुद का दोगे, और फिर अपनी team का भी बताओगे, कि कौन कौन है और क्या क्या करता है, अब आ जाती है, किसका खुद का हो गया introduction, यस, तो उसके बाद क्या आ जाता है, उसके बाद आ जाता है, आपका, अब बताओ कि क्या issue है, तो आपको यह बताना पड़ेगा, कि आप जो भी idea लेकर आए हो, idea तब ही generate होता है, जब problem होती है, और आपको बताना पड़ेगा, कि उस problem का solution क्या निकाले हो, बस और कुछ नहीं है, idea क्या है, idea यही तो है ना, यार, idea लेकर आए, idea किस चीच का है, कि यार, यह वाली problem होती है और इस problem का हमारे पास यह solution यही तो business है तो आपको चार चीजे बताना है total मिलाकर सुरू में चापीच presentation है खुद का और टीम का और बताना की problem क्या है institute ने example के थू समझाया है कि बोले जैसे औरकुट चलता था पहले social media औरकुट पर औरकुट में privacy वाला problem था privacy का problem था मतलब कोई भी आपके साथ chat कर सकता था तो उसकी जगा इस problem को solve किस ने किया facebook ने facebook आ गया facebook में दिक्कत नहीं है जिसको आप at friend करोगे वो friend list में आए गाने तो और solution में वैसे तो problem का solution facebook ने धून लिया था लेकिन और उन्होंने बोले flip card चलता था अब flip card में न क्या issue था सर हाँ पहले क्या issue था उन्होंने देखो कैसे कैसे problems हो प्रॉब्लमस हो प्लिप कार्ट में ने देखा किया एक चीज है लोग online shopping तो करते हैं पर payment करने से डरते हैं अच्छा हाँ तो flip card ने सुचा क्यों आपके बस goods पहुचेगा तब पैसे दे देना भाई online से डर लगता ना यार किसी को ठीक है cash on delivery और एक समस्या थी वो थी transportation की यार किसी और के थुरू हम transport करवाते थे तो बहुत ज़्यादा डिले होता था तो कि उन्होंने गा कि चलो यार खुद का supply chain स्टार्ट करते हैं solution हो गए हैं तो यह examples कहां लिखे हुए sir यह examples लिखे आपकी किताब में है ठीक है चार चीजे pitch presentation में खुद का मतलब introduction और team के विससे मैं बताओ problem बताओ solution बताओ अब आगे आगे बताना बढ़ेगा कि marketing या sales की strategy क्या है कितना area हम cover कर लेंगे हमारे target customer कौन रहेगे यह सब बताना पढ़ेगा यह तो लिख सकते हैं एक projection भी बता देना कि यार हमारा income statement किया रहेगा cash flow balance sheet या अभी तक जो हुआ है आप हो सकता ना कि venture capital second stage पे आ रहा है आपके पास या आपके मतलब manufacturing के बाद आ रहा है तो वो सब बताना पढ़ेगा कि यार income statement prospective projection है projected income statement बताना पढ़ेगा target बताना पढ़ेगा milestone बताना पढ़ेगा कि इतना turnover हम generate कर सकते हैं ओके यह भी बताना पढ़ेगा कि हमारे competition में कौन है बताना पढ़ेगा और कोई नहीं है तो यह बताओ कि कोई नहीं है और कोई है भी तो यह बताईए कि उसमें क्या problem है उनमें क्या कमिया है उस कमियों को हम खतम कर सकते हैं तर वैसे तो वो problem में भी बता सकते हैं रटना है भाई business model तो आपको पता है यह बताना कि किस process में का और लाश्ट में पैसा अभी तक कितना उठा चके हो और आप से हमको कितने पैसो की उम्मीद है मुद्दे की बाद तो पैसा आया ठीक है तो ज़रा बोल कर बताओ पिछ प्रेजेंटेशन सोचते हैं नहीं सर पहला होगा इंट्रोडक्शन की टीम के विसे में बताएंगे मैंने कहा ना भाई समझने की कोशिश करना यह सब लिखा हुआ है आपके मॉडियूल में इसके अंदर का तो आप छाप सकते हो अंदर का एक बार रीट कर लेना टाइम मिलेगा तो नहीं भी करोगे तो इसके अंदर की चीज़ी तो लिख सकते ओके बोलो पिछ प्रेजेंटेशन कैसे दोगे सर पिछ प्रेजेंटेशन में सबसे पहला खुद के विसे में बताएंगे ठीक है चार पॉइंट मुझे चाहिए अपको कितने याद है वो देख लेते हैं हम मुझे चाहरी जाएं तर खुद के विसे में बताएंगे ठीक है एम के विसे में बताएंगे problem बताएंगे solution बताएंगे projected marketing या sales हमारा target customer कौन है वो बता देंगे projection बताएंगे milestone क्या है competitor के विसे में बताना पड़ेगा और भई पैसों की बात तो हो नहीं हो नहीं है मतलब financial आपको बताना पड़े इस पिछ प्रिजेंटेशन बिल्गुल simple है यार हाँ क्या मेरी जरूरत है बिल्गुल नहीं है इन सब चीजों मेरी जरूरत नहीं है पर क्या करें करवा रहे है और बस एक थेयरी जो है वो है थोड़ा सा टेकनिकल उसके बाद ये वाला पार्ट खतम करेंगे तो श्टार्ट अप खतम हो गए कि नहीं अमेंडमेंट आया है खेर अमेंडमेंट की बात में बात करूँगा और अब ये है टेकनिकल थेयरी इस्ट्रक्चर ओफ वाइंचर कापिटल फंड इन इंडिया ओके सब्सक्राइब आपके वास वो कहा आप बोक से पढ़ सकते हो पर पहले सुन लो न काम कैसे होता है ये होता हूँ काम कैसे होता है सुनो ये होते हैं इस्ट्रक्चर दो इस्ट्रक्चर बता रखा है एक डॉमिस्टिक फंड और एक है ओपसर फंड सर ओपसर का मतलब विदेश अच्छा ओके तो डॉमिस्टिक फंड और ओपसर फंड ए और बी दो भाय तो अंतर क्या है सर अंतर ऐसा है कि domestic fund का मतलब होता, fund, fund का मतलब होता, पैसा जमा करना, कौन पैसे जमा कर सकती, domestic, इंडिया, इंडिया की बात हो, इंडिया में जो रहने वाले हैं इंडिया, इंडियान इन्वेश्टर ही उस पुल में पैसा जमा कर सकती, उस fund में जमा कर सकती, इंडियान परपस क्या है अल्टिमेटली हमार अपने हूं वैंचर कैपिटल फंड मेरा परपस क्या मेरा परपस है कि मुझे इस टार्ट अप में पैसा लगाना है तो इस टार्ट अप में पैसा कौन लगा सकता सर इंडिया के रहने वाले लोग वो तो लगाई सकते हैं तो विदेस वाल वो domestic fund की बात कर रहा हूँ तो अब बात करें domestic fund अब ध्यान से समझ रहा हूँ especially काम की चीज क्या है काम की चीज है कि domestically raise होता है fund पैसो का arrangement यही से होता है मतलब यह सर LIC, LIC यह सब लोग है domestic investors domestic अब इंडिया में और एक दिक्कत जो fund बनता है जैसे special purpose vehicle होता था securitization तो सर यह कौन हो सकता है क्या limited liability partnership होता है कि company हो सकता है तो यह देखो इंडिया में कभी भी fund पैसा इखटा होता तो कोई trust ही पैसा इखटा कर सकता मतलब पैसा इखटा करने का काम इसमें trust ही करेगा यह एक समस्या और सर बहार विदेशों में विदेशों में limited liability partnership LLP भी पैसा इखटा कर सकते है या कोई company बना के भी पैसा इखटा कर सकते हैं इंडिया में ऐसा नहीं होता है इंडिया में कहता है वही trust होना जरूरी है ठीक है और यह पैसे दे देंगे अब pulling करोगे pulling of fund उसमें क्या लिखा उसमें भी यह लिखा है पढ़ लिजी खोली जी आप भूख लिजी अगर दिक्कत और सर फिर क्या करेंगे फिर हम इसमें invest करेंगे सर यह है कौन यह है का management कौन करता होगा trust करता हुगा कि नहीं इसके लिए separate separate investment advisor होता है वो इस fund को manage करता कि कहाँ पैसा लगाना कहां नहीं करना trust काम नहीं करता trust का काम है बस fund को एकटा करना और इसको क्या बोलते है सर इसको इसको बोलते है domestic vehicle जैसे special purpose vehicle था trust को तो यहां ट्रस्ट को क्या बोला जाता domestic vehicle क्या है तो में काम की चीज़ क्या है कि structure कितने होते है दो एक होता domestic कि देख लूँ इसमें आप भी खोलीजिए टाइग्राम भी मत जला एक है domestic fund और एक है offshore fund offshore fund में सबसे पहले लिखा है racist fund domestically ठीक है domestic vehicle for the pulling of fund from the फिर से सुनना domestic vehicle यह domestic vehicle यह pull करता है fund ठीक है sir pulling the fund from the investor और investor कौन से होगे sir domestic investor होगे और फिर उसको क्या लगाता हूँ investment कर देता है ठीक है कहा investment कर देता sir venture capital venture capital unit में और यह fund का management कौन करता है separate investment advisor है जो fund का management करता है that's it वह लिखा है और वह भी लिखा नीचे आगे कि यह trust होना ज़रूरी यह LLP नहीं हो सकता basically क्या बताना जाता basically यह बताना जाता कि अगर आपको venture capital fund के through investment करना किसमे venture capital unit में तो दो तरीके हुए पहला आप domestic fund में पैसा लगा दीजिए कौन लगा दीजिए इंडियन investor बाहर वाले नहीं लगा सकता अब दूसरा क्या है सर दूसरा है offshore fund offshore fund offshore fund पैसा कौन लगाएगा सर बाहर वाले लगाएगा अब इसकी में दो कैटिगरी है एक है offshore structure और दूसरा unified structure ही भगवाद पीस याद करना पड़ेगा दो फट कौन कौन से है डॉमिस्टिक fund और offshore fund ठीक है डॉमिस्टिक fund में तो यार इंडिया वाले लगा देंगे offshore fund में बाहर वाले पर offshore fund में भी दो है एक offshore structure और एक unified offshore structure unified structure मैं बता रहा हूँ पहले में offshore structure समझा दूँ हाँ सर पहले offshore structure समझा दीजी आपसोर इस्ट्रक्चर में क्यों होता है पैसा जो लगाएगा यह कौल लगाएगा सर बाहर वाले इन्वेस्टर पैसा लगाएगा यूनिफाइड इस्ट्रक्चर हो आपसोर इस्ट्रक्चर तर यह कहां होगा यह विदेश में बनेगा जो जो आपसोर इन्वेस्टमेंट व एलपी हो सकता है और इंडिया में अगर फंड बनता तो उसको ट्रस्ट हो ओलता है ठीक है और यह जो इनवेस्टर कौन से इनवेस्टर होग और यह वैंचर कैपिटल उिट में पैसा लगाएंगे पर fund manage कौन करेगा हम क्यों करेंगे वहीं वाले करें तो वहीं का ops और manager जो है वो manage करेगा fund को हम लोगों का काम क्या है हम लोगों का काम है इंडियर investment advisor का काम है कि वो due diligence देखे कि यार सहीं काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है यह क्या हो गए ops और structure फिर से हमें हमारा टार्गेट क्या है हमारा टार्गेट है venture capital unit में पैसा startup में पैसा लगाना अभी पैसा कौन लगा रहा है बाहर वाले अगर बाहर वाले है तो ops और इंडिया वाले ही पैसा लगाते तो domestic सर बाहर वाले investor जो पैसे लगाईगी वो क्या यहां के venture capital fund में नहीं लगाईगी वो वहां के उसको आप बोल रहा है ops or fund वहां उन्होंने invest किया उन्होंने पैसा इकटा किया और पैसा इकटा करके startup में पैसा लगा दिया fund management का काम यह देखींगे ops or manager हाँ उसका जो due diligence है वो investment advisor करेगा क्या सर यहीं लिखा हुआ है यस अगर पढ़ होगे तो आपको मिल जाएगी वही सारी चीजी मिल जाएगी investment vehicle LLP हो सकता है ठीक है investment directly into Indian portfolio company यहां पैसा लगा देगी ठीक है asset management by ops or manager ओके सर अब आ जाएगा समझ में और due diligence का काम कौन करेगी यह का है अब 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 सुनना दियान से अब और भी एक चीज है वह आ है Indian investor Indian investor कह रहे है कि सुनो ना यार यह विदेश वाले बहुत सोस समझ के पैसा लगाते हैं तो क्यों न एक काम करते हैं हाँ हम भी विदेश से किसान मतलब सर ऐसा fund बताओ जिसमें हम भी लगाए और वो भी लगाए अगर हम ही हम लगा रहे थे तो उसका नाम था domestic fund और वो ही वो लगा रहे थे तो उसका नाम था offshore fund और हम दोनों लगा दे तो उसका नाम क्या ना चाहिए unified unified structure यह क्या था offshore structure अब क्या रहा unified structure unified structure में LLP direct investment इसमें नहीं करेगी वो investment करेगी इसमें trust में मतलब सर यह कौन सा हो गया है यह तो आप समझें domestic fund बोल सकते हो पर domestic fund नाम देना structure मतलब यह investor overseas वाला कहां लगाएगा offshore vehicle में वहां के fund में और वहां का fund कहां लगाएगा इस trust में पैसा देगा और हम तो इस trust में पैसा देगे अब यह trust होना जरूरी है और फिर यह venture capital हो यह तर बात समझ में आगे total yes बताईए हम क्या बढ़ रहे थे बस यही लाश्ट था सा हम पढ़ रहे थे structure of venture capital in India okay structure सब समझ में आ गया है yes कितने कितना होता सर एक domestic fund होता है एक offshore fund होता है domestic fund वाली बात समझ में आगे offshore fund में तो होते होता offshore structure और एक होता unified structure और कोई theory विची यह तर यह 10 नहीं यह 9 होना चाहिए है वो गलती से 10 लिग देए ओके वो गलती से 10 लिखा है चलो फटाफट से revision करते हैं खतम करते सर अब क्या बच्चा हुए है अगर revision करवाँगा मैं बिना revision कर नहीं करूँगा सर अब जो बचा venture capital fund in India बच्चा हुए है और start-up initiative करके है और succession planning in business और unicorn है मतलब सर करीब करीब 15 minute का theory वेच्चा हो कि 15-20 minute का theory खतम हो जाएगा और वो break के बाद करेंगा क्योंकि पूरा की पूरा amended it means amendment हम break के बाद ही करें चलो पहला जो theory किया था जल्दी से revision करते है खतम करते है पहला जो theory किया था वो हमने किया था innovative पैसो का arrangement कहां कहां से हो सकता तोहां से सर personal financing personal credit line पर क्या था सर family and friends और क्या था crowdfunding और क्या था peer-to-peer lending और क्या था micro loan और क्या था सर purchase order पर नि क्या था या purchasing order ऐसा कुछ था न और एक क्या था vendor financing vendor financing और एक था factor purchase order financing था purchase order financing जाता है पहला कोर्शन तूसरा कोर्शन क्या सकता है modes of financing या अलग है innovative ways और modes modes में 3 bootstrapping angel investor और venture capital venture capital तो बहुत तो सब bootstrapping थे में 3 bootstrapping क्या बोलता खुद के दम पे काम करो यार खुद के दम पर पूछ श्ट्राइडिंग में 3 उधार लेकर काम करो पैसा नहीं है ना हमारे पास material लाने के लिए माल लाने के लिए उधार ले लो करने वाली की बात कॉंसियर होगी characteristics चार चार characteristics पहला venture capital fund में जो investment होता वो long term horizon के लिए अगर long term के लिए होता है तो तुसर liquidity नहीं होती है yes liquidity less liquid high risk high return के concept पे चलता है और इस जंदोली equity participant होता है equity में participant करता है यह चार लिखना है उसके बात जो जो start up venture capital से पैसे लेते उन्हें क्या फायदा कंपनी को क्या फायदा एक तो long term के लिए समस्या है नहीं ठीक है दूसरा risk and return में practical advice करते हैं contacts बहुत अच्छी जगा हो सकते IPO में help करेंगे additional round of funding इसमें तो experience होता है काम का experience in IPO आगे क्या जाएगा stages stages में मैंने क्या बता है seed money पहला seed money विल्कुल idea के support में उसके बाद startup product को development करने में ठीक है उसके बाद first round manufacturing second round working capital third round दूसरी company को खरीदना है और fourth round में IPO हो पिर हमने का venture capital investment process क्या है तो process में हमने का सबसे पहले होगा deal origination deal origination हो जाएगा ठीक है sir उसके बाद deal origination के बाद क्या होगा सर उसके बाद होगा screening deal पता है ना intermediary ने साहरण deal origination उसके बाद होगा screening screening के बाद due diligence वह भी हो गया फिर इडील structuring वह भी होगा सर उसके बाद post investment activities और उसके बाद क्या होगा exit बाहर कैसा निकलेगा structure कितने है सर दो domestic fund offshore fund offshore fund में दो क्या था offshore structure और unified structure और एक क्या था pitch presentation pitch presentation simple था क्या बता होगे नाम अपने team का क्या scene है problem solution marketing के sales well क्या होगा उसके बाद projection बताईए उसके बाद competitor बताईए उसके बाद financing का बताईए business model बताईए और कुछ है क्या अगले अमेंडमेंट भर बचा हुआ है करीब 15-20 मिनट की glass होगी और part 2 भी हमारा खतम हो जाए ठीक है जी ओके सर हम इतना time theory में नहीं दे सकते तो मैंने दो घंडे का video भी में upload कर दिया हूं उससे देख लेना ठीक है okay sir thank you so much break second part of startup finance और इस पार्ट में completely theory की बात होगी और वह भी plain theory मतलब sir amendment होगा क्या हाँ जी इस पार्ट में amendment होगा startup के questions आए हुए नए कुछ नए concepts है और theory यकीन मानना वह होती ज़्यादा ही जी simple बिल्कुल simple मेरी जरूरत नहीं थी पर फिर भी बच्चों का कहना सर एक idea मिल जाए ना theory का तो दिक्कत कतम हो तो इसलिए मैं आया हूँ जल्दी खतम करेंगे 15-20 minutes में खतम करेंगे उससे ज़्यादा time नहीं लेंगे इसमें से जो पहले theory करने जा रहा है वो already पहले से थी और अभी भी है और सर उसके आने के chances है जी सर है क्या theory एक symbol से मालता हूँ इंडिया में जो start-up होते है यस government की तरफ से उन लोगों को बहुत facility है मतलब tax में exemption है tax shoot है 100% tax holiday चलता है उन लोगों का बहुत जादा benefit बहुत जादा facility प्रोवाइट की गई इस start-up को तो क्योंकि act में लिखा है कि क्या क्या facility प्रोवाइट की गई है बहुत सारी बाते लिखिए कि अर इस section में income tax के इस section में छूट है बहुत सारी चीज़े तो क्या लोग इस चीज़ का फायदा उठा सकते हैं हाँ सर कैसे उठा सकते हैं अब बात करो ना एक काम करते हैं रिलाइंस को भी यह दिख रहा होगा कि हाँ यार इस start-up पे तो tax में exemption है बहुत कुछ तो चलो ना यार अपनी ही company को split कर देते हैं ऐसा भी हो सकता है पहली बात तो सर्च होना चाहिए रिशर्च and development पे काम होना चाहिए निव आइडिया होना चाहिए प्रोडक्ट development होना चाहिए निव टेक्नोलोजी होना चाहिए वो सब कुछ ठीक है वो बात समझ में आती है लेकिन अब हम एक काम करते हैं अब रिलाइंस यह सुझेगा न हमारे पास भी तो निव आइडिया है, चलो काम करते हैं, हमारा रिलाइंस के सबसे ही काम होगा, तो पहली बात इस टार्ट अप में लिखा है कि हाँ जी आपको टैक्स वगेरा में छूर दी जाएगी, लेकिन कमपनी प्राइवेट लिमिटेड नहीं होना चाहिए, लिमिटेड हो सकता है, एलल्पी हो सकता है और इसके अलावा पार्टनर्शिप फर्म हो सकता है, वो चलजाएग तो सवाल है स्टाट अप किसे माना चाहिए, इस स्टाट अप कभी भी पब्लिक लिमिटेड को नहीं मानोगे, सीधी सी बाद, वैसे भी आईपियो लास्ट म में होता है ओके पहली बात हो गई कि यार आपको टेक्स की तभी छूट मिलेगी टेक्स में एक्जिम्शन तभी मिलेगा जब आप पब्लिक लिमिटेट को स्टार्ट अप मानेगी नहीं चाहे वो नया प्रोड़क्ट कुछ या न्यू आइडिया न्यू इस रिसर्च या इन और क्योना इस प्लीट करते अंब और एक प्राइवट अश्युक्त कर दिया चाहे और टेक्स का हमको फाइदा उठाना है तो इस प्लीट कर दिते कंपनी को और उसको प्राइवेट इमिटेट बना दिते अब तो समय शुद्मेंट, तो दूसरी कंडिशन आप इस प्लीट भी नहीं कर सकते अच्छा तो इस्प्लीड भी नहीं कर सकते तीसरी कंडिशन होने का अब सुनो जिस दिन में आपकी पार्टनर्शिप फर्म बन रही है दस साल का आपको टाइम दिया जाएगा दस साल तक आप इस्टार्ट अप कहला सकते हो दस साल के बाद चाहे आपका कुछ भी क्यों नहीं आप इस्टार्ट अप नहीं कहलाओगे 10 years important है इन कॉर्परेशन से 10 साल तक आप इस्टार्ट अप कहला सकते हो लेकिन और एक शर्त है आपका किसी भी साल अगर आप बड़ी कंपनी बन गया है आपका टर्न ओवर 100 करोड से उपर हो गया तो भी आप इस्टार्ट अप नहीं कहलाओगे इट मींस टैक्स की छूट ऐसे ही नहीं अब आपकी कमाई होने लगी तो कहीं की टैक्स की छूट यार सर कितनी कंडिशन है याद करती स्टार्ट अप कौन कहलाएगा सर इनकॉर्परेशन से 10 साल तक आप इस्टार्ट अप कहला सकते है टैनियर से याद रखना टैनियर से दूसरा किसी भी फाइनेशन येर में आपका टरनोवर हंड्रेट करोर से उपर नहीं होना नहीं चाहिए ठीक है ठीक है यह भी वास समझ मेंगा टरनोवर ज्यादा तो आप स्टार्ट अप नहीं कहलाओगे तीसरी आप पॉबलिक लिमिटेड नहीं हो सकते है अप प्राइवेट हो या फिर आप या पाइटनर्शिप हो चलेगा चौती इनोवेशन यह रिसेर्च यह सब होना चाहिए मतलब कुछ न्यू आइडिया आना चाहिए जिससे इंप्लॉइमेंट में फाइदा मिले ऐसा कुछ लिखा हुआ है और पाच्वा स्प्लीट करके नहीं कर सकते यह प्लीज आपको याद करना पड़ेगा तो यह थियरी दिया हुआ है और प्लीज इसको रीट कर लेना स्टार्टप इंडिया इनिशेटिव और उसके कंडिशन है सबसे ज़्यादा कीवर्ड दस साल तक ही आप स्टार्टप कहलाओंगे इंकॉर्परेशन से दूसरा प्राइवेट लिमिटेड पार्टनर्शिप हम और LLP चलेगा पब्लिक लिमिटेड नहीं चलेगा तीसरा किसी भी फाइनेशियल इयर में दस करोड से उपर टरनोवर नहीं चाहिए चोहता इनोवेशन डेलोपमेंट ये तो पक्की पक्की बात है इंप्रूमेंट और प्रोड़क्ट वगेरा होना चाहिए जिससे इंप्लॉइमेंट जनरेशन हो और पाच्वा आप नियू इस प्लीट अफ एग्सिश्टिंग कंपनी को इस प्लीट करके आप नियू कंपनी नहीं बना सकते है और बनाते हो प्राइवेट लिमिटेड ही क्यों ना हो आपका श्टार्ट अप नहीं मना जाएगा और आपको टैक्स की छूट नहीं मिले तो सचा नमर अगोशन आएग और ये ये मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा मुस्किन नहीं है आपने ना जाने कितने एक्ट पड़े और इसको याद करना मुझे नहीं लगता कि कोई दिक्क जाएगी ठीक है पहली थेयरी ये थी ओके सर आगे चले अप और एक ठीरी डाला हुआ है यकीन नहीं होता कि ऐसी थेयरी आ सकती है आईसी एयाई पोर सकता है वो बोलता अच्छा पाकी जगह की अपेक्छा इंडिया में नए-नए श्टार्ट अपा रहा है इसकी वजह क्या है इंडिया में ऐसा क्या है इतने सारे श्टार्ट उस्तने सारे ideas लोगों के पास, और इतने सारे start-up start हो गया है, उसकी वजह क्या है, जरे वजह क्या है मतलब, सुचो efecto क्या है कि लोग startup पे startup कर रहा है, वजह क्या यह यह पूछ रहा है, अब उन्होंने क्या बताया है, सुनो, यकीन नहीं होगा, उन्होंने पहले नमबर बे बताया है, कि सुनो, साहब ऐसा है, कि हमारे यहाँ ना जाने कितने बिजनेस श्कूल्स है, और ना जाने कितने कॉलेजिस है, वहाँ से पढ़ लिखके लोग बाहर न बहुत सारे students है तो वो start-up start कर देते हैं हाला कि सच यह है कि उनको job नहीं मिलता तो start-up ही तो करेंगे खेर उन्होंने का वे बहुत सारे हमारे यहां business school है इंडिया में और colleges है वहां से बहुत सारे बच्चे पास होकर निकलते नए-nag idea हते और वो start-up तो एक वज़ा है कि तेजी से बढ़ा उसकी वज़ दूसरा उन्होंने बता है हमारे हाँ वर्क फोर्स बहुत ज़्यादा है अच्छा तो वर्क फोर्स ज़्यादा है तो सस्ते में हम लोगों का काम हो जाता है मतलब सर अगर हम स्टार्ट अप स्टार्ट करते है बिजनिस स्टार्ट करते है सर त पहला बिजनेस स्कुल वह सारे दूसरा वर्कफोर्स बहुत जादा है इस वजह से तीसरा हमारे इंटरनेट का जबरदस्त है चाइना के बाद हमी लोग है जो इंटरनेट का यूज करते हैं और इंटरनेट का यूज करने से हमार नए-नए आइडियाज अब थे और इंटरनेट का यूज गाओ-गाओ तक फैला हुआ है इसलिए वहाँ के भी लोग स्टाटप कर सकते हैं वाव, क्या बात मतलब सर बिल्गुल टाइम पास है हाँ जी, टाइम पास है, मैं क्या करूँ सर यह कहां से देखकर बोल रहाँ मैं कहीं से देखकर यह इंस्टिट्यूट नहीं लिखाया है वाव सर तीन चीजे मैंने बताया पहला रटवाना मेरा काम है समझाना इसमें समझाने वाली कुछ वात ही नहीं है ओके सर, वर्कपोस जो है वो कौशली नहीं है ठीक है, बिजनेस स्कूल बहुत ज़्यादा है तीसरा इंटरनेट का जबरदस्ट यूज है चौथा टेकनोलोजी का हम बहुत अच्छा यूज करते है और उनने आर्टिफिशल इंटेलिजेंस और ब्लॉकचेन टेकनोलोजी का यूज की है और एक क्या दे बोले पैसो का अर्रेंजमेंट हमारे यह बड़े आसानी से हो जाता कैसे आसानी से हो जाता बोले जो बैंक से बैंक फाइनेंस सेकंडरी है उसके अलावा हमारे यह पास वेंचर कैपिटलिस्ट है एंजल इन्वेस्टर से रिलेटिव अन फ्रेंड पैसे दे देते है ऐसा लिखा हुआ है पढ़ लेना मैं दे दूँगा आई सी ए आई की लेंग्वेज दे दूँगा तो यह लिखना पड़ेगा क्या इंडिया में क्यों सस्टेनेबल इन्वाइर्मेंट है स्टार्ट अप का फर्स्ट हमारे यहां टैलेंट है जबरदस्त जो बहुत सारी बी स्कूल्स है जो कॉलिजेज है वहां से पढ़ लिखके लोग पास होते हैं और स्टार्ट अप इस्टार्ट दूसरा कॉश्ट इफेक्टिव वर्कफोर्स है मतलब समझी गया है इसमें लिखने वाली इंक्रीज यूज़ आप इंटरनेट है टेकनोलोजी और फंडिंग आप्शन हमारे पास बहुत सारे अवेलिबल है ये पाच पॉइंट्स आपको लिखना पड़ेगा और क्या वाकि मेरी यहां कुछ पढ़ानी की ज़र्वति अब भी तक में ये नया आया है ये नया आया है प्लीज देख लेना भाई नहीं तो फिर मुझे मदबोना ओके सर तो ये दो एक थेरी सर ये वाला थेरी ये पहले से था ये पहले से था ये आ सकता है स्टार्ट अप इनिशिट्व मतलब इंडिया में स्टार्ट अप किसे माना जाए ठीक इंपोर्टन रहेगा दस साल और सौकरोर बाकी तो चीज पार्टनर से प्राइव पब्लिक लिमिटेड नहीं होना सी स्प्लीट अप फोकर हो जाएगा यह और इसमें याद करने वारी कोई चीज है यह नहीं ठीक पर मैं फिर से बोना हूं ये आपके मैं number 1 इसके अंदर दो मैं लिख सकते पर ये में पॉइंट-स अपको याद रखना पने हो खेगा ओके तरस्ट के अलावा और क्या इसके अलावा आया है आपका यूनिकॉन वाउस यह क्या चीज यूनिकॉन ऐसे स्टाइट-प उनिकोर्ण कहलाते हैं जिसका वैलियूएशन बहुत जयाद है अभी अभी श्टार्ट हुए है सर बाइजू हाँ बाइजू भी एक था अने चवर्म ये भी एक था जो श्टार्ट हुए और इंद गावimento ज़ी च्टार्ट का वैलियूएशन बहुत ज्याद है उसको हम यूनिकॉन बोलेंगे कि यार बाकी छोटे-छोटे स्टार्ट अप को मोटीवेशन मिले उन बड़े-बड़े इस्टर्ड यूनिकॉन स्टार्ट अप को देख ठीक है तो सर यूनिकॉन कौन कहलाता है वह भी बताया है उन्हों ने कॉंसेप्ट ऑप यूनिकॉन सबसे पहले प्राइवेट ली हेल्ड श्टार्ट अप सब प्राइवेट कंपनी होना चाहिए बात पब्लिक लिमिटेड नहीं होना चाहिए यूनिकॉन वैलेशन ए इंपोर्टंट है जब इनका वैलेशन वन बिलियोन डॉलर से उपर पहुच जाएगा वैलूर की बात कर रहा है है वैलेशन इन्हीं याद रखना पड़ेगा उपर पहुच जाएगा यहिं वहां तक पहुच जाएगा ना उपर उसको हम यूनिकॉन गॉल और और पहले साल 1 billion dollar था वैल वीशन अगले साल गिर गया तो फिर वो उस साल के लिए unicorn नहीं कहला है यूनिकॉन का concept अच्छा सब्था और बाकी तो simple simple है जो है ऐसे success है जो rare होते हैं उन success उन startup को innovation मालब सर काम की चीज़ यूनिकॉन में बस यह है यह yes पाकि सब कहानी दे रखा है यूनिकॉर्ण कौन कहलाते हैं सर यूनिकॉर्ण की उन्होंने लिस्ट भी दे रखा अगर पढ़ोगे इसे आईडिया जो रियरली सकसेस होते है उस पर फोकस किया गया है यह सब सारी शीचे लिखना ठीक है और यूनिकॉर्ण में फ्लिप कार्ट बीद है, ओला है, पेटी एम है, बाइजू है, ओयो है, फोन पे है, स्वीगी है, ओके सर डेलिवरी है, बहुत सारे लेंस कार्ट है, नाइका है, अनकेडमी, रोजर पे, क्रेट, भारत पे, इन्हें यूनिकॉर्ण है, अलग-अलग य बिलियन्स डॉलर, तक अगर उसका वैलिविशन पहुच जाता है, उसके उपर, तो वो यूनिकॉर्ण क्यालाएगा, ठीक है, ओके, अगर, चलो जी, अब बात करते है, सक्सेशन, आप बिजनेस, मतलब सक्सेशन आप बिजनेस, मतलब उत्तराधी कारी, इट मेंस यहां य बिजनेस, अगर आप लोग क्रिकेट देखते हैं, तो आपको एक बात बता है, कि यार कोई प्लेयर बहुत अच्छा खेलता है, खेल रहा है, कब तक खेलेगा, इंजर्ड हो गया तो, या रिटायर ले लिए, रिटायर्मेंट ले लिए, तो भई, उसकी जगा कौन, तब स सब कुछ चल रहा है, यही सब कुछ उसी की प्लानिंग अभी से करो, अभी से, सर, ऐसा बिजनेस में भी होता है, कि यस, ऐसा बिजनेस में भी है, सक्सेशन प्लानिंग का मतलब ये नहीं है, कि सर, टाटा के जाने से फिर क्या होगा, या फिर ये कुछ नहीं, मैं बात पूरे और्गिनाइजिशन में कुछ ना कुछ क्रिटिकल पोश्ट होती है यस स्टार्ट अप की मैं बात करूँ कुछ क्रिटिकल पोश्ट होती है अगर वो किसी वज़ा से चले गए या रिटार्मेंट ले लिए फैमली बिजनस में जनरली ये प्रॉब्लम होती है यस सर अमवानी के जाने के बात कौन वो तो है सर तो वो ही है कि उनके जाने के बात कौन है जो बिजनस अमालेगा इसे सक्षेशन और उसकी तैयारी उस समय नहीं जब वो चला जाए पहले से तैयारी करके रखो तो सर उसके लिए कैसे तैयारी क्या क्या स्टेट्स फॉलो करना पड़ेगा कैसे तैयारी की जाए सबसे पहले जरूरत क्यों है सबसे पहला है कि उस सक्षेशन की जरूरत क्यों है सर पहली जरूरत इसलिए है क्योंकि आज नहीं तो कल जो existing है वो retirement लेगा यस और उसकी जगह किसी और दूसरे को की तो जरुरत पड़ेगी यस और अगर हम उस समय ही सोचे तो time लगता है और उस times की वज़ा से हमारा जो business है वो disrupt मतलब distract होगा यस सर बिजनेस में problems आईगी तो यार समय से नहीं मैं जो बोल रहा हूँ जब ICA की language जब जो है जो अल्रेड़ी सर फाउंडर मेंबर बोल सकते हैं आप ऐसा बोल सकते हैं उनके जाने से पहले ही आप तैयारी करके रख लो ना यार यह बंदा ठीक दीक रहा बाई चांस यह ज मतलब जो फाउंडर मेंबर है या जो critical post है उस person ने कुछ fraud के चकर में या किसी और चकर में वो activity में involved नहीं हो सकता गंपनी उस समय कैसे करो कि अच्छानक से ऐसा हो सकता ना यार अच्छा तो दूसरा region यह भी है हाँ क्या क्या region है कि हमें succession planning की जरूरत है यह चीज इसमें सम जरूरत यहां नहीं है मेरी जरूरत कहां है मेरी जरूरत है exotic option मेरी जरूरत है weather derivatives में मेरी जरूरत है electricity derivatives मेरी जरूरत है सीडियो में समझने के लिए यह तो यह प्यर थियर ही है यह बच्छे force करते इसलिए मैं यहां आया हूं time pass ही कर रहा हूं cdc बात तो पूछा succession of planning in business succession of planning in business चल जाएगा इसमें करना क्या होता इसमें हमें identify करना होता critical position in organization और उसका process identify का मतलब क्या समझ रहे हो कि इनकी जगा कौन लेगा उस person को ढूणना है वही success in planning है पर क्यों क्यों का जवाब है यह सर रिस्क को mitigate करना है क्या होता organization बिना leader के तो यार business destroy हो जाएगा तो leader की ज़र्वत पड़ेगी उसके लिए पहले से तयारी करो कि कौन leader रहेगा दूसरा cause removal यह language कहां कहा है सर यह language है हमारे cause removal का मतलब मैंने injured बताया कि यार कोई ऐसी existing leader ने leader बोलनों तो ज्यादा अच्छा founder member की जगा leader बोलता हूँ existing leader ने कुछ ऐसी activities कि कोर्ट ने उन्हें मना कर दिया है fraud वगेरा कुछ भी हो सकता है कि आप business activity में involved नहीं हो सकते फिर कोई ना कोई तो leader चाहिए तो आ सकता थियोरी कि succession planning की जरूरत क्यों पढ़ती वज़ा क्या है तो succession planning की जरूरत है point number one risk mitigation का मतलब है अगर leader नहीं रहा तो काम होगा नहीं business destroy हो जाएगा और उस समय अगर तलास करोगे तो बहुत ज्यादा टाइम लगेगा उस risk से बचने के लिए आप succession planning कीजिए लीडर को तो तब अचानक से हमें leader की जरूरत पड़ेगी उसके लिए आप पहले से planning कीजिए तीसरा talent pipeline talent pipeline का मतलब क्या होता है अगर आपकी succession planning चल रही है हम ढूंड रहा है कौन बनेगा leader कौन बनेगा leader employee motivate होगे यार हम भी तो है चलो यार मेहनत करते काम करते motivate होगे employee अच्छा तो है और क्या चाहिए अच्छा talent pipeline बोला है थीक है दूसरा तुरंद की तुरंद conflict resolution mechanism है यह थोड़ी सी बात थोड़ा सा टेक्निकल चीज है मतलब यह point क्यों लिखा मुझे समझ में नहीं आया पर फिर भी open जो communication gap है वो खतम हो जाएगा ऐसा लिखा हुआ है और तीसरा aligning मतलब सर मतलब यह है कि family business है भाई ठीक है family business में अगर हम succession planning करेंगे समझना नहीं है अगर मुके सम्भानी जी के जाने आज नहीं तो कल retirement होगा तो क्यों ना उनके बेटे को अभी से तयार किया जाए align किया जाए this is succession planning कि जब हो जाए तो यह बिल्गुल तयार है अगर देखा जाए तो कितने points लिखा हुआ है पाच और पता नहीं आपको यह पाच points याद आएगे कि नहीं आएगे question क्या है succession planning की जिर्बरत क्यों है पहला risk mitigation ठीक है सर लीडर चला गया उनकी जगा कोई और आएगा time लगेगा तो क्यों ना पहले से तयारी कर लिजा दूसरा cause removal किसी वज़ा से leader fraud वगेरा के case में अगर निकल लिया तो वहाँ उस समय पर कौन करेगा leadership उसके लिए आप succession planning के तीसरा employee motivate होते है talent pipeline है क्योंकि employee को भी लगेगा हमारा भी तो chance आएगा यार चोहता conflict resolution यह देख लेना और पाच्वा alignment family business में पहले से तयार भी तो हो जाएगा सामने वाला बंदा क्योंकि आप succession planning कर रहे हैं ठीक सब पढ़ लेना भाई यह तो मैं सब time pass कर रहा हूं आप भी जानते हैं अब सबसे प्लानिंग जो है क्या strategy है मतलब क्या ढूलने यह कैसी किस तरह से planning की जाए तो उन्होंने का सबसे पहले आप देखिए कि की leadership position कौन सी है CFA बहुत अच्छा है हमारा तो यार वो गया तो दिक्कत में पड़ेगी मार्केटिंग मैनेजर अच्छा मैं यह नहीं बात कर रहा हूं कि किसी भी organization में अलग-अलग फिल्ड में अलग-अलग leader रहती है तो सबसे पहले आपको ढूनना पड़ेगा कौन है जो critical role निभाता ह अगर उसके जाने से risk क्या हो सकता उस पर impact क्या हो सकता है पहले यह पता कीजिए कर लिया पता है फिर दूसरे में आप map कीजिए और आप देखे कि क्या-क्या competencies required है उस position के लिए क्या qualification होना चाहिए behavior को ऐसा होना चाहिए पहला position पता कीजिए दूसरा उस उस बंदे को change कर है उसकी जगह आप replace करें किसी और को तो क्या-क्या qualification होना चाहिए तीसरा जो हमारे पास अभी वर्क फोर्स है सर बहार से तलासेंगे कि नहीं पहले अगर हमारे पास अभी वर्क फोर्स है तो आपकी पास एक option है मतलब आपके पास internal option आप यह काम कर सकते हैं मतलब हम दूसर कंपनी या दूसरा क्यों appoint करें हमारी गंपनी का कोई होगा तो उसको appoint करें उसमें ढूली है वो qualification होगे रहा और फिर चौता फोर्त फोर्त यह है कि अगर मान लो मान लो मान लो मुकेस अंबानी का retirement हो सकते है और उनका बेटा अभी बहुत चोटा है जो अभी तैयार नहीं है तो बीच में आप outsider को appoint कर सकते है जिसको बलते है breeze lead ठीक है तो business succession strategy में total मिलागर कितना पॉइंट लिखा है चार सबसे पहले आप key leadership तलासी critical role किसका है उसका क्या qualification होना चाहिए उसको change करने के लिए जो है उसको replace करने के लिए और पहला कोशिस है internal option और फिर आप क्या कर सकते हो breeze leader को भी appoint कर सकते है तर यह याद करना पड़ेगा वह याद आप कर ले लाश्ट पॉइंट दिक्कत क्या है succession पहला दिक्कत क्या है मालूम है yes mindset different होता है मतलब मतलब जो founder member होता है ना वो कुछ अलग तरीके से सोच और जो corporate क्योंकि यार उसने बहुत महनत से startup का काम किया उसको मालूम है कि कैसे काम करना अगर आप उसकी जिए रिप्लेस करने का भी सोचोगे ना corporate strategy अलग चलती है इसक सोचरा कि हम founder को हटा कर उसको कर देगे तो थोड़ा सा मुस्किल होता ओके दूसरा जो नैने अभी startup start ही तो हुआ है और वहां आप succession planning कैसे करोगे वो तो अभी mature भी नहीं हुआ business पहलोगे तो क्या करोगे succession planning को और तीसरा अशनीर grower मतलब सर मतलब सर जो founders होते ना वो face होते startup के जैसे भारत पे founder गया startup खतम तो यह तीन चीज़े है इसमें मैं फिर से बोल रहा हूँ मुझे पढ़ाने के लिए कुछ था ही नहीं प्लीज रीट कर ले ना मैंने एक idea दिया कि succession planning क्या होता है ठीक है तो इसमें से कहां से question आ सकते है देखो वैसे तो मैं कुछ कह नहीं स question है आज की class के important दूसरा unicorn का concept नहीं आएगा और उसमें जो list दिया तो बिल्कुल नहीं आएगा पर multiple choice question में आ सकता dollar one billions ठीक है और तीसरा जो है इंडिया क्यों यह तो बहुत बेकार theory मुझे नहीं मालूं कि इंडिया क्यों sustainable environment startup के लिए इंडिया में और एक यह आ सकता भाई startup इंडिया initiative यह अच्छा है प्लीज इसको कर लेना इसके लावक पढ़ लेना इसमें कुछ है नहीं है कुछ भी नहीं है जो मैं आपको समझा जी और मैंने समझाया भी नहीं मैंने सिर्प और सिर्प एक आइडिया दिया कि देखो ऐस से होता है ओके थेंक्यू सो मच बाई बाई अजी गुड़ इवनी तो थेयरी का पहला चैप्टर मतलब आपके मॉडियूल में पहला चैप्टर है चैप्टर को नाम है financial policy and corporate strategy और seriously बता रहा हूं कि अगर मैं थेयरी भी पढ़ा रहा होता आपको को थेयरी topic मतलब थेयरी सब subject तो भी ये चैप्टर में आपको से कहता कि self कर ले ना seriously बता रहा हूं पर बच्चों का बहुत ज़्यादा force की sir please करवा दीजिए please करवा दीजिए मैं बिल्कुल नहीं करवा रहा हूं इस topic में को समझाने वाली बात है कि नहीं है ही ही नहीं sir amendment है कि नहीं एक amendment है advance role of cfo अच्छा सर cfo का sir role role क्या था role क्या है वह आपको मालूम है cfo का role है finance तरहां financial officer यस उसका role अब advance हो गया कोविट के बाद important है कोविट के बाद उसका advance कोविट के बाद बोल रहा है और कुछ growth globalization वगेरा हुआ है उस पे भी theory आया है वही एक simple है चार टोपी के उस पे simple सा theory simple सा 2 minute भी नहीं लगेगा पढ़ने में और एक बात कि अगर यह theory भी खुद से करते न तो मैं जो समझाऊंगा उससे पहले हो जाएगा अच्छा दूसरी बात यह theory मैं समझाऊंगा नहीं क्योंकि समझाने वाली बात कुछ है ही नहीं याद करने वाली बात है मुझे नहीं पढ़ाना चाहिए पर मैं पढ़ा रहा हूं चलो बिना टाइम ब आते हैं मैंने चार्ट बना रखा है और उसी चार्ट से समझाऊंगा पहला कोश्चन आएगा आपसे strategic financial decision making framework और कोश्चन कहां से आया था कोश्चन आया थे यहां की decision of financial strategy पर अगर देखा जाए तो पूरा भी कोश्चन आ सकता कि strategic financial decision making framework क्या होता है तो उसमें सबसे पहले आ आपको लिखना होगा introduction और functions और की decision सर एक्जाम में 4 नंबर का short note आया था हाँ जी कहां से आया था की decision सर यह है क्या कुछ बता नहीं रहा है वो आपसे क्या पूछ रहा strategy बोले हम जो financial strategy का मतलब long term जो financial decision making करते है उसका क्या framework है तो इन्होंने क्या लिख रहा का पहले में तो introduction दिया है ठीक है यार हमारा जो target है वो है wealth creation wealth maximization यह इंटरसिक बढ़ रहा है और बोले हमारा जो target है वो है थोड़ा सा color change कर लो optimum investment and financing opportunity optimum investment मतलब capital budgeting और बोले target क्या रहेगा जब पैसा लगाओगे तो expect return maximum करना और उसके अलावा fund को allocation इस तरह से कर रहाज जाए कि maximum return हो और फिर यह बताए कि strategy बनाना है और strategy बना रहे तो पैसा कहां से आएगा financial resources क्या है और right management team तर भगवान कसम यह तो बिल्कुर रटने वाली बात हो गई हाँ जी मैं क्या करवा सकता हूँ तो financial decision making framework में पहला part होगा introduction तूसरा होगा functions और तीसरा होगा key decision introduction में आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ एकना है सर क्या कि wealth maximization होता है उस हिसाब से हम investment करते है best best हमारा target क्या होना चाहिए maximum return होना चाहिए ठीक है और उसके हिसाब से फिर हमारा allocation करते हैं fund को strategy बनाते है और उस strategy long term strategy को बनाने के लिए पैसो का arrangement कहां से होता है और right management team का select इसलिए introduction से कभी कोई question आया ने दूसरा function financial decision making के function क्या है तो function उन्होंने का कि सबसे पहला है आपको decision लेना है न मतलब आपको investment करना है तो बहुत है हाँ तो बहुत है आप search कीजिए best investment या investment नहीं लिखा था मैंने लिख दिया best investment ठीक है सर्च कर लिए हमने best investment उसके बाद बह है जब आपने सर्च कर लिए best investment अब देखिए उसमें selection करना है प्रॉफिटिब रिवल अपॉर्चन ठीक है तीन बाते हैं इन्वेस्टमेंट करना है यस इन्वेस्टमेंट करना है तो पैस प्रॉफिटिबल होना चाहिए ठीक तो पैसों का arrangement भी तो करना पड़ेगा तो आ करते है जो आया है वो यहां से आया है यह समझा जा सकता है पूरे SFM में या FM में या फिर कोई भी कंपनी इन डिसीजन इंपॉर्टनेट हो पहला पैसा उठाना यस पाइनिंसिंग डिसीजन पढ़ाओगा सी एंटरना पैसा उठाना दूसरा पैसा लगाना इन्वेस्टमे करना प्लीज प्लीज यह याद करना पड़ेगा जो बोल रहा हूं यह आया हुआ है कोश्चन की डिसीजन इन फाइनेशिंग पॉलिसी फाइनेशिल पॉलिसी या फाइनेशिल इस्ट्रेटिजी पहला है फाइनेशिंग डिसीजन मतलब मतलब सर फंडिंग करना पैसो का अ तो कितना थे और फिर इन सब decision का analysis करना सब का एक साथ जिसको बोल रहा है वो portfolio decision portfolio decision वो वाला नहीं जो अपने portfolio में पढ़ा है portfolio decision का मतलब है financing decision investment decision और dividend decision का evaluation करना aggregate में aggregate performance check करना तो इसमें अगर कुछ याद करना है याद रखना है तो ये याद रखना पड़ेगा यहीं से question आया था key decision of financial strategy कर लोगे कितने decision याद रखना चार प्लीज कर लेना यार यह वाला key decision की decision मतलब किसी management के key decisions क्या क्या हो सकते ठीक है sir funding financing decision investment decision dividend decision और इन सब का evaluation portfolio decision तो इसमें कुछ काम की बात नहीं रही बस यह key decision of financial मैं पूरा नहीं पढ़ा रहा हूँ बाकि sir theory book में दिया हुआ कर लेना दूसरा theory आए strategy of different hierarchy level मतलब sir अलग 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 level पर decision it means sir अगर हमको merger करना किसी company को हमें खरीदना है तो उसका decision कोन लेगा या पिवन उसका decision ले लेगा या फिर कोई clerk इसका decision ले लेगा या फिर CFO इसका decision ले लेगा तो strategy बनाना है ठीक ऐसा ठीक ठीक समझ में आ रहा समझ में आ रहा मालो किसी product को बेचना है उसका decision कोन लेगा किसी product को बेचना है तो उसका decision क्या top management लेगा honor लेगा किसी employee को salary पर रखना है किसी पी उनको salary पर रखना उसका decision क्या मुक्य संबानी लेगा नहीं, मुक्य संबानी के लिए अपने decision है उसके नीचे, it means वह उन्होंने न तीन तरह से बाट रखा एक corporate level strategy बताया है जो बड़े बड़े लोग है जो company की management person है वो यहाँ decision लेगे एक उसने business unit level strategy बताया है और एक function level strategy बताया है समझ में आ गया होगा मैं ज़्यादा time pass नहीं करूंगा सर यहाँ क्या करते हैं जो corporate level के लोग है वो क्या करते हैं वो business को selection का काम करते है कि कौन से business को acquire किया जाए इनका काम है वो हमारे लिए suitable है या नहीं वो हमारे लिए acceptable है कि नहीं वो हमारे लिए feasible है कि नहीं ओके सर इस इस corporate level strategy दूसरा business level strategy इसका मतलब इसका मतलब एक business तो अपने company acquire किया पर उसमें बहुत सारे businesses हो सकते अलग-अलग product को लेका उनके लिए decision कोई और लेका उनसे नीचे उनका नाम लिए business level अच्छा इसका profit center भी बोल सकते हैं और एक है function level function level में मतलब अलग-अलग department की बात होगी research department का अपना decision लेका operational manufacturing का अपना-पना decision होगा marketing का अपना decision होगा तो बताइए कि strategy different hierarchy level पे क्या-क्या हो सकता तीन stages आपको याद रखना पड़ेगा corporate level वहाँ अलग decision होगा वहाँ acquire करने का decision होगा किसी business को खरीदने का decision होगा दूसरा business unit level और तीसरा function level मुझे नहीं समझाना है ठीक है? सर, financial planning क्या होता है कुछ नहीं है इसने नहीं कहानी लिख रखा ये भी मैंने ही समझा रहा हूँ कि पैसो का arrangement कहा होगा कैसे होगा और जो financial planning पहले तो पैसो के इसे मैं बहुत सारी बाते किया फिर वो ले financial planning के तीन major component है और फिर वो ले उसका outcome सी यह होगा मतलब सर, थोड़ा बहुत तो समझा तो financial आप planning करते हो यस, financial planning कर दिया तो financial planning यो कहानी बता रहा है कि backbone है, business planning का यह सब बिकार की बाते सबसे, सब component क्या है तीन major component, पैसो का arrangement financial resources आपकी पास resources है या नहीं ठीक है सब, resource है अब tool क्या है, आप किसी company के साथ merger करना चाहते है किसी company को खरीदना चाहते है तो inorganic या organic tool organic और inorganic में क्या अंतर है यतना detail मैंने समझा सकता और फिर आपका goal क्या है समर्जर करना और फिर बोले, जब आपने financial planning कर लिया ठीक है, तो आप उसको evaluate कीजिए क्या, उसका outcome क्या आया क्या objective पूरा हुआ क्या financial decision making सही हुआ और financial measure मतलब आप ratio वगेरा से check करके दीजिए कि आपका objective पूरा हुआ के नहीं पूरे chart में पूरा जो chart दिख रहा है भी है तीनी topic करवाया हूँ उसमें याद करने वाला क्या है भाई सबसे important, please ये दो दो चीज़े मुझे याद करवा देना पहला इस key decision of financial strategy एक ये आएगा key decision of financial strategy this is most important financing, investment, dividend and portfolio और दूसरा strategy at different level उसमें आएगा corporate level strategy business level strategy और function level strategy ये दो question इसमें से याद करना पड़ेगा जो मैंने आपको बताया ओके आगे और दो point है और खतम हो जाएगा कौन सा एक interface of financial policy and strategic management और financial policy और strategic management इन दोनों का relation वो बताने की कोशिश कर रहा और यहाँ भी वही बात लिखा दिखाए पैसो के वे से मैं बताना और फिर वो ले strategic plan क्या होगा ये आ सकता है प्लीज वही तीन चीज पैसो का arrangement अच्छा सर मतला financing decision यस अलाकि उन्होंने कहानी लिख दिया है कि debt equity ratio कितना होना चाहिए 2 is to 1, 1 is to 1 कुछ भी लिख रखा है पहला financing decision financing decision क्या होता है इंटरफेस पूछेगा तो ये लिखना पड़ेगा पैसो का arrangement करना है equity से होगा कि debt से होगा अब कहां कहां से होगा ये भी बताया है और desired mix होना चाहिए debt equity financing decision में सिर्फ कहानी है financing decision दूसरा कौँ सा decision है investment decision investment कर रहा है investment जब कर रहा है तो क्या आप किसी project को देख रहा हो या कि कोई new product की विशे में सोच रहा है या फिर अपना जो level of operation है उसको increase कर रहा हूँ ठीक है सर कोई new product launch करने का सुसरा है वो भी आपका investment decision है सर ये सब्द कहां से लिखे हुए है आपके ICAI का आप खुद पढ़ लेना या और या तो फिर आप cost reduction के लिए कुछ machinery वगिरा खरीद रहा है तो investment decision में कितनी बात लिखा है उन्होंने तीन सर हस क्यों हो रहा है क्योंकि ये चीज में पढ़ा रहा हूँ मुझे भी शर्मा रही है investment decision में कितनी तीन नया product launch हो रहा है या फिर अपना जो operation है उसको increase कर रहा है या फिर cost reduction वाला काम कर रहा है और तीसरा decision कौन सा बोला है dividend decision और dividend decision में बोले बहुत कुछ लिख दिया भाई बहुत कुछ लिखा कि आप check करो क्या आपका earning distribute करना है या earning return करना बहुत सारे factors है see enter में पढ़ रखा है कि हमें dividend देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए कौन कौन से ऐसे factors है और कौन सी dividend policy stable dividend policy होता है stable dividend policy residual dividend policy constant percentage यह सब तो पढ़ा हुआ है minimum dividend plus additional यह सब में यह नहीं करवा रहा हूँ interface में पूछेगा तीन बाते लिखना पड़ेगा इसमें वापस तीनो decision कौन कौन सा financing दूसरा investment और तीसरा dividend decision और dividend decision में जितनी चाहे policy का नाम लिख देना constant ratio plan constant ratio plan याद है आपको हाँ sir fix payout देते है yes constant dividend per share यह सब कहाने लिखे पढ़ लोगे sir पढ़ लेगे and the last theory balancing financing goal versus sustainable growth अब ध्यान से समझना financial goal और sustainable growth पस थोड़ा सा समझा रहा हूँ class over मैं जानता हूँ सो गया होगे आप अभी सुल लो हमारा जो goal है ठीक है अगर मेरा goal है खुब profit कमाना जोड़दार profit कमाना ठीक है sir कुछ समय के लिए अगर मैं कहता हूँ मैं चार पार साल खुब profit कमा सकता हूँ मेरी जबरदस्त growth हो की मैं goal पूरा करना चाहता हूँ मुझे सिर्फ profit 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 दिखाई दी रहा हूँ मैं अपना goal पूरा करने के लिए मैं कुछ भी करने को तेया हूँ but क्या ये sustainable growth होगा या फिर कुछी समय कुछी समय के लिए अगर आप goal चाह रहे हैं आपको इन दोनों को balance करना है financial goal पैसा आना चाहिए पर पैसा ऐसा नहीं कि दो-चार साल आना चाहिए long term basis पे आना चाहिए इन दोनों को आपको manage करना अच्छा सर it means financial goal तो ठीक है पर ये long term growth होना चाहिए तो उसी के लिए उन्होंने का कि या इसके लिए क्या करे कि goal हमारा short term के लिए ना long term के लिए हो उन्होंने बताया है जो objective है हमारा growth का वो consistent रहना चाहिए fuel industry का क्या example है सर fuel industry का example है उन्होंने का यार आप fuel को use करते हो बिलकोल अगर हम जबरदस्त fuel use करेंगे कीजिए कब तक करोगे उन्होंने दिया है ये वाला exam कि अगर आप fuel industry जो है अगर fuel use करेंगी और सिर्ब और सिर्फ पैसा ही target रहेगा तो कब तक क्या ये long term है sustainable है नहीं है तो अगर गोल इस तरह से पैसा कमाना पर इस तरह से कि यार growth जो है इन दोनों को balance करना है balance करना sustainable growth is important for long term development ठीक है और organization कोई भी organization financial sustainable कब कहलाएगा कब कहेंगे कि यार ये business बंद नहीं होगा ये business चलेगा चलेगा तो उसके लिए उन्होंने कहा कि आपके पास income का source से इक से ज़्यादा होना चाहिए ठीक है भाई planning आपका regular होना चाहिए ठीक है financial system adequate होना चाहिए public में आपकी image अच्छी होना चाहिए और financial autonomy की बत कर रखा और sustainable growth rate के विशे में बताया formula आपको मालूम है B into R तो sir ये chapter बहुत बेकार chapter इसमें कोई स्थानी पढ़ाने के लिए जबरदस्ती मुझसे पढ़वाया गया है मैं actually इस chapter के लायक नहीं हूँ ठीक है बाकी जो रटवाता है वो अलग बात है मुझसे ये रटवाया नहीं जाए पर फिर भी इस chapter में मैं आपसे कहूंगा कि key decision of financial financial strategy ये याद कर लेना आने के chances है financing decision, investment decision, dividend decision, portfolio दूसरा different level strategy, different level strategy में corporate level strategy, business level strategy and function level strategy इसके बाद आगे जाओगे तो आगे भी वही मिलेगा interface of financial policy and strategic management में फिर से sources of finance और investment and fund allocation and dividend policy आप भी देख रहा हूँ कि आप तीनी बात कर रहा हूँ पैसो का arrangement, पैसो का investment और dividend decision और बाकी तो ये भी कर ही लोगे ये वाला question आ गया था organization financial sustainable कब कहलाता है ये वाला भी question आया हुआ ठीक है जी तो इसमें मुझे कोछ समझाना नहीं था बेकार की बेकार का topic था और अब आने के इसके chances काम है अब सर और क्या नया topic आया है कि हाँ जी नया topic आया advance role of CFO मतलब सर कुछ भी हाँ Chief Financial Officer उसका role क्या था पैसा wealth maximization ये ही तो था और उन्होंने लिखा भी है कि वैसे तो CFO का जो main role है वो wealth maximization है ठीक है भाई shareholder का भला करना बोले इसके अलावा भी आपको और CFO को और चीजों पर focus करना पड़े और किस पे बोले risk management ये भगवान risk management तो पहले भी हो रहा था CFO तो करता ही risk management बोले नहीं आप एक level पर risk management नहीं करोगे जहां जहां हर जगा आप risk management करोगे risk management की बात मुझे समझ में नहीं दूसरा बोले आप supply chain पर भी focus करेगा जो CFO है advance role हो गया है क्या है supply chain में बोले सही time पर सही product सही person को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है यह सब कुछ देखने का काम वो करेगा CFO और उसके बाद उन्होंने का merger and acquisition में भी CFO का बड़ा role हो गया है मतलब decision उसी को लेना पड़ेगा merger and acquisition में पहले भी तो decision CFO लेता था और एक topic business valuation में भी आया ESG नाम सुना है कभी business valuation में theory आया ESG पर वहाँ में detail में समझाऊंगा बट अभी यहाँ ऐसा है कि CFO का काम क्या है सिर्फ और सिर्फ आप shareholder का भला नहीं कर सकते आप सिर्फ उन्हीं के wealth maximization में focus नहीं थे आपको creditor के विसे में भी सोचना पड़ेगा आपको जिसने loan provide किया उसके विसे में भी सूचना पड़ेगा आपको government के विसे में भी सूचना पड़ेगा कि आप धूका तो नहीं दे रहा आपको completely अच्छा सर मतलब जो financing होगी वो environmental होगी social भी होगी और governance finance भी ESG हला कि ESG मैं अच्छे से समझाऊंगा यहां नहीं समझा सकता तो हो सकता यह वाला theory डाल दे प्लीज पढ़ ले न advance role of CFO क्या क्या था main point risk management पहले भी करता था merger acquisition पहले भी supply chain और क्या ESG हो जाएगा यह था बस खतम करो इसमें कुछ है नहीं यह पढ़ने के लिए आप खुद पढ़ लोगे सर कितने page का 3-4 page का है 10 page का दिया है सर टाइम पास है 10 page का पढ़ ले न पर main main question एक यह वाला question अच्छे से कर ले न advance role of CFO उसके अलावा उसके अलावा यह वाला कर ले न interface इसके अलावा दो घंटे का चार्ट दे रखा है जिसमें जिसमें प्लीज समझना दो घंटे में चार्ट नहीं वीडियो उन दो घंटो में मैंने सारे चारो चैप्टर्स करवा दी है रिस्क मैनेजमेंट भी है स्टार्ट अप फाइनेंस भी है और ये फाइनेशल पॉलिसी भी है और इसके अलावा हाला कि उसमें अमेंटमेंट नहीं है पर ठीक है अमेंटमेंट तो मैं सेप्रेट कर रहा ही दिया हूँ तो चार चैप्टर सिक्यूरेटाइजेशन भी है तो उसका भी एक वीडियो है अगर आपको ये चार चैप्टर अलग अलग नहीं देखना तो वीडियो देख लीजी ये बात कतम हो जाएगे ओके थैंक्यू सो मच बाइबाइ कहां डाला हुआ है सर रिवीजन फोल्डर में देखोगे ना रिवीजन फोल्डर उसमें लिखा है थेयरी एक थेयरी तो पहले से और सर बहुत सारा future क्या होता option क्या होता ये सब जो chapter के साथ होना था हो गया तो सर अभी क्या important है तो अभी मैं देखूँ एक बात में आता तो option ग्रिक्स है मतलब ऐसे कौन-कौन से factor है जिसमें option की value option की value मतलब क्या होता? premium हम option खरीते तो हमको premium देना होता है तो उस receipt की जो हमने option खरीता वो एक paper है उस paper की value बढ़ती है और कम होती है इसके पीछे कौन-कौन से factors होता है जो की Greek letter में लिखे रहते हैं इसलिए इसको option Greeks बोला तो option Greeks आ सकता है जो की पहले का theory है इसके लावा कुछ new theory भी आई हुई थी जिसमें exhaustive option हो गया exhaustive option की अलावा weather derivative, electricity derivative, cds, cdo सबकी सब important तो derivative की theory करना पड़ेगा और जिनका मन नहीं वो चार it means अगर मैं कहूं वो चार चेप्टर की theory तो करना है इसके अलावा derivative की theory, इसके अलावा business valuation, कितना theory कर लीजिए खाला कि जिसका दिल नहीं कर रहा वो चार चेप्टर की कर लिया बहुत है, पर प्लीज दो चेप्टर और कर लीजिए derivative और business value ओके, सर, option gricks में क्या पढ़ेंगे तो option gricks में actual में हम क्या पढ़ने वाले हैं, बहुत स्पीट से काम करूँ, कि सर, हम option खरीदे हैं, तो हम premium देते हैं premium दिया और premium दिया हमने 12 रुपाई, premium, इस receipt के लिए 12 रुपाई और सर, कौन सा option है अगर मैं कहूं call option है call option का exercise price है 500 पास्तों से ज़्यादा होगा तो exercise और सर, अभी price कितना चल रहा है, अभी price चल रहा है मान लो, 510 रुपाई तो सर, ये अभी की अभी exercise होगा, यस अभी की अभी exercise हो पर क्योंकि time बच्चा हुआ रहता है तो इसलिए हमसे ज़्यादा पैसे मांगे, ये आज है और total period है, तीन मैने तो time बच्चा हुआ, इसलिए तो ज़्यादा पैसे मांगे जाता है, हमसे premium कितना मांगा जा रहा है, 12 रुपाई तो difference है, उसको 10 रुपाई intrinsic value बोलते है, और 2 रुपाई time value बोलते है, खेर, वो सब हमने पढ़ लिया अब अगर call option है तो सोच के बताना, सोच के बताना सर, अगर stock का price बढ़ेगा exercise price में कभी कोई change नहीं हो सर, stock का price बढ़ेगा तो इस receipt की value तो automatic बढ़ेगी, हाँ भाई, हाँ ये मैंने आपको पढ़ाया था, delta हैसी तो stock के price बढ़ने से premium या option का value जो बढ़ता है और जिस rate से बढ़ता है उसको बोलते हम delta delta stock का value बढ़ने से stock का price stock का price बढ़ने option के value में जिस rate से change होता है उसे मतलब सर अगर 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 ये 10 रुपे से change होगा तो ये जरूरी नहीं 10 से change होगा हो सकता ये 5 रुपे से change हो जाए premium पाच रुपे से change होगा 10 से change हुआ मतलब सर ये 10 से रुपे से change हो रहा और option premium पाच रुपे से change हो रहा तो डेल्टा कितना दिखाई देरा 0.5 सर अगर ये स्टॉक का प्राइस 400 रुपए होता हमान। अभी तो यार ये आउट आप दमनी हैं अब प्रीमियम कितना है अब बहुत बारीक क्यों से समझना पढ़ाई पहली बात पहला जो मुझे ना सब्द चाहिए डेल्टा सिर्प डेल्टा पर थिओरे लिखने के लिए सकते हैं तो डेल्टा क्या है बाइनोमेल में पढ़ाई सर इस्टॉक के प्राइस चेंज होने से प्रीमियम में जो चेंज होता हुसे कहते हैं और डेल्टा है 0.5 इसका मतलब क्या है सर इसका मतलब यह इस टॉक का प्राइज एक रुपिया से चैंज होगा तो प्रीमियम 50 पैसे चैंज होगा आउट आप दा मनी मतलब ऑपसें एकसेस करने का कोई फायदा नहीं है और बहुत जबर्दस आउट आप दा मनी दिख रहा है तो भी हम प्रीमियम देने को तयार है 12 रुपिय हमको ऐसा लगता कि यह प्राइस आज नी तो कल बढ़ेगा और धीरे से प्राइस अगर अगर बढ़ता है तो भाई तो भी तो कोई फाइदा दिखी दी रहा है तो प्रीमियम में बहुत ज़्यादा चेंज नहीं मतलब डेल्टा लगभग जीरो होता है बहुत बारी क्या यहां समझाना मज़की है हमारे काम की चीज है अगर मुझे लिखना रहा है तो मैं क्या लिखूं फिर समझा भी दूँगा सपोज इस्टॉक का प्राइस 10 रुपए से बढ़ा तो प्रीमियम 5 रुपए से बढ़ा तो आंसर आ गया 0.5 इसका मतलब डेल्टा क्या दिखाई देरा पॉइंट और कॉल का डेल्टा अलग होता है पॉट का डेल्टा अलग होता है कॉल के डेल्टा में स्टॉक का प्राइस बढ़ता है तो आप्सन का वैल्यू बढ़ेगा लेकिन पॉट में स्टॉक का प्राइस बढ़ने से आप्सन का वैल्यू गिरेगा ये भी आप जानते हो टॉक का प्राइस बढ़ेगा तो आप्शन का वैल्यू दे रहेगा ऐसा बहुत कुछ लिखते है बाइनोमियल मॉडल में डेल्टा पॉइंट फाइव है इसका मतलब यह होता है कि हम राइट करेंगे वन कॉल तो बाइ करेंगे पॉइंट फाइव सेर्स बाइस आप पुरा एक्जामपल समझाते हुए लिख दोगे न अगर चार नंबर का शौट एक यह था अब दूसरा समझ रहा सर श्टॉक का प्राइस पहले 10 रुपे से बढ़ा मान लो 500 था 500 था तो 510 रुपे हो गया तो यह 5 रुपे सर श्टॉक का प्राइस फिर 520 रुपे हुआ तो अब की बार यह 5 रुपे से न बढ़के यह 6 रुपे से बढ़ गया मान लो मतलब सर पहली बार जब यह 10 से बढ़ा तो यह 10 से बढ़ा मतलब डेल्टा कितना आ गया 0.5 लेकिन दूसरी बार सर 10 से बढ़ा तो इधर जो प्रीमियम है न वो 5 रुपे से न बढ़के 6 रुपे से बढ़ गया मतलब सर डेल्टा अब कितना दिखा ही दे रहा 0.6 डेल्टा में तो चैंज हो सकता है न इस्टॉक के प्राइज चैंज होने से डेल्टा में जो चैंज हो रहा डेल्टा पहले कितना था 0.5 अब डेल्टा कितना हो गया 0.6 इसको कहते है कितने से चैंज हुआ सर 0.1 से इसको कहते है गामा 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 सर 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 फिर से stock की price change हो Scotch premium में जो change होगा उसको क्या कहता delta stock का price change होने से delta में जिस rate से change होगा उसको कहे कि delta में change निकालना उसको कहा जाता gamma आता है पर अभी तो हमें थियर यि वो की सथ जल्दीच करें दो factor बता दिया अलागि gamma premium पर नहीं है गामा डेल्टा पे है समझ जाओ अच्छा पहला मैंने क्या बोला तर डेल्टा हो गया है दूसरा गामा हो गया है अब सुन और जैसे जैसे टाइम बीठता है तर जैसे जैसे टाइम बीठता है ना option की value जो difference दिख रहा है जैसे जैसे टाइम बीठते जाएगा तो ओप्सन की वेल्यू कम होते जाएगी तो मज़ रहे हो ना धीरे धीरे हाला कि दो रुपए देखो दस और दो रुपए हम किसका दे रहे थे सर हम यह तो टाइम वैल्यू क्योंकि वैसे तो इंदमनी है देखो सुनो ट्राइक सो से उपर जाएगा और पास सो है तो प्रीमियम तो हमसे दस लेना चाहिए पर हमसे कितना लिया गया है वारा वारा रुपए प्रीमियम ले रहा है हमने का दो रुपए कि शीच का तो उन्होंने का भाई यह टाइम बाकी है तो टाइम का और जैसे जैसे टाइम बीठते ज जो चेंज होगा ताइम उसको बुलते थीटा थीटा चार्च डेल्टा गामा थीटा टीफर थीटा टीफर टाइम और ऐसे शियर जिसमें फ्लक्टुएशन बहुत जादा है फ्लक्टुएशन हमारे लिए तो अच्छी बात है अगर हम option खरीद रहा है call option fluctuation बहुत जादा होना चाहिए पढ़ेगा तो खुब बढ़े खुब कमाएंगे गिरेगा तो जाएगा तो क्या जाएगा it means volatility के change होने से volatility के change होने से premium में जो change होता है उसे कहा जाता है वेगा, वेगा, वी फर वालिटिलिटी, वी फर वेगा, deviation ज़ादा से ज़ादा कितने factor बता दिया मैंने डेल्टा पे short note आ सकता है, डेल्टा अकेले पे stock के price change होने से, premium में जो change होगा उसको कहेंगे stock price के change होने से delta में जिस rate से change होगा उसको कहेंगे gamma, time के बीतने से, time के बीतने से, time के change होने से premium में जो change होगा उसको कहेंगे theta volatility के change होने से, volatility के ज़ादा होने से, premium भी तो ज़ादा लगेगा volatility के change होने से, premium में जो change होगा उसको कहेंगे vega और rate rate of interest हम इसका option का value निकालते थे चाहिए आप जो भी जिस भी model से निकाल रहा हो चाहिए आप binomial से चाहिए BSM से तो आप discounting करते थे या risk free rate से तो इसमें भी तो change होना हो सकता और इसके change होने से option की value में जो change होगा उसको कहेंगे row row का मतलब rate of interest जयात करना पड़ेगा भूल पहला क्या बोला मैंने delta delta किस से related है stock के price change हो option premium में जो change होगा delta दूसरा आपने बोला gamma stock के price change होने से delta में जो change होगा उसको कहेंगे gamma ठीक है अगे चले theta time के बीतने से premium में जो change होगा theta तर vega volatility के change होने से premium में जो change होगा vega और rate of interest के change होने से premium में जो change होगा उसको कहेंगे gamma इसको प्लीज पढ़ ले न change in value of option due to change in price of stock and option is deeply otm ये तो साइदी समझ में आएगा time लगेगा ठीक है सरीए आप समझा इसके लाबा ये लिग देन example suppose delta 0.4 है इसका मतलब क्या होता है और binomial में इसका मतलब क्या होता था बद gamma gamma के विशे होने क्या बोल रहा हूँ कि सर delta में जिस rate से change होगा उसको कहेंगे gamma theta का मतलब मैंने क्या बताया theta का आपने बताया time इसके बाद vega का मतलब kis से related है volatility और rho का मतलब किस से related row का मतलब rate of ठीक है जी हो जायागी ओके सर अब इसके बाद एक्जॉक्टिक ओप्सन देख लीजी आजे गुड़ियो नहीं derivative में amendment है यस सर और जो derivatives में amendments है अगर मैं कहूं numerical questions तीन है वह है real options में जो मैं discuss कर चुका हूँ real options से बहुत अच्छे से इसके अलावा dairy videos में सर real option के अलावा भी तो बहुत कुछ है हाँ जी बहुत कुछ है और सर आने की possibility बहुत जादा है पर वो numerical नहीं है इसलिए उसको में theory में cover कर रहा हूँ वो यहां cover हो रहा है it means यहां जो theory cover कर रहा हूँ वो new theory रहेगी सर इसके अलावा derivative की बाकी theory वो already मैं chapter के साथ discussion कर चुका हूँ कि क्या होता है short selling क्या होता है arbitraiser क्या होता है future forward commodity market option gricks क्या होता है delta delta याद है delta gamma theta vega यह सब discussion हो चुका है इसका मतलब सर यहां यहां सिर्फ new theory और theory derivatives में कम नहीं है भाई बहुत जादा है सवाल है सर कितना टाइम लगेगा पहली बात त्यार देखो समझना है तो फिर टाइम ज़्यादा चाहिए अगर मैं इसी topic को आपको दो घंटे तक पढ़ाऊं तो efficiency नहीं है कोशिश करूँगा कि कम सब्दों में समझाने की और हमारा target भी खतम हो जाए तो कौन-कौन सी ऐसी theory है जो हमको मतलब credit derivative के दो पार्ट दिया रखा CDO और CDS सर यह समझाओगे कि हाँ पर one by one ना यार पहले फिर यह simple है वेदर derivatives कुछ नहीं है electricity's derivatives यह भी कुछ नहीं है और derivative miss apps and lessons तो यह theory आई हुए है derivatives में नहीं हो इसके लाब रियल option है रियल option में already और रियल option में numerical question से तो वो discussion हो चुका है तो आज क्या पढ़ेगी सर आज सभी चीज़े एक साथ पढ़ लेते खतम करते हैं अच्छा पर मैं जो बात करूँगा जिसमें time ज्यादा लगेगा वो इन दो topic में time ज्यादा लगेगा तो सबसे पहले discussion हो रहा है exotic option सर exotic option क्या है आखिर कुछ नहीं है अजीब अजीब सी बाते हैं अब समझ रहा हूं समझोगे बिटे कुछ नहीं है बिलकुल simple है exotic option अब से पहले यह discussion सारी theory ऐसी है कि बिना मेरे भी काम हो सकता था अगर खुद से पढ़ते तो लेकिन एक बात है यार खुद से पढ़ोगे तो time लगेगा और क्योंकि मैंने पढ़ा है तो थोड़ा सा और मैंने जो पढ़ा है उसमें से जो keywords लेके मैं आपको समझा दूँ तो time कम लगेगा इसलिए लेक्चर आपके लिए important है ठीक है तो पहला discussion हो रहा है exotic options का समझने की कोशिश करना आप बेज बनाने की कोशिश कर रहा हूँ कम से कम सब्दों में खतम करूँगा सर एक होता है call option एक होता है put option call option call option कब खरीदते है सर option थोड़ा बहुत याद करना पड़ेगा कि हाँ उसके बिना होगा नहीं तो सर देखो ना एक होता है call option बिल्कुल call और सर एक होता है put call option कब exercise होता है सर जब price बढ़ता है तो हम call option खरीदने का सोचते है और जब price हमको ऐसा लग रहा है कि कम होने वाला है तो हम put option खरीदने का simple है सर simple है और suppose call option का exercise price है 500 या 510 ले लेते है 510 और हमने call option खरीदा है और ठीक तीन महने बाद share का price हो गया पास सो पेचास तो सर option exercise कर लेते तो थोड़े speed से समझाओंगा पूट का option क्या होता था सर put option में भी हम देखते थे price गिरेगा तो और सर exercise price इसका भी पास सो दस ले लेते थे price गिरेगा तो option exercise कर लेंगे और सर अगर मान लो price हो गया 400 रुपए हो गया तो option exercise होगा और हमको pay off मिल जाएगा बदले में हमें सुरू में क्या देना होता प्रीमिया सर अगर हमने derivative में नहीं पढ़ा है तो मत देखो भी इस lecture को देखो यह मत आपने derivative पढ़ा होना चाहिए और आपको call option put option पता होना चाहिए कि call option कब exercise होता है जब price बढ़ता है और put option जब price गिरता है option खरीदते तो हमको premium देना होता है यहां तक कोई दिक्कत है कि नए इसके अलावा भी option होते थे yes sir कौन कौन सी option एक होता था American option एक होता था European option याद है हाँ sir European option क्या होता था यह सब पढ़ाया हूँ भाईयो please यह मद बोलना कि यह भी नहीं मालूम यह कुछ नहीं कर सकता sir European option कभी भी last में exercise होता था yes on maturity only on maturity और American option sir बीच में कभी भी जब हमारा दिल करेगा तब हम exercise कर सकते थे वो होता था American option तो देखा जाए sir चार चीज़े हमको समझ में आई call option, put option, American option, European option इसमें मैं कोई भी चर्चा नहीं करूँगा अब यार सुनो अब ध्यां से समस्टा है sir तो यह ठीक है यह जितने भी option आपने पड़े ना इसको बलते थे plain vanilla option मतलब simple इसमें कोई complexity नहीं है बिल्कुल simple है sir option तो मुस्किल है बिटे नहीं अब यार लोगों के दिमाग में अलग-अलग बाते आ सकती है ऐसी अलग-अलग बाते ऐसी बाते आ सकती है कि सुनो stock exchange अब ध्यां से समयना सुनो ना stock exchange अब देखो बैठे यह कौन है sir यह है राम अब समझाने की कोशिश कर रहो समझाने की कोशिश कर रहो ठीक से समय राम कहता है कि सुनो ना बोले हाँ दिक्कत क्या है बोले दिक्कत है कि मैं option खरीदना चाहता हूँ exercise price क्या है exercise price ले लो चलो exercise price पास सोदा सरो बोले खरीद लो बोले period कितना है बोले period है 3 months period है 3 months और मैं गाए stock exchange बास मैंने कहाँ मुझे stock exchange option खरीदना है 3 months वाला तो stock exchange कहता है ठीक है कोई दिक्कत नहीं अब 3 months वाला खरीद सकते हूँ यह 3 months 3 months वाला option ठीक है ओ किसा अब 3 months वाला है exercise price कितना है बोले पास सोदस बोले ठीक है call खरीदना है कि put खरीदना है यह तो बताओ ना यार तो stock exchange पूछ रहा है राम से कि सुनो ना भाई राम call option खरीदना है कि put option खरीदना है अब राम यह कह रहा कि सुनो यह मैं दो मेहने बाद decide करूँगा कि call खरीदना है कि put जो share का price अगर बढ़ने वाला रहेगा ना तो मैं call option खरीदना है अगर share का price कम होने वाला रहेगा तो मैं put खरीदना है दिमाग खराब है राम का बतलब यह कुछ भी अभी decide करो अभी option खरीदना है बोले हाँ option तो अभी ही खरीदना है लेकिन call है कि put है और exercise price भी अभी बता देते है लेकिन call है कि put है हम थोड़ा सा समय वैतित हो जाने के बाद कुछ समय बाद बताएंगे कि call है कि put है यार ये तो अली अजीब सा दरीका है बोले बाद में बताएंगे बाद में कैसे बताओगे यार अभी बताओ बोले अभी नहीं ऐसा कुछ है कि आपके पास आपके पास है कि कुछ ऐसा जिसमें हम call या put अभी decide नहीं करेंगे एक समय बाद जब हमें एहसास हो जाएगा कि हाँ यार बढ़ रहा है price तो हम call खरीद लेंगे जब ऐसा लगेगा कि price कम होने वाला तो put खरीद लेंगे ऐसा कोई option है कि आपके पास stock exchange बोलता भाग जाओ यांसे भाग जाओ दिखना मत कुछ भी अपने मन से कुछ भी कर रहा हो ऐसा को यह तो customized हो गया मतलब आपका दिल किया तो यह आपका दिल किया तो वो ऐसे नहीं चलेगा तो फिर stock exchange के थूँ तो यह काम हो नहीं सकता हाँ किसी दूसरी party से आप यह बात बोलो और दूसरी party तो यह हलक इसके लिए premium ज़्यादा लगेगा अगर आप call खरीदते तो अलग अगर individual put खरीदते तो अलग है लेकिन यहाँ decide करने वाले हो मतलब इसके पास तो और भी choice हो गया तो फिर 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 premium ज़्यादा लगेगा हला कि ऐसा हो सकता है this is customized over the counter हो सकता है यह कभी भी stock exchange के थूँ नहीं हो सकता exchange traded नहीं हो सकता हला कि normal जो option जो पढ़ रखे थे इससे पहले वो actions traded भी हो सकते थे over the counter भी हो सकते थे लेकिन यह वाला option जिसमें अजीब अजीब सी चीजे वो बोल रहा है राम वो कभी भी over the counter ही होगा वो actions traded हो ही नहीं सकता यहाँ तक बास समझ में आती है तो sir exotic option का यह नहीं है और जिसमें कुछ unique feature होते है यस यह थोड़े से complex होते है मुश्किल होते है समझना मुश्किल है sir क्या समझना मुश्किल है अभी धीरे धीरे समझ में आए और भी बहुत सारे sir और भी कुछ हो सकता हाँ और भी कुछ हो सकता बहुत सारे types के होते क्योंकि मैं अभी यहां discuss करूँगा तो और दिक्कत हो जाएगी तो धीरे धीरे बात करें क्या तो exotic options क्या है different है plain vanilla options सर यह plain vanilla options है क्या plain vanilla options सर plain vanilla options का मतलब जो options हमने पढ़े है बिलकु सिंपर अच्छा generic और यह यह अलग है भाई अच्छा और यह American और European option का hybrid form मतलब सर देखो ना यार European तो last में एक्सेसेज होगा American बीच में कभी भी एक्सेसेज हो सकता तो यह hybrid कैसे भोट रोट हो समझाऊँगा अभी types आएगा तो समझेगा है और सर जो pay off है वो अलग हो सकता है pay off कैसे अलग हो सकता है price बढ़ेगा तो call option को pay off मिलेगा price कम होगा तो lapse हो जाएगा उसमें भी अलग हो सकता है complex है और तो अगर अभी यहाँ आपको क्या समझे में आया सर कुछ नहीं यह simple जो options है उससे अलग होते है ठीक है सर और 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 complex होते है ठीक है और सर यह over the counter trade होते है बिल्कुल यह दो तीन चीज तो हमको समझ में आखे ठीक है अब पढ़ने जा रहे है types वो बहुत ज़्यादा important प्लीज इसको याद करना पड़ेगा मतलब समझा मैं पूरी कोशिश करूँगा समझाने की ठीक है तो हम स्टार्ट कर रहा है types तो चलो पहला type देखे तो दिख रहा है barrier option juicer option, compound option सरस यह क्या चीज है समझा रहा हूँ समझा रहा हूँ तर यह chart अजीब सा दिख रहा है बिना समझाए समझ में आएगा ने ठीक से सुना मैं बात कर रहा हूँ barrier options की तर barrier options में होता क्या है समझा रहा हूँ माल लो exercise price है 510 और option है call इसका मतलब क्या होता है तर इसका मतलब generally होता है call option exercise होगा अगर share का price और period है 3 month अगर share का price तीन महने में 510 से उपर जाएगा तो call option exercise हो जाएगा that's it लेकिन इस option के साथ और एक condition जोड दिया गया पैटे सुनना condition क्या है एक price दे दिया गया एक fixed price पास सो पचास और मैं हूँ सामने वाला party मैं अपने आपको stock exchange बोल देता हूँ मैं stock exchange हूँ और मैं आपसे बोल रहा हूँ कि देखो ऐसा है जी कि ये call option तभी activate होगा जब share का price इन तीन महने से पहले कभी भी अगर 550 से उपर जाएगा तो activate होगा और तभी आपको pay off मिलेगा और अगर किसी पिछले तीन महने में किसी भी कानन से अगर 550 से उपर नहीं गया तो आपको कुछ नहीं मिलेगा मतलब मतलब सर समझाओ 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 share का price कितना होना चाहिए exercise price है 510 5100 से उपर जाएगा तभी exercise होगा यहां तक तो बास समझ में आती है और एक price मैंने बोला पास सो पचास इस से उपर जाएगा तो एक्टिविट होगा suppose आज share का price है 500 इसको मैं S0 बोल सकता हूँ तीन मैंने और मैंने इस टैप का option खरीदा जिसका नाम क्या है? barrier option कौन सा option खरीदा? call option exercise price कितना? 510 ठीक है sir अगर share का price पास सो से उपर गया ही नहीं 450 हुआ तो option lapse हो जाए ठीक है यह तो normal हो गया है यह तो हमको पता है अगर share का price यह black वाला देखना black वाला अगर share का price सर्फ पास सो तीस होता है यहाँ से देखना black वाला यह black वाला जो diagram दिख रहा है यह कभी भी पास सो पचास से उपर नहीं गया 550 से उपर नहीं गया तो option lapse हो जाएगा हालकि normal plane वडिला option या जो simple option था उसमें तो 510 से उपर जाता तो option exercise हो जाता हमको 20 रुपए pay off मिल जाता लेकिन नहीं क्योंकि यह किसी भी तीन महने से पहले कभी भी पास सो 550 से उपर नहीं गया इसलिए option lapse हो जाए अच्छा सर ये बात है हाँ इट मींस activate कब होगा जब पास सो पचास से उपर जाएगा तर ग्रीन वाला दिखते है ग्रीन वाला बीच में यार ये हो गया पास सो पचास से उपर गया तो option activate हो गया अब भई हमको pay off मिलेगा पर pay off भी तभी मिलेगा पर जब लास्ट में पास सो दस से उपर जाएगा ये भगवान ओके ओके सर ये ग्रीन वाला अक्टिवेट हो गया और share का price पास सो बीस हो गया थ्री महने बाद क्या इस पे मुझे pay off मिलेगा यास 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 क्यों क्योंकि बीच में क्रॉस कर गया था पास सो पचास को इसलिए क्योंकि ये पास सो बीस है तो मुझे पास सो दस से उपर है तो दस रुपर pay off मिल जाएगा अच्छा मतलब सर एक्टिवेट होना जरूरी है अब ये रेड वाला देखना रेड वाला जो है यहां एक्टिवेट हो गया मतलब अब मुझे मालूम है pay off मिलेगा और पास सो सत्तर हो गया तो मुझे difference मिल जाएगा पास सो दस माइनस पास सो सत्तर साथ रुपे pay off मिल जाएगा मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई है ये call option कब activate होगा सब साड़े पास सो से उपर जाएगा सर भगवान ना करे एक और हम diagram आपके मन में तो आता होगा कि मैं क्या ये कह रहा हूँ कि पास सो पचास से उपर जाएगा तो pay off मिलेगा नहीं में नहीं ये नहीं कहा पास सो पचास से उपर जाएगा तो activate हो जाएगा अच्छा सर मान लो मान लो और एक ले लेते हैं ये लिखो सर ये activate हुआ हाँ यह activate हो गया और फिर last में यहाँ तो क्या pay off मिलेगा 0 तो तभी मिलेगा जब 510 से उपर जाएगा लेकिन activate कब होगा जब साड़े पास से उपर जाएगा इस बैरियर उपसंस एक बैरियर लगा दियागा इससे उपर जाएगा तभी आपको pay off मिलेगा और मिलेगा कितना पास सो दस और उपर जो भी इसको लिखेंगे कैसे लेंग्वेज में जो ICAI है उसका भी लेंग्वेज दिया हुआ हूँ पर उसका मैंने कीवर्ट से निकाला हूँ तो देखो बैरियर उपसंस में लिखा है बिकम्स एक्टिवेटेड ओनली प्राइज रीचेस अगर एक शर्टन प्राइस से उपर जाएगा तो ये ओपसं एक्टिवेट हो जाएगा ठीक है और उसके बाद जैसा हमारा हो रहा था यूरोपियन ओपसंवा वैसे ओके सर ICAI का लेंग्वेज वो मैं आपको दे देता हूँ इसी जो मैं आपको PDF प्रोवाइट कर रहा हूँ इसी के लाश्ट में सायद में ICAI का राइट अप दे रखा हूँ वो अप पढ़ लोगे मुझे नहीं लगता तर दिया हुआ है ने आपने हाँ दिया हुआ है पता नहीं आपको दिख रहा होगा कि नहीं अगर देखोगे तो मैं किसकी बात कर रहा हूँ मैं कर रहा हूँ बैरियर ओप्शन की दिख रहा हूँ इस सीमिलर तो प्लेइन वनिला कॉल अन्पुट ओप्शन यूनिक फीचर अप दिस ओप्शन इस देट कॉंट फ्रेक्ट मैं पुरा आपको ऐसे ही रटवा नहीं सकता मैं ऐसे ही समझा सकता हूँ फिक है जी अब मैं यह नहीं पढ़ूँगा इसी का कीवर्ट मैंने उधर लिखा है हलाकि यह पीडियाप मैं आपको दे दे रहा हूँ तो भाई वैरियर ओप्शन क्या है कुछ नहीं है सर एक शर्टन लेवल से उपर जाएगा तो अक्टिविट हो जाएगा तो बैरियर ओप्शन मेरे ख्याल से कुछ है नहीं है सर ऐसी एक कौन सा ओप्शन है चूसर ओप्शन सर इसका मतलब में जो आपको स्टार्ट कर रहा था एक्जोटिक ओप्शन तभी समझा दिया था कि सर ओप्शन कौन सा है और एक कंडिशन दे रखी है कि सर ओवल जो बैरियर ओप्शन है वो खरीदेगा कोई क्यों प्रीमियम कम लगेगा ठीक है यह सब लेखा नहीं है पर सोचो ना है अख़्ों से सोचो गए बात समझ में चाहिए अब बात कर रहा है चूसर ओप्शन की सर इसमें होता क्या इसमें होता है कि मैं स्टॉक एक्षन से बोलूँगा कि देखो जी कॉल या पुट अभी डिसाइड नहीं करूँगा कॉल और पुट एक शर्टन पिरिट के बाद डिसाइड करूँगा वैसे तो टोटल पिरिट कितना है थ्री मंत पर डिसाइड करूँगा मैं दो मैने बाद मन से लिखा दो मैने बाद exercise price pass to 10 से ठीक है अब देखूँगा कि क्या यहाँ price क्या हो जाता अगर price वाकई बढ़ गया तो मैं गाओंगा हाँ जी अब ये मेरा call option है अब मेरा ये call option है price बढ़ना चाहिए और बढ़ गया तो अब ये मेरा call option, अब मैं choose कर रहा हूँ call option, अगर price कम हो गया तो अब मैं choose कर रहा हूँ put option, वाउ, तो recite कप करना है, बाद में करना, सब premium, premium ज़्यादा लगेगा, simple sign बाते हैं, ओके, इसको क्या बोला जाता है, यहाँ choice है आपकी, चाहो तो आप call select कर लो, यह तो put select कर, आ यही बात लिखी हुई है, एक बार पढ़ा दू, right है, किस के पास, option buyer के पास, after specified period, मैंने दो महाँ बोला, ठीक है, whether option is call or put, अच्छा, तो option buyer के पास, मैं language आप लिख लोगे, मुझे ने, तो दो बताया, मैंने एक barrier option, और दूसरा कौन सा, chooser option, ठीक है सब, और एक कौन सा option, तर यह diagram बनाएं क्या, वो मैं आपको दे दूँगा, अब सुनना दियांस, सर compound option, यह क्या है सर compound option, सुनना दियां, अगर हमें ऐसा लग रहा है कि share का price बढ़ने वाला है, तो हम कौन सा option खरीदें, सर call, और ऐसा लग रहा है कि price कम होने वाला है, तो put option, ठीक है, और हम share ना खरीद के call option खरीद लेते, क्योंकि हमको लग रहा price बढ़ने वाला exercise price है, पास सो दस, तो बदले में premium तो देना पढ़ेगा, और price बढ़ेगा, इसलिए कौन सा option खरीद रहा है, राम, call option, premium कितना देना पढ़ेगा, 40 रुपे, period कितना है, तीन मेने, अब सुनना अगले ही दिन share का price बढ़ेगा, इसलिए हमने call option खरीदा, जी, total period कितना है, total period है, तीन मेने, अगले ही दिन share का price बढ़ गया, यह भगवाँ, share का price पास से ज़्यादा हो गया, वाव, मज़ा आ गया, share का price जैसे ही पास से ज़्यादा होता है, अगर कोई मुझसे वो receipt मांग ने आया, कौनसा वो 40 रुपए वाला, याद है ना, मैंने आप समझाया था, पता नहीं आपको याद है कि नी, यह मैने receipt खरीदा है, कितने का खरीदा है, 40 रुपए का खरीदा है, और मेरे पास इस receipt है, lottery की ticket है, और जैसे maturity होगी, अब price बढ़ेगा, तो मेरा lottery मुझे ज़ खरीदना चाहते है, खरीद दो भाई, लेकिन अम मैं 40 का नहीं दूंगा, अम मैं ज़्यादा का दूंगा, मेरी बास समझने, यह जो option का value है, यह जो premium है, वो किस पर depend करता है, शेयर के price पर, शेयर का price बढ़ेगा, तो यह premium भी तो बढ़ेगा, यहां तक तो ठीक है, और य जार मेरी मन में यह आया, मैं actual में इस पे सर्थ लगा रहा था, हाँ सर, क्यो ना इसी पे सर्थ लगा लिया जाए, अच्छा यह receipt पे, यह lotty की ticket पे शर्थ लगा रहा है, हाँ, यह मैं इस पे option खरीद सकता हूं, call option, और इस पे मैं call option खरीदना चाहता हूं, कि यार यह 40 से बढ़ेगा, तो चलो मुझे difference मिल जाएगा, और अगर यह 40 से गिदेगा, और मैं put खरीदता हूं, तो मुझे difference मिलेगा, इस बार मैं options share पे नहीं खरीद रहा हूं, इस बार मैं option option खरीद रहा हूं, this is compounding, compound option, तो श्याम को लग रहा है, कि यह 40 रुपे जो है ना premium future में, हलाकि यह बढ़ेगा, क्योंकि share का price पर मैंने का यार इस पे सर्थ लगाता हूं, और मैं call option खरीदना चाहता हूं, इस पे option पे, मतलब सर्क, compound option मतलब option on option, yes, और सर्थ बदले में क्या देना पड़ेगा, premium, अब इस पे भी तो सर्थ लगा सकते है, वो बात की बात है, अब भी हमको थोड़ी बहुत बात समझे में आगे, compound option क्या होता है, सर, option on option, अच्छा सर, अगर पढ़ोगे, तो मेरे ख्याल से बात समझे में आ जाएगे, किधर गया, कहां लिखा है, यहां लिखा, compound option, इसको split fee option या इसको option on option बोलते है, और underlying asset क्या हो जाएगा, सर, option ही ह जब आप, normally जब आप option खरीदते हैं, तो underlying asset होता है, share का price या कुछ भी, इस बार underlying asset हो जाएगा, option, अच्छा, टोटल कितना समझा है, मैंने, तीन, barrier, activated, जैसी barrier बोलूँगा, तो activate, सर, दूसरा कौन सा बोला, आपने, chooser, तो decide करना है, कुछ समय बाद की call की put, सुरू से decide न ने क्या नाम दिया, compound, compound option, मतलब option on option, अच्छा सर, ये तीन, total मिला अगर कितना दिया है, ICAE ने, 9, पता नहीं, मुझे ऐसा लग रहा कि इस पे theory आ सकता, ये तो multiple choice question तो आएगा ही आएगा, अब MCQs कैसे आएगे, वो तो मैं नहीं जानता, मेरा गाम है आपको, जो ICAE, ब के अलावा सर, और क्या है, सर, इसके अलावा है, तीन और, look back option, Asian option, और सर, बर्मुडा option, सर, look back option क्या है, देखते हैं, ऐसा है, final हो गया है कि हम कौन सा option खरीद रहा है, call option, मतलब सर, price बढ़ेगा, हाँ, price बढ़ेगा, ताइम कितना है, ठी मन्त, और सर, exercise price, बोले, वो हम अभी decide करें, ए भगवान, ये कौन सा option है, look back option, exercise price अभी decide नहीं करें, exercise price तो हम यहाँ decide करेंगे, वाउ, हमारे पास, सर, वाउ, तो हम तो यहाँ exercise price सोच समझ के decide करेंगे, हाँ जी, सोच समझ के, पर ऐसा नहीं है कि मन से कुछ भी आप decide कर होगे, बोले, सुन लो, सुन लो, सुन लो, बोले, total period है, तीन मेने, आज, share का price कितना है, 500, ऐसा हो सकता है कि कभी share का price उपर जाएगा, कभी share का price नीचे जाएगा, हो सकता है, हो सकता है, और last में आके, 530 रुपए हो गया, तीन मेने, अभी exercise price decide हुआ है, कि अभी decide नहीं तो हम अब पिछला देखेंगे, और पिछला, हाला कि ये 30 दिन का price, बहुत कुछ, तीन मेने का price, 90 price, और कितना बहुत सारा price हो सकता, 90 से कम कर देना holiday, और बोले, इन सब का हम क्या निकालेंगे, average, अच्छा सर, इन सब का निकलेगा, average, इसमें maximum और minimum है, इसलिए में भी यह अब यह डिसाइट करो, कि आप इन में से कोई भी एक options, एक price, डिसाइट कर सकते हो, स्टार्ट करते हो, सुनो, सुनो, मैं average नहीं करो, average किसी और में, यह तो look back option है, सुनना देहां से, मैं यहां पहुँच चुका हूँ, तीन महने बाद, ठीक है, मुझे मालूम है कौन सा option ह अब बोले exercise price आप डिसाइट कर लो, हमने कहा कौन सा वाला price, बोले इसी में से past में जो price गया है, किसी भी एक price को आप exercise price डिसाइट कर सकते हो, आप पर छोड़ा हमने, अब यार call option है, price कितना हो गया, पास 130, अब बताओ मुझे सबसे ज़्यादा फायदा कब होगा, और यह आपके पास exercise price है, इसी में से कोई एक exercise price मुझे यहाँ लिखना है, अराम से बताना मुझे, कि कौन से call option है, याद रखना, price यह है, exercise price क्या रखूं कि सबसे ज़्यादा फायदा हो, पास 180 हो जाएगा, call option exercise price, यह जो यह, इससे जितना ज़्यादा होगा, उतना मेरा फायदा होगा, exercise price हम अगर 510 रख ले, रख सकते 20 का फायदा होगा, exercise price 470 रख ले, तो ज़्यादा फायदा होगा, वाउ, तो exercise price हम 410 रख ले, तेना यार, 410 रखते सबसे ज़्यादा फायदा होगा, minimum, yes, minimum price रखे, look back option क्या होता है, सर, look back option में ये decide नहीं होता कि exercise price क्या रखना है, जब हम last में पहुचेंगे, तीन मेहने बाद, sorry, जब हम तीन मेहने बाद पहुचेंगे और वहाँ देखेंगे share, हमारा call option तो है, share का price, और फिर देखेंगे कि इन तीन मेहने में सबसे कम price कौन सा, क्योंकि call option है, और उस price को ह हम exercise price मान लेंगे, this is look back option, पाश्ट भी, normally option में क्या होता, exercise price आज ही decide करना होता था, इसमें आज decide नहीं करना, last में decide करना, depend करता है कि आपको इस किस में सबसे ज़्यदा फायदा हो, अगर call option है, तो minimum जो भी price होगा, उसको मैं exercise price मान लूँगा, अगर put option है, तो जो maximum price होगा, उसको मैं exercise price मान लूँगा, मेरे खेल से इतना आप समझदार हो, तो choose a most favorable strike price, depending on the minimum and maximum price, वो तो आप समझ गया हो, कि minimum कम, maximum, minimum price को exercise price कम मानेंगे, जब call option, maximum price को exercise price कम मानेंगे, जब put option, ठीक है, यह सब थोड़ा सा मुस्किल था, हाँ, थोड़ा सा मुस्किल तो होना है, इसको कौन सा option, look back option, मैं confuse क्यों हुआ था, क्योंकि इसी type का एक है Asian option, यह क्या Asian option, यह है Asian option, त्यार हो, हाँ सर, इसमें clarity के साथ लिखा नहीं है, इंस्ट्रियूट ने, ठीक है सर, हम त्यार है, exercise price है 510, 510 से उपर जा राएगा तो exercise, option कौन सा है, call, period कितना है, 3, सर, stock price हो गया 510, तो हमको pay off मिलेगा, बुले, नहीं, अब stock का price आप 530 नहीं मानोंगे, उनने का यार, आप क्या चक, बुले, अब इन सबका कर लीजे, average, जितना भी है, सर, तीन मैंने में इतनी price थोड़ी थोड़ी ने, बहुत से लिख रहा हूँ, 517 रुपए, तो अब जो difference मिलेगा ना, वो मुझे 7 रुपए में, pay off, मतलब सर, pay off difference हो सकता, normal option में क्या होता, सर, difference 520 रुपए मिल जाता, अगर European है, तो, बहुत इसमें असा नहीं, इसमें, इन सबका क्या किया जाएगा, average, और हुआ गया 517, सर, ये condition लिखी रहेगी कि हाँ, जी, options में लिखी रहेगी, और difference हमको मिल जाएगा, ओके, तो सर, यहाँ चिंता नहीं, अगर यहाँ price कम भी हो गया, last में, 400 भी हो गया, तो भी दिक्कत नहीं, हमें तो average ही देखना पड़ेगा, option lapse होगा, ये जरूरी नहीं, तो look back option, और Asian options में दिक हो सकती है, याद करें, कौन-कौन से option पढ़ेते हैं, सर, एक barrier option पढ़ा था, जिसमें keywords रहेगा, activate, ठीक है सर, उसके बाद chooser option पढ़ा था, जिसमें हमको decide करना था, कि call या put, आज नहीं, कुछ समय बाद, एक होता था सर, compound option, जिसमें option on option होता था, ये keywords है, ओके, इसके हमने क्या पढ़ा, सर, इसके बाद look back option पढ़ा, जिसमें exercise price पहले से decide नहीं होता, last में decide होता है, वो depend करता है, कि call है, या put, अगर call है, तो minimum price को हम exercise price मान लेंगे, अगर put है, तो maximum price है, उसको exercise price मान लेंगे, Asian option में क्या होता है, Asian option में जब option exercise करते हैं, तो stock का price ये नहीं देखना होता, इन सबका average देखकर, this is Asian option, ओके सर, इसके अलावा है, बर्मूडा option, ये क्या है, बर्मूडा option, कोशिश करो हूँ, जल्दी से जल्दी खतम करो, सर, बर्मूडा option, क्या छीज है सर, निये समझा, दो टाइप के option होता, एक American, और इक होता है, European, European option का क्या होता है, अज़र, लाश्ट में ही exercise होता है, ठीक, American option का क्या होता है, सर बीच में कभी भी exercise कर से थे कभी भी किसी भी दिन पर्मुडा option भी American option की ही तरह है लगभग लेकिन आप कभी भी नहीं कर सकते option contract में लिख जिद दिया जाएगा कि हर मैने की 15 तारिक को एक आपके पास option रहेगा कि आप exercise कर सकते हो से लिखा हम 15 तारिक बोले जैसे इस मेने तीन मेने का option बोले यहां 15 एक बार चेक कर लो चाहो तो option option क्या है कुछ नहीं है भाई अमेरिकन option की ही तरह है लेकिन अमेरिकन option कभी भी कर सकते है ये एक certain date को कर सकते देखे बर्मुड option में क्या लिख एक्सराइज इस रिस्ट्रिक्टिट तो अ शर्टन डीट और अन maturity ठीक है पड़ लोगे मुझे ऐसा लागए तो यहां तीन option कॉन कॉन सर लुक बैक मिनिमम मैक्सिमम प्राइस को exercise प्राइस मालने में ठीक है एसीन एसीन option में सर लास्ट में जो हमारा श्टॉक का प्राइस इन उस पर डिपेंड नहीं करता प्राइस पर डिपेंड करता ठीक है बर्मुडा अमेरिकन option की ही तरह है लेकिन वो बीच में exercise कर सकते एक शर्टन डीट को या तो करूगे उसके आगे पीछे नहीं कर सकते और तीन है कि सर यस और तीन binary options, basket option and spread option कित कैसे याद रहेगा options ही तो बड़ी मुस्कल सी याद रहते है तो इम आपने याद आ जाएगा तर binary option क्या होता है binary option एक certain event अगर happen हो जाता certain event अगर कोई घटना घटित हो गई जो आब बोल रहा है तो option exercise होगा suppose example बारिश और एक fix amount होता है अगर मैं सामने वाले से कहते है चलो जो प्रीमियम ले लो मुझसे कल बारिश होगी अगर बारिश हो गई तो fix मिलेगा मुझे fix पहले सी पास्सो रुपय दे देना अगर बारिश नहीं ही तो प्रीमियम गया एक weather derivative की बात कर है हाँ पाइसा समाज़ दे जी इसी को binary option बोलते है मैं stock price से समझाने की कोशिश कर आज का price कितना सर पास्सो पचास अब option contract में लिग दे गया अगर price पास्सो साठ से उपर जाएगा एक event है तो हमको 80 रुपय मिल जाएगी नहीं तो कुछ नहीं मिले पास्सो साठ से उपर जाएगा तो हमें ये fix amount है सर हाँ ये fix है तो 80 रुपय मिल जाएगी ठीक सोचे इसा आपके institute में लेखा है मैं वही language यूज कर रहा हूं जो ICEI नहीं लिखा हुआ है तो binary option कहां गया भई लुक बेक से पहले हो बर्मूडा हो गया तो binary प्रियोप शेल भी pre-decided amount जो कि मैंने कितना रुपय बोला है यह 500 यह जूबी हो सकता और कब होगा यह exercise जब एक specific event happen हो जाता है कोई घटना घटित हो जाती है तब option exercise होगा example के तौर पर मैंने बारिष बताया है ठीक है okay से फूसरा उसके बाद कौन सा है basket option कौन सा अब सुना देहां से हालाग यह stock actions के थू होता नहीं पर मन से लिख रहा हूं stock actions से मैं यह कह रहा हूं कि सुनो नहीं reliance के share का price बढ़ने वाला तो call खरीद लो बुले नहीं reliance भी है मेरे पास PCS भी है और विप्रो भी है और उसका stock से और weighted average किया तो टोटल छे लाग रुपए है एक basket एक portfolio है option खरी सकते हो मैं nifty तो निफ्टी तो पूरे market पे हो था मैं किया तो मेरे पास portfolio में किया है मेरे पास portfolio में 6 लाग रुपए जिसमें reliance है TCS विप्रो है और मैं call option खरीदना चाहता हूं कि मेरा portfolio बढ़ेगा इस बार एक stock पे नहीं पूरे portfolio पे शर्त लगा रहा हूं पूरे portfolio पे lottery की टिकेट खरीद रहा हूं exercise price 6 लाग नहीं कुछ और हो सकता मालो 6 लाग 10 जार that's it basket option कुछ नहीं है भाई जहां आप normal option में आप एक share पे बैटिंग करते थे यहां पूरे एक portfolio पे गर premium जाएगा उसके सबसे अगला वाला भी पढ़ लेते हैं और खतम करते हैं spread option यह क्या है सुनना ध्यान से राम ठीक है उसने देखा आज HDFC के share का price क्या चल रहा है बले 1440 रुप है और ICICI का क्या हाल है बले 1010 इन दोनों की बीच का difference कितना है बले 430 रुप है कौन सी bank ज्यादा strong दिख रहे है सर HDFC आपको क्या लगता है कि यह जो difference है यह जो difference है आगे बढ़ेगा कि कम होगा हमको ऐसा लग रहा HDFC तो और बढ़ेगा LIC, LAC, P invest कर रहा HDFC और बढ़ेगा हमको ऐसा लग रहा मैं market की बात नहीं कर और ICICI और गिरेगा देख लेना तो मतलब क्या यह difference बढ़ेगा यस तो चलो ने यार इस difference पे हम option खरीदते हैं कि यह difference बढ़ेगा तो कौन सा option खरीद ल गया है अब यह गिरेगा और ICICI मतलब सरी difference कम हो जाएगा तो put option मतलब इस बार जो spread जो difference है ना उस पे वैटिंग कर रहा है उसको कौन सा option बोलते है spread option बहुत सारी कहानी बता सकता है और इस पे बहुत सारा कुछ नहीं बताना चाहता है जो काम का theory ही आएगा कौन कौन सा option है nine nine type के options एक बार revise करें और फिर इस topic को खतम करें तो फिर cdo अगेरा पढ़ना cds credit default swap अगेरा पढ़ेंगे weather derivative और electricity derivative बहुत ही simple है यार बहुत ही simple फिक है यह थोड़ा सा था technical जो discuss कर रहा हूँ पहला क्या बढ़ा था पहला types of options ही आएगे types of exotic option पहला क्या बढ पढ़ा था हां पहला बढ़ा था हमने barrier option मतलब activated खीक एक्टिवेट बोलूँगा तो समझ में जाएगे दूसरा था chooser option मतलब call or put decide करना कुछ समय बाइब call या put okay तीसरा क्या बढ़ा था सर compound option मतलब option on option उसके बाद क्या बढ़ा था है उसके बाद पढ़ा था हमने सायद binary option नहीं binary option नहीं पढ़ा था सर उसके बाद हम confuse हो गया थे वैसा वाला option look back option सर उसमे exercise price decide नहीं होता yes last में decide करना होता कि हमें call या put और depend करता maximum और minimum exercise price पर और इसी के जैसा कौन सा Asian option जिसमें stock का price हम जो दिया last वाला वो नहीं लेते average price लेते this is Asian option okay sir उसके बाद sir Bermuda option पढ़ा ता American option की तरह पर बीच बीच में exercise हो सकता एक particular date को ही ठीक है sir फिर आगे आए तो binary option पढ़े एक specific event होगा तो pay off मिलेगा नहीं तो नहीं मिले ठीक है उसके बाद पढ़ा basket option बास्केट तो समझ गया portfolio portfolio पे शर्त और उसके बाद पढ़ा spread option तो spread पर सर्त तो ये खतम हुआ हमारा exotic option मेरे ख्याल से लिख लोगे जितना मैंने समझाया है और क्योंकि मैं बहुत सारा time आपका अबरबाद नहीं कर सकता अब जो बात करेंगे हमारा जो theory चल रहा था वो theory क्या चल रहा था sir theory चल रहा था ये तो लिख दूगे theory चल था sir exotic option हो गया अब बात करेंगे cds वगिरा पर फिर वेदर electricity पस खतम हो जाएगा इसमें time ने लगेगा इसमें time लगेगा थोड़ा सा cdo cds समझाने बाकी time लगेगा चले अगले theory पर यसा हां जी गुड मॉनिंग तो exotic option खतम किया था हम लोग ने क्या चल रहा है हमारा derivative का theory एक सेकर और derivative theory में exotic option खतम किया इसके अलावा हम बात कर रहे थे credit derivative सर्क credit derivative आ मतलब derivative theory आज खतम हो जाएगी कि 100 question आज की class में क्या-क्या होने वाला है credit derivative इसके अलावा electricity derivatives, weather derivatives, derivative lessons से कुछ ठीक है तो यह तो हमारा new theory हो गया और एक old theory जो मुझे important लगता option grix वो भी मैं upload कर देता हूँ तो derivative का theory खतम हो जाएगा इसके बाद business valuation में भी theory है कुछ नया तो बच्चों ने कहा सर वो भी करवा दी चाहिए तो business valuation भी मैं आपको करवा देता हूँ तो बात किसके करेंगे बात करेंगे दिखना नहीं है सब लिखा हुआ है credit derivatives credit derivatives तर यह है क्या पिटे simple सी बात मैं आपसे बोल रहा हूँ मान लो हम किसी company के bonds खरीदते है bonds खरीदते हैं तो क्या हमें risk है तर यह तो पहले भी पूछा था अपनी interest rate risk management chapter हुआ करता था और इसके अलावा security valuation में bond valuation chapter होता था bond risk यही तो पढ़ रहे थे ना bond risk हाँ अगर हम bond खरीदते तो no doubt हमें fix मिलेगा 10% मान लो कुपन है 10% तो sir fix तो मिलेगा 10% yes तो भी क्या risk है तो बात हुई थी कि हां risk है sir अगर हम bonds लंबे समय के लिए खरीदते हैं मान लो हमने 10 साल के लिए bonds खरीदा 10 साल के लिए गलती हो गई हमने जो पैसा लगाया वो किसी सबसे लगाया 10% जब की जब की जब की हमें अब दो साल बाद ऐसा महसूस हो रहा कास सारी दुनिया 15 कमा रही हम सिर्फ 10 क्यों कमाए तो हमारे पास क्यों option बचा सर कंपनी बॉंड के पैसे वापस करेगे बिल्कुल नहीं करेगे आपको बॉंड से मार्केट में बेचना पड़ेगा और मार्केट में कोई आपसे क्यों खरीदेगा और खरीदेगा तो कम रेट पे खरीदेगा इस यह रिस्क था जिसको आप interest rate रिसक बोल सकते हैं और पत करेंगे क्रेडिट रिसक सर मतलब मतलब अगर हम किसी कंपनी के बॉंड्स खरीदते हैं अगर मैं किसी कंपनी के बॉंड्स खरीदता हूं और सर मान लो उस कंपनी ने डिफाल्ट कर दिया मतलब मतलब हाथ खड़े कर दिया भीया नहीं दे सकते हैं मारे पास है नहीं पैसे तिर क्या होगा सबसे ज़्यादा tension इसका तो tension हम सम्हाल लेगे सर पर सोचो ना यार हम किसी company में, किसी bank में हम कहीं भी पैसा जमा करते हैं और ऑब गए तो पैसा मिलेगा की नहीं मिलेगा हम किसी company हमने किसी को उधार दिया simple сी बात है हमने किसी को उधार दिया, हमने bonds खरीदा और वो उधारी का पैसा सामने वाली company ने default कर लिया, वो भी तो एक risk है, yes, sir, इसका तो ठीक है, इससे कैसे बचे, किस पे विस्वास करें, कौन सी company में पैसा लगा है, किसी पे भी विस्वास नहीं किया जा सकता, तो फिर हम bonds खरीदे ही नहीं, shares की तो बात ही छोड़ दो, क्या bonds भी नहीं खरीदे, क्या इस risk से बचा जा सकता है, yes, मैं बात किस की कर रहा हूँ, default risk, इससे बचने के, इसको बुलते है, credit risk, credit derivatives, और इससे बचने का credit risk, risk से बचना है, इसके लिए एक जुगाड़ है, credit derivatives, इंसुरेंस करवा लेते हैं, इंसुरेंस, हाँ, सर, credit derivative और इंसुरेंस एक है, कि यह धीरे-धीरे बात करूँ, दोनों चीज़े अलग-अलग है, ओके सर, ठीक है न, सर, आप बात करना, हम अभी समझते है, credit derivative क्या है, तो credit derivative की माँ बात कर रहा हूं, तो मैंने एक diagram बनाया हूं, प्लीज देखोगे, लिखने का अच्छ समय नहीं है, जो भी आपको write-up, जो भी देखना है, प्लीज, सभी के पास IC AI का module है, और मैंने आपके dry उंपर भी upload कर दिया है, theory PDF, जो amendment हुआ है, तो प्लीज, write-up IC AI का देखोगे, तो ज़्यादा अच्छा, ठीक है, जहां मुझे लगेगा नहीं, यार ये show table नहीं है, वो आप देख ल market risk में क्या होता था, interest rate risk, stock market risk, foreign action, कुछ भी हो सकता था, वो मैं आपके साथ discussion कर चुका हूँ, कौन से chapter में, interest rate risk management, और कहां discuss किया, हमने bond valuation, bond valuation, एक से, एक सेकंड गई, जो लिखा है न, एक सेकंड का मुझे time देना, हाँ, इसलिए लिया, क्योंकि मैं save कर लो, तो board notes मांगो, कि कल को मैं दूँगा नहीं, तो मुझे परिशान करो, कि इसलिए मैंने इसको save कर लिया, ताकि मैं आपको ये दे पाऊ, तो सर, इसकी बात नहीं हो की, नहीं हो की, ये कहां पढ़ लगा हमने, एक chapter है, interest rate risk management, और ए कोई company, जिस company के हमने bonds खरीद रहा है, अगर उन्होंने default किया, तो क्या करेंगे, उससे कैसे बचेंगे, और उससे बचने का तरीका है, credit default swap, जिसको हम CDS बोलेंगे, और collateralized debt obligation, जिसको हम CDOs बोलेंगे, वाप रे वाप सर, अजीब अजीब से सब्द है, यस, पहले बात कर किस default swap, CDS, इसमें होगा क्या, समझाने की कोशिश करो, आराम से समझ रहा है, आप वो bond holder, ध्यान से समझ रहा है, बात ही कतम हो जाएगी, आप वो bond holder, आपने किसी company के bonds खरीदा है, यस सर, आपको मालूम है, proper interest मिल रहा है, बहुत अच्छी बात है, सर, कितने के bonds खरीदा है, मान अपने 10,000 रुपे के bonds खरीदा है, आपको चिंता किस बात की है, अगर वो company ने पैसा नहीं दिया, तो क्या करेंगे, कास कोई हमें shorty दे दे कि वो नहीं देगी ना भाई, तो मैं खड़ा हूँ, ना मैं दूगा, यस, तो मैं हूँ एक bank, मैं कहता हूँ, चलो जी, एक काम क अगर सामने वाली company पैसे नहीं देगी ना, चलो मैं दे दूगा, अगर सामने वाली company ने default किया, तो मैं खड़ा हूँ, मैं दूगा, अब आपके मन में एक बात है, सर, बदले में आप कुछ लोगे, हाँ, मैं premium लोगा, तरी तो insurance हो गया ना यार, insurance premium, yes, insurance ही हो गया, अब ध इतने रुपए के bonds खरीदे, सर हमने खरीदा था 10,000 रुपए, ये है सर राम, राम ने खरीदा था 10,000 रुपए के पाएं, इस से bonds खरीदा था, और सामने वाला हमको क्या बोलता है, कि चलो जी, अगर ये वाली company पैसे ने देगी, तो हम पैसे देगे, पर आपको बदले मे इसको कुछ देना पड़ेगा, जिसका नाम होता है, प्रीमियम, और ये हमको guarantee देगा, कि ये नहीं देगा, तो हम देगे, अगर इन्हों ने reflect कर दिया, तो हम देगे, ठीक है, बदले में हमें बैंक वाले को क्या देना पड़ता है, प्रीमियम, अब आपके मन में ये बात ह कि ये insurance जैसा ही है, तो अभी आपको ऐसा लगेगा, कि insurance जैसा ही है, अभी रुख जाओ थोड़ा सा, अब दिक्कत ये है, by chance ये company default कर दी, कौन पैसे देगा, सर ये bank, ये पैसा देगा, ये वाला bank हमको पैसा देदेगा, 10,000 रुपए, हम ये bonds, उस bonds की तो कोई कीमत नहीं ह सीधी सी बात है, default कर दिया, और default कर दिया, सर मान लो इनने 3,000 रुपए ही मिले पा है, market में bonds की कीमत गिरेगी, अगर company थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा default करना start कर दी, interest देना बंद कर दी, तो जो bonds 10,000 के थे, उसकी कीमत कितनी हो जाएगी, 3,000, तो साम कमपनी के bonds खरीदे, यस, हमने सामने वाले से insurance लिया, ऐसे बोल दू, हाँ सर, insurance लिया, बदले में premium देगे, यस, insurance किस बात का लिया, कि ये company अगर default करती है, तो आप पैसे दोगे, यस, और इस company ने default करना start किया, तो उस bonds की कीमत हो गए, 3,000, जबकि सामने वाली company से हमें कित ना difference ले लेंगे, क्योंकि market value bonds की कितनी हो गई है, 3,000 हो गई है, जबकि हमें कितने की बात थी, 10,000, तो इस bank से हम difference ले लेंगे, difference कितना ले लेंगे, 7,000, यहां तक ठीक है, यह सर, यह तो सर, normal insurance है, अब और एक बात सुनो, हाँ सर सुनो, यह एक और person है, हाँ, यह और एक person है, अब यह person कह रहा है, क्यार, यह company के, अगर मैं bonds खरीदता है, मैं bonds खरीद नहीं रहा हूँ, अगर मैं 10,000 रुपए के bonds खरीदता है ना, तो मुझे मालुम है, यह company default करेगी future में, वाउ, जब करेगी पता है, तो bonds खरीदेगे ही, क्यों, मैं कब खरीद रहा हूँ, मैं ख insurance खरीदना है, कि bank की पागल है, किस बात का insurance, किस बात का insurance, बोले, insurance नहीं derivatives, बोले, अच्छा, मैं बोले, speculation करना चाता हूँ, मतलब, बोले, देखो, मैं इस company से bonds तो नहीं खरीद रहा हूँ, लेकिन मैं आपको premium दे रहा हूँ, और कितने रुपए के bonds पे, 10,000 रुपए के bonds पे premium दे रहा हूँ, आपको क्या लेना देना भाई, आपको कुछ लेना देना नहीं है, आप मान लो, जूट बूट में मान लो कि मैंने bonds खरीदा हूँ, आपको क्या problem है, अप premium से मतलब है, आपको पता है ना, ये default नहीं करेगी, ये bank बोलती नहीं करेगी, तो बस premium लेते रहा हूँ मुझसे, अगर इस bank ने default की, और जिस bonds की मैं बात कर रहा हूँ, मैं बादवर कर रहा हूँ, अगर उसकी कीमत होगी 3000, तो difference आप मुझको दे देना, insurance में ये नहीं होता, insurance में आप उसी चीश का insurance करवाते हो, जो आपने वाकिकर ले रखा है, उस पे insurance हो सकता, यह तो इसने कुछ ने ले रखा, खाली है, और बेकार में इनों ने शर्त लगा लिया, इसने कहा कि ये default करेगी, बदले में ये premium देगा, और default हो गया, तो जो bond की market value होगी, 10,000 रुपे की bonds की market value होगी, वो differences से ले जाएगा, यह है actual में derivit use, बहुत सारी बच्चों का ये कहना insurance और derivative में अंतर क्या अंतर है भाई, क्योंकि यार सब बच्चों को पता है, जब हम bank जाते है, home loan के लिए, तो वो लोग insurance करवाते है, insurance क्यों करवाते है, अगर सामने वाली company default करे, या सामने वाला person जिसने house loan ले रखा है, housing finance, वो default कर दे, तो हम insurance company से पैसे ले लेंगे, bank safe है यह actual में insurance, लेकिन credit derivative यह नहीं है, ठीक है, एक बताया कि insurance अलग है, और derivative अलग है, derivative में तीनों चीज़े possible है, क्या-क्या, hedging तो है, यह जिसे hedger है, hedgers है, hedging तो है, speculation भी और arbitrage भी होता है, तो अभी मुझे, क्या पढ़ाना है, credit derivative, और credit derivatives में मुझे, दो तरीके से हम, यह जो default है ना, उससे बच सकते हैं, दो tools को use कर सकते हैं, एक का नाम है CDS, credit default swap, और एक का नाम है collect price debt obligation, ठीक, ओके से, तो पहले जो बात करेंगे, हम वो किसकी बात करेंगे, CDS, एक बार diagram देख ले, चार theory पूछ सकता हूँ, theory discuss कर रहा Okay, sir, यह नाम कहां से लाए, danger corporation, sir, यह नाम अप कहां से लेकर आए, यह नाम आपके ICAI के material में है, ICAI ने जो example लिखा है अपने material में, उसी से मैंने यह बस उसने paragraph में लिख रखा है, और मैंने design बना दिया है, sir, ठीक है, बहुत अच्छी बात, चलो अब discuss करते हैं, मिलकुल ध्यान से, और यह story आपको याद आ गई, और उसने आपने यही सब्द लिख दिया, intention कहता मुझा, तो एक company का नाम है, sir, company का नाम क्या है, corporation है, जिसका नाम है danger corporation, नाम से क्या लग रहा, sir, danger, और यह bonds issue कर रही है, sir, danger से लग रहा है, danger corporation, sir, नाम कहां कहा है, आपके ICAI ने एक story बताया, उसमें नाम है danger corporation, तो इसने bonds issue किया, sir, इसके bonds खरीदेगा कौन, एक और company, जिसका नाम है BB Corporation बहुत हम ख़री देंगे और इन्होंने 10 million dollar के bonds कर था ख़री तो लिए भी या ये दे पाएगी कि नहीं दे पाएगी इसने क्या किया ये initial borrow एसने तो बॉरो किया तो इसका नाम है initial borrower या इसको आप बोलते हो reference entity इसने क्या किया बांश इशू किया कितने के 10 million dollar के किसको BB Corporation BB Corporation ने invest किया इस बात ये investor है हाँ जी investor कोई दिक्कत की बात ने अब क्या है BB Corporation को डर किस बात का नाम क्या है Danger Corporation दिक्कत तो है यार या सर अब दिक्कत ये है इसको tension कि यार ये पैसे देगा कि नहीं देगा देगा कि नहीं देगा तो एक bank मिले जिसका नाम SS bank बलते सुनो ना हम guarantee दे रहे हैं हम बोल रहे हैं कि अगर ये पैसे नहीं देगा ना Danger Corporation तो हम आपको देंगे कितने millions बले 10 million पार वैल्यो ना चलो 10 million ले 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 ना खुश? ठीक है पर बदले में मतलब इन्हों ने जो है इन्हों ने खरीद लिया BB Corporation ने क्या खरीदा CDS CDS मतलब credit default swap इससे खरीदा SS bank से बदले में क्या देना पड़ेगा premium periodical job अब यार नाम करन गरना पड़ेगा कितनी party है पहला theory credit default swap में कितनी party होती है तेन पहला initial borrower या इसको बोलते है reference entity दूसरा seller of CDS जिसका नाम मैंने क्या बोला SS bank और तीसरा buyer of CDS या investor ये buy करता है CDS बदले में क्या देता है premium ठीक है Sir ये stock exchange के थूँ होता है कि नहीं ये exchange traded नहीं होता इसके बीच में और इसके बीच में जो होता हुँ होता forward contract मतला OTC होता है या कभी भी ये exchange traded हो ही नहीं सकता ये forward contract होता इनके बीच में forward contract होता over the counter बात होती ठीक है बात हो गई Sir ठीक है तो इसका tension खता मैं बस premium हम इसको regular basis पे देना पड़े हैं तो पहला question आएगा exam में मैं please आपको रटवा रहा हूँ मुरी मजबूरी है Sir बहुत time ने काली 17 minute आप इसी पे खर्च कर सकते हो हाँ जी करूंगा मैं तो अब ठीक है Sir तीन पार्टी होगे तीन पार्टी का नामता होगे अब Sir मान लो इसने default किया अगर इसने default किया मान लो इन्होंने interest देना कम कर दिया तो यह जो bond से 10 million इसकी जो market value default होने की वज़ा से dollar 3 million हो गई market value dollar 10 million किस से dollar 3 million हो गई और यह पक्का हो गया यह default कर रही है Sir यह पक्का कौन कर गएगा कौन बोलेगा कि इसने वाकिए default चलू कर दिया या फिर यह कौन rules and regulations कैसे बता लगेगा कभी यह settlement होगा और कभ इसको करना पड़ेगा यह तो assets bank तो यह भी कह सकता ना देगी ना भाई अभी देगी चिंता क्यों कर रहे हो अभी तो दो मेने हुए अभी तो चार मेने हुए इस तरह से भी तो लटका सकते बोले नाई इसके लिए international swap and dealer association है वो rules and regulations बनाता है सर क्या बोले international swap and dealer association ISAD जो rules and regulations बनाता है कि कब default माना जाए ठीक है सर सर यह क्यों करवा रहा है मैं आपको याद करवाँगा ना भाई ठीक है सर final होगा है कि इन्होंने default किया और जो bonds 10 million का इन्होंने खरीदा था उसकी कीमत डॉलर 3 million हो गई अब इसको तो loss है किसको loss है सर बीबी कॉर्परेशन को पैसा किस से मांगेगे इस से अब पैसे दो तरीके से मांग सकते या तो physical settlement या तो cash settlement सर physical settlement क्या होगा सुनोगे जो bonds है paper में तो उसकी कितना था power value कितना था सर 10 million pension कतम ये पकड़ी आपके bonds और मुझे पैसा देदो कितना 10 million देदो this is physical settlement 10 million देदीची that's it मतलब हम आपको bonds दे देते हैं और आप हमको पैसे देदीची हमारा 10 million हमको नहीं मालम की market में क्या चल रहा एक यह जिसको बलते physical settlement दूसरा cash settlement समझी गए होगे वही bonds का value कितना हो गया 3 million difference हमको दे तो कितना difference दे तो 7 million दे दीची बात कता तो पहला question आ सकता कि CDS में कितनी party होती थी initial borrower buyer of CDS और seller of CDS दूसरा question दूसरा question हो सकता कि cash settlement हो सकता physical settlement भी हो सकता और cash settlement भी हो तीसरा इसका huge कहां कहां होगा तो इसका huge पहला तो आपको दिखी रहा है hedging के लिए hedging में huge होगा yes hedge कर सकते इसने risk को hedge किया नहीं है protection तो दूसरा क्या huge हो सकता दूसरा हो सकता speculation speculation मतलब speculation मतलब यह है यहां से यह बंदा bb corporation bonds खरीदता नहीं पर cds खरीद लेता अभी बताया था यह मानके यह मानके कि यह company default करेगी नाम ही दिख रहा danger corporation default करेगी bonds नहीं खरीद रहा है पर इस से ss bank से बोल रहा है सुनो न ss bank आपको क्या मतलब मैं bond खरीद हूँ की नहीं खरीद हूँ चलो 10 million के bonds पे मैं आपको premium देने को तयार हूँ अगर market में 3 million हो ना तो फिर cash मतलब यह सर यह जो आप speculation करोगी cash अटेल रही होगा हाँ simple सी बात और एक होता arbitraiser arbitraiser का IC AI ने कुछ भी लिख रखा है पर मेरी नज़रों में arbitraiser कैसी होगा एक बात बता हूँ इस 10 million के bonds पे मान लो coupon हमको मिल रहा है 10 person coupon मिल रहा है 10 person मतलब से 10 person interest मिल रहा है ठीक है और हमने CDS भी खरी लिया है और हमको 2 person देना भी पढ़ रहा है premium का तो सर 8 person यस बात बात बारी क्यों से समझो सर जो bonds हमने खरीदा है उस पे हमको interest मिलेगा 10 person बेलगु सही पर क्योंकि हमको risk था तो चलो ने यार हम CDS खरी लेते है तो 2 person हमने premium भी दिया मानो 2 person हमको देना पढ़ता है तो भी तो 8 person मिलेगा क्या ये पक्का मिलेगा क्या कोई risk है नहीं है क्योंकि default होगा तो इधर से मिलेगा मतलब 8 person क्या पक्का मिलेगा पक्का मिलेगा अब अपने पता लगाए कि risk free rate क्या चल रहा है risk free rate चल रहा है 6 person क्या लो risk free से पैसे उधा लीजिए ये bonds खरी दिए और 2 person इधर भी दीजिए तो भी आपको 8 person 6 person पर उठाया 8 person से है और risk free profit है this is arbitrator और आपके ICAI module में जो लिखा है उसे रट ना सकते तो रट लो वहाँ fix versus floating सब्द लिखा हुआ कोई sense नहीं है उसका बाकी आपकी मर्च है मैंने आपको arbitraries क्या होता है एक example बताए तो तीन चीजे मैंने करवाया पहला credit default swap ने कितनी party होती थी एक दो तीन नाम बो तर SS corporation नहीं भी है ऐसा वाला नाम ने ये क्या हो गए initial borrower इसको reference entity बोलते है दूसरा क्या हो गया है ये हो गया buyer of CDS और ये क्या हो गया है seller of CDS दूसरा किस type से settlement होता है CDS का सर दो हो सकते है physical settlement और cash settlement ये मुझे समझाना नहीं ये आपको समझ में आगए तीसरा कौन-कौन huge कर सकते है इसका तो huge कौन-कौन कर सकते है एक hedgers ये तो यह हो गया दूसरा speculators और तीसरा arbitrators और सर CDS का features क्या है features क्या है ये एक type का forward contract होता है अगर CDS का feature क्या है क्या-क्या लिख सकते ज़रा लिखते है सर ये forward contract होता है ठीक है एक्षेंट ट्रेड नहीं होता है सर एक ही तो बात है पदले में इसको क्या देना पड़ता है प्रीमियम देना पड़ता है और क्या फाइदा है CDS CDS से ये फाइदा है कि confidence आ जाता है bonds में पैसा लगाते है तो रात में आराम की नहीं दाएगी confidence आ जाएगा ठीक है और सर default कम माना जाएगा उसके लिए एक नाम क्या बुला था मैंने ISAD International Swap and Derivative Association dealer नहीं है Derivative Association वही है क्या आज एक बार फ्लीज चेक कर लो ना यार features International Swap and Derivative Association लिखना तो लिख देना मैंने एक चार्ट के माधियम से बता लिए CDS में party क्या होती है initial borrow होता है buyer होता और seller होता कौन-कौन यूज कर सकता है hedging में यूज होता है arbitrage में यूज होता है speculation में settlement कैसे होता है CDS का physical settlement होता है cash settlement ठीक है और सर्फ फीचर्स क्या होते हैं CDS के ये एक forward contract है stock exchange में trade नहीं होता default के against protection होता है confidence होता है bond purchase करने में premium देना होता है और ISAD की guideline follow करना होता है ठीक है okay sir मेरे exam के लिए जो important है वो में करवा रहा हूँ मैं इसमें और भी बहुत ज़्यादा कहानी बता सकता हूँ नहीं बताना भी या CDS कर लो बात करता ठीक है जी आगे चले अब बात किसकी हो रही है अब बात करेंगे हम collateralized debt obligation वो भी अच्छा CDOs तो क्या खतम किया हमने credit default swap बात क्या हो रही थी credit area सर credit default swap तो कर लिया उसके अलावा भी और एक topic डला हुआ है हमारा collateralized debt obligation इसमेंज बात है CDO की जी सेडियोस और अगर मैं कहूँ यह topic करने से पहले आपको securitization करना ज़रूरी है हाँ securitization अगर नहीं कर रहे हो तो यह वाला यह वाला part तो बिल्कुल समझे बनेगा सर securitization में क्या होता था पहले वो थोड़ा सा याद दिला देता हूँ securitization में एक company होती थी एक bank जिसको नाम बोलते थे हम housing finance yes यह लोगों को loan देती थी yes लोगों को इन्होंने loan दे दिया housing loan और भी loan हो सकते अब housing loan है तो बहुत सारा पैसा ब्लॉक हो गया तो क्या करते थे यह अपने जो loan है जो asset है वो transfer करते थे किसका नाम होता था SPV को और SPV इसके बदले में क्या issue करता था securities क्या था क्या दिया था हमने sir हमने दिया था loan loan दिया था तो loan जो आने वाला है हमने पूरा loan का जो पैसा interest वगेरा जो आने वाला है हमने जो loan दिया वो हमारा asset है और उसको हमने SPV को ट्रांसपर कर दिया था और SPV उसके बदले में क्या issue करते थी? security मेरे जहांसे सर इसको क्या बोलते थे? इसको वैसे बोलते थे, call it trized loan obligation, call it trized loan obligation, अच्छा सर। ओके, लेकिन अब क्या कर रहा है? कि यह एक loan का, हमने loan किसको दिया? पब्लिक को दिया, हाउजिंग लोन, ठीक है, इसके अलावा हमने दूसरी कमपनी को भी लोन दिया, कमपनी को लोन दिया, और कमपनी को लोन दिया, तो बदले में क्या खरीदा होगा, हमने बॉंड्स खरीदा, ओके सर तो यहां से भी इंटरेस्ट आने वाला है, यहां से भी interest आने वाला है अगर मैं कहता हूँ सिर्फ मैंने bonds खरी था अलग-अलग company के बहुत सारे bonds खरी था तो सर ये तो हमारे लिए asset हो गई है यस अब इसका एक pull बना दिया और वो pull मैंने SPV को transfer किया और SPV उसके बदले में security issue कर रहा है तो सर इसको बलते थे call it price bond obligation अगर सिप bonds का pull बना कर मैंने SPV को transfer किया और उसके बदले में वो security issue कर रहा है तो call it price bond obligation और अगर मैं कहता हूँ loan, housing loan, जो public को loan दिया उसके बदले में मतलब सर यहाँ asset back mortgage बोल सकते, yes assets अच्छा यहाँ assets होती है, housing loan real estate, और यहाँ bonds होती है और सर अगर यह कोई company, यह दोनों काम कोई bank दोनों को pull बना ले, loan का भी और bonds का भी, दोनों को मिला कर तो फिर इसको वोला जाता है call it price debt obligations TDO, बस और कुछे simple है और बस आपको detail पढ़ना तो detail पढ़ने मैं आपका बहुत ज्यादा शमय बरबाद नहीं कर सकता इस topic पे, थोड़ा सा मैंने write-up कर रखा है एक second का time देना इसको मैं थोड़ा save कर लूँ, नहीं तो फिर मुझसे board notes मांगोगी okay that's it, और कुछ था नहीं एक बार देख ले कि मैंने क्या लिखा please, जो चीज लिखा at least उतना तो आपको याद रखना है और sir, अगर हमको और भी detail में पढ़ना है, तो आपके पास ICA का write-up है जो मैं आपका, जिसका pdf मैंने आपको amendment करके दे दिया तो sir, collateralize debt obligation क्या मैंने कहा, ये एक person है जिसका नाम है originator मतलब sir, ये borrower ये borrower नहीं है sir, इन्हों ने borrower तो कोई और होता था, याद है borrower तो ये है sir, yes तो इन्हों ने दो काम कर रखा एक bonds खरीद के रखा है किसी company के, और housing loan भी दे रखा है, housing loan ले नहीं रखा, दे रखा है, तो sir दोनों तरफ से interest आएगा और इसका इन्होंने pull बना दिया और वो pull SPV को transfer किया और SPV उसके बदले में security issue करेगे, जिसको बोला जाता है collateralized debt obligation पढ़ दोगे बखी तो कुछ special है नहीं है securitization कर रखा तो ये हो जाए sir, types कितने होते हैं एक तीन टाइप बताएं उन्होंने cash flow CDOs, synthetic CDOs और arbitrary CDOs sir, cash flow CDOs क्या हो अगर ये originator अपनी actual में assets transfer कर देता है SPV, because actual में ownership भी transfer कर देता है तो इसको बोलते है cash flow CDOs पूरी asset transfer कर देता है और sir, दूसरा क्या synthetic CDOs क्या है ये actual balance sheet से जाता नहीं है पर risk transfer कर देता है risk, इसको बोलते synthetic CDOs, मैं बहुत ज़्यादा detail में नहीं जाऊंगा पढ़े सकते हो, एक idea दे रहा हूँ क्योंकि securitization आपका किया जहां सारी के सारी assets transfer हो रही है, उसको बोल रहा cash flow CDOs और अगर सिर्फ acid transfer तो हमारी balance sheet में ही रहेगी हम सिर्फ उसका risk transfer कर रहा है और उसके बदले में security ratio कर रहा है तो उसको बोलते synthetic CDOs और एक होता arbitrary CDOs, कुछ बताया नहीं है बहुत ज़्यादा detail में पर simple सी बात है, जब यहां से आ रहा है तो यहां से आ रहा है 10% और जब हम इधर दे रहा है और इधर दे रहा है और इधर से आ रहा है 12% मतलब पक्का-पक्का मिलेगा return का calculation return 12% से 12% और 10% का comparison वो जो 2% का फायदा है और भी मैं आपको बता सकता हूं कि arbitrary CDOs क्या होता है इसमें बहुत ज़्यादा लिखा नहीं है तो मैं ज़्यादा आप पे चर्चा ना कर उन्होंने कहा कि जब हम issue करती तो जो spread है इसका और इसका spread है उससे हमको फायदा होता है इसको बलते आर्बिटरेश सीडियो हलाकि मैगनाईज ट्रेंच हो गया सीनियर ट्रेंच हो गया मैं बहुत सारी बात ने बता सकता हूँ कि जूनियर ट्रेंच जो होता है तर यह समझ में नहीं आएगा इसलिए मैं कह रहा हूँ इन दोनों के बीच का जो difference जो return कमाया उसको हम क्या बोल रहा है उसको बोल रहा है आर्बिटरिस सीडियो तीन टाइप का सीडियो याद रखना cash flow सीडियो सिंथैटिक cash flow सीडियो में क्या होता है सर ऐसेट ट्रांसफर होता है सर सिंथैटिक सीडियो में क्या होता है सिंथैटिक सीडियो में आपका सिर्फ रिस्क ट्रांसफर होता है अगर मैं और भी एक्स्प्लेइन करूं कर दो ज्यादा अच्छा है में राइट अप नहीं लिखा है माम दो यह SPV है यह SPV है जब SPV सिक्क्यूरिटी इस्यू करती है तो यार दिक्कत क्या है कुछ ऐसे भी तो इन्वेश्टर होगे जो चाहते है रिस्क कम ले कुछ ऐसे इन्वेश्टर होगे जो कहते है कि रिस्क हम ज़्यादा लेना चाहिए यार रिटर्न भी हमको ज़्यादा मिलना चाहिए तो तीन ट्रेंच बना देती है ट्रेंच बोलते हैं एक होता है junior trench, दूसरा होता है mechanized trench, और तीसरा होता है, सर यहाँ senior लिख दीजिए, और last में होता है junior trench, इधर से जो भी पैसा आता है, सबसे पहले पैसे इसको मिलते हैं, उसके बाद इसको मिलते हैं, और अगर last में पैसा बचा, तो last में junior trench को मिलता है, इसको थोड़ा सा risk है, पैसा बचा तो इसको ज्यादा रिसका ज्यादा रिटन है तो यह लोग क्या करते हैं लास्ट में यह खुद ही जो SPVA ओरिजनेटर है यह जूनियर ट्रेंश खरीद लेते हैं बहुत एक्स्ट्रा नहीं पढ़ाना चाहता तो बस इतना समझ लो कि तीन टाइप का सीडियो होता मैं घुझ जाता हूँ के आपके पास बहुत जादा समय बहुत जादा समय नहीं हैं तो याद रखना है सीडियों कितने टैप के तीन रिस्क क्या involved है CDO issue करने सबसे पहला है default risk तर मतलब मतलब ये लोग default कर ले तो यार originator को कहाएगा दिक्कत पिटे originator को दिक्कत नहीं है दिक्कत किसको है दिक्कत generally junior trench को क्योंकि अगर default हुआ इन लोगों को तो पैसा मिली जाएगा मिली जाता junior trench जो है और generally junior trench ना ये लोग ही बन जाते है ये अभी ये चीज में आपको नहीं बना है ओके तो default risk तो है भाई ठीक है सर default risk के अलावा और क्या risk होता सर अगर ये प्रिपैमेंट कर दे तो दिक्कत है अगर ये लोग प्रिपैमेंट कर दे तो जो हमने इन लोगों से बात किया था क्योंकि प्रिपैमेंट से कही ना कहीं loss होता तो प्रिपैमेंट risk भी है एक कौन सा मैंने बोला default risk एक कौन सा बोला prepayment risk सर इसके अलावा और क्या risk हो सकता है कभी कभी क्या होता है यहां से जब हमने loan लिया तो fix या floating पे मालो floating पे हमने floating rate वाले bonds खरीदा है floating वाले और जब हम issue कर रहे है security तो fix वाले तो दिक्कत है अगर floating rate बढ़ गया तो या फिर fixed rate floating rate कम हो गया तो इधर से कम आएगा और इधर तो ज़्यादा देना पड़ेगा तो ये भी तो एक risk है जिसका नाम है interest rate risk पहला risk कौन सा default risk, दूसरा prepayment risk, तीसरा interest rate risk इसके अलावा और कौन सा risk हो सकता ये याद करना पड़ेगा ये वाले जो करवा रहा हूँ ये important है ये याद करना पड़े इसके अलावा अगर हम जो bonds खरीद रहे हैं अगर ये हम foreign company का खरीद रहे है तो sir foreign action rate risk rate कहीं कम हो गया है डॉलर का, तो दिक्कत में पड़े जाओगे तो ये ही सब लिखा हुआ है default risk, interest rate risk और एक prepayment risk और एक foreign action risk और एक कौन सा reinvestment risk इधर से पैसा आएगा और उसको उनको क्या करना है उसको तो इनको देना ना इनको देने से पहले है कि यार इनको तो एक time पर देना हम reinvestment भी तो करते है नहीं reinvestment rate कम हो गया तो ये भी दिक्कत है ओके sir reinvestment rate risk और cdo's liquid नहीं है liquid मतलब बेचा नहीं जा सकता बहुत speed से shares या generally bonds बेचा जा सकता अगर मैं कहूं call it price debt obligation से क्या theory आ सकता है तो ये वाला theory important है कौन सा वाला risk in risk involved in cdo's प्लीज इसको अच्छे से कर ले ठीक है और मैं ऐसे ही रफ में पढ़ाऊँ अगर आप मुझसे बहुत ज़्यादा उम्मीद कर रहा है कि ऐसी theory तो नहीं आरी ये दो खुछ से करना पड़ेगा ठीक है जी? ओके आगे चलते हैं weather derivative, electricity derivatives और कुछ derivative, mishaps और lessons है वो भी पढ़ लेते हैं कितना important है, कितना नहीं है ये मेरे काम की बात नहीं है इसको मैं भी यहीं खतम कर रहा हूँ इसका write-up दे दे रहा हूँ प्लीज पड़ेट कर लेजिए चलो जी अब आगे बढ़े credit derivative के बाद यस अब बहुत ज़्यदा technical नहीं है बिल्कुल simple है और simple simple काम कर रहे है तो सबसे पहले जो बात करेंगे बात करेंगे weather derivatives तो weather derivatives है क्या? मौसम बहुत सारी ऐसी companies है धियान से समझना weather derivative है क्या? बहुत सारी ऐसी companies है जिनका market depend करता है weather पर सबस्थ जूस फैक्टरे या फिर एरलाइन कि यार weather के effect होने से उनके number of quantity या उनके volume पर फर्क पड़ता है यस अगर weather खराब रहेगा तो एरलाइन कंपनी को लॉस होगा number of passenger जो है वो कम हो जाए कि आप भी जानते हो तो वो एक risk तो है भाई और उस असर फॉर्मर्स ना यार किसान लोग हाँ किसान लोगों को भी तो लॉस हो जाता है weather से तो क्या ऐसी कंपनी risk से hedge कर सकती है कर सकती इसके लिए यूज होता है तो सर बात है weather derivative और insurance एक है कि insurance जनरली किसलिए होता है मेरी बात समझना है insurance जैसे किसान लोग insurance करवाते है फाउमर्स तो वो insurance जनरली जब बिलकुद सूखा पढ़ जाएगा तब ऐसा नहीं कि अगले दिन एक दिन बारिश होई दो दिन बारिश होई और फिर इस पे नहीं होगा या तो पुरी तरह से सूखा पढ़ जाए या तो भुकाम पा जाए तब आपको insurance क्लेम मिलेगा insurance क्लेम में जो by chance वाली बात है by chance मतलब earthquake तो by chance वाली बात है और सूखा बिलकुल सूखा पढ़ना ये भी by chance वाली बात है पर weather derivatives weather derivatives जो होगा वो जो बार बार चीज़ी होती उस पे भी आप derivative कर सकते उस पे भी आप शर्त लगा सकते बहुत ज़्यादा बाते नहीं करूगा numerical है नहीं simple simple topic है तो मैंने कुछ जो है आपका AFM का module से यहाँ copy paste कर लिया है काम काम केज़े तो weather derivatives में क्या है इस पेशले लिखा है risk phase by company whose performance is liable to be affected by weather नाम जरूर लिख देना airlines company और juice manufacturing company मतलब उसका performance किस पे depend करता है weather पर आने के chances कम है पर आ गया है तो theory मेरा पढ़ाने का बिल्कुल दिल नहीं करता पर क्योंकि नहीं theory है नहीं इसलिए करवा और जो manage है यह वाला risk यहाँ price risk की बात नहीं है यहाँ है volume risk प्राइज रिसक के लिए weather derivative नहीं है volume कम हो जाएगा यह है weather derivative और यह कब कम होगा जब unfavorable weather हो तो weather derivatives introduce हो रहा है और weather में क्या आएगा rainfall और क्या सकता है temperature, humidity wind speed बहुत सारी बात है यह कैसे तो hedge हमको specially क्या करना volume risk प्राइट यह keywords है volume risk volume risk वाल्यूम वेदर के change होने से volume में change हो जाएगा weather derivative price risk के लिए नहीं है फिर क्या करना आप insurance और weather derivative के में अंतर समझा देना लिख सकते हो हाँ सर लिख सकते हैं और सर हमें फिर भी IC AI का write-up चाहिए तो वो तो मैं दे ही रहूँ आपको और यह बताना कि कितनी parties होती है weather derivative में मेरी बात समझना तो party होती होगी यस एक premium देते हैं जैसे insurance में मुझे weather derivative में जाना है एक यह हो गया तो कितनी party होती है एक derivative buy करता है एक derivative sell करता है और यह काएगा कि derivative में जो हमको premium वगिरा देना पड़ता option में जो भी हो उसका price कैसे decide करोगी कितना premium दे क्या हो सकता यह दिक्कत की बात है क्यों क्योंकि data insufficient है मेरी बात समझने की कोशिश करना यार यहां जो data है कि यहां बारिश होगी नहीं होगी क्या होने वाला हम अनुबान ही तो लगा कि काम करते है यार ऐसा होगा ऐसा हो सकता तो चलो यार और ऐसा होने की ज़्यादा संभावना है तो चलो इतना सपोस मुझे ऐसा लग रहा कि बारिश होने की वज़ा से मेरा नुक्षान होने वाला है तो मैं प्रीमियम देना चाहता हूँ अब बारिश होने की ज़्यादा संभावना है तो ज़्यादा प्रीमियम देना पड़ेगा सवाल यही तो है कि अनुमान कैसे लगा है तो क्योंकि कंट्री एक कंट्री से दूसरी कंपनी में वेदर तो अलग अलग होता है एक कंट्री की बाचवर तो एक श्टेट से दूसरी श्टेट में वेदर अलग हो सकता है बैंगलोर में अलग हो सकता है पूने में अलग हो सकता है दिकती है दूसरा अनुमान नहीं लगा सकते है रिडेक्शन करना और टेंप्रेचर मॉडलिंग मतलब यार इनो डाउट किया टेंप्रेचर फिक्स होता है सीजन वाइस पर अभी तो सिच्विशन ही खराब है उसमें भी अनुमान नहीं लगा सकते है तो कितना प्रीमियम देना यह डिसेट करना थोड़ा सा मझा वेदर डेरिविट्व पर आएगा नहीं कोश्चन मुझे नहीं लगता कि वेदर डेरिविट्व पर आएगा तो लिग देना भई बहुत कुछ लिए एक करना था मुझे वेदर डेरिविट्व पर जब तक नुमेरिकल कोश्चन नहीं बनेगा न तब तक मज़ा नहीं आएगा पर नहीं खुद से भी पढ़ सकते हो बस मैं आईडिया दे रहा हूं कैसे करना है दूसरा है इलेक्टरिशिटी डेरिविट्यूस क्या लगता है अपको quatro hints अख से हों सो अलाइड जाएगा कि स्कुस्त समझेदी नहीं आ रहा था संजो बात सम्झब बात सम्झब ऑतसंगड़ ट्रोषिटी डेरिवीट्यूस क्या है प्रॉब्लम है कि बड़ी-बड़ी company, manufacturing company, जो production का काम करती है, उन्हें कम से कम लंबे समय के लिए electricity की जरूरत पड़ेगी, प्रॉब्लम में तो price बड़ेगा, प्रॉब्लम में तो price बड़ेगा, और price आज की चिंता नहीं है, आज electricity जो हम यूज कर रहे है वो जो power plant है वो हमें जितने में electricity दे रहा है ठीक आज का rate से दिक्कत नहीं है दिक्कत यह है कि future में rate बढ़ेगा electricity का yes sir और future में rate बढ़ेगा तो कितना हो जाएगा हम नहीं जानते रहे यार यह तो एक चिंता का विस्या है तो यार कास कोई हमें बता दे कि भया आपको यह fix rate पर electricity मिलेगी that's it problem किसका है उन companies का जिने electricity की ज़रूरत है लंबे समय के लिए है तो हमें उस electricity हमें क्या लग रहा है सर आज के rate से तो future कास रुपया पर unit से ही आपको देना पड़ेगा बस मैं निश्चिन तो हो जाओं कास कोई ऐसा है आज का rate दस शल रहा है आज के rate से मतलब नहीं है एक rate final करते है कि आपको 40 रुपया पर unit लगेगा उससे ज़्यादा नहीं लगेगा फिर मेरा कास को यह fix बताते है और ऐसा बताया जा सकता है मैं किसी के साथ forward contract कर सकता हूँ कि ठीक है भई 40 से उपर नहीं लगेगा फिर मेरा टेंशन करता हूँ मुझे 40 ही देना है difference आएगा तो मैं दे दूँगा और कम ज़्यादा कम होगा तो वह मुझे दे देगा इस तरह से मतलब आप समझ रहे हो न forward contract ना दूसरा option मैं premium देते जाऊंगा अगर 40 से उपर बाहर तो exercise कर लूँगा मुझे 40 में मिल जाएगा difference मिल जाएगा हाँ सर यह option future तो आप समझदार हो forward किसके थूँ होता है forward over the counter हो सकता है future किसके थूँ सर यह सब लिखना है कि हाँ ना बिट्टे तो electricity derivative क्या है सर रिस्क फेस कौन करता है ऐसी company जिसको requirement है किसकी electricity की और कभ long term basis पह है क्योंकि spot price जो electricity का है न वो volatile है कि कैसर change होते रहता है hence there is a need for housing instrument to reduce price risk रहा है यहाँ रखना weather derivative किस risk पे था weather derivative था volume risk और electricity derivative is price risk ठीक है तो this will help the buyer to pay fix price ठीक है irrespective of variation in spot electricity price ठीक है और electricity derivative में क्या क्या आएगा forward आएगा future आएगा swap आएगा swap भी है हाँ sir fix to floating हाँ swap कर सकते है तो यह सब की विशे में detail में लिखा हुआ है I.C.E.I. के write-up में हला कि वही सब्द लिखा हुआ यह over the counter होता यह action spread होता इसमें एक party होती यह forward buyer इसमें एक party होती यह forward seller इसमें एक party होती है यह सब लिख लोगा मैं यहाँ ने लिख ठीक मेरा गाम है इस तरह से बरबाद तो नहीं कर सकता whether derivative electricity इस पर आ सकता है कि नहीं मुझे नहीं मालूँ पर मैंने का idea दे अब हमें क्या पढ़ना है यह तो बिल्कुली बेकार चीज़ दे रखा है पर क्योंकि है तो मैं आपको लाश्ट में derivative, mishaps और lesson मिसहप का मतलब दुरघटना derivative इसमें क्या सिखाया है आने के संभावना बहुत कम है और मैं आपका ज़्यादा समय भी नहीं लूँगा 10 मिनट के अंदर खतम करूँगा max 10 मिनट के लिए तो यह है क्या derivative, mishaps कुछ लोगों ने derivative से डरो कहा जा रहा है derivative का यूज सोच समझ के करो कुछ लोगों ने derivative का यूज किया ठीक और जबरदस्त दुरघटना हुई और बैंक रप्ठ हो उन लोगों के विसे में कहानिया दे रखा तीन स्टोरी है तीन कैसिस है बोलतो और उन कहानियों से क्या सीख मिली वो हो गया derivative उन कहानियों से क्या सीख ये क्या है कहानिया दुरघटना और उससे हम क्या सीखे और जो सीखे है उसका आगे आप एप्लाई करना सोच समझ के काम करना ये बताने की कोशिश किया है और तीन केसिस है एक है orange country cases case और एक है bearings banks case और एक है protector and gamble and Gibson greeting case और ये तो नाम भी याद नहीं हो गए नहीं करना है बस सीख तो समझ तो लोगी है कि मैंने कहता ना time बरबाद नहीं करूँगा सबसे पहले बात करूँगा orange country case कैलिफॉर्निया सर ये orange country case क्या चीज और इंज कंट्री जो है न वह एक municipality ठीक है सर और वहां जो पैसो के लेंदेन का काम देखता था उसका नाम था Robert Citron ठीक है सर तो orange country क्या है municipality और पैसो का लेंदेन का काम भाई साब जो देखता था Robert Citron उसको बड़ा चसका था डेरिविटिव में ट्रेडिंग का बहुत चसका था बैग्ग्राउंड नहीं था ट्रेडिंग का ले पर ट्रेडिंग करने ठीक है अब भाई साब उन्होंने क्या किया क्योंकि फंड को मैनेज करने का काम था Robert Citron उतना नौलेज नहीं था और वो डेरिविटिव में गया क्यों भाई पैसा आ रहा फंड आ रहा तो उसको ठीक जा रहा है उन्होंने डेरिविटिव मार्केट में एंटर किया और उन्होंने बांड्स पर बैटिंग करने श्टार्ट कर दी येल्ड करोंके माध्यम से सर ये कैसी होता है वो मैं नहीं करवा रहा हूँ बहुत लंबा चलिए टेरिविटिग रहा खुब कमाया या नाम था लाउंग पोजिशन शॉर्ट पोजिशन लाउंग पोजिशन जनरली लेता हुआ ये ये करोके माद्धिम से इसके अनलावा उनके बाद जितना फन्ट था इन्होंने लेवरेंस यूज किया मतलब और भी लोगों से पैसा उधार लेकर investment करना start कर दिया यह तो हद कर दिया तो यह कमाई खुब हो रहे थी और इन्होंने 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 bonds में पैसा लगाया over leverage, something's important है over leverage जितना खुद के पास था उससे double, 33 गोना ज़्यादा पैसा उठा लिया market से और bonds में लगाते गए लगाते गए, लगाते गए, bonds में पैसा लगाया वो एक बात भूल गया थे कि कहीं interest rate बढ़ा, तो bond price गिरेगा और वही हुआ 94 में interest rate बढ़ा और bond का price गिरा और bond का price गिरा तो orange country को जबरदस्त loss हुआ, dollar 1.5 billions का, 94 की बात और orange country bankrupt हो गई, और सर ये Robert Cetron इसको जेल हो गई इसे क्या सीखने को मिला इसे ये सीखने को मिला अगर आपको knowledge नहीं है अगर आपको knowledge नहीं है आपको idea नहीं है ट्रेडिंग में तो मत जाओ दूसरा, over-leverance वाला काम मत करो ठीक है एक ये था orange country ये आएगा, क्या सकता मैं बताऊँगा क्या सकता दूसरा था bearings bankis, पाकी सर और हमको और detail में पढ़ना है, और detail में पढ़ना तो आपकी जो ICAI का module है उसमें detail में कहा नहीं दे रखी, पूरी-पूरी completely पर इतना मैं पढ़ा नहीं सकता ठीक है हुद्दे की चीज यहां दिखा तर bearings banks case के आए है 95 में ये bank बिग गई इतना अच्छा चल रहा था business बहुत अच्छा चल रहा था जबरदस्त मुनाफ़ा भी कमा रही थी पर 95 में मालू है ये bank को किसी Dutch bank ने खरीदा और सिर्फ एक pound में खरीदा बरबाद कर दिया गया bank और उस person का नाम था Nicklisen Nicklisen Sir bank क्या करती थी क्या bank हाँ bank derivative product huge करती थी ये arbitrage करती थी ये bearings banks actual में काम करती थी इनका काम क्या होता था सर ये दो stock exchange को use करती थी Singapore stock exchange और Osaka market और उसमें arbitrage होता था और किसका arbitrage होता था Nicky 225 का future का इसमें करती क्या थे मेरी बात करती arbitrage समझे थी दो stock exchange है जहां सस्ता मिल रहा है वहां short position लेते थी और जहां mehaga वहां long position सस्ते में खरीद के mehaga में बेशते थे यही तो arbitrage होता ठीक है अच्छा खासा काम चल रहा था arbitrage है तो risk था ही नहीं पर एक भाई साब आया जिसका नाम है licklisal बोले आपको job दिया जाता ये वाला काम खा आप करो arbitrage उस भाई साब ने पता नहीं क्या arbitrage किया कैसे arbitrage किया उसको जबरदस्त लॉस हो गए जॉब पे था कौंसी बैंक बैरिंग्स बैंक उसके job पर था क्या नाम था निकलिसन उसको भी ये वाला काम दिया गया और इसको तो वह चाहता भी यही था कि चलो यार मैं करूँगा पर इसको loss होना start हुआ अब यार loss होना start हुआ तो इसको job से निकल देंगे इसको डर लगा तो इसने क्या किया उस loss को cover up करने के लिए भाई साब जब बढ़दस्त speculation start कर दिया कहां arbitrage और कहां speculation और speculation start किया तो यार profit भी हो रहा होगा loss भी हो और loss ही हो रहा होगा तो loss की वज़ा से क्या हुआ loss की वज़ा से अब ये परिशान करें तो क्या करें अब ये loss तो और बढ़ते जा रहा है तो जो office के लोग है बैक इस्टाप में जो back office में जो समालते office उन्होंने उनको influence कर दिया मिला लिया और loss को height कर दिया एक account है error जो error है उसको height करने के लिए एक account होता था 8885 time 8 थोड़ो वो काम काया नहीं है तो उन्होंने मिली भगस से अब दर इस्टाप के मिली भगस से वो जो loss हो रहा है उसको उन्होंने height कर दिया ठीक है और साथ में height ही नहीं किया profit भी show कर दिये कि देखो निकलेशन को profit हो रहा है इसको bonus भी मिला ठीक है सर अभी भी ठीक है loss हो रहा है तो loss तो आपने छुपा दिया ठीक है अब इसके अलावा क्या हो रहा यहां से बरबादी पुरी तरह से चलो हुई 95 से उस समय न rate of interest जापान का और सिंगापूर का सिंगापूर के बाद जापान का rate of interest इस्टैबलीज हो गया ना तो बढ़ड़ा था ना तो कम हो रहा अब निकलेशन को क्या लगा इससे ये लगा स्पेलिंग लेशन का आप देख ले ना एल इडबल एस लेशन प्राउंड नहीं ठीक अब क्या लगा काम की स्पेलिंग का छोड़ा काम की बात है ना तो rate of interest बढ़ रहा था ना तो कम हो रहा था इसको लगा कि यार जापान में rate of interest बढ़ेगा rate of interest बढ़ेगा पका तो इसका मतलब bond का price गिरेगा तो इस भाई साब ने बहुत सारा पैसा 95 की में बात कर रहा हूँ Japanese government bonds में short position ले लिए short position क्यों लिया होगा इसको मालूम है rate of interest बढ़ेगा क्योंकि अभी इस्टबलीज हूँ पता ने इसने क्या देखा तो बहुत स्पेकुलेशन करता हूँ rate of interest बढ़ेगा तो bond का price गिरेगा तो bond के price में short position ले लिया 95 में और किस्मत इतनी कराब है कि earthquake आ गया है जापान में earthquake की वज़ा से interest rate गिरा तो bond का price बढ़ा खिल खतम और फिर bearings bank bank रफ्ट हो गई और इसको dutch bank ने pound वा सर इस भाई साब का क्या हुए इस भाई साब के इसे में बाद में पढ़ ले न इसको भी jail हुई फिर jail से शूड़ गया फिर अभी भी जिन्दा है खेर भीया आपका काम आर्बिट्रेस का है तो आर्बिट्रेस करो आप speculation में मच जाओ दूसरा एक specific अगर आपका internal control खराब है आपने अपने दूसरे इस टाप को साथ में मिला लिया तो इसको भी ठीक करो तो बैक दो बात होगी एक orange country case औरेंज country case औरेंज country case का मैंने आपको दूसरा यह निकलेसन इन्होंने भी बरबात कर दिया और तीसरा मैं थोड़े जल्दी चलू हाँ सर आपने time बरबात कर दिया 20 minute हमारे 20 minute से जादा होगा है इसी topic की protector and gamble और Gibson greeting case और एक banker trust था जिसको हम BT बोलते हैं और इस banker trust के यह दोनों क्लाइंट थे 94 की बात कर दो यह दोनों क्लाइंट थे बाकि आप पढ़ दोगे और यह इन भाई सामने banker trust ने इन दोनों का पैसा fund manage करता था और fund manage मालूमें किस में करता था जबर्दस यह सब और इतना टेक्निकल था कि इन दोनों के समझ में आया नहीं पर फिर भी वह यूज कर रहा था उसने इस तरह से इनको समझा है इनको क्या समझ में आया पता नहीं लिवरे स्वैप तो ऐसे भी complicated है प्लोटिंग वर्सेस fix मतलब क्या रहा हो रहा होगा मैं बहुत ज्यादा बता नहीं सकता इन्होंने कहोगा हम आपको floating देंगे इन दोनों का दिया था यार इन्होंने इतना complicated हमको product दिया है यह हमारे समझ में नहीं आया इसे यही समझ में आया कि जू चीज समझ में आती है न derivative उसी में एंटर करो जब अर्दस्ति टाइम पस पीन केसे से चाहो तो पढ़ लेना चाहो तो छोड़ देना बहुत बड़ी story है वह story आप देख सकते हैं सवाल है कि इनसे सीखने को क्या मिला सीखने को यह मिला कि ऐसे ही derivative product खरीदे ठीक है जो understand आप समझ सकते हो कौन से केस सीखने को मिला अभी वाले सर कौन सक केस का नाम क्या था protectors and gamble and Gibson greeting के सर नाम याद नहीं रहता का तो चलेगा चलेगा तुसरा due diligence ज़रूरी है internal audit की में बात कर और प्रेजरी डिपार्टमेंट अगर profit center बना रहा हूँ याद थे हां सर डिव डिपार्टमेंट वाली बात हुए डिव डिव डिजिजन से जरूरी है दूसरा risk specify कीजिए risk limit को पोर्थ separation of front middle and back office याद है एक कौन सा केस था जिसमें तो मिली बगत हो गए थी हाँ सर याद है निक लेसन ने हाँ यह वाला बेरिंग्स बैंक केस और इसमें क्या था ट्रेजरी डिपार्टमेंट को आपने profit center बना लिया था और इंस कंट्री केस से सब सीखने को मिल ठीक है सर और अगर आप हैजर से speculators बन रहा है तो ensure हो जाईए कि आप हैजर से speculators तो नहीं बन रहा है या आर्वी ट्रेजर से speculators तो नहीं बन रहा है याद करो ऐसा कुछ किया था और आप stress ट्रीस करवाईए scenario analysis कीजिए simulation कीजिए शर ऐसा क्यों कि अर्थ को एक आया था जैपान में आस हम सूचे होते अगर ऐसा हो गया तो क्या है simulation आदेन ऐसा हो गया तो क्या रैंडम basis पे यह scenario analysis अगर यह हो गय तो क्या यह हो गया तो यह क्या यह तो जब वेदर डियरिवटीफ डियरिवटी डियरिवटीफ देरिव या आप हूंवग की है ऐख्षिवल मैं आईडिया करने आपको पड़ेगा मैं खुछ ने कर सकते हैं पर एक पहले का थेयरी है वो है आपका option grix इसके बाद डाल रहा हूं वो फ्लीज देख लेना पतलब से तेयरी तीन पार्ट में करवा दिया फर्स्ट option मैंने एक्जॉक्टी option करवाए था दूसरा ये electricity ये करवाए हूं और तीसरा option grix नया amendment नहीं है पहले का है वो मैं अप्लोड कर रहा हूं वो देख नहीं थेंक्यू अब इसके बाद क्या करने वाले इसके बाद मैं business valuation का theory करवाँ वाद एट से शतम का और security analysis भी बोला जा रहा है तो वो भी करवा देता हूं security analysis का theory नया कुछ नहीं सब old है तो पर ठीक है वो मैं upload कर देता हूं ओके थेंक्यू आजे good morning एक topic बचा था amendment वाला theory इससरा नाम क्या है उसका उसका नाम है business valuation और अगर मैं इसको corporate valuation बोल दूँ तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं business valuation पहलर चेंज कर लूँ किया ओके business value corporate valuation में क्या होता था पहले discuss करें sir हम firm का value निकालते थे और firm का value में हम लोग क्या निकालते थे sir हम FCFF approach चलता था या इसको आप discounted cash flow technique यूच करते थे future में जो cash flow आएगा उसका present value हाँ sir ठीक है और last में terminal value भी होता था terminal value समझ रहे हो ना हाँ sir पाच साल तक growth और उसके बाद second stage yes stage one stage two ऐसा कुछ करते थे थे हम ठीक है sir तो वो तो as it is है वो corporate valuation हो चाहे business valuation है जो पढ़ा वो पढ़ लिया है वो numerical part था अब यहार business valuation में कुछ addition है और वो addition discuss करने वाला हो खास बात यह है कि एक भी question नहीं है I.C.A.I. ने question नहीं डाला लेकिन formula बहुत सारे है तो वो एक डर है कि यह ठीक है formula दिया है तो हो सकता है कि उन formula की क्यों मैं आपका time बरबात करूं मैं जानता हूं कि वो question नहीं आए कौन सा question आएगा कुछ नहीं कह सकते और question आएगा की नहीं आएगा इस बात की भी कोई certainty नहीं है इट मेंस हमारा जो नया AFA module है उसमें question नहीं डला हुआ सर्फ पास्ट में था क्या पास्ट में भी ये topic था ही नहीं अगर पास्ट में होता तो मैं पास्ट का माफा चलता था SFM चलता था उसका question उठा कर डाल देता लेकिन तब ये topic था ही नहीं जैसे capital वेस्टिंग में हमने पुराने question भी किया है लेकिन यहाँ ऐसी संभावना नहीं है बिल्कुल है तो इसमें इस topic में मैं आपका ज्यादा समय बरबाद नहीं करूँगा इसमें addition क्या हुआ सर FCFF approach था यस comparable और chop shop approach था वो सब हमने कर चुका है अब जो addition हुआ addition का मैंने pdf आपको दिया है addition इतना हुआ है दिख रहा है आपके सब सर क्या क्या करना है हमें हमें करना है value of distress company distress company मतलब नाम से लग रहा है distress तर FC company जो बरबाद हो चुकी है ऐसी company जिसका sales well का ठिकाना नहीं है yes it means मैं आपसे क्या कहना चाहता हूँ समझने का कुछ company होती है जो initial level पर होती है जहां यह हुआ आपकी company यहां हुआ इस्टार्ट अप इस्टार्ट अप के बाद होता है growth growth फिर हो जाता stable और stable के बाद यहां से क्या हो जाता है decline हम जो company के विसे में valuation पढ़े ना वो growth वाली company थी जिसमें लिखा रहता था कि 10% का growth होगा perpetual वो वाली company अब ऐसी company है जिसमें declining company declining company मतलब एक ना एक समय के बाद declining चालू होता है तो कौनसी company बोल रहा हूं sir debt बहुत सारा है fixed cost जादा है और debt का repayment करने में बड़ी मुश्किल हो रही है ऐसी company को बोला जाता है ऐसी company जो decline हो रही है और जिसका में financial leverage जादा है operating leverage जादा है मैं technical सब्सक्राइब यूज कर रहा हूं it means ऐसी company को मैं नाम दे रहा हूं distress company ठीक है और sir जो company अभी start हो रही है उसको बोलते startup हमने इसका valuation पढ़ा और इसके बड़े सारे question किया ऐसी company जो growth है ठीक है पर हमने ऐसी company अभी discussion करना है sir इसका valuation कैसे करें declining company या sorry distress company और sir startup का valuation कैसे करेंगे यह दोनों topic है और इस दोनों topic के बड़े सारी methods है valuation करने की ठीक है तो हमें जो पढ़ना है वो valuation पढ़ना एक तो distress company का ठीक है जो company बुड़ी हो चुक्क है जिसमें debt बहुत ज़्यादा है हम interest देने की स्थिती में नहीं है हम fixed cost को देने की स्थिती में नहीं है उसका valuation कैसे करें दूसरा startup का valuation कैसे करें startup यह तो बड़ा काम की चीज़ है भाई startup ठीक है सर इसके अलावा digital platform का valuation कैसे किया जाएगा सर digital platform का मतलब youtube अच्छा अगर हम कुछ digital platform बना रहा है चाहे youtube हो गया था वो तो अल्रडी बना हुआ है सर facebook okay whatsapp okay amazon खीक है तो इनका भी तो valuation किया जाता है उसमें तो कुछ real assets real estate या real assets तो बहुत कम होती physical assets इसका valuation कैसे किया जाता होगा यह पढ़ना है सर cfm का भी valuation होता है क्या हाँ सर वो कैसे करना है और कुछ impact ECESG का सर ESG मतलब environment social governance नाम सुना होगा उसका impact valuation पे क्या पढ़ता है यह total theory है अलका सा discussion करूंगा इसमें भी कुछ नहीं है जो time लगेगा वो distress company में और इस ट्रकों की formula इसमें दिये है यह तो simple simple pure theory है इसमें ज्यादा मुझे समझाना नहीं पढ़ेगा ठीक है सर अब बात किसी करेंगे सर बात करेंगे distress company सबसे पहले one by one काम करेंगे धीरे धीरे काम करेंगे distress company distress company के साथ समस्या क्या है सर FCFF distress company मतलब firm bankrupt नहीं हो गई firm चल रही है अब बुरी स्थिती में है तो क्या सर बुरी स्थिती में तो क्या इसको हम बंद कर दे क्या इसकी कोई value नहीं है नई भाई value है तो सर इसका valuation कैसे करेंगे तो उसका valuation भी होता है आप क्या ऐसी company को खरीद होगे खरीद सकते है भई जो company decline हो रही है अब मेरे मन में आयता है चलो न यार उसको खरीद के कुछ अच्छा काम किया जाए तो इसका valuation करना चाहता हूं तो valuation करने के तरीके सर FCFF अप्रोच नहीं लगा सकते हैं उसकी वज़ा सुनना हुआ वज़ा सुनना FCFF FCFF अप्रोच में क्या करते थे discounting cash flow techniques सर उसमें न cash flow होता था yes cash flow FCFF बोलते थे और लाश्ट में होता था terminal value और उसको क्या करते थे discount तो आता था value of firm इसमें से minus कर दे थे value of debt इसको enterprise value of firm को enterprise value भी बोलते बहुत सारे बच्चे बोलते सर enterprise value तो अपने नहीं करवाया ऐसा value of firm ही enterprise value होता है उसमें से debt minus कर देंगे तो यहां क्या जाएगा value of equity तो value of firm का valuation ऐसे करते थे FCFF approach से अब दिक्कत क्या है यह distress company, decline company जिसमें पैसा generate नहीं हो रहा तो सर cash flow क्या होगा हो सकता है कि minus में हो cash flow negative और negative हो जब इसका value निकाल रहा हो तो value of firm भी तो negative हाजाएगी एक समस्य आई है आप अगर cash flow लेते हो तो cash flow आपको negative लेना पड़ेगा ठीक किसा और cash flow negative क्योंकि यह company decline हो रही है तो यार फिर तो value of firm negative हाएगी business के value negative बड़ी मुस्किल की बात है दूसरा सरा हम price earning model के हिसाब से कर सकते है price earning उसके लिए EPS चाहिए और EPS कमा रही होगी कि नहीं तो फिर value negative हाजाएगी EPS negative हो सकता तो यह सब model नहीं चलेगा जो पढ़ चुके है तो कौन सा कौन सा model अब समझ रहा हूँ start कर रहे theory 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 के जैसे कोशिश कर रहा हूँ कि आपको समझा दू सारी theory एक साथ तो valuation of distress company में उन्होंने क्या बताया पहले उसने introduction दिया है कि यार इस company में बहुत सारा debt है और operating expenses भी payment नहीं कर पा रही है ठीक है और difficulty है paying किसमे creditors या obligation जो है creditors को देना है वो दे नहीं पा रहे है बाकी सब आप पढ़ लोगे काम की चीज़ मैं पकाच्छे से discuss करूँ default हो चुका है किसका debt का या ऐसा लग रहा है कि default हो सकता है तो ऐसी company को distress company बोला है उन्होंने ठीक है सर यहां तक हमको बात समझे आगे आगे लिखा है अगर कोई company debt का payment नहीं कर पा रही इसका मतलब यह नहीं है कि वो worthless है उसकी कुछ ना कुछ तो value है आप उसे 0 या minus नहीं मान सकते ओके अब वो यह बतानी कि यहां कोशिश की कर रहा है कि यह हम discounted cash flow technique यूज नहीं कर सकते इसके valuation के लिए उसकी दो वज़ा एक तो terminal value कैसे निकालो के problem है terminal value समझे रहो ना पाथ साल बाद या आठ साल बाद perpetual growth होतो लगेगा नहीं तो terminal value में दिक्कत है क्योंकि आप क्या लेते थे infinite life लेते थे perpetual cash flow वह आप assume ही नहीं कर सकते हैं perpetual cash flow कैसे हाँ सरयाद है perpetual cash flow मतलब देखो एक सल, दो सल, तीन साल, पास सल तक वो abnormal growth देता था और पास सल बाद perpetual growth देता था तो उससे हम terminal value निकालते थे यहाँ कैसे निकलेगे terminal value company decline हो रही है तो फिर कैसे terminal यह दिक्कत थी ओके तो मतलब यार cash flow का estimation लगाना बहुत मुस्किल है और इसकी वज़ा से अगर मैं DCF को follow करूँ तो बहुले negative आ सकता है value of firm एक problem क्या है एक problem उन्होंने बताया cash flow मतलब अगर बैटे बैटे यह लिखना पड़ेगा लिखना पड़ेगा थियरी है जहलना पड़ेगा आपको पहला point क्यों नहीं कर सकते discounted cash flow technique यूच उसकी एक वज़ा उन्होंने बताया terminal value का क्या करोगे कहां से लाओगे यह note कर ले ना पहले point में उसने terminal value की बात की सर दूसरे point में उन्होंने का cash flow को कैसे estimate करोगे ठीक है और सर तीसरे point में उन्होंने बात किया discounting rate किसका लोगे discounting discounting rate discounting rate किसका लेंगे चलो cash flow भी मालूम है चलो terminal value भी आपने निकाल लिया जुकारद करोगे discounting किससे गरोगे क्योंकि discounting करते समय हम यह देखते थे कि ऐसी कोई दूसरी company है अगर ऐसी ही कोई दूसरी company है तो उस rate से हम discounting कर लेते थे पर यार अब आपको क्या करना पड़ेगा आपको ऐसी company ढूड़ना पड़ेगा similar company जो declining है और उसके discounting rates से इसको discounting करोगे सवाल ही पैदा नहीं होते तो यह सब problem था तो फिर methods आई बोले नहीं नहीं इसकी कुछ methods है किसके distress company की value निकाल ठीक है और methods कितनी है methods चार methods है अब practical चलूँ होगा मैं example के through discuss करने जा रहा हूँ मुझे नहीं मालूम question आएगा की नहीं आएगा पर please theory यहाँ इस point में theory important नहीं है example के through discuss करूँगा इन्होंने distress company के valuation के चार methods लिकिए पहला DCF valuation plus distress value सर डीसीएफ के लिए तो आपने मना किया था न रुख जाओ रुख जाओ बतारा दूसरा modified discounted cash flow valuation तीसरा adjusted present value model adjusted APV model सर APV capital listing में है हाँ question नहीं दिया है question हलाकि मैंने करवाया हूगा और चोहता कौन सा relative valuation okay one by one discuss कर रहा है हम लोग total मिलागर कितनी methods है चार तो सबसे पहले बात करेंगे किसका DCF valuation and distress value this is most important मुझे लगता है कि अगर हुआ तो यहां से question आ सकता है यह important है और बाकी तो तीन method से चांस नहीं है relative यहां से भी आ सकता है यह भी important है मैंने example set किया है जिस हिसाब से formula दिया उस हिसाब से एक बाड़ देखे example के थो समझते है पहले example कर रहा है और उसके बाद मैं formula आपको discuss कर रहा हूँगा यहां से देखो example मैं क्या मैं बात कर रहा हूँ DCF valuation plus distress value यह मैंने company दे रखा distress company का balance sheet दे रखा share capital है 15 लाग का 10% debt है 25 लाग का 25 लाग का debt इसके लाव current liability है 3 लाग का assets है profit and loss account का debit balance है 5 लाग रुक है discounted value of equity 12 लाग मतलब मतलब समझाओ सर समझाओ सर समझाओ सर समझा रहा हूँ हम क्या करने वाले प्लीज हम कह रहा है कि ये company कौन सी है सर ये है distress company क्या इसमें discounted cash flow technique लग पाईगी कि नहीं लग पाईगी कौन सा sector है ये cement industry है cement company तो सर आप एक दूसरा cement company ढूंडिये क्यों क्या ये भी मुझे distress वाला देखना बले distress वाला मत देखो आप ऐसी company देखो जो declining company नहीं है मतलब normal company ये company में debt जादा है interest का payment नहीं कर पाई रहे बड़ी सारी समस्य अब ले इस company इसका valuation मत करो अभी इस company का valuation बाद में करेंगे cement जैसी और एक similar industry देखो जो declining company नहीं जो distress company नहीं है और उसका valuation कीजिए कौनसी approach से FCFF approach से value of firm निकालिए उसमें से value of debt minus कर दीजिए तो जो आएगा वो आएगा value of equity value of equity किसका आया इसका जो declining नहीं है हमें valuation करना इसका लेकिन हमने ऐसी company का value निकाला जो declining नहीं है जो distress नहीं है normal company और सर इसका valuation कितना आया इसका valuation आया मान लो 12,00,00 रुपए ठीक है 12,00,00 रुपए आ गया है कोई दिक्कत की वार नई सर अब क्या करना भी या अब ये भी बता दो अब बोले अगर हम इस balance sheet में net asset net asset मतलब समझ रहे हो ना asset minus ये या फिर ये equity बेचे 15-5,00,00,00 बेचेंगे तो कितने का भी केगा अगर हम एक अनुमान लगा रहे है कि आज इस company को बेच दिया जाए तो हमें कितना मिलेगा हमें मिलेगा सिर्फ 20% of book value ये दिया रहेगा कि दिया रहेगा 20% of book value मतलब सर 10,00,00,00 कितना मिलेगा दो लाख ठीक पतलब सर इस company की value दो लाख है क्या नहीं दो लाख नहीं अभी सुनना देहां से मैंने क्या क्या किया मैंने दो काम किया एक तो similar company की मेले value निकाला 12 लाख कौन सी approach से DCA approach से ठीक है सर और उसके अलावा मैंने एक distress value निकाला सर distress value क्या है distress value का मतलब अगर आज इसको बेचे सर 10 लाख मिलेगा नहीं कोशन में लिखा कि 20% of book value है distress value तो मैंने distress sell value of equity बोलते distress sell value of equity निकाला 2 लाख book value का 20% ठीक है book value के अलावा और भी कुछ हो सकता question मैं बतायागा वैसे अब क्या करना है अब बुले आप एक काम करो probability निकाली है cumulative probability क्या लगता है company कितने साल चलने वाली है 5 साल तो बुले आप probability निकाली है distress की probability ये भगवान ये क्या चीज़ है मान लो क्या probability है कि जो company है वो distress probability सब probability निकल सकते है कि फैल होनी की probability, ऐसे बुलतू हूँ, फैल होनी की probability है 35%, सरी कैसे निकलेगा, बताओं, बताओं, सर फैल होनी की probability है 35%, तो बस हो गया, दो लाक, डिस्ट्रेस वैल्यू है, तो दो लाक को multiply कर दो 35% से, और बारा लाक को multiply कर दो 65% से, कमपनी success हो सकती, इस बात की probability है, ऐसा नहीं की company बरबादी हो रही है, महलोग company आज बंद कर दिया जाए, तो दो लाक रुपा तो मिलेगा, पर इस बात की probability क्या है, की company फैल हो जाए, की 35%, तो सर बारा लाक, अगर success होती है, तो success की probability कितनी, 65% तो बारा लाक, आब निकाल लेत 35% probability से multiply कर देंगे तो जो आएगा वो आएगा value of distress company मतलब सर अजीब सी बात है बिटेन मैंने कहा ना बहुत clarity के साथ नहीं मैं तो example के थूँ समझाने के कोशिश कर रहा हूँ मैं रताओंगा कि IC AI ने क्या लिखा ओके सर ये probability है क्या है क्या वो मैं समझा रहा हूँ मालो एक company चलेगी पाथ साल एक दो तीन चार आने वाले पाथ साल चलेगी क्या लगता है कि पहले साल में क्या probability कि पहले साल कम में company बंद हो जाएगी सर पॉइंट जीरो एट पॉइंट जीरो एट क्या probability कि दूसरे साल भी company बंद हो सकती है इस तरह से पाथ साल की probability का joint probability निकाल लेगी वो आपको पता है खेर ये दिया रहेगा तो जिन्दा वाली बात नहीं है इटमेस probability दिया रहेगा क्या नाम दिया मैंने humility probability of distress और ICI probability of distress लिखता कोई दिक्कत की बात नहीं तो अब देखो मैंने काम किया formula दिया है ICI ने और ICI का formula के लिए ये सब कहानी बताया उन्हेंने का value of equity ऐसे निकाला जाएगा BCF value of equity सर वो तो हमने निकाला था value of debt minus करने की बात value of equity कितना आया था 12 ला 1 minus probability of distress मतलब 65% हाँ सर 65 लिख दीजी और सर distress cell value of equity distress cell value कितना निकाला था मैंने 2 लाग उसको मैंने कितने से multiply कर दिया 35% value of distress कितना आया value of equity कितना आया 8 लाग पचाशा था सर और question करवा होगे और concept करवा होगे भाई amendment है कुछ और clarity के साथ नहीं है तो जो करवा रहा हूँ वो theory करवा रहा हूँ numerical नहीं करवा रहा हूँ बस वो theory ये formula आपको समझ में जाए इसकी मैं कोशिश कर रहा हूँ देखे पहला method था DCF valuation plus distress value DCF valuation plus distress value तो क्या बोल रहा है possibility that there will be fell before it reach stable growth fell होने की क्या probability हो रहा है ओके बाकी तो पढ़ दोगे मैं सीधा-सीधा यहाँ formula की बात कर रहा हूँ इतना सारा मैं अब discuss नहीं कर सकता आपके पास भी समय कम है 21 minutes इसी में निकल गया है तो बहुले सबसे पहले क्या करो सबसे पहले मानो कि ये going concern है हाला कि ये बंद भी हो सकती बुले कि going concern और उसके सबसे expected cash flow को लेकर आप DCF approach पहला क्या लगाना है DCF approach से क्या निकालोगे value of equity फिर probability of distress निकालोगे हाला कि probability of distress दिया रहेगा और सब्द क्या लिखा over lifetime of DCF analysis जितने साल के लिए आप DCF analysis कर रहा है हमें उस period तक probability of distress निकालना probability of distress दिया रहेगा मतलब सर क्यूमिलिटी probability probability of distress निकाल गए है उसके बाद estimate the distress cell value निकाली है और वो percentage किसका होगा generally book value जो book value होगे उसका कितना percentage में sell कर देगे या फिर DCF value आएगा उसका percentage दिया रहेगा वो जो भी दिया रहेगा distress value भी आपको दिया रहेगा बस और फिर formula लगा लो और formula देखो उन्होंने क्या बता है value of equity is equal to DCF value of equity 1 minus probability plus distress cell value into probability of distress खेरी आएगा क्या मैं आलूम नहीं बहुत सारा डलाड रिवटी मैं भी करवाया हूँ तो मुझे नहीं आलो मैं अपने रिवटी की पूरी करहूँ मैं amendment business valuation में जादा amendment है तो मैं करवा रहा हूँ ठीक है तो यह कौनसा method था तर यह था हमारा distress value नहीं क्या था DCF valuation plus distress value plus distress value तूसरा और method adjusted present value method हला कि adjusted present value capital budgeting का हिस्सा वहाँ एक paragraph दिया वहाँ भी question नहीं दिया पर CA inter के question मैंने बुक में डाल रहा है सायद वो करवाया होगा या करवा दूँगा ठीक है ओके सर सर एजिस्टेट प्रेजेंट वैल्य मेथड क्या है तर देखते है आपको थोड़ा सा MM याद है क्या अगर आपको मैंने capital investing में नहीं भी करवाया है या भी करवाऊंगा उससे पहले ये तो समझाना पड़ेगा सर एक MM model होता था जिसको याद है वाई capital structure theory of MM model वाला था ना उसमें क्या करते थे सर उसमें हम value of firm levered निकालते थे मतलब ऐसी firm जिसमें debt है जिसमें debt है तो हम कहते थे पहले हम value of firm ये मान के निकालेंगे कि debt नहीं है unlevered और फिर debt की वज़ा से जो tax savings होगा उसको add करेंगे क्योंकि debt की वज़ा से firm का value बढ़ जाता है पहले हम क्या मान के चल रहा है कि ये unlevered है debt है ही नहीं इस हिसाब से हम firm का value निकाल लेते थे और फिर debt की वज़ा से tax savings होता था तो debt into tax करते थे अगर याद नहीं है तो c enter का mm मेरे डला होगा यूट्यूब मेरे तो आप देख सकते हो मैं यहाँ c enter नहीं बढ़ा सकता especially theory में तो नहीं बढ़ा सकता तो बहुले ऐसे यहाँ भी करो बहुले पहले आप value from unlevered निकालो unlevered का मतलब debt है ही नहीं है मतलब सर dcf value से yes dcf approach से मतलब सर जैसे पहले किया था मतलब यह आया था सिर बारा लाक यह वाला value निकालना हाँ यह आ गया था हमारा बारा लाक मान के चल रहा हूँ कि इस cementry industry में debt नहीं है अब क्या आपके यहाँ debt है बहुले हाँ तो debt को किस से multiply कर दो tax से tax savings होगी ओके बस इसमें और एक चीज है bankrupt होने का tax savings तो है लेकिन bankrupt हो सकती है तो bankrupt की cost भी लेना पड़ेगा bankrupt होने का क्या cost है expected cost तर यह एक नहीं चीज है और उन्होंने का bankrupt होने का cost क्या पड़ेगा तो उन्होंने का expected bankruptcy cost दे रखा है और वो ले वो ऐसे निकलेगा अब सुनो धियां से कैसे निकलेगा उन्होंने का value of firm जो unlevered था मतलब 12 लाक जिसमें debt नहीं था उसका अपने DCF यह सरड DCF से है हमने DCF से value निकाला यस उसमें से distress sell value minus कर दिया मतलब सर यहां company बंध हो जाएगी और यहां company चलते रहे इन दोनों के बीच का difference loss कितने का हो सकता और multiply कर किसे कर देंगा loss होने की probability अपने कितना निकाला था सर बारा लक ठीक है 10% debt है 25 लाक और tax कर रहे थाड़ी पर distress sell value of equity दो लाक है और probability of distress दिया 35% आपको firm value निकालना सबसे पहले कौन से model से adjusted present value से तो पहले मुझे value of firm unlevered चाहिए जिसमें debt नहीं है ये मानकर value निकाला होगा तो वह है 12 लक पहले तो ये है 12 लक बारा लक अब debt into तो अब debt पे tax saving होगा येस तो 25 लक का tax का rate कितना दिया है यहाँ थोड़ा सा गरबड़ हुआ है यहाँ मैंने 25 लक इंटू कितना version लेना है 30 version ले ओके सरो परक पड़ेगा 25 लक इंटू 30 परशन माइनस 3 लक पचास जार प्लस तो 16 लेकर ठीक है ये बारा पहले पहले bankruptcy cost निकाल देते हैं फिर सोसते क्या करना फिर यहाँ पर आ जाओंगा सर अगर मैं DCF से करूँ DCF valuation करूँ तो 12 लक है अगर ये continue चलती है तो 12 लक है अगर बेज देते हैं तो 2 लक रुपे की मतलब सर लॉस कितने का हो रहा है लॉस हो रहा है सर 10 लक का और इस लॉस होने की probability कितनी है 35 परशन तो उस हिसाब से मुझा expected bankruptcy cost कितना सर expected loss हो सकता है 3 लक पचास जार ठीक है अब मैंने कहा कि अब हमको expected bankruptcy cost निकल गए 3 लक पचास जार अब देखते 12 लक वैल्योफ फर्म अनलीवर्ट डेट इन्टु टेक्स अब वैल्योफ फर्म निकाल लेते हैं पिछले बार यहा मैंने गलती से 10 परशन लिखा हूं आप चेक कर लें तो 25 लाग इन्टु 30 परशन माइनस 3 लाग पचास जार प्लस 12 लाग उसर यह 16 लाग आ रही है एक है एपी भी क्या कहता है अक्चुर में एपी भी कहता भी यह फाइनेंस जो है उसको अलग और इन्वेस्टमेंट कॉस्ट को अलग करना है अलग कि यह इंटरिम मैं क्यों कोई बात उन्होंने किया बोले फर्म की वैल्यू कैसे निकालोगे बोले अनलीवर्ड फर्म की वैल्यू ले लेना लस टेक्स बैनिफिट और डेट्स ले लेना ठीक है और एक्सपेक्टेड बैंकरप्सी कॉस्ट ले लेना अब सवाल है कि एक्सपेक्टेड यह सर यह कहां का लिखा हुआ है I.C.E.I. आपके A.F.M. मॉडूल में यह सब फॉर्मल है और सर एक्सपेक्टेड बैंकर अपसी कॉष्ट कैसे लेना है बुले अनलीवर्ड फॉम का वैल्यू लेना उसमें से डिस्ट्रेस सेल वैल्यू माइनस कर देना इंटू प्रॉबाइबलिटी और डिस्ट्रेस कर लेना मतलब यह से लगबग लॉस हो गया और लॉस की प्रॉबाइबलिटी हो गया कितने मैथेड पढ़ लिए हम लों को ने दो मैं थेयरी पढ़ा रहा हूँ सीरियसली बता रहा हूँ मैं थेयरी ही पढ़ा रहा हूँ मैं नियूमेरिकल नहीं करवा रहा हूँ पर थेयरी ऐसे पढ़ा दो कि यह कम से कम यह थोड़ा बहुत आइडिया तो हो जाए कि है क्या करके बाकी सुनो इसके अंदर का पढ़ने का आपका काम है चले जी आगे सर इस पे कोई question नहीं है ना भाई नहीं है हुता ना तो मैं सबसे पहले में कर वा था ओके तो दू method होगी एक DCA प्लस DCA प्लस distress value और दूसरा एजिस्टेट ट्रेजिंट वाली ठीक है ये एक्जामपल भी कर लिए 16 लाख हां सहीं तो ये तो ठीक आगे modified discounted cash flow valuation इससे question नहीं आ सकता और आएगा तो है नहीं है बस इसमें एक ही बात है जैसे DCF valuation में हम क्या करते थे सब probability से वो जो value निकलता था ना उसको probability से multiply करते थे कौन सा probability यहां यह नहीं करते यहां जो expected cash flow आता है expected cash flow कौन सा वाला लेना है ऐसी firm जो distress नहीं है उसका expected cash flow ले लीजिए और बोले इसको क्यों discounting कर रहे है इसी को probability से multiply कर दीजिए probability of distress हर साल का और अब क्या कर दीजिए उसको discounting कर बस और कुछ नहीं है मतलब सब cash flow जो आएगा उसको one minus probability of distress करोगे हां मतलब यहां one minus probability क्योंकि DCF value निकाल रहा है ना one minus probability of distress करोगे success होने के क्या chance है और जो success होने का chance है उसको आप discounting कर लीजिए मतलब यहां cash flow को करेंगे हां जी ओके बाकी बोला unlimited beta लेना है आपको मतलब के यह यूज़ करना है debt हटा देना है क्याप probability of distress कर रहा है ठीक है sir इसका होगे ने कोई question भी नहीं करवाया बस आप यह करना कि जो cash flow उसमें success होने के chance लेकर multiply discounting कर देना answer यह उतना important है relative valuation लाश्ट चार है भाई चार please theory लिखने के एक काम आएगा पहला क्या बोला था पहला हम क्या कर रहा है वैसे पहला हम यह कर रहा है हम valuation कर रहा है distress company का ठीक है उसमें पहले DCF plus distress value of equity पहला दूसरा APV method दूसरा modified cash flow success वाला cash flow निकालेंगे एन चोहता एन लाश्ट relative valuation या market value relative valuation क्या है कुछ नहीं है relative valuation relative valuation relative valuation मैंने करवाया हूँ पर फिर भी समझ लो दो company है sir एक किये और एक किये suppose हम price और इंगरिशन दोनो एक वराबर है इसका हम को EPS मालूम है और इसका भी EPS भी मालूम है MPS भी मालूम है इसकी value भी मालूम है मतलब sir price earning ratio इसके price earning ratio को इसमें मैं huge कर लेता हूँ और value निकलूँगा simple market value निकलना होता है कि यार इसका जो market value होगा उसी को compare करके मैं इसका market value निकलूँगा एक ratio निकलूँगा इसको use करके इस company का कोई ratio निकलूँगा example के तौर पर price earning ratio और उसको use करूँगा फिर problem क्या है मालूम है distress company में distress company में EPS है ही नहीं है फिर क्या करोगे problem तो यह है नहीं तो फिर सब कोई और ratio use करेंगे कि comparison करके yes example के तौर पर मैंने interest minus करने से पहले का उठाया है क्योंकि interest minus करूँगा तो हो सकता negative होए जाया मतलब सब मैंने EBIT EBIT मतलब earning before interest tax or depreciation वगेरे से पहले का कितना पासो लाक दूसरी company का इस company का नहीं और उसका value of firm देखा तो कितना 1000 उसका तो पता होगा किसी भी approach से किया होगा नए DCI app approach से किया होगा जैसी भी होगा market value निकाला और फिर मैंने एक ratio निकाला क्या निकाला value of firm to EBIT तो यह आ गया है two times क्या मुझको इसका EBIT पता है हाँ इसका पासो होगा तो इसका कम होना चाहिए क्योंकि interest firm है तो मैंने का कि यार इसका EBIT पता है तो इसको यार इसको उठा कर वैसे तो मैं two ले सकता हूँ पर बोले इसमें थोड़ा से adjust कर लेना क्योंकि इस ratio में adjust करना और इसको कमी होगा सर कितना adjust करना पड़ेगा वो नहीं बताया है बोले 1.25 है यह बताएगा 1.50 यह अच्छी है comparative इससे comparison करना ratio निकालेंगे बस ratio में थोड़ा सा change करोगे और यहां से multiply करोगे EBIT तो यहां भी पता होगा हमको relative valuation multiple as revenue revenue and EBIT revenue भी ले सकते हैं sales भी ले सकते हैं EBIT भी ले सकते हैं मैंने EBIT एक example के तौर are used most more popular measure to value distress firm than healthy firm because multiple such as price earning ratio या price to book value etc. cannot be even be used for a distress firm use नहीं कर सकते हैं उसकी वज़ा मैंने बता लिए ठीक है और यह मैंने example के तौर पे 2 ताइम और 1.25 ताइम वही बाला ले लिया है ठीक है this is value of distress company distress company का valuation खताम हो गया भगवान करे आपको याद रहे यह चारो method exam में theory आएगा तो आप लिखने की स्थिती में हो बस मैं यहीं भगवान से प्रात्ना करें okay हम क्या कर रहे थे क्योंकि मैंने कोई example मैंने फॉर्मूले से ही example बना कर रख दिया है तो पहला था DCF valuation प्लस distress value मान के चलो कि debt नहीं है ठीक है प्लस tax saving on debt ले लेंगे ठीक है पर minus expected bankruptcy cost minus करेंगे और expected bankruptcy cost कैसे निकलेगा sir expected bankruptcy cost कैसे निकलेगा sir value of firm unlevered minus minus distress value of equity और जो भी loss होने वाला है उसका probability of distress से multiply कर देंगे relative valuation सबसे आसान है similar firm का ibda यह sales to value of firm to ibda ले लेतेंगे यह value of firm to क्या बोल रहा है sales ले लेंगे और उसको यह apply कर देंगे उस ratio कर नहीं करेंगे उसमें थोड़ा से कम ज्यादा करेंगे ज्यादा तो नहीं कम ही करेंगे चले आगे यस अब बात क्या करेंगे valuation of startup वह भी अच्छा है ठीक है valuation अब startup करने जा रहा है यह relative valuation को market value method भी बोलते है please है न तो उसका focus करना याद रखना market value बोले यह relative valuation बोले बाते की अब बात किसकी हो रही है sir valuation of startup तो sir उसमें FCFF approach लगा सकते है important तो यह है यही तो है earning approach FCFF approach यह नहीं लगा सकते यह right up कहां का यह भी ICEI का है तो मैं पूरा की पूरे एक एक सब्द ICEI का लेकर ही बढ़ा रहा हूँ ठीक है तो sir startup का valuation करना है तो यार FCFF approach लगा लो ना दिक्कत क्या है दिक्कत कुछ नहीं है दिक्कत यह है कि भई startup कितने साल चलेगा चलेगा कि नहीं चलेगा उसका पैसा cash flow कहां अभी कहां पता लगता है startup में कहां से revenue generate हो जाता है ठीकत यह कि इसके earning का ठीकाना नहीं है तो आप startup का future तो देखनी पाते है ठीक है तो यह वाला method लग ही नहीं सकता earning या cash flow तो सर और एक है ना DCF valuation assets minus liability करके भी तो निकाल सकते ना startup पे assets कहां से liability कहां से भी तो start ही हुआ या तो बेकार की मात है यह भी नहीं लग सकता जैसे liquidation के समय करते ना assets को base देंगे माइनस कर देंगे liability तो जो आएगा वह value of firm होगा बोले यह भी नहीं लग सकता ठीक है सर sir market value approach लगा सकते कि market value approach या वह comparable market value को क्या नाम देते हैं comparable comparable approach नहीं लगा सकते भी या अगर comparable होता तो आप startup करते हैं कैसे बड़ी बात है ना आप तो नया idea है आपको और आप देख रहे हैं comparison करके ऐसा कोई idea पहले से था कि अगर पहले से था तो फिर नया कहां से हो गया कैसे comparison बहुत मुस्किल है इसके startup का compare ढूँना ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ कि मिल नहीं सकता पर मुस्किल है या नया idea आपके पास है और पहले से वह idea market में तो ऐसे कैसे होगा तो यह comparable company अवेलिबल नहीं होगी उसमें कुछ specific parameter होगी तो यह तीनों ही model ठीक है sir और startup में और क्या दिक्कत होती है बहुत बड़ी सारी दिक्कत होती है बुले हम कैसे बोल सकते हैं कि जो cash flow है वो constant ही रहेगा बिलकुल यह सब कहानी पढ़ोगे आप और कोई historical data available नहीं होता तो आप startup का valuation कैसे करो यह सब सारी कहानिया मैं नहीं पढ़ाने वाला हू मैं वही चीज पढ़ाने वाला हूँ इसमें जो technical है ठीक है sir तो इसका valuation की यह पढ़ लोगे इसके valuation की अच्छा यह उन्होंने बताए जो मैंने बोला था ना कि income approach क्यों नहीं लगा सकते हैं क्योंकि positive cash flow नहीं आता इस startup में सुरू में positive cash flow नहीं आता दिक्कत होती है asset approach नहीं लगा सकते हैं क्यों क्योंकि assets available नहीं होती इस startup में negligence assets होती है यह बता रहा है कि इन methods को क्यों यूज नहीं किया जा सकता सर इसमें valuation का method नहीं है कि है ना या numerical part है वो में करवानी वाला हूँ यह नहीं तो पढ़ सकते हैं मैं idea दूंगा मैं रटमाऊंगा नहीं बहुत हो गया रटमा आपको खुद को मैनत करनी पड़े ठीक है सर और इसके अलावा intensible assets होती तो उसका valuation नहीं बड़ी दिक्कत है आ फिर बोलना है यह start-up का valuation किन-किन चीजों पर depend करता है कौन सा driver है वो बताया है यह product आपका अच्छा होना चाहिए start-up के valuation को कौन-कौन सा चीजे impact डालता है कहानी है यह पढ़ लोगे किसा product important है अगर आपका product ऐसा unique next है तो पक्का-पका startup का value जादा होगा दूसरा management team अच्छी है अगर वहां से है जो IIM और IIT से लोग है management में तो value ज्यादा होगा ठीक है और सर fraction मतलब attract ऐसा आपके service प्रोवाइट कर रहा है ऐसा product है जो ऐसा कोई startup है जो आकरसित कर रहा है लोगों को तो बोले पक्का-पका ठीक है revenue अच्छी generate हो रही तो आपका startup का value है और industry यह सब कहां नहीं सर यह पढ़ लेंगे हम लोग आप सिर्फ वह चीज़े demand and supply competition यह सब आप का काम है पढ़नेगा मेरा काम है यह वाला ओके बात करते हैं ऐसी कौन-कौन सी methods है जो startup के valuation में काम आएगी और यहां तो हद कर दिया institute ने ICAI ने total मिला कर कितनी methods से लिखा है छे venture capital method comparable transaction method comparable समझ कैसा ratio यूज होगा scorecard valuation method यह समझ ना यह technical चीज़ तारकस में approach वाँ cost to duplicate approach और first Chicago method इन methods का यूज किया है start-up के valuation बात करें सर और कितने घंटे जिलाओगे मेरा में अपने duty पूरी करूं मैं क्या कर सकता हूं खुछ से पढ़ लो खुछ से ही पढ़ सकते तह यह question होते तो निमेरिकल पार्ट होता तो मैं करवाता अच्छे से चलो time pass क्यों करूँ आपका सबसे पहले बात करूंगा क्यों सा venture capital मैं venture capital नाम सुना है कि पहले इस टार्ट तो सर हमने पहले भी पढ़ा है इस टार्ट अप एक theory का chapter जिसमें pitch presentation आपने पढ़ाया था रटवाया था यह क्यों नहीं रटवा रही है मुझे नहीं रटवा ना यह आएगी कि नहीं आएगी chances बहुत कम है अलकि नया है तो आ सकता है थोड़ा सा देख कर चले इस टार्ट अप में और जो लगाते है इस टार्ट अप में उनको ही तो value पता करना है कि हमको कितना पैसा लगाना कितना पैसा लगाना this is important इसको बोलते venture capital वो लोग जो venture capital fund है वो लगा रहा है venture capital unit में तो सवाल है कि सामने वाली company की value पता होना तभी तो हम लगाएंगे ओके तो बात करें इसको कोशिस किया हूँ थोड़े अच्छे example से समझाने कि example से ही समझ में आ सकता है मान लो यह venture का है यह इसमें सर important क्या है हमारे लिए important यह ही है इसका example देखकर चले जाना यह important लाकि सब time pass score call valuation यही वाला important है venture capital ओके तुने एक है venture capital fund ठीक है और वो investment करना चाहते है पहले यह पढ़ाओगे के पहले नहीं पढ़ाओगा पहले यह बात कर लेता हूँ यह एक example समझ लिया फिर theory पढ़ने में मजा आएगा automatic याद हो जाएगा okay venture capital fund है और investment करना चाहते 30 लाक रुप है मैं दूसरे इंगल से समझाने की कोशिश करूँ अभी सुनो तो 30 लाक रुपिया लगाना चाहते है okay और sir startup का जो founder है उसके पास अभी number of shares कितने है एक लाक ठीक है यहां तक कोई दिक्कत ने अब यार startup में अब अनुमान लगाया जा रहा है कि यार में यह क्या अनुमान लगा रहा है यह सोच रहा venture capital fund की अगर मैं investment कर रहा हूं 30 लाक तो बदले मैं मझे equity चाहिए है याद है shark track में आप देखते थे कितने percentage equity के लिए मैं इतना पैसा देने को तेयर हूं मैं वही निकालने के कोशिश कर रहा हूं तो मैं एक startup की बात कर रहा हूं कि यार उसमें founder की पास एक लाक शियर्स है वो मतलब की बात नहीं है अब venture capital fund सोच रहा कि मैं 30 लाक रुपय लगा रहा हूं तो बदले मैं मुझे कुछ percentage चाहिए equity का तो वो कितना percentage चाहिए यह important है वो ही निकालने की कोशिश कर रहा हूं तो अब हम estimation basis पे काम करें हमारा यह है कि यार startup जो है वो मन से बोल रहा हूं पास साल में stable हो जाएगा success हो जाता है तो पाचवे साल में हम IPO निकल देंगे और हमारा यह मानना है कि कम से कम उस समय company का value किसी भी एक तरीके से ले लीजिए इबिड़ा को यूज कर लीजिए price earning ratio को यूज कर लीजिए पाचवे साल में company का value हो जाएगा तीन करोड़ पचास लाक यह अनुमान है और venture capital का है कि वो यहां से exit होना चाहेगा कि भी अब हमको बाहर निकलना ठीक है तरी बात समझ में आ रही है सर यह सब यहां लिखा हुआ कि हाना बिटे यह वाला theory में लिखा हुआ भी सुन लए बढ़ा अब यह सोचता चलो ना पहले यार श्टार्टप का valuation करते है पैसे लगाने से पहले अगर मैं पैसे लगा देता हूँ यहां से समझना मैं क्या बोलना कि इस सब्दों में कन्फीज मत होना अगर मैं पैसे लगा देता हूँ इस श्टार्टप में तो इस श्टार्टप से IPO आएगा पाचवे साल और इस company के value हो जाएगी तीन करोड़ पचास लाग और मेरा require rate of return कितना है 30% तो अम मैंने इसको discounting किया कितना तीन करोड़ पचास लाग को 30% क्यों क्योंकि यार इस venture capital का जो require rate of return है वो जादा ही रहना तो मैंने इंटर्न और या require rate of return से discounting किया तो यह आ गया present value किसका आया इस startup का उसके पैसे लगे और मेरे पैसे भी लगे उसके बाद है यह तो इसको बोलते है post money value post money पैस निकाला तो यह आ गए है इसमें क्या मेरा भी पैसा लगा है इसको क्या बोला जाता है इसको बोला जाता है इसको बोला जाता सर पोस्ट money value पोस्ट मनी वैल्यू यह सब्द बार-बार आएगा, पोस्ट मनी वैल्यू, प्री मनी वैल्यू, इस में मैं अभी कितना डाल रहा हूँ, 30 लाक, तो चलो प्री मनी वैल्यूशन, अगर मैं अपने पैसे, मेरे पैसे के बिना इसका वैल्यूशन कितना आज, 6426518 इसको क्या बोलते है इसको बोलते है प्री मनी वैलुएशन जो प्रजेंट वैलू निकाला पोश्ट मनी उसमें से अपने पैसे माइनस करके देखा तो सरी एन पी भी टैप कहा अब जो भी समझ लो ये क्या कहला है ये कहला है प्री मनी वैलुएशन अब मैं क्या निकालने की कोशिश करा हूँ मैं कह रहा हूँ यार ये जो है तो ना ध्यान से ये जो आया इसमें किस-किस का पैसा है किस-किस का सब ये प्री मनी वैलुएशन निकालने की जरूरत थी नहीं पर कोई समझाने की कोशिस कर रहा हूँ सर इसमें दोनों का पैसा है founder का भी पैसा है और मेरा भी पैसा है मतलब venture capital fund का भी पैसा है इसका भी पैसा है इन दोनों का मिला कर ये है इसलिए इसको मैंने क्या नाम दिया post money value क्या percentage बता सकते हो मेरा कितना percentage सर 30,000,000 divided by this divided by this मत कर देना post money मत करना pre money divided by this सर मेरा जो percentage है वो तो 31.83% ये जो value निकला आज का value उसमें तो मेरा 30,000,000 है बाकि उसका रहा होगा तो अगर मेरा 30,000,000 है तो मेरा भाईया मुझे कितना percentage चाहिए मुझे चाहिए 31% 32% के असपास तो फिर मैं जाऊंगा साथ टैंग में सीधा वोलूँगा भाई मैं दे सकता हूँ कितना 30,000,000 कितने percentage equity पर 32% कैसे निकला प्लीज आ सकता है question पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा मैं स्टार्ट अप में पैसे डालता हूँ तो मेरा अनुमान है कि पास साल में जब मैं exit होंगा तो उस समय ये value हो जाएगे उसका अपने required rate of return के हिसाब से मैंने present value निकाला ये क्या है post money इसमें किस किस का पैसे किस की value सर हमारी भी है venture capital fund का भी है और founder member का भी है दोनों का मेरा percentage कितना निकाल लिए percentage इसको बलते ownership position मेरा कितना 31 पाकि उसका और भी निकाल सकते number of shares कितने number of shares सामने वाले issue करेंगा अब पर काम किजी ओके यही सारी बात अच्छा और एक दूसरा तरीका है valuation का और दूसरा तरीका कि लोग और किस तरह से valuation करते हम यह कहते हैं कि यार भाई ऐसा कि आज जितना लगा रहा है सुनना देहां से दूसरा तरीका दूसरा तरीका आज जितना लगा रहा हूँ तर आज 30 लाक मैं कितना लगा रहा हूँ वो छोड़ो आज जितना लगा रहा हूँ उससे दस गुना ज्यादा मैं नकालना चाहिए आज कितना लगा रहा हूँ वो छोड़ी है मुझे दस गुना ज्यादा चाहिए 10 टाइम्स तो सर और वो भी अभी नहीं चाहिए मुझे पाशल बाच चाहिए पर होना चाहिए दस गुना ज्यादा तो सर 3,50,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000, किया हूँ कि नहीं किया हूँ एक सेकेंड लिखकर बता दू यह क्या रिखा है ना 10 टाइम्स 20 टाइम्स 30 टाइम्स वह भी लिख लेता हूँ चलो बात करें यह सर आप लिखे नहीं जिरूरत नहीं है एक्जामपल की यहीं से हो जाएगा और यहां कितना है सर तीन करोड़ 50 लाग मुझे क्या मैं फिर से बोलाओं ज़्म गणा चाहिए सर में जितना लगा रहा हूं उससे 10 पॉलता यहां मिलने वाला है तो आज हम दूनों को मिला कर सर तो कितना लगाना है 25,035,035,035,035,035,050,040,035,035,035,035,025,035,025,025,095,035,035,035,035,035,035,025,035,075,035,035,035,035,035,035,035,035, 035,014,032,035,035,035,035,035,035,025,035,035,013,0 barbar повтор, दो तीन तरीके होते है एक या तो आप इसको डिसकाउंटिंग कर दीजी या तो टाइमस में देदेगा ठीक है सर बस आपको यह समझना है कि पोस्ट मनी वैल्यू क्या होता प्री मनी वैल्यू क्या होता और ओनर सी पोजीशन कैसे निकल देख पढ़े क्या थियरी अब अच्छी में आ जाए आपको एस दा नेम सेजेश्टर वैंचर कापिटल फर्म इन्वेस्ट रिटर्न इन्वेस्टिक रिटर्न इक्वल टू सम मल्टिपल ऑफ दियर इन्वेस्टमेंट जो इन्वेस्टमेंट कर रहा था उससे कितने गुना ज्यादा चाहिए एक यह हो ग अब आगे और बढ़ोगे और बाकी और कोई बात नहीं कि उन्होंने रेवेन्यू मतलब इन्होंने इस तरह से बहुत ज़्यादा अच्छा थियरी नहीं लिखा हैं पर मैंने इसको इस तरह से समझा दिया venture capital क्या होता है मेरे ख्याल से इसमें दिक्कत नहीं हो कि यह venture capital method में आपको roughly समझाया हूँ कि venture capital method क्या है तो कोईशन नहीं है तो थोड़ी समस्याए तो हो नहीं है जो formula दिया है उसके हिसाब से तो दूसरा कौन सा method है दूसरा है हमारा comparable transaction method इसमें जरूरत नहीं है बिल्गुल simple तरीका comparable मतलब market price कैसे काम होगा तो उन्होंने एक example दिया तो ले एक company है जिसका नाम है यह example आपने लिखे है कि मैंने लिखा हूँ उन्होंने ही लिखा है तो उन्होंने लिखा है कि एक company है x y z जिसका valuation है 560 क्रोड जिसका market value है market value बोल दूं company का value of firm या enterprise value 560 अब 560 क्रोड है कितने लोग यूज करते हैं वो logistic को या जो भी चल रहा है सर्थ 24 क्रोड यूजर उसको यूज करते हैं तो उस हिसाब से एक यूजर उसमें कितना पैसा सर्थ 560 divided by 24 क्रोड नेट्फिक्स हाँ सर नेट्फिक्स की बात करो हलाकि नेट्फिक्स डिजिटल प्लेटफॉर्म होगा ठीक है सर उस हिसाब से एक यूजर 23 रुपिया खर्च करते हैं या फिर कहूं कि 24 क्रोड यूजर है इसलिए उसका वैल्यू है 560 क्रोड उस हिसाब से वैल्यू पर यूजर कितना आएगा 23 रुप अब जो इस्टार्टर इस्टार्ट अप है वो गहरा है कि हमारे पास भी तो यूजर है 24 क्रोड नहीं पर 1.75 क्रोड तो भी कोई दिक्कत के बात नहीं ह ना आप 1.5 का मल्टिप्लाई तेविस से कर दीजिए तो आपकी कंपनी का वैल्यू हो जाएगा एगा वह उन्होंने यहाँ बता रखा है हाला कि उन्होंने यह भी कहा है कि भाई आप इसमें एजिस्ट कर सकते हैं 23 में आप एजिस्ट कर सकते हैं बहुत सारे ऐसे फैक्ट कर सकते हैं फीक है वीडियो श्टॉप हुआ था कुछ समय के लिए ओके तो इसमें भी कंपारीबल है और डिश्ट्रेस कंपनी का वैल्यूशन में भी कंपारीबल था कुछ नहीं है सिंपल है और मेरे एक हल से इसको मैं नहीं भी बढ़ा हूं तो अब आप और एक मैथड ह जिसका नाम है scorecard valuation method वो क्या कहते है सुना देयान से उनका ये मानना है scorecard valuation method में क्या होता उनने कहा कि आप पहले काम करो pre-money valuation निकाल लो 40.25 करोर आया प्री-money valuation मालुक 40.25 करोर आया तो कहां से आ गया मैंने यही बाला ले लिया 40.25 करोर पैसा लगाने से पहले की मैं बात कर रहा हूँ अब सर्फ 40.25 करोर जैसे ही आया अब बुले अब ऐसा नहीं है यह value तो निकाला है अपने पर अपने startup का comparable जो company है जो industry है उस से हर चीज के इसके अलावा भी तो बहुत सारी चीज़े होती है startup में बहुत सारे factors होते है आप उस पे भी focus कीजिए और total मिला कर उन्होंने कितने 7 factors लिख रखे इस पर भी focus करोगे और करना क्या होगा सुना करना ये है कि आपकी कमपनी का strength कितना है और सामने वाली का company का strength कितना है उसका एक percentage बताओ कि उसकी अपेक्छा आपकी company में strength कैसा है तो वो company बहुत अच्छी है हमारी company उतनी अच्छी नहीं है तो उसकी अपेक्छा हमारे हाँ in strength 80% ऐसी opportunity किसके बाद ज्यादा है उसकी अपेक्छा हमारे हाँ ज्यादा है मैंने एक score दे दिया 110% उनसे हमारे हाँ opportunity ज्यादा 110% तर यही वाले factor लेना है कि हाँ भाई यही वाले factors लेना है तो भले ठीक है मतलब उससे हम comparison कर रहा है कि हम ज्यादा है कि हम कम है हम कम है कि हम ज्यादा इस तरह से हर चीज में product उनका अच्छा है कि हमारा अच्छा है सर हमारा अच्छा है तो उनकी comparison में हमारा product 140% अच्छा है इस तरह से आपने हर एक चीज का उससे यह तो value निकाला उसके साथ comparison भी कर ली है बहुत अच्छी बात है अब उसके बाद 80% को हम 0.8 बोल सकते हैं न हाँ चल जाएगा 0.8 का मतलब उससे हमारा खराब है और 1.1 का मतलब सर उससे हमारा अच्छा है यहां तक ठीक है अब बोले जब इन पे आपने हर एक चीज का एक particular हर एक factor का comparison किया तो बोले आप उसको weight दे देना यह 0 to 30% लिखा एक्चुली यह 30% जो higher है न वो लेना सर जीरो क्यों लिखा है वो मुझे में बोले weight दे देना बोले सबसे ज़्यादा हो जो weight देना वो strength of team को देना क्योंकि team strength of team क्योंकि team से ही तो startup चलता है बोले उनको ज़्यादा weight देना तर करेंगे कि इसका बता रहा हूं और पर opportunity को 25% weight देना product की quality service अगेरा को 15% weight देना और weight भी आपको इतना ही लिखना पड़ेगा सर इसको याद करना पड़ेगा कि कर लेना अगर टाइम मिलेगा और इन factors को इस multiplier है और कुछ नहीं और इस multiplier का मैंने weighted average किया और weight यहां से लिया और weighted average करके factor या multiplier आया 1.055 मैंने एक scorecard बनाया अब मैंने गहाँ आपकी basic value क्या निकली थी? 40.25 उसको multiply कर दिये 1.055 क्योंकि on and average हम उससे ज़्यादा अच्छे है 1.055 और 1.055 से multiply कर दिया तो यह आ गया 42.46 crores this is evaluation scorecard methods पहली बात क्या यह example है? नहीं यह fix है scorecard fix है क्या weight fix है? यह सारी चीज़े fix है? यह तर यह याद कैसे होगा? मैं नहीं जाना मैं याद करवा भी नहीं सकता है इतना time नहीं है कि इन unnecessary चीज़ों पर मैं time खर्च नहीं कर सकता है ठीक वैसे भी याद करने के लिए बहुत है डेरिविटी वह फौर एक से बहुत लंबा है ए एफम या इस पर समय बरबाद ना करें एक बार idea ले लिया कर लेना ठीक है से बाकी जो लिखा हुआ है वो तो मैं बता देता हूं असाइन करोगी इस quality quality comparison कर रहे हूं ठीक है 100% पर पार ले लेना 100 से नीचे quality हमारा खराब है 100 से उपर quality competitor के साथ आप comparison कर रहे है for example marketing team 150% score it means factor ले लेना कितना 1.5 यह 1.15 है ठीक है 1.15 factor लेना ओके और फिर इस तरह से इस exercise is undertaken for each startup quality हर एक quality पर focus करना और sum of all factor is computed finally that sum is multiply और जो आएगा multiply by the average valuation average valuation से multiply करना और answer आज़े है ठीक है ठीक है चले आगे यह स्या क्या पड़ लिया वैसे इस में सर एक तु वेंचर capital model पढ़ा हमने और दूसरा scorecard पढ़ा बस दोई तो बढ़ा गया भी इन पढ़ लिया तो एक क्या पढ़ लिया था वीचे ने तर comparable वला हाँ comparable वला तो है तस हो गया और क्या तर भार्कस approach आमेरिकन वेंचर कहना क्या चाथ हो बूले आप ब्ड़िया तो पढ़ आप Hmm, even अप एससे scorecard पर मच जा उ वेजिए हमारे कितना है था? 40.25 करो 40.25 CR अब बुले आप ना ऐसे मत करो कोई स्कोर कार्ड का चक्कर नहीं है बारकस एप्रोच बोलता है कि क्या आपकी टेकनोलोजी अच्छी है हाँ तो चलो उसका पाच करो जोड़ दो सर कहां से जोड़ेगे वह हो जाता है सर हम क्या करें आपको दिया रहेगा एग्जिकेशन हमारा अच्छा है कि चलो उसका इतना जोड़ दीजिए प्रोड़क्शन और कंसी को स्वेल सेल्स कैसा है उसका जोड़ दीजिए और इन सब को जोड़ के वैल्यू ने कर दीजिए सर हम तो जितना चाहिए उतना जोड़ सकते हो बले लिकुन रुको रुको एक कैप है मतलब अगर आप किसी स्टार्ट अप का वैल्यूशन कर रहे हो तो यह सब एट करते जाना बेसिक वैल्यू तो जैसे निकाल रहा है कंपारेबल मेथड से आप निकालिए उसके अलावा इन सबको एट करते जाना एट कितना कितना करना वो नहीं मालूम वो कोशन में दिया रहेगा अगर कोशन आ जाता है अब उसके बाद बुले लेकिन सुनो हाँ जी बुले एक कैप है किसी भी हालत में जब हम स्टार्ट अप का वैलूआशन करेंगे किसी भी हालत में प्री रेवेन्यू वैलूएशन तो मिलियन डॉलर से उपर नहीं देगे उससे ज़्यादा नहीं देगे चाहे कितना भी अच्छा इस टार्ट अप क्यों और पोस्ट रेवेन्यू वैलिवेशन वैल अगर रेवेन्यू स्टार्ट हो गया तो टू पॉइंट फाइप मिलियन डॉलर से ज्यादा नहीं है उसका वैलिवेशन विल्बल मतलब सरी किसी पुराने जमाने का आज कल तो यूनिकॉर्न आ गया जिसकी ठीक है यह कैप है याद रखना टू मिलियन से ज्यादा नहीं प्री रेवेन्यू और पोस्ट रेवेन्यू टू पॉइंट फाइप मिलियन से ज्यादा नहीं सर वैल्यू वैलिवेशन करने पर मान लो यहां डॉलर में बात करते हैं और डॉलर में कुछ और आ गया तो बैटे डॉलर में आ गया सा थ्री मिलियन से मान लो तो तो इसका वैल्यूशन हम प्री रेवेन्यू है तो टू मिलियन से जाता नहीं लेंगे कौन सा अप्रोच है बारकस बारकस अप्रोच में क अब पूछ वे खर्चा लगा है और जो खर्चा लगा वो ले लो खत्म फैंशन कटम अतलब यह बहुत जितना खर्चा लगा है वो ले ली जी हमसे दैट से टॉर क्या लोगे जान थोड़ी नोगे बिटे future में क्या होने वाला ये इसको कैसे बूल गा है तो यह अप्रोस तो रिजेक्शन आने के चंसे बहुत कम है तर first Chicago method क्या बोलता है first Chicago method बोल ला है आप एक तो discounting cash pro approach लगाई ठीक है और एक market value मतलब market value मतलब comparative और उसका average कर दिना average लिखा नहीं है पर fair value निकाला जाता है average से और उसका average करने पर जुआएगा उसका नाम दे दिया उसने first Chicago method और सर हम जो discounted cash flow worst scenario normal scenario तो हमको पता probability से multiply करके expected value हो जाता है तो इस startup के valuation के कितने तरीके है या मुझे भी याद नहीं है एक बार देखे सर एक venture capital वाला जिसमें प्री इंवेस्टमेंट पोस्ट इंवेस्टमेंट यह समझ वह था ठीक है venture capital के अलावा comparable तो हमेसे याद रहेगा हो तो आती है scorecard आये था ठीक है एक cost duplicate आये था चार हो गया first Chicago पाच हो गया एक कौन सा बुल गया है बारकस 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 ठीक है तो बस मेरे ख्याल से और कुछ नहीं होगा यस यह खतम होगए है अब valuation of digital platform theory है तो अब ज्यादा टाइम ने लगीगा फटाफट से हो जाएगा ज्यादा इस पर discussion में करूं आज तो दो चीजों का valuation पढ़ लिया हम लोगों ने एक था मारा distress company और दूसरा कौन सा था तर दूसरा था हमारा startup तीसरी जो बात हो रही है वो है digital platforms digital platform is YouTube और Facebook Facebook भी हो सकता है इसके अलावा बहुत सारा है यार क्या बताओ Amazon यस Netflix WhatsApp ये भी एक digital platform है इसका valuation कैसे किया अगर मैं YouTube की बात करूं मैं अपने channel की बात करूं मेरे channel का valuation करना है मेरे अपने YouTube channel का valuation करना मैं अपने channel की बात करना हूं YouTube का छोड़ दो YouTube तो आप समझी गया मुझे अपने channel का valuation करना है और एक classes है जो मुझे से गह रही कि हम आपका channel खरीदना चाहते हैं उसका valuation कैसे होगा तो यहर उसका valuation कैसे हो सबसे important बात है तो उसका valuation मैं देखूँगा कि यार अब भी कोई comparative ही है क्या कोई channel भी का है यस उसमें subscriber कितने थे उस हिसाब से उसका valuation comparative पर subscriber कितना पैसा मिला उसके हिसाब से फिर मैं अपना valuation कर लूँगा एक simple तरीका है दूसरा तरीका क्या है कि एक होता क्या है कि जैसे बड़े सारे website चल रही है अगर मैं कहूं website बोलूँ तो चल जाएगा कि हाँ जी जैसे Mac my trip Mac my trip Mac my trip क्या काम करता आपको पता है ऐसे तो बहुत सारा बहुत सारा website बना होगा या बहुत सारे है और Mac my trip का हमको valuation करना सबसे पहले यह देखेंगे कि future में क्या होने वाला अब भी क्या हो रहा वह future में क्या होने वाला तो देखेंगे कितने लोग है कितनी population है जो tourism या tourist tour में इंट्रेश्ट रखते population में ने निका दिया मतलब मेरा market size क्या है market size में से में निकालूँगा कि इसमें Mac my trip का market share कितना है और कितना achieve करना उसके इसाब से valuation होगा मेरे खाल से बहुत ज़्यादा कहानी नहीं बताऊँगा मैं तो digital platform है क्या बोले सर यह software based online infrastructure है ठीट है और उन्होंने category में divide किया है तो यह category प्लीज देख लेना जैसे marketplace मतलब जहां buyer और supplier एक दूसरे को match करवाया जाता है buyer से seller का match करवाया जाता है जैसे booking.com hotel है आप हो आपको hotel चाहिए hotel वाला room देना चाहता है बीच में booking.com सर यह मत समझाओ यह हमको आवाद amazon हो गया uber हो गया ठीक है सर और भी बहुत सारी हो सकते जहां buyer और supplier आपस में मिलते है search engine अच्छा जहां information है और उसको हम दूढ़े Google हो गया ठीक है तर वाइडो कहां चलता है यह चाइना में चलता है तर रिपोजिट्री क्या होता है YouTube जहां content deposit होते है और उससे YouTube सबसे important YouTube सर डिजिटल कम्यूनिकेशन क्या है जिस पे आप बात्षीत कर सकते हो सर वाटसप सर डिजिटल कम्यूनिट क्या है Facebook जहां लोग आपस में एक दूसरे से जुड़ते है सर पैमेंट प्लेटफॉर्म भी होता है क्या पेटीम और क्या नाम दो Google पे बहुत सार है तर यह मेला वैलिशन है इंकम एप्प्रोच मतलब मतलब सबसे पहले आप यह दूखिये कि साइज क्या है मार्केश तोटल एड्रेसिबल मार्केट मतलब मार्केट में टोटल कितना रेवेन्यू जनरेट करता है तोटल मार्केश सब मिला कर अगर मैं कहूं पेटी एम गूगल पे और जो BSA मिला कर कितना revenue generate हो रहा है इसको बोलते है total addressable market income approach की बात कर रहा हूँ और उस step number two में क्या है उस target market में हमारा share कितना है percentage wise और फिर amount wise that's it तो ये कर लोगे income approach मैंने कहा ना इससे कोई question नहीं है theory एक income approach है इसमें top down और bottom approach है यह आपको पढ़ना पढ़ेगा मैं बहुत ज़्यादा बहुत सारा theory डाल रखा मैं इसमें help नहीं है income approach के अलावा income approach में सबसे problem क्या है discounting rate income approach सुना दिहान से हम कर क्या रहा है समझ लो digital platform में किसका valuation करने जानो किसी startup का सबसे पहले ये पता किया कि total इस type का कितना platform चलता है okay sir पता हो गया कि कितना platform बड़े सारे सबका total मैंने size देखा कि market size कितना है कितने लोग हर साल tour and travels पे जाते बड़े सारे लोग ठीक है ये पता लिए उसमें हमारा कितना share है ये भी पता लग गया जब हमारा share पता लग गया अब future में कितना पैसा आएगा अब उसको क्या करना पड़ेगा आपको discounting ये सर अब discounting rate कौन सा ले तो उनका कहना है वैसे तो discounting rate simple है RF प्लस beta RM-RF पर बड़े बीटा में बड़ी दिक्कत है बीटा क्योंकि digital platform है बीटा चैलेंजिंग है इसलिए company specific risk premium लेना दूसरा approach कौन सा है दूसरा है market approach मतलब comparable है और ratio कौन कौन सा बोले आप चाहो तो price है नहीं को comparable मेरे ख्याल साब नहीं समझाँगा तीन बार का आज comparable समझा चुका हूँ और चाहो तो आप ये वाला E का मतलब enterprise value अच्छा सर या फिर value of firm एक ही बात है enterprise value बोलुई या value of firm ये भी ratio मैंने आपको huge करना सिखा है दूसरे का निकालेंगे अपने से multiply करेंगे ठीक है हाला कि उसमें difficulty होती है तो उसको हम क्या कर लेंगे adjustment कर लेंगे अब यार digital platform में driver बता रखा कि revenue कहां से generate होता है मतलब कौन कौन सी चीज important है जिससे matching marketplace मतलब एक booking.com था जिसमें आप supply और demand को match करवाते थे तो वहां important क्या important है कि कितने लोग booking करवा रहे है उसके इसाब से देखना पड़ेगा कि यार यहां कितने लोग booking करवाते हैं और हम जहां पैसा लगा रहा है हमारा digital platform यहां कितने लोग booking करवा रहा है उससाब से हम comparative कर लेंगे payment payment मतलब वही पेटी है Google Pay इन दोनों की बीच में देखते है Google Pay से हम पेटी हैं का valuation करना चाहते है तो Google Pay में active subscriber कितना है और उसका comparison हम पेटी हैं से कर लेंगे ठीक है सर ऐसे network community ओके subscription fees देखना पड़ेगा ठीक है communication जैसे whatsapp वगेरा तो advertisement से पैसा आता है YouTube YouTube में कितने contributor है कितना duration यूज होता है यह सब देखना पड़ेगा search engine Google वगेरा का पढ़ लोगे यह जड़ा important ओके यह मैं बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ा सकता example के तोर पे बताए एक मिनट में समझे में एक होता है cost approach मतलब सर तीन approach बताया है digital platform के valuation में पहला कौन सा सर पहला तो वही है हमारा income approach cash flow का discount दूसरा कौन सा अप्रोच है तो दूसरा वही comparable market value approach और तीसरा cost जितना खर्चा हुआ सब को छोड़ देंगे वाँ ओके value of professional consistency firm इसके लिए तो सिर्फ comparable ही एक मात रिजरिया है और बाकी ये भी पढ़ लोगे pure theory है भाई कोई समझाने वाली बात नहीं है ठीक है ये पढ़ लेना इसमें pure theory है इसको मैं ज़्यादा time नहीं खराब कर सकता ESG तो पूरा ही theory ESG क्या full form है सर ESG environment social and governance क्या कहना चाहिए ESG से valuation पर क्या impact पढ़ता है इसमेंज वाले आप कोई भी company आप कोई भी startup हो या कोई भी company हो या फिर declining company हो तब में important है ESG इसमेंज company को कहीं ना कहीं focus करना पढ़ेगा environment पर और company को focus करना पढ़ेगा social पर और company को focus करना पढ़ेगा governance पर कि या बोर्ड इंडिपेंडेंट है की नहीं ये सारी चीज़ अगर आप environment पर ज़्यादा focus नहीं करते तो आपका valuation कम calculate work अच्छा सार ये ही बता दिया है investment ESG fund excess 50 billions या total asset इतना है 35 ये सब पढ़ों गया ये प्योर थेयरी है इसमें जो काम की चीज़ है ना हो सारा दे रखा भाई इतना तो मैं पढ़ा ही नहीं सकते ESG का पहला बताया E, दूसरा S और तीसरा क्या होगा G तो वो ये ही समझा रहा है कि अगर temperature हमारी factory की वजह से temperature 2 degree अगर बढ़ गाया तो फिर उस हिसाब से valuation पर effect पढ़ेगा ये सब बता रहा हूँ ऐसी S और ऐसी किसकी बात किया है और परपेट को मैरे खाल से ये pure theory और इसके बाद ये जो case study दे रखा Facebook और WhatsApp का वो कर लेना और किसका दे रखा Vodafone और Idea का ये भी case study पढ़ दोगे आने के chances का Sir business valuation में क्या important है भाई देखो मेरी वास समझो paper हमारा बहुत बढ़ा है और मैं कहूं कि यहां से आएगा तो बेवकुफी जितना हो सकता है कम से कम समय मैंने खतम किया बहुत सारा ऐसे theory है आपको ही पढ़ना पढ़ेगा कहीं भी technical चीजे नहीं है जैसे यह है जहां technical चीजे थी वो मेरे example के साथ में discuss किया है पर मेरे हाद बंदे हुए कि इसको मैं 10 घंटे तक पढ़ा हूँ तो मैं 10 घंटे तक नहीं पढ़ा सकता ठीक है तो एक बार आपको देखना पढ़ेगा यह theory जहां technical चीजे नहीं है पर distress company का evaluation वो अच्छा था वो आपको करना पढ़ेगा जैसे मैंने electricity करवाया जैसे मैंने electricity के अलाओ क्योंकि उसमें forward future यह तो आप कर लोगे यार weather derivative कुछ था ही नहीं exotic option था काम का वो मैंने electricity करवाया तो यहां मैं इसमें time नहीं लगा सकता अभी वैसे भी कितना देड़ घंटा ऐसे ही निकल गया इसका theory पढ़ने है तो बाकि आप देख लोगे कोई doubt होगा तो मैंसे पूछ ले ना खतम करे ग्लास ओके पढ़ना आप ही को बढ़ेगा जो सुरू का था distress company का और start-up वो important है start-up का valuation और distress company उसको अच्छे से करना उसकी methods तो कम से कम याद कर ले ना भाई methods कौन-कौन सा था क्या-क्या कर रहे है thank you bye bye